Hello everyone, compound interest का complete lecture आप सभी के लिए हम लोग provide कर रहे हैं आपको धंग से पूरा देखना है, जो जो pointers इसमें मैं बताया हूँ उसके उपर काम करना है जो चीजे मैं revise करने का बार-बार बोला उसको revise करना है इसके बाद अगर कोई भी exam आप देते हैं, SSE का खास करके जैसे आप SSE CGL Pre, CGL Mains, CHSL Pre, CPO या फिर other exam भी आप देते हैं MTS का भी तो कोई भी question इससे बाहर नहीं आएगा जितने भी shortcut है, जितने भी best approaches है, जो भी मैं discuss किया हूँ अपने paid class में वो सारे इसमें है, पहले भी मैं compound interest का एक छोटा lecture आप लोग को दिया था आप लोग बहुत पसंद किये थे, तो ये complete lecture आपको दे रहा हूँ, आप लोग इसको ढंग से पढ़े और revise करे Hello everyone, आज हम लोग compound interest start कर रहे हैं compound interest का जो एक lecture था, मैं calculation में भी दिया था जहांपे कुछ data आप लोग को याद करने के लिए बोला था और सिर्फ एक ही method वहाँ पर discuss किया था, वहाँ पर सिर्फ एक ही method भी discuss किया था जो है क्या, x प्लस y प्लस xy upon 100 वाला लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि compound interest सिर्फ इसी method चे बन जाएगा compound interest solve करने के बहुत सारे method होते हैं लेकिन हम लोग के sse में बहुत कम question आते हैं और ज्यादा variations नहीं होते हैं तो जो sse पूछता है उसके नुशार बहुत कम पढ़ना होता है तो अपन जो आता है उसको अच्छे से discuss करेंगे या फिर उससे थोड़ा आगे बढ़के जो आ सकता है उसके उपर discuss करेंगे ज्यादा आगे तक जाके irrelevant चीज़ें नहीं पढ़ना है जो मैं सिर्फ एक class में discuss किया हूँ calculation वाले में उसको आप सिर्फ उसी को use आप कर रहे हो आप calculation वाले में सिर्फ जो पढ़े एक घंटे सवा घंटे class सिर्फ उसी pattern को और उसी formula को use कर रहे हो उसी तरीके solve कर रहे हो तो अभी के जो exam में questions आ रहे हैं उसके 70-80% questions आप कर लोगे easily कर लोगे जिस type से अभी question पुछे जा रहे हैं तो वहाँ पर आप जाके 70-80% कर लोगे लेकिन जो 20-30% जो छोड़ा हुआ है उस पार्ट को पढ़ने के लिए हम लोग type voice दो या तीन lecture में compound interest को पढ़ेंगे और मैं यहाँ पर उस पार्ट को भी फिर से discuss करूँगा सिर्फ इसलिए discuss करूँगा जो चीजे है आप सिक्वेंसिंग में पढ़ो धंग से पढ़ो पता चल जाए नहीं तो क्या होगा थोड़ा खिचड़ी पख जाएगा वहाँ जो था डेटा इंपॉर्टेंट डेटा थे तो में वह डेटा आप लोगो जल्दी से जल्दी प्रवाइट करना चाहता था जिससे आप याद कर जाओ याद करके जल्दी जल्दी अपलाई करना चालो करो जिससे आपका टाइम भी बचे और confidence भी बढ़े तो वहाँ पे कुछ डेटा आपको प्रवाइट कर दिया था यहाँ पे उस डेटा के बारे में ज़्यादा डिसकस नहीं करोंगा लेकिन हाँ उस डेटा का यूज यहाँ पे करोंगा तो अगर आप पहला क्लास है आपके लिए यह CI का तो पहले जाके calculation वाली आप क्लास देखो वहाँ पे जो CI fixed को क्लास लिया हूँ उसके बाद इसको देखना तो आपको जल्दी जल्दी question solve होगा अब मैं थोड़ा सा basic basic बाते कर देता हूँ आप सभी को SI पता है क्या होता है simple interest और आपको CI भी पता है क्या होता है CI का definition भी आपको पता है क्या होता है CI का definition होता है इसको हिंदी में बोलते हैं चक्रविर्दी ब्याज और इंग्लिस में बोलते हैं compound interest और चक्रविर्दी ब्याज का जो definition होता है कि जब ब्याज के उपर ब्याज लेने लगे हम लोग compound होने लगे ब्याज के उपर भी ब्याज तो उसको चक्रवर्दी ब्याज बोलते है आपको definition के पीछे ना भाग के सिर्फ o-line याद रखो कि ब्याज के उपर ब्याज मिलता है काफी है उसको दिसके usage को समझ लो difference क्या होता है SICI में उसको समझ लो समझ जाओगी क्या होता है SICI जैसे मैं एक example लिया कि 100 रुपय आपको principal था SI में भी और CI में भी अब क्या हो रहा है मैं बोला कि rate percent जो है वो 10% rate percent जो है वो 10% है अभी तक इतना चीज given है कि आपका principal 100 रुपय गीवेन है और rate 10% given है अब मैं आपको जो दिखाना चाहता हूँ जो समझाना चाहता हूँ उसको समझना मैं बोला कि 10% कि हिसाब से एक साल में कितना का interest मिला तो 10 रुपय का कितना हो गया मेरा amount amount होता है आपको पता है मिश्रधन और principle होता है मूलदन रेट होता है दर और time होता है समय अब मैं बोलू कि अगले साल भी में simple interest पे चलाऊंगा तो जो मेरे को ब्याज मिलेगा वो 10 रुपय ही मिलेगा इस पे 10% तो कितना हुआ 120 अगले साल फिर में ले चलू तो फिर 10 रुपय मिलेगा 130 अगले साल फिर में ले चलू तो क्या मिलेगा 140 प्लस का 10 तो हर साल आपको यह चीज़ पता है कि fixed interest मिलता है simple interest पर और जो यह principle होता है वो fix होता है लेकिन compound interest में क्या होता है अगर मैं पहला साल बोलू तो इसको 10 रुपय का ब्याज मिलेगा तो एक चीज़ जो आपको notice करना है पहले साल का जो simple interest होता है वो बराबर होता है compound interest यह याद रखना है और notice करके first year of SI is equal to first year of CI ध्यान देने वाली बात है note down नहीं भी करोगे तो चलेगा लेकिन दुसरे साल से कहानी बदल जाता है क्या कहानी बदल जाता है कि आदमी लाल्ची होना start हो गया और वो बोला कि नहीं अब मैं बयाज के उपर भी बयाज खाऊंगा यहाँ पर मेरा 110 जो है इसम पर भी 10% लेंगा तो ultimately क्या हुआ जो 110 हुआ उसके उपर बयाज लागा नहीं लगा तो एक चीज जो आपको ध्यान देना है जो first year का amount होता है amount क्या होता है principal plus interest principal plus interest amount होता है principal plus interest यह principal 100 है और interest 3 है amount 110 हुआ यहाँ पर भी amount 110 हुआ है लेकिन CI में क्या होता है जो पहले साल का amount होता है first year का amount होता है amount होता है वही second year का principal होता है मतलब हर साल principal change होता है हर साल principal change होता है अब 110 के उपर 10% बयाज मिलेगा तो कितना हो जागा plus का 111 121 अब अगला चीज आप notice करोगे कि जैसे ही आप आगे बढ़ें तो क्या दिखा आपको कि आपको यहाँ पर amount मिला था 120 मिला था और यहाँ पर amount 121 मिला था क्यों मिला तो क्योंकि आप amount के उपर लेने लगे बयाज तो इसलिए लोग लालची होगा ज्यादा पूशा कमाना था compound interest तभी आया था अब मैं बात करो तो आगे क्या होगा फिर दस परसेंट आपको मिलेगा कैसे मिलेगा कि जो सेकेंड यार का amount होगा हो सॉरी जो सेकेंड यार करेंड होगा और थाड यार का principle होगा अब थाड यार के principle पर मैं Maz परसेंंट लिया तो 1301 अब मैं क्या हुआ योज फोर्थ-ियर में यहाँ होगा जो ध्यार्ट यह वित फ्रिप Sometalन внहें přेज Александ categor 1 3.31 का ब्याज 146.41 अभी आपको क्या देखने को मिला? कि यहाँ पर 4 साल में 140 रूपे कमा रहा था, यहाँ 4 साल में 146.41 रूपीज कमा रहा था, तो एक्स्रा कमा रहा था, यहीं CI है, इसी को understand करना होता है, और इसी से question solve होते हैं, बातों को आप धंग से समझें, बिल्कुल आपको दिक्कत नहीं हुआ, अब मैं आपको basic बाते बताते जाता हूँ, कुछ एक formula बता दूँगा, कुछ एक तरीके बता दूँगा, ratio method बता दूँगा, डाइरेक्टरी जल्टी आद करने बताया हूँ, तो उसका भी usage बता दूँगा, question solve करने का तरीका बता दूँगा, मैं उसके पहले एक चीज और बता दूँगा, कि वो ratio method आया कहां से, उसको आप लोग understand कर लो, क्योंकि जो चीज आता है सब basic से ही आता है, और basic पे जिसका command रहता है, वो ratio solve करता है, तो मैं basic को ही shortcut आता कहां से, जैसे मैं PRT percent ही बताया था, कि PR का T percent, P का RT percent या PRT का 1 percent, सबका बात एक ही हुआ, उसी तरीके से, आपको जो एक बात पता है, कि जो CI होता है first year का, और जो SI होता है first year का, उस सेम होता है, क्या होता है, P गुणा R गुणा T upon 100, ये क्या हुआ, इस CI हुआ और ये SI हुआ, first year का यही CI हुआ, यही SI हुआ, अगर मैं इसमें P को add कर दो, कैसे हैं, यहाँ पर देखो, आप यहाँ पर देखो, 100 था, 10 रुपे मिला था CI, 10 रुपे SI, मैं उस 10 को add किया, तो क्या मिला है, यहाँ पर क्या मिला हैं, तो मैं वही principal क्या हुआ है, इस CI में, यह मेरा CI था, 10 रुपे वाला, और इसमें 100 रुपे कर दिया, 110 मिल गया, तो जो मेरा, यह हुआ, यह क्या हुआ अब, interest प्रिंसिपल, amount हुआ, यही मेरा amount हुआ, अब एक बात मेरे को क्या पता है, कि जो first year का amount होता है, वही second year का, वही second year का principle होता है, वही second year का principle होता है, मैं माल लिया कि यह first year का amount है, तो first year में T कितना हुआ, 1, तो first year का amount क्या है मेरा, P into 1 plus R upon 100, यह first year का amount आगया, अब मैं बोलू कि second year में क्या amount आएगा तो अब क्या करोगे इसके उपर फिर आपका 1 plus R upon 100 निकाल लोगे कैसे निकाल लोगे क्योंकि यही तो आपका क्या है अब principle नया principle यह है और इसके उपर इसका P 80% निकालोगे इसका P 80% निकालोगे तो क्या करोगे P into 1 plus R upon 100 का 1 plus R upon 100 का 1 plus R upon 100 क्योंकि यही तो आपकारोगे फिर से उसका amount निकालोगे फिर से उसका amount निकालोगे तो यह दो साल में आएगा जो amount आएगा आगे में बोलू 3rd year के लिकालोगे तो फिर उसका 1 plus R upon 100 से increase हो जाएगा वही चीज तो हो रहा है कुछ नया नहीं हो रहा है तो आप देखो 3rd year में आपका क्या होगा P into 1 plus R upon 100 और 3rd year में एक बार और हो जाएगा आपको 1 plus R upon 100 तो जो आपको देखने को मिल रहा है हर बार 1 upon R 1 plus R upon 100 से increase होते जा रहा है क्यों होते जा रहा है क्योंकि हर बार उसका principle change हो रहा है हर बार principle नया आ और है जैसे यहाँ पर क्या हो रहा था आप ठीक से देखो अगर आपको confusion है तो यहाँ 100 से 110 हुआ फिर इसका 11 by 10 से increase हुआ 10% 110 का 11 by 10 ही तो किया हुँ 110 का 11 by 10 ही तो किया है 1 by 10 निकालोंगा 11 आएगा यहाँ total 121 आया तो शीधा मैं 11 by 10 निखुगा तो 121 सा जाएगा स सिधा amount आजाएगा और 1 by 10 करुगा तो सिधा क्या आएगा interest आएगा तो वही काम कर रहा हूँ 1 plus r upon 100 कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं बोल दूँ कि जो time है वो एक एक साल करके नहीं increase हो रहा है सीधा in year के लिए increase हो रहा है तो in year के लिए क्या formula बनेगा जो 1 प्लस r upon 100 है वो in times आएगा यहाँ पर 3 साल था तो 1 प्लस r upon 100 का cube बन रहा है यहाँ पर 2 साल था तो 1 प्लस r upon 100 का square बन रहा है अब यही से आपको मिला है ratio method अब ratio method मैं आपको basic formula आया कहां से थोड़ा सा brief किया हूँ ज्यादा कुछ brief नहीं किया हूँ basic सा है कभी आपको यह याद नहीं रखना है लेकिन हाँ आप समझ गए रहोगे तो अच्छा रहेगा अब मैं आपको बोल दूँ कि rate percent क्या है 20% rate percent क्या है 20% rate percent है 20% आप यहाँ से एक चीज और जो notice करोगी क्या करोगे मैं इस पार्ट को मिटाता हूँ अब ध्यान से देखना मैं सिधा आप to the point बात कर रहा हूँ जो apply होगा इसके पहले apply होने वाला कुछ बात नहीं था समझने वाला बात अब apply होने वाला बात अप्लिकेशन को धंग से समझना यह क्या हुआ amount upon principle बड़ाबर 1 प्लस r upon 100 to the power n अब मैं बोला कि 20% का interest rate है तो मैं rate के जगह पर 20% put कर रहा हूँ तो क्या है a upon p बड़ाबर क्या है 1 प्लस 20 upon 100 मतलब 1 प्लस 1 upon 5 to the power n तो जो मेरा amount और principle का ratio आया 6 upon 5 to the power n अब मैं अगर बोलता कि जो मेरा time है जो मेरा time है वो 2 year है और जो मेरा principle है वो 100 रूपीज है जो मेरा principle है वो 100 रूपीज है और जो मेरा time है वो 2 साल है तो मैं बोलू क्या आएगा मेरा amount तो क्या करोगे आप 20 का fraction मेलू क्या होता है 1 upon 5 तो इसका मतलब 5 मेरा principle है और 1 मेरा interest है और जब मैं इसको 6 upon 5 लिखूँगा तो 6 मेरा amount है और 5 मेरा principle है amount ratio principle बोला है 2 साल के लिए मतलब जो n हुआ वो 2 हुआ तो अब मैं क्या ratio लिखूँगा 6 upon 5 into 6 upon 5 या फिर लिखने का तारीगा कुछ ऐसे होता है 5 ratio 6 into 5 ratio 6 जब मैं इसको multiply करूँगा तो 25 उनिट क्या एगा मेरा principle और 36 उनिट क्या एगा मेरा amount 36 unit क्या एगा मेरा amount यहीचीज यहां पर भी हो रहा है 36 unit amount तो आप इस तरीका से लिख लोगे तो आप क्या करोगे अब मैं आपको बताओं तो यहां पर जो difference आता है amount का और principle का वह क्या आता है वही तो interest होता है जो amount का और principal का difference आता है, वही interest होता है, यहाँ पर जो आया 11, वो क्या हुआ, interest हुआ, और यहाँ पर यहाँ पर वोई 11 आयगा, interest हुआ, क्योंकि जो आ रहा है ratio का convergence solve करने के बाद, time के साथ, वो मेरा principal ratio amount आ रहा है, यही बात आपको ध्यान रखना होता है, कहां से आया, यह भी भूलोगे नहीं, confusion नहीं होगा, इस बज़े से बता दिया, अब बोला है कि principal 100 रूपया है, मतलब 25 unit का value 100 है, पुछा है amount बता दो, तब amount easily बता सकते हो, amount आप easily बता सकते हो, क्या हैगा, 25 का value 100, तो 1 unit का value 4, 36 unit का value 144, 36 unit का value 144, पूछता कि आपको CI बता दो, 11 unit का value क्या होगा, 11 into 44, यह मेरा क्या है, CI आया, interest आया, 144 amount आया, और 44 CI आया, इस तरीके से question solve करना होता है, मैं आपको दोतीन example देता हूँ, जिससे आप ज़्यादा अच्छे से समझ पाओगे, मैं एक example देता हूँ, दोतीन नहीं दूँगा, म एक example देता हूँ, फिछले ही slide पर चलता है, example के लिए, इस पार्ट को आप लोग understand कर गए, क्या है, साथ-साथ एक चीज आपको और बताऊँगा, successive होला, तो अभी पहले मैं एक example करा दो, फिर ज्यादा अच्छे से आप समझ पाओगे, मैं आपको बोलू, कि मेरा जो principle है, वो कितना है, 15,625 है, और जो मेरा rate percent है, वो है मेरा 20%, और जो मेरा time है, वो है time for year, तो find the value of ci, बताओ आप, आप amount भी बताओ, क्या हैगा, तो इस simple सा question है, आपको पता है, कि जब हम आपनो rate percent को open करेंगे, तो 1 upon 5 आएगा, तो 5 से 6 का ratio चलेगा, 5 से 6 का ratio चलेगा, 5 से 6 का ratio चलेगा, जहां पर 5 क्या principle और 6 क्या है, sorry, amount, अब 4 साल के लिए बोला है, तो आपको ऐसे नहीं करना है, मैं देखता हूँ, लोग ऐसे लिखते हैं, 5 ratio 6, 5 ratio 6, 5 ratio 6, और फिर multiply करते हैं, तो यह इतना बार लिखके time बरबात है, जबकि आपको पता ह formula आया कहां से, 6 upon 5 to the power n है, n क्या है, time है, तो आप सीधा करो ना, कि 5 to the power 4 ratio 6 to the power 4, 5 to the power 4 ratio 6 to the power 4, यही तो मेरा ratio बनेगा, यह principle होगा, और यह amount होगा, अब 5 to the power 4 का value आपको given है, और 6 to the power 4 का value आपको निकालना है, अब यहां से बहुत लोग calculation फश जाएंगे, लेकिन आपके सामने ही data लिखा हूँ, तो मैं अपना brain use करके data लिखा था, आप लोग भी use करो, यह क्या है, 5 to the power 6 है, अब 5 to the power 4 का value 5 to the power 6 है, तो एक इरूट का value क्या होगा, 5 का square, एक इरूट का value क्या होगा, 5 का square, तो 6 to the power 4 का value निकालना है, 6 to the power 4 का value क्या होगा, 6 to the power 4 into 5 का square, तो 36 पांचे 180 का स्क्वाइर, 180 का स्क्वाइर क्या एगा 324 00, ये क्या आगे आपका, ये आगे आपका, ये आगे आपका amount, मिस्रधन, तो आपसे पुछा amount क्या है, तो 32,400, 32,400, अगर हो पुछता CI क्या है, तो आप 32,400 से 15,625 को माइनस कर दो, तो कितना हो जागा, 6400 इधर, और उधर कितना है, 375, तो 6775, ये क्या हो गया, CI, तो इस तरीके से ही ratio के questions solve होते हैं, आपको, आगे का questions में example लेने से पहले, पहले मैं आपको सिखा दू, successy बॉला part, अब जब पढ़ रहेते percentage, तो क्या देख रहेते, अगर मैं आपसे बोलू, जब आप percentage पढ़ रहेते, तो क्या देख रहेते, मैं बोला, कोई number है, उसको पहले 10% से increase करो, फिर उसको 10% से increase करो, इसका मतलब क्या हुआ, successive increase हुआ, आप सेम काम CIM भी कर रहे हो, कोई number था 100, उसके पहले 10% आप interest लिए, तो 110 आया, फिर उसके 10% interest लिए, तो 121 आया, तो यह जो 10% और 10% का increase था, इसको तो successive increase बोलते हैं, और successive increase के लिए, आपको एक और तरीका जो कि अलरड़ी पढ़ाया हुआ है, cumulative rate परसेंट निकाल लेते हैं, कितना increase होगा maximum, पूरा percentage, और सिधा percentage increase को आप लिख लेते हैं, तो आया कहां से हैं, यह बात मैं पढ़ा चुका हूँ, फिर भी दुबारा समझाने के लिए, और आपको बातों को question को approach करने का तरीका समझाने के लिए लिख रहा हूँ, अब आपको पता है, दो बार 10% का increase है, तो आप क्या करोगे, 10 प्लस 10, प्लस 10 गुना 10, तो आया 21, तो जो 21% का increase आएगा, पूरे amount पर, वही होगा आपका, cumulative rate परसेंट, आपको बोला 10%, 10% दो साल के लिए, यहाँ पर CI में question कैसे देगा, CI में question देगा, simple सा, कि principle 100 रुपया है, और rate परसेंट क्या है, 10%, तो दो साल में, time आपका दो साल है, दो साल में, आपका amount क्या होगा, आपका CI क्या होगा, तो आप इस तरीके से भी जा सकते हो, आप ratio से भी जा सकते हो, दोनों तरीका इसलिए सिखा रहा हूं, कि जब question का data आप देखोगे, उस data को देखने के बाद डिसाइड करोगे, कि आप ratio मेथड से solve करो, या फिर आप इस तरीके से solve करो, सक्षेश्वी इंक्रीज वाले formula से, दो साल में कितना का इंक्रीज होगा, 10 plus 10, plus 10 into 10 upon 100, 21% का, तो जो P का 21% होगा, क्या होगा, CI, तो कितना होगा, 21, और जो P का 121% होगा, वो क्या होगा, amount, वही होगा, amount, तो मैं उसका 121% निकाला, तो 121 है, तो यह amount होगा, यह understand करने का तरीका है, बातों को गहराई को आप ध्यान से समझना, यह understand करने का तरीका है, अब मैं बोलू, कि आप एक example देता हूँ, जिससे आप और अच्छे सा समझाओगे, बातों को, यह already पढ़ा चुका, इस पेशले ज़्यादा फोकस नहीं करना हूँ, एकजामपल से आपको समझाता हूँ, कि बोला, आपके पास 10,000 रुपी था, प्रिंसिपल, और रेट पर्सेंट था, 7 पर्सेंट, टाइम था, 2 यर, तो CI बताओ, CI बताओ, आपको यह एकजामपल देखे, आपको पता चल रहा होगा, क्यों मैं आपको सिखा रहा हूँ, सक्सेसिव इंक्रीज वाला मेथड, अभी आप यहाँ पर रेशियो मेथड लगाओगे, तो लेंदी हो जाएगा, यहाँ पर रेशियो मेथड लगाओगे, तो लेंदी हो जाएगा, यहाँ पर आपको एक चीज तरीका लगाओगे, एक्युमिलेटिव रेट परसेंट, सक्सेसिव इंक्रीज का परसेंट, तो असान है, कि आपको 7 परसेंट पर दो साल निकालना है, भरबली करने सी का चुका हूँ, लेकि तब भी मैं लिख रहा हूँ, कि 7 प्लस 7, प्लस 7 का स्क्वाइर अपर 100, क्या आया, 14.49%, 14.49% जो होगा, वो CI होगा, इसका 14.49% निकाला, तो 2-0 परसेंटेज से और 2-0 डेसिमल से, जो मेरा कंपाउंड इंट्रेस्ट आया, 1449 आया, अगर पुछता, इमाउंट बताओ, तो कुछ नहीं करता, इसका 114.49% निकालेता, 100% और एड कर देता, क्योंकि प्रिंसिपल जो है, खुद में 100% है, और जो रेट परसेंट आया, अगर प्रिंसिपल और रेट परसेंट को एड करूँगा, तो इमाउंट आजाएगा, बातों को आप समझ रहे होंगे, बिल्कुल आपको दिक्कत नहीं हो रहा होगा, अभी आपको दो तरीके सिखा दिया, रेशियो, और आपको सिखा दिया, क्या? दूसरा, सक्षेसिव इनकरीज, तिसरी बात आपको बताओं, कि जरूरी नहीं कि हर बार रेट सेम ही हो, हर ब आउन्ट और प्रिंसिपल कर रेशियू एमाउंट ब्रावर क्या आया था आप देखों पी इन्टु वन प्लस आर अपन हंड़ेड इन्टु वन प्लस आर अपन हंड़ेड ऐसे चल रहाता न। अब मैं बगलू करें अलग अलग है हर साल तब टाप वहाए वही की सेच अब मैं वही कुछ के सिंपल सा के बातों को समझने यूज़ करने जब anno 2014 इन बातों को तो आम समझो कि अप्ली कैसा निश्क है। मैं बहुत धीरे धीरे बता रहा हूँ, अपलाई करते टाइम मैं तेज बतांगा क्योंकि आप लोग अगर स्IGKI भी धीरे और अपलाई भी धीरे करूगो तो कोई फायदा ही नहीं हुआ। सीखो धीरे अपलाई करते टाइम मेरे से भी तेज़ अपलाई करोगा अब देखो मैं बोला कि कोई प्रिंसिपल था 10,000 रुपीच मैं बोला रेट जो था पहले साल के लिए 10% था दुसरे साल के लिए 20% था तिसरे साल के लिए 25% था तो बताइए क्या होगा amount तो बताइए amount क्या होगा तो ऐसा निहीं इसमें कुछ change होगा आप जब सिर्फ 10% रह रहा तो क्या कर रहे थे 11 upon 10 अब बोलता थीन साल के लिए ता आप तीन बार 11 upon 10 बोल रहे थे या फिर बोल रहेते हैं 11 upon 10 का cube कर दू तो यह amount ratio principle हो जाएगा अब अलग-अलग rate है तो अलग-अलग percentage लिखेंगे हम लोग अब क्या होगा ratio पहला जो होगा 10 से 11 का increase होगा और दूसरा जो होगा 5 से 6 का increase होगा दूसरे साल और तिसरे साल क्या होगा 4 से 5 का increase होगा जब मैं ratio को merge करूंगा तो यहाँ पर जो आएगा वो principle आएगा और यहाँ पर जो आएगा वो amount आएगा ratio solve करने आपको आता होगा बहुत सारा part calculate काटा जा सकता है सिदा सिदा दिख रहा है 5 5 लेगिन मैं काट नहीं रहा हो लिख रहा हूँ तो यहाँ पर क्या आएगा 200 ratio पांच हके 30, 330 यह जो मेरा ratio आया वो किसीज का ratio आया यह प्रिंसिपल है और यह amount है यहाँ पर हम बोला CIV भी बताओ और amount भी बताओ दो चीज मैं पूछ लिया मैं दो ही चीज पूछा हूँ अब क्या होगा मैं देखा तो principal और amount का ratio मेरे को पता था 20 unit principal था 33 unit amount था जो difference 30 unit आएगा वो interest आएगा 20 बराबर 10,000 तो एक unit बराबर कितना होगा 500 500 ही होगा नो 20-25 हाँ तो पूछा क्या एक unit का वहले आपको 500 पता चला पूछा है 30 unit का वहले बताओ मतलब CI का वहले बताओ 13 पाच्चे पैसाट पैसाट 100 का आपको क्या मिला interest और पूछा की amount बताओ तो amount कह है 33 33 से गुड़ा कर तो सोरह हजार 500 का आपको क्या मिला amount आपको ऐसा नहीं कि इस question को आप successive वाले तरीके से नहीं कर सकते आप कर सकते आपको मैं कराया भी हूँ कि आप क्या करोगे इस दोनों के accumulative rate percent निकालोगे फिर जो आएगा उसके साथ इसको निकालोगे देखो मैं करके दिखा रहा हूँ 10 percent 20 percent और 30 percent पहले 10 percent 30 25 25 पहले आप 10 percent और 20 percent को solve करो तो क्या करोगे 10 plus 20 plus 10 into 20 upon 2 तो कितना आया मेरे भाई 32 percent अब 32 percent को 25 percent को solve करो इसको कैसे solve करोगे 57 percent और plus 32 into 25 upon 100 तो solve किया तो आपका 8 percent आया लेकिन मैं तब भी लिख के solve कर रहा हूँ 25 के 100 और 4 अठे 32 तो यह कितना आया total equanimative rate percent 65 percent तो आप यहां से भी देखोगे तो वो बोल रहा है कि 10,000 पर 65 percent का increase होगा तो उसका 65 percent निकालोगे तो 6500 आएगा amount निकालोगे तो 16500 आएगा 165 percent आएगा तो इस तरीके से आपको आ जाएगा सारी बाते में बता दिया almost अब क्या है कि हम लोग questions पे move करेंगे question पे move करने से पले मैं examples लिखना स्टार्ट करता हूँ आप देखो examples को मैं लिखता हूँ जिससे आप understand करोगे कि किस type से data आए तो कौन सा method यूज करना चाहिए आप ध्यान से देखना मैं आपको लिख रहा हूँ जब principle 10,000 है rate परसेंट 7% है time में बोल दिया कि एक बार 2 year के लिए आप CI बताओ और amount बताओ और दुसरा बार बोल दिया एक बार time 3 year के लिए आप CI बताओ और amount बताओ पहला कोशन आपके लिए मैं लिखा दूसरा कोशन आपको यही पर लिखता हूँ डेटा बदल दिया मैं बोला 343,000 मेरा principle है 343,000 मेरा principle है और जो मेरा rate परसेंट है ओ है 14 सही 2 upon 7% तो दो कोशन यहाँ पर भी डाल रहा हूँ कि जब time 2 साल हो तो आप इसका CI बताओ और आप इसका amount बताओ और मैं एक चीज और डालता हूँ यहाँ पर जब time 3 साल हो तब भी आपको क्या बताना है? सेम चीज़, CI और amount और भी मैं questions देता हूँ जिससे आप ज़्यादा अच्छे से understand करोगे यह क्या करना है देखो आप माल निया principle 8,000 है और मैं यहाँ पर दो question देता हूँ पहला question दे दिया कि rate percent अगर मैं बोलू rate percent 9 है अगर मैं बोलू rate percent क्या है 11 है बातों को आप बहुत ध्यान से समझना अगर आप ध्यान से नहीं समझोगे तो कोई फाइदा ही नहीं होगा अब मैं बोल दूँ यहाँ पर time time जो है एक बार two year के लिए बताओ और एक बार three year के लिए बताओ और यहाँ पर भी एक बार time आप two year के लिए बताओ चलो यहाँ टूई यार के लिए ज्यादा calculation क्लेशन नहीं कराते आप से अब मैं बोल दूँ इसके लिए बताओ क्या क्या बताने आप amount बताओ और interest मैं लिख देता हूँ सोच के एक सेकंड चलो 15,625 लिखता हूँ और असान करता हूँ थोड़ा सा मज़ा आएगा क्या किया कि आप ले लो दिमाग में नहीं आ रहा है यार पहली बार ऐसा हुआ अच्छा कोई नहीं फिर से थोड़ा सोच लेता हूँ आगया 4096 जीरो हो गया मेरा प्रिंसिपल और मैं बोल दूँ जो मेरा रेट परसेंट है वो क्या है 6 सही 1 अपॉन 4 परसेंट है तो आपको और जो टाइम है वो आपका टाइम है तीन साल या फिर आप दूसरे केस में ले लो टाइम एक बार दो साल भी है तो आपको सेम चीज बताना है एक बार आपको प्रिंसिपल पता है तो आप इमाउंट बताओ और आप इंट्रेस्ट बता और भी एक कोशन ले ले रहू हुआ जिससे आप ज्यादा अच्छे से अंड़सेंड करोगे बातों को जब बातों को आप एक बार में अंडरसेंड कर जाओगे तो कोई rate percent है आपका 6 सही 2 upon 3 6 सही 2 upon 3 rate percent है और time जो है आपका 3 साल है आप चलो simple है amount बताओ क्या होगा अब मैं आपको बताओंगा data देखके decide करना है कि आपको successive वोला method लगाना है या फिर आपको ratio वोला method लगाना है अब पहले पीछे वोला question देखो मैं पहला question आपको लिखा हूँ आपको पहला question मैं solution कराओंगा अगर मैं बोलता हूँ कि यहाँ पर 10,000 का principle है और 7 percent है और आप यहाँ पर जिद करने लगें नहीं नहीं मेरे को तो ratio से ही जाना है और मैं बोला हूँ कि 2 साल का CI बताओ और 2 साल का amount बताओ तो ratio कुछ किस तरह से बनेगा मैं 2 साल का निकाल हूँगा तो 100 का square ratio 107 का square यह मेरा बनेगा principle ratio amount अब 107 का square आपको याद होगा 11449 होता है तो आप थोड़ा असानी चे कर लोगे और आप लिख लोगे आप CI भी निकालोगे amount भी निकालोगे लेकिन तब धी यह लेंदी है कल को यह question ही मैं change किया हूँ और बोल दिया कि अब आपको principle और amount principle दिया है और amount और CI बताना है तीन सान के लिए तो क्या ratio बनेगा 100 का cube ratio 107 का cube तब यह question ratio से difficult हो गया अब यह question ratio से difficult हो गया तो आप यहाँ पर data देखे कि 7% है ratio से जाओंगा लेंदी बनेगा तब को ratio से नहीं सॉम करना आपको ratio से solve भी नहीं करना आप इसको solve करोगे successive से successive increase कितना percent का हुआ निकालोगे और जैसी आपको effective rate percent मिल जाएगा या फिर accumulative rate percent मिल जाएगा उसको apply करोगे सीधा percentage पर आप interest भी निकालोगे amount भी निकालोगे वही यहाँ पर बात करोगे rate percent है 14 साही 2 upon 7% अब मैं बोलू नहीं मेरे को जाना है x plus y और xy upon 100 वाले method से तो यहाँ पर लिंदी हो जाएगा आप क्या करोगे निकालने लगोगे कि 100 upon 7% plus 100 upon 7 plus 100 upon 7 का square upon 100 इस तरीका से solve करोगे तो जो effective rate percent आएगा जो accumulative rate percent आएगा उलेंदी होगे है solve करने में तो आप यहाँ पर उस तरीके से नहीं जाओगे यहाँ पर कैसे जाओगे ratio से क्योंकि आपको इसका fraction value याद है जिसका fraction value 1 upon 7 होता है तो 7 से 8 का increase होगा तो 2 साल में 7 का square से 8 का square का increase होगा और 3 साल में 7 की cube से 8 का cube का increase होगा बातों को समझ रहे हो data देखा, decide किया ratio से जाओँ या accumulative interest से जाओँ data देखा, decide किया कि successive से जाओँ या फिर ratio से जाओँ तो अभी आपको दो ही तरीके का मैं यहां पर discussion करूँगा और इसी type से questions भी कराऊँगा, क्या क्या है एक जो है आपका successive एक ratio उसको अधमे आपको monthly, half monthly half yearly, quarterly यह भी पढ़ाऊँगा इसी से class में अब यहां पर एक चीज तो और होगे, किस question को किस method से जाना है अब मैं solve कराऊँगा तो क्या होगा, 7% का 2 साल के लिए कितना के इंकरीज होगा, 14.49% 14.49% निकाला तो compound is just हो गया, 14.149 अगर मैं निकालू क्या amount तो 114.149 हो जाएगा असान question था वही तीन साल के लिए आपको यहाँ पर भी struggle करना पड़ेगा लेकिन मैं बोला था आपको struggle नहीं करना है आपको data provide इसलिए किया था कि आप regular practice करके याद रखो आपको struggle ना करना पड़े आपको पता है जो 7% है वो तीन साल में बनाता है 22 into 5043 कुछ गलती तो नहीं लिग गया ना यही आना चाहिए अब नहीं आएगा तो solve कर ले न 14.49 गलत मैं नहीं लिखता है याद है मरे को 22.5043% अब आप CI निकालोगे तो 10,000 का इतना परसेंट जो आएगा तो क्या आएगा percentage निकालो यहाँ पर percentage का 2 0 और decimal के बाद 4 0 total 6 0 है यहाँ पर 2 2 4 0 है तो दो decimal answer आएगा 2250.43 रुपीच इंटरेस्ट आएगा पुछा कि कितना आएगा amount तो 1250.43 रुपीच तो देखो यहाँ पर आपको successive वाला help करेगा और यहाँ पर आपको ratio वाला help करेगा पुछा CI बताओ 2 साल के लिए तो आपको पता है एक साल में 7 से 8 का इंक्रीच है तो 49 से 64 का इंक्रीच होगा कितना का interest मिल रहा है 15 unit 49 unit का value क्या है 34300 एक unit का value क्या होगा 700 सिधा कट रहा है 7 का square 7 का Q मैं data सोच सोच के लिया हूँ खुद के दिमाग से ही तो मेरे को पता है कौन सा नंबर किसके डिजिबल है आपको भी डेटा इस तरीका से अपने दिमाग में चलते रहना चाहिए इससे कैलकुलेशन बहुत ही असान हो जाता है तो एक यून का भेलू क्या है 700 तो फिप्टी यून का भेलू क्या होगा 15 गुणा साथ 105 यह मेरा क्य 2800 यह क्या हुआ एमाउंट सेम कहान ही आपको फुष्टा तीन साल के लिए को कुछ नहीं करना था 7 का क्यूब और 8 का क्यूब कर दो तो तीन साल का अंसर आजाएगा 7 का क्यूब क्या होता 343 343 यूनिट का भेलू दिया हुआ है तो 8 का क्यूब 512 512 निकाल लो 512 पर 00 यह जो आएगा वहीं सी आई होगा इस साइड क्या है 57 यूनिट और उस साइड क्या है 112 तो 12 और 57 कितना हुआ 162 79 169 गलती तो नहीं किया ना 12 से 3 गया 9 10 से 4 गया चाहिए 16900 क्योंकि परफेक्ट स्कॉयर नमबर आ गया इस बज़े से मेरे को थोड़ दाउट हो रहा है तो 16900 यह मेरा compound interest आ गया और यह मेरा amount आ गया जो मैं सीखाना चाहता हूँ जो मैं बताना चाहता हूँ आप समझ ग स मेरा चाहता है कि 9 परसेंट है तो आप इस तरीका से लिखो के नहीं 100 से 109 आ помог रेसिओ यह तरीका आ गलत है यहां पर आप यहां पर I set गया प not आठनमा 72, 7 हुआ, 8, 8, 4, 7, 71, 7 हुआ, 18, 8, 144, 7, 151, आपका एक पॉइंट यहां मिल जाएगा, ठीकि दो दो चार जीरो थे, यहां पे तीन जीरो था, तो एक डेसिमर बच जाएगा, तो पूछा है, दो साल के लिए इंट्रेस्ट क्या होगा, तो दो साल के लिए इंट्रेस 1, sorry, दुसरे कलर से लिख देता हूँ, बिलकुल टेंसर नहीं है, 1511.2 होगा, अब मैं जब एमाउंट निकालूँगा, दो साल का, तो 8,000 में उसको एड़ कर दूँगा, तो 9511 हो जाएगा, 9511, कुछ लोग पूछ सकते हैं, मैं एड क्यों किया, तो दुबारा कौन मल्टि करोगा, तो टाइम बरबाद होगा, इस बज़े से मैं सिधा एड करके लिख दिया, आपको 3 साल निकालना था, आपको 3 साल का भी डेटा आपको याद होगा, 3 साल में क्या होता है, 29.029, sorry, 5 चोट गया ना, 29.5029 परशेंट, ये 3 साल में 9 परशेंट का बनता है, तो अब क् करोगा, इंट्रेस्ट मिल जाएगा, 8 से मल्टिप्लाई करोगे, इंट्रेस्ट मिल जाएगा, मल्टिप्लाई किया, 29.232, 8.45, 4 बचा, 29.232, 4.236, हो गया, 4.26 यहां पर 0 थे, वहां कितने 0 है, 3, मतलब 3 के बाद डेश्माल हैगा, तो 3.232 मेरा इंट्रेस्ट हुआ, ती 3.236.232, यह मेरा क्या हुआ, इंट्रेस्ट हुआ, और मेरा इंट्रेस्ट क्या होता, तो 8,000 में एड्ड कर दो, तो 10,360.232 होता, आप देखो, इतना टिपिकल नहीं पूछता है, और इतना डेसिमल तक नहीं पूछता है, लेकिन आप है वीचूल रहो, मुल्टिप्लाई करने का, बस मैं यह सीखाना चाहरता हूँ, और क्या बोलेगा, यही सेम डेटा देदेगा, बोलेगा, आप रॉक्स आंसर बताओ, और में 360 रहेगा, 2360, 0.232 नहीं रहेगा, लेकिन बाते तो ही, कैलकुलेट तो करना ही पड़ेगा न, एक्जाम के दिन भी, तो परसेंट निकाल लो, इसका, इसका जो 23.21 परसेंट होगा, वही आंसर होगा, इंट्रेस निकालना है, आठ से मल्टिप्लाई किया, 21, 168 एक बचा, और 23, 184 और 1, 158, दो जीरो था, और दो परसेंटेज, और चार जीरो वहां तीन थे, तो एक के बात डेसिमाल आएगा, त जब amount बोलेगा, तो add कर तो amount हो जाएगा, 98.8, इस तरीका से अगर question बने, तो आप pattern समझ गए होंगे, मैं धीरे-धीरे समझाया, 2 question, 3 question समझाया, कि solve कैसे करते हैं, आप खुद से भी solve आप कर ले रहे होंगे, आपको निकालना क्या है, कौन सा data remember करना है, कौन सा data को आप solve क बातों को समझ गे होंगे, अब मैं इन question को भी solve करके आपको समझा दे रहा हूँ, आप लोग खुद से भी कर रहा होंगे, मैं 2-2 example, 3-3 example ले लिया था, जिससे आप बातों को एक बार में गहराई से समझ जाओ, जब एक बार में आप गहराई से बातों को समझ जाओगे, त अब easily exam के दिन करके आओगे, अब मैं बोलू पहले उसको solve करता हूँ, क्या करूँगा मैं, 3-375,00 है, 6-2 upon 3% का क्या होता है, value, 1 upon 15 होता है, अब मैं देखते ही समझ गया में इनको successive से नहीं जाना, इसका rate परशेंट टीपिकल है, और इसका rate परशेंट हिंट भी दे रहा ह कि ratio से जाओ, अब मैं क्या होगा तीन साल के लिए बोला है, तो जो मेरा principal और amount का rate रेशियो होगा, 15 ka cube से 16 ka cube होगा, अब 15 ka cube क्या होता है, 33,70, limit का value दिया है, 33,70 परと思 डबल 0, तो 1 unit का value क्या होगा, 100, तो 16 का cube क्या होता है, 4096, एसका rate, यह मेरा इमाम पोजए पूछता इंटेश बता हो तो इससे इसको मैनिस कर देंगे आंसर आजाएगा अगला कोशन है सेम डेटा सेम तरीके सआ फिक्स किया गया है आप इसको इसको इसली कर सकते हैं बिल्कुल आपको दिक्कत नहीं होगा इसको आप घंट्रेस्स पुचा है 496 00 जिरो ने एक जिरो है तो एक जिरो रिख लेते हैं 4913 से 409 से खटा दू आंसर हो जाएगा तेरा से छे गया साथ दस से नो गया एक आठ 870 रुपय का इंट्रेस्ट आएगा तीन साल के लिए दो साल के लिए आप खुद से कल्पूरेट कर लेना एट का स्क्वार से 17 का स्क्वार 289 तक जाएगा 64 से सीधा सीधा 64 टाइम्स कट जाएगा तो जो मेरा आंसर होगा वह एमाउंट होगा 289 इन्टू 64 यह मेरा एमाउंट होगा दो साल के बाद होगा इस तरीके से आप सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा कोई बहुत डिफिकल्ट कोश्चन नहीं है यह सब असान कोश्चन के कटेगरी में आते हैं सिर्फ यहां पर मैं डेटर थोड़ा बड़ा लिखा था तो को प्रक्टिस नहीं भी करेगा तो खुद से सारे कोश्चन सौल कर लेगा जो आगे में 30 कोश्चन 32 कोश्चन रखता हूं तो प्रक्टिस कराने के लिए कि आपका नंबर ओफ कोश्चन प्रक्टिस ज्यादा हो जाए तो अगर यहां तक ही पढ़ लेगा और मैं जो बता रहा तो आप जो हर बार जो पूछता है कि एक्जाम में रेट परशन दिया रहता है एनृर्ल के लिए दिया रहता है की एक साल में क्या होगा अगर बात करूँ तो जो होगा एक बार दे सकता है कि half yearly यहां पर इन्वली नहीं लिखा रहेगा तो कभी-कभी yearly लिखा रहेगा Half yearly देदेगा कभी-कभी मैं spelling गलती कर रहता हूं एक्जाम में भी मेरा spelling mistake हो जाते थे कोई बड़ी बात नहीं है मेरे लिए करना 25 कोश्चन वाले में मैं कभी-कभी mistake करके आया हूं एक कोश्चन उसमें दो कोश्चन साते थे तो सबसे दा डर यहीं से बना रहता था अभी भी मैं doubt में हूं उपर वाले में कहीं गलती लिख दिया हूं हाफ यह एक होता है quarterly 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 एक होता है monthly monthly पर एक कोश्चन सिर्फ CHSL में आया है मन्थली में एक कोश्चन सिर्फ CHSL में आया है और कहीं नहीं आया है तो आप इस तरीका से चार टाइप से कोश्चन बनता है जब भी बोला annually मतलो 100 रूपया था उसके पास principal उस पे 10% का interest ले रहा है तो हर साल हर साल एक साल बाद उस पे 10 आयड होने के बाद principal जो होगा 110 हो जाएगा अगले साल इस पे 10% आयड होने के बाद principal एक सो इक हो जाएगा अगले साल इस पे आपको और डिटेल में समझाओं तो आपको समझाता हूं में दूसरे तरीके से दूसरा एक्जामपर लेकिया मैं बोला कि मेरा जो principal है principal है असान सा एक लेता हूं जो principal है वो 1000 रूपया है और जो मेरा rate percent है वो 40 परचेंट है और जो मेरा time है वो एक साल है एक साल लेना असान रहे है आप इस तीनों को एक ही बार में समझ जाओगे मंतली वाला आता नहीं है बहुत रेयर आता है आएगा भी तो आप approximation से कर लोगे तो इसको मैं यहां पर नहीं समझाओंगा जब जहां question आएगा वहां मैं binomial theorem के बारे में थोड़ा सा discuss कर दूँग यहां लिखते कैसे हैं और वहां में बता दूँगा क्योंकि rare question है कभी आता नहीं है आ गया तो आप क्या करना इसका मैं shortcut बता दूँगा इस तीनों को मैं discuss करता हूं यहां पर कभी-कभी आपका quarterly नहीं निखा रहेगा तो कभी आपको दे देगा five monthly कभी उदे देगा eight monthly तो अगर बोला half yearly तो अगर 10% पर बोला है तो हर छे महिने बाद उसका जो principal है उचेंज हो जाएगा जो नया amount आएगा उप्रिंसपल मुन जाएगा हर छे महिने बाद interest को add करके उसके उपर interest लेने लगेगा अगर half yearly बोला तो अगर quarterly बोला तो हर तीन महिना बाद ही इंट्रेस सब्सक्राइग करके उसके उपर इंट्रेस्ट लेने लगेगा हर तीन महिना बाद interest के ऊपर इंट्रेस्ट लेना लगेगा तो quarterly हाफ yearly इसका मतलब यही होता है कि जब quarterly ब lasting महिना को बाद interest किया और ले लिया जब बोला half yearly तो हर छे महिने की बाद interest किया और उसके उपर इंट्रेस्ट लेने लगा अब मैं एक्जाम्पल से समझाऊंगा तो आपको दिखाता हूं क्यूं इसा कर रहा है उसको करने का कोई तो रीजन होगा यह सब वर्ड्स आया तो इसके पिछे का रीजन क्या होगा देखवा आप मैं बोला हजार रुपे पर 40% एक सा है हुँ मजाग मत ओड़ाना अब क्या होगा तो आप यहां पर 40% इसका निकालो 40% निकालोगे तो आपका फर्स्टीयर का C I आ मेंद आजाएगा ने सियर का C I ढ़ा ओगा एक साल का C I ौक्म कर रहे हैं हर साल लेते जा रहे हैं interest एक साल का लेकिन मैं बोला कि नहीं अब आपको half monthly count करना है जब आप half yearly count करना है जब आप half yearly count करोगे तो आप क्या होगा 6 महिने पर देखोगे क्या हो रहा है तो आपको पता है एक साल में जो interest ले रहे हो 40% ले रहे हो तो 6 महिने में भी 20 परसेंट लगेगा उस एमाउंट पर भी 20 परसेंट लगेगा जैसे एक्जामपल 100 रुपया पर चलाया थे 20 परसेंट तो छे महीना बाद 120 बना तो अब 20 पर लोगे तो यहां 144 बनेगा 12 एट करोगे 12 दूना 24 144 बनेगा अब यहां जो बात आपको समझना है वो क्या समझना है कि 6 महीना बाद यह इंट्रेस्ट पर इंट्रेस्ट लेने लग रहा है मतलब 1000 था 1000 पर उप इंट्रेस्ट लिया 20 परसेंट तो 6 महीना में 1200 बना और इस 1200 पर फिर इंट्रेस्ट लिया 20 तो तोटल इंट्रेस्ट कितना आए यहां पर उसको 440 अब मैं बोला यहां फियर यहां इंट्रेस्ट करने लेका तो चानलियर बनेगा अब अब उसका 4 लेएर बनेगा हर तीन महिने के बाद हो इंट्रेस्ट एड कर लेगा। यहां पे 1000 था, यहां पे 1000 था, चार बार होगा, तो तोटल अभी भी 40% ही लेगा, अगर 12 महिने में, 12 महिने में 40% ले रहा है, तो 3 महिने में क्या लेगा? चार से काटो तीन माहिने में होगा 10% तो यहां पर भी 10% का इंट्रेस्ट लेगा यहां भी 10% का इंट्रेस्ट लेगा और यहां भी 10% का इंट्रेस्ट लेगा और यहां भी 10% का इंट्रेस्ट लेगा बस दिक्कत क्या होगा कि यहीं के बाद जो आया हुआ एमांट होगा उस इस पर 10% लिया था कितना है 146.41 इतना है 146.1 अब मैं बोलू जब वो half yearly count किया था तो 440 का interest आया था और जब वो quarterly count किया तो 464.1 का interest आया तो ऐसा लोग क्यों करना start कि quarterly half yearly क्योंकि जब वो quarterly और half yearly count कर रहे थे तो उनको ज्यादा इंट्रेस्ट मिल रहा था कि annually से इस बज़े से यह चीजे शुरू हुई जब भी आपको five monthly eight monthly बोले तो आपको करना क्या है आपको देखना है कितने ऐसे layer बन रहे हैं कितने ऐसे layer बन रहे हैं और सारे layer को add कर देना है आप उस तारीके से भी कर सकते हो बातों को आप समझ गे solve कर रहे होंगे मेंस के बच्चे हो मेंस का तयारी कर रहे हो तो आपको छोटी-छोटी बाते आती होगी अपन कुछ नहीं करेंगे सिधा questions पर मुव करेंगे question देखते हैं हम लोग question को देखते हैं क्या है the compound interest in RS to the nearest integer on RS 8950 for two years at the rate of 9% per annum compound annually तो 9% दिया हुआ है देखके आपको पता चल गया होगा कि आप successive ओला method लगाएंगे और effective rate percent निकाल लेंगे तो बहतर तरीका है rather than कि आप ratio से जाओ तो आप देखने के 2 seconds बार decide किये और solve करना शुरू कर दिये 8950 और 9% दो साल में कितना बनाएगा 9 plus 9 plus 9 into 9 upon 100 तो 18.81 अब आप approach भी निकाल सकते हैं लेकिन approach निकालना difficult है आप options कितने close close हैं दोनों सायद वही दोनों answer कोई हो तो पता नहीं है क्योंकि approach निकालना थोड़ा difficult है यह 9000 के करीब है उसका 18% यह around यहीं हो रहा है आठारा नाव एक्सवाटर सो बीस से थोड़ा ज़्यादा आएगा या 19 ले जाओगे तो थोड़ा सा और नियर जाएगा तो आप approach निकालना difficult है मालो इसको 19% ले लिया और इसको मैं ले लिया 9000 तो क्या होगा म option दूर दूर आते option एक option कोई जैसे यही option को मैं मालूँ कुछ इस तरीका से रहता है 1725 तो कुछ नहीं आपको पदा था 1710 1710 से कम आएगा answer तो option D टिक करके निकाल जाते हैं लेकिन यहां पर options close हैं तो आप approximation से नहीं जा सकते हैं solve करना पड़ेगा निकाला में नीचे चार जीरो हो जाएगा एक जीरो से एक जीरो को काटा पांच के टेबल एक बर पढ़ दो इसको काट लिया कितना आया 179 अब 1881 को 179 से multiply करना है तो इसको आप इस तरीका से लिख सकते हो यह मन में करना होता है इसको लिखना नहीं होता से मन में आप कर लिए अब 18 का टेबल एक बर पढ़ दो उसमें से घटा दो आंसर आजाएगा अठरा का टेबल पढ़ आठरा है कम अठारा अठारा आठे एक सो चवालीस अपने मन में अपने लैंग्वेज में टेबल पढ़ो अठारा आठे 18 इंटू 8 144 144 और 145 चौदा ब यही है ना पस करो 9 8 और 17 से 8 गया 9 14 से 8 गया 6 साथ से गया 6 और यह 33 इसको टू से डिवाइट किया 12 32 28 16 183.4 के राउंड जाएगा 16 83 तो आप ऑप्शन भी टिक करोगे आंसर ऑप्शन भी टिक करोगे क्योंकि 16 183 पोट संती है तो आप सोच सकते हो ऐसा कैल्कूलेशन भी आप में आ रहा है कौस्टन का लेबल कुछ नहीं है अब खुद बोलो इसके क्या लेबल है सब को कॉंसेट पता है कोई ऐसा बच्चा नहीं होगा जिसको कॉंसेट नहीं पता होगा लेकिन जो कॉंफिदेंस के साथ इसको काल्कूलेट करेगा वही सेलेक्शन ले जाएगा तो confidently ऐसे कोश्टन को सौल करने होता है रुकना नहीं होता है कि एक बार रुक गए इतना बड़ा मल्टिप्रिकेशन देख के और मल्टिप्रिकेशन देखकर एप्रॉक्सिमेशन सोचने लगे एरर होने का चांसे सरता है देखो कितना क्लोज ऑप्सेंस है मैं ऑप्सेंस च देखने के बाद डिसाइड हो गया कि आप रेश्यो से जाओ बहतर है क्या होगा एक रेश्यो नाइन तो पांसो बार रेश्यो साथ साथ सोनतीस यह प्रिंस्पल है यह माउंट है कितना का डिफरेंस है तो 217 का 512 का अभेलू दिया हुआ है 51200 और 217 का अभेलू जागा 2170 option D will be the right answer अब खुद देखो एक लाइन का question है अगर आपको concept आता है तो और concept में थोड़ा भी दिक्कत है तो आपको problem होगा देखो मैं आपको बताता हूं आप यहां पे दोनों तरीके से जा सकते हैं क्योंकि यह simple ratio है आप यहां पे ratio से भी जा सकते हैं यह simple number है percentage fractions तो आप ratio से भी जा सकते हैं आप successive से भी जा सकते हैं लेकिन बहतर कौन रहेगा आपको decision लेना है कैसे बहतर decision करें यहां पर बोला क्या है इंट्रेस्ट बताना है the interest on RS हीतना क्या होता है इंट्रेस्ट बताना है अब आप रेशियो से जाओगे तो क्या होगा आप करोगे 25 से 27 एट परसेंट को मैं factorize कर दिया fraction दिख्या तो 25 से 27 और 10 परसेंट हो क्या करोगे 10 से 11 फिर यहां से क्या आएगा आपका यह जो आएगा वह आपका principle आएगा और यह जो आएगा 307 वह आएगा ना 297 होगा यह जो हुआ क्या हुआ प्रिंसिपल हुआ यह इंट्रेस्ट हुआ और यह एमांट हुआ अब यहां से आप उसके भैलू कंप्यार करके इसमें multiply कर दोगे तो answer आजाएगा मैं आपको समझाता हूँ अब करोगे क्या आप काटा कुटी लगाओगे ऐसे प्यार से 25 का 100 एक यूर्ट का भैलू क्या 96 और 96 इंटू 47 जो होगा इंट्रेस्ट होगा तो 47 इंटू 96 इंटू टेबल पढ़ सकते हो 40 का याद है तो नहीं याद है तो आप फक्टराइज करके गुड़ा कर दो 96 के फक्टराइज कर दो 12 इंटू 8 में एक बार 8 का टेबल पढ़ तो एक बार 12 का टेबल पढ़ दो उससे आपको option दिख रहा होगा option जो दिख रहा होगा क्या है मेरे भाई option यह जो है unit digits match कर रहा है बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं हो रहा होगा तो आप दोनों तरीके से कर सकते हैं लेकिन मैं इसको prefer नहीं करूँगा क्यों इसको prefer नहीं करूँगा क्योंकि यह लिखना पढ़ेगा इतना सारा बात जब बढ़े जब लगे इसके बीना काम नहीं चल सकता है तभी इसका यूज करो नहीं तो सक्सेसी भरबली calculate करने में बहुत help करता है देहू कैसे help करता है मैं बोला effective rate percent निकालो effective rate percent क्या होगा 10 plus 8 18.8 यह भरबली कर लो गया 10 plus 8 plus 10 into 8 upon 100 यह 10 plus 8 क्या हुआ 18 और यह क्या हुआ plus का point 8 18.8 परसेंट जो होगा यह effective rate percent होगा जो आपका calculation करना है इस तरीके से नहीं करना होता है इस तरीके से नहीं करना होता है यह भरबली करना होता है कि 10 plus 8 18 plus 80 upon 100 मतलब 18.8 होगा अब आप जब calculation किये तो आपके मन के अंदर ही आ गया कि 24 ज़र का 18.8 परसेंट निकालना है 24,000 का 18.8 परसेंट निकालना है आपके brain में यह function कर गया अब आपको करना क्या है थोड़ा सीधा multiply करोगे 24 का टेबर पढ़ोगे 24 ज़र के 18.8 परसेंट मतलब 24 उना 188 क्योंकि जब 18.8 परसेंट था तो परसेंट के वज़े से 2-0 खतम हो रहा था और एक decimal के वज़े से 24 into 188 बातों को समझ रहे हो बिल्कुल विदिक्कत नहीं हो रहा होगा इस तरीके से करने पर आप तेज कर रहे हो तो आप जहां यह उज़ हो पाए इसी को उज़ करो भरबली करोगे आंसर जल्दी आएगा और ज्यादा help करेगा यह question आपके सामने है हिंदी वाला आप लोग करता हूँ आप एक बार read कर लो अप एक बार read कर लो राहूल invested equal sum of money at compound interest फिर क्या बोला under two schemes a and b under scheme A the interest rate was 10% परेनम अंडर इस्कीम भी इंट्रेस्ट रच वाज 12 परेनम देखो तो 10% की हिसाब से दो साल में कितना इफेक्टिव रेट परेट परेट मिलेगा पता है फिर क्या बोल रहा है हाउ मच इस इंट्रेस अंडर इसकीम भी आफ्टर टो इंट्रेस इस कमपाँदे इन वली इन बोथ स्किम पहला बोला गया है इक्रल सम्में यहां जो मेरा है प्रिंसीपल अईगा वही प्रिंसीपल उसमे में बीबिगेश्ट आपको बीपर कित इतना पर्सेंट होगा वही होगा अंसर तो देखा 12 पर्सेंट पर बी में दिया गया है तो 12 प्लस 12 प्लस 12 बिन्टू 12 पॉर हंड़ेड़ 25 प्लस 25.44 पर्जेंट अगर नहीं दिमाग काम कर रहा इतना तेज तो आप क्या करना इस तरीके से एक बार कैलकुलेट कर लेना इस थोड़ा टाइम लगेगा 10 सेकेंट लेकिन हो जाएगा यह चीज हो गया आपको 21 पर्सेंट का फिलू पता था 25.44 पर्सेंट निकालना था शॉल करना शुरू किया फोर फोर को नीचे लाया तो 00 हो गया इकिस पाच एक सो पांच 50 पार में 50 से काटा दो बार में 2 से काटा 1272 1272 हो भी तो राइट आंसर ओप्सन नहीं दिख रहा है easy calculation तो आंसर जो होगा 1272 होगा तो आपको इस तरीका से ही करना है rather than कि आप दूसरे तरीका से जाओ अब यहां पर आप जाते दूसरे तरीका से थोड़ा ज्यादा लिखना पड़ता थोड़ा टाइम ज्यादा लगता ऐसा नहीं को दूसरे तरीके से आंसर नहीं आएंगे लेकिन जिससे जल्दी आएंगे उसको learn करना है और उसी को apply करना ह अगले question को आप देखो 4000 is given at 5% per annum for one year and the interest is compounded half yearly मतलब क्या हुआ होगा कि एक साल में दो 5 by 2% का layer बना होगा 5 by 2% का 2 layer बना हो दूसरे case में क्या हुआ 2000 is given at 40% per annum compounded quarterly for one year the total interest received nearest to तो आपको ये बात तो पता है ये quarterly किया गया है तो 10% का 4 layer बना होगा इस तरीके से यहाँ पर भी 10% यहाँ पर भी 10% यहाँ पर भी 10% मैं data अल्रेडी पढ़ा चुका हूँ तो data आपको remember हुआ हूआ हूँ दो एकम दो दो चाओ के आठ 46 दूना बिरानवे दो दो चार जीरो थे यहाँ पर यहाँ पर तीन जीरो थे तो एक जीरो बच जाएगा यहाँ पर मेरे को पता चल गया देखने के साथ ही कि इतना रूपए का interest मिलेगा लेकिन उपर वाला थोड़ा सा difficult है कैसे difficult है यह decision लेना कि आप किस रास्ते से जाओ आपको successive से जाना है या पिर ratio से जाना है तो आप पर depend करता है मैं आपको दोनों करके सिखाता हूँ अगर मैं एक्जाम में रहता तो यहाँ पर successive से नहीं जाता मैं क्या करता है यहाँ पर ratio से जाता तो आप देखो एक ही question में दोनों में थाड़ी हुझे अब दोनों करके बैठे हूँ दोनों का data देखे question का decide कर लिए एक को ratio से करूंगा एक को successive से करूंगा अब 4000 का 5.0625 निकालना है चार और दो छे जीरो कट जाने चाहिए तो decimal के बाद पचीस चोग का 100 चार चे के 24 एक 25 और चार पचे 20 एक 21 दोसर बारो पॉइंट पांच क्योंगे तीन जीरो यहां से खतम हो गए और तीन यहां रख लिया तो दोसर बारो पॉइंट पांच मेरे को इस तरीके से answer आ लिए यह मैं क्या किया हूँ सक्सेशिब से क्या हूँ आंसर मेरा आ गया सक्सेशिब से भी आएगा लेकिन यहां पर आप उस तरीके से भी आप जाते हैं फ्रेक्शन से कि 5 कट बाई 200 यह क्या हुआ वन उपन 40 जो मेरा रेशियो बनेगा 40 से 41 मतलब दो साल में क्या बनेगा 1600 से 1681 और जो मेरा इंट्रे सकते निक ऐसे नहीं हैं ऐसे भी आपको यहीं आएगा तो जैसे आप जो लिमाग में पहले आजाए उससे करो और गताए और यह लेंडी था और आपके दिमाग में यह नहीं आया तो आप अशानि के अगा 1130.7 1130.7 Option C will be the right answer Option C will be the right answer बातों को understand कर ले होंगे जो मैं समझाना चाहता हूं यहां से भी आप करोगे तो क्या आजाएगा आप interest वही आएगा 212.5 4000 upon 16 गोना 81 काटा कुटी किया 4 से काटा 4 चाटा का 16 तो 800 2.4 आएगा वही बात 212.5 कुछ error तो नहीं किया हूं न सब कुछ सही है तो यह असान सा कोशन है बिल्कुल आपको दिक्कत नहीं होगा बिल्कुल आपको दिक्कत नहीं हुआ होगा कुछ error I think कर दिया हूं एड करने में भी आट-दूस्त 1140 पॉइंट यहां पे जो आ रहा है ठोके जा रहे हो दौट में error हो गया error हो गया छोटी-छोटी कभी कभी mistake हो जाती है लगातार classes रहता है तो इस बातों को ध्यान देना है अच्छा कोशन है ऐसे कोशन को दोनों तरीके से आपको आना चाहिए जब जो स्ट्राइक कर गया माइंड में उसी तरीके से करना है अगले कोशन को देखते है find the compound interest on a sum of 75 सब फ़र 4 years if the rate of interest 20% per annum for the first 2 years 10% per annum for the next 2 years अब 20% का दो बार चलेगा और क्या बोल रहा है आगी 10% का दो बार चलेगा अब फिर से वही अब मैं मैं ज्यादा मतलब comfortable रहता हूँ successive increase लगाने में और उसी से लगाता भी हूँ क्यूँ कि अगर ratio लगाऊंगा तो क्या दिक्कत होता है ratio निकाल के पहले आपको एक बार amount निकालो फिर आप minus करके CI निकालो फिर calculate करो उतना time नहीं बरबात करना और उससे बड़ा बात होता है लिखना पड़ता है ratio में अगर मैं इसी को लिखू तो 20% परेना में दो साल के लिए तो मैं कम से कम भी लिखूँगा तो 25 ratio 36 तो लिखूँगा ही और 10% है तो 100 ratio 121 लिखूँगा अब मेरे को पता है कि मेरे को 2500 का value पता है 36 तो 21 का value आएगा जो उसको minus करके अंट्रेस लिखूँगा तो calculation भी काफी किया लिखा भी काफी time ज़्यादा बरबात हो रहा है तो इसलिए मैं बोलता हूँ आप लोग भी comfortable successive लगाने में रहा हो सब्सक्राइब ज़्यादा यूज हो रहा है उस टाइप के परसेंटेज देखो कैसे करेंगे 20 परसेंट दो साल के लिए क्या बनाएगा 44 परसेंट मन में ही तो करना होता है तो याद भी होना चाहिए अल्रेड याद करा चुका हूँ अब तो मेरे को नहीं लगता है कि बार बार लिखना चाहिए जो लोग पहले CIE के क्लास देखके देख रहे हों उनको बिल्कुल दिक्केत नहीं हो रहा हो 44 परसेंट और 10 परसेंट दो साल में क्या बनाएगा 21 परसेंट अब में इन दोनों को निकाल लिया तो 44 प्लास 21 65 और 54 गुड़ा 20 कितना होगा 24 84 और 오늘도 9.24 तो 65.9 74.24 परसेंट का इफेक्टिव रेण परसेंट आएगा आप्रोक्स 75 परसेंट आएगा 75 बज़ी 75 के होता है option दिखनी रहा है तो मैं calculate ही कर देता हूँ चाहे देख लेते हैं option जो क्या होगा 5625 से थोड़ा छोटा होगा देखो ये तो होने से रहा ये छोटा होना चाहिए से अब या तो option B possible है या तो option D possible है यहाँ भी खेल गए examiner calculation कर लेते हैं कोई बड़ा बात नहीं है 75-100 का निकाल लो 7-4-2-4 नीचे कितने आज जाएंगे टोटल 4-0 तो 2-0 निखा दो कार दिया काटा कुटी किया 25-35, 25-100, 4 से काटा तो 19-18-42, 4-5-20, 4-6-24 3 into 18-56, 3-6-18, option D answer option D answer तो आप क्या देखो आपका तब भी calculation उससे less होगा क्योंकि यह चीज आप brain में करते हो जो आप लिखोगे exam में सिर्फ यह पार्ट लिखोगे और इसका इतना percent लिखा लोगे तो आप ज्यादा चीज ब्रेन में करोगे तो आपका time ज्यादा बचेगा समझ रहो नो अगले question को देखो आपको अल्रेडी बताया था जब भी मेरे पास interest होता है वो बारा मंत के लिए होता है अब बारा मंत के लिए कितना percent है बारा परसेंट अम मेरे को बोला कि eight monthly count करो eight monthly count करों मतलो हर eight month पे जो amount आएगा अब उसके उपर interest लगेगा eight month में कितना interest है पहले देखेंगे और time कितना है यह देखेंगे तो time देखने गया तो एक साल और one by three year तो एक साल में बारा महीने होता है और one by three में चार महीने टोटल मेरे पास 16 महीने है और मैं eight monthly count करूंगा करूंगा तो क्या होगा eight-eight month पे दो layer बन जाएगा दो cycle बन जाएगा आट-eight month का तो बारा महीने पे 12% तो एक महीने में एक परसेंट या फिर बारा अपॉन बारा परसेंट तो 8 महाइन में कितने हैं percent? 12 उपाउन 12 इंटु 8 percent तो मेरा कितना rate percent हुआ? 8 percent का 8 percent का rate हुआ 2 साल के लिए 2 साल इसनीं 2 साइकल के लिए तब मेरे मुझे कभी 2 साल सुन लेखे कभी 2 साइकल, कभी 2 terms जिस तरीका से हैं लेकिन आपको पता चलना चाहिए आगया 8% 8% कितने दिन के चाहिए तो 12-4-16, 8-8-2 महीं, दो बार के लिए अब क्या हुआ, क्या निकालना क्या है मेरे को यहां पर आप दोनों से जा सकते हैं, यहां पर भी रेशियो जा सकते हैं, रहें वोला रेशियो प्रिफर नहीं करता मैं, क्योंकि रेशियो से लिखना पड़ेगा, सिधा मैं ब्रेन में करो, 8% हुआ, तो 8-16.64% आजाएगा 375 का, लेकिन यहां पर डेटा आसान है, मेरे को डेटा दिखता है, तो यहां पर आपका मन होगा, तो एक बार रेशियो से जाना, कोई दिक्कत नहीं होगा, 2-0, 4-0 आता, मैं काट लिया, 25 से काटा, 25 से कम 25, 25, 125, चार बार में क्या, काट दिया इसको, टेबल पर दूँगा, तो पंदर जोगा साथ 6,000 हुआ, और पंदर गुणा 16, कितना मत होटा है, 240, 2440 आंसर होगा, option B, option B, कैसे किया हूँ, 15 इंटू 4 किया, तो 6,000 आ गया, और 15 इंटू 16 किया, तो 15 इंटू 16 कर दे टा 25 पता है, उसमें 15 इंट किया, 240 होगा, दोनों को इंट किया, 2440 होगा, मैं इस डेटा के लिए बोल रहा हूँ, पर्टिकुलर, यहां पे आप रेशियो से भी जा सकते थे, easily आंसर आता, आप होगा क्या 8% का रेशियो, 2 upon 25, तो 25, रेशियो 27, मतलब 625, रेशियो 729 होगा, आपको निकालना था, 9 से 5, 4, 2 से 0, 140 होगा, आपको निकालना था, 140 होगा, तो आप यहां से निकाल सकते थे, क्योंकि यह डेटा थोड़ा सा असान था, आप सीधे-सीधे दिख रहा है, यह छे टाइम्स जा रहा है, और यह इसमें 6 से मुल्टिप्लाई करूँगा, आंसर यहां पर थोड़ा असान हो रहा है, लेकिन आप हर बार चेक करके तो नहीं डिशाइड कर लो कि कौन सा असान बर रहा है, आपके पास तो उतना भी एक्स्प्रियेंस नहीं है, नमबर कर देखके आप डिशाइड कर लो, तो बहतर यह है कि आप इस तरीके से कैल्कुलेट क पास पहुचाएगा, बिल्कुल भी दिखकरत नहीं होगा, सक्षेसी होला, जब तक रेट परसेंट को डिफिकल्ट नमना है, तब तक रेशियू पर मत जाओ, आज आप अगले कुशन को, वाट वी दा कमपाउंट इंटेस्ट ऑना समप 7200 एटीन मन्थ है, तब तो इंटेस्ट परसेंट पर्ना की इंटेस्ट करेगा, 33.1 परसेंट, अब 7200 इंटेस्ट थाटी पर्वाइंट करना है, आंसर आजाएगा, टेबल पर्णा बहुत ही असान है, एक बार आठ का टेब एक बार 9 का टेबल, पढ़ो, 8 का टेबल पढ़ा, 8 हे कम 8, और 33, कितना होता है, 264, अब मैं 9 का टेबल पढ़ दूँगा, एक बार, 98, 72, 7, 9, 4, 36, 7, 47, 4, 26, 234, 4, 234, 283.2, 283.2, 283.2, बोले दरा इटांस, अब खुद देखो, आपके सामने ही में किया, जब आपको 8% फ का टान है, एक लाइन में आंसर आएगा, अगले कोशन को आप देखो, कैल्कुलेट दे कंपाउट इटेस ऑन 15 जाच्छे सोपरचीस फ़र टू येर्स, अड़ रेट और 12 पर परेनम, इंटेस इस कंपाउट इट मंतली, मतलब अब क्या करेगा, 88% का तीन लेयर बन रहा है 88% का तीन लेयर, अब यहाँ पे आपका मोड होगा कि आप चले जाओ, किस से रेशियो से, लेकिन रेशियो से आप तभी जा सकते हो, जब आपको क्यूब पे कमांड हो, क्या बनेगा, 8% का, 2 upon 25, 25 से 27 का रेशियो बनेगा, और 3 यूनिट के लिए बन रहा है, मतलब 3 साल के बन रहा है, तो आपको 27 का क्यूब याद होना चाहिए, अगर 27 का क्यूब नहीं याद है, तो ये 25 का क्यूब भी तो दिख रहा है, आपको कोई फायदा नहीं होगा, इस रेशियो में थटका, मेरे को याद है, तो मैं इसका यूज कर लोगा, 19,683 और माइनस किया 15,665 में राम सरा गया, 13 से 5 गया 8, 7 से 2 गया 5, 6 से 6 गया 0, और ये 15 है ना, 8 से 5 गया 3058, तो मैं यहाँ पर यूज कर लोगा, रेशियो में तो, क्यूं कर लिया, 2 अपन 25 मेरे को 25 दिख रहा था, और ये 25 का क्यूब दिख रहा था, लेकिन मैं बोला कोई बात नहीं, आप इस तरीक यूज हो रहा है, ये डेटा यूज हो रहा है, अगर कोई नए डेटा आता है, तो calculate कैसे करना है, सब बता दिया हूँ, आपको पता है, 8% 3 साल के लिए कितना का increase देता है, 8% कितना का increase देता है, 25.9712 फर्षेंट, उपर 4-2-6-0 नीचे हो जाएगा, नीचे क्या होगा, 6-0 हो जाएगा आप देखो एक साथ सब यूज़ हो रहा है सब भी उच्करों को जल्दी जल्दी आंचार आएगा अमें काटा कोटी करूंगा पॉले 16 से काटा 4 गुणा 4 16 16 9 16 6 96 3 सोरदूना 32 5 सोरदूना 32 5 सोरदूना 32 कितना हुआ 3 और सोरदूना 32 चार से काट लिया चार चोगों के 16 जीरो बचा आइटिंक कहीं एरर कर गया है क्या आपन उस टाइम एरर किये थे चार चार पचेग भी चार बठाट बठीश उस टाइम में माइनस करने में 3058 लिख दिया था 4058 आना चाहिए था कहीं लिखने में बलती कर दिया था तो 4058 option B will be the right answer option B तो आप बातों को समझ रहे हो नो दोनों तरीके से answer से मारे है 19,630 से इसको सिर्या सिर्या माइनस कर दो तो भी आपको 4,000 अन्ठाओं नहीं मिलेगा और यह जब डिवाइट कर दो तो भी यह मिलेगा चैट बोक्स में आके यह छोटा वाल एरर 3058 लिखा तो मैसेज मत करना समझे अगले कोशन को देखते हैं क्या है what is the compound interest in rupee on a sum of 8192 rupee for once a 1 upon 4 years at 15% per annum if interest is compounded 5 monthly 5 monthly compound किया जा रहा है तो यहां कितने मन्त हुए 12 month plus 3 month 15 month मतलब 3 layer चलेगा 55 month 3 cycle चलेगा अब बोला एक interest परेनम क्या है 15% परेनम 15% परेनम तो 12 month के लिए तो पांच मन्त के लिए कितना है निकालो 15 upon 12 into 5 काटा कोटी शुरू किया 3 15 15 3 4 के बारा 35 15 तो 25 upon 4 आया एक बार मैं फिर चली देता हूं 25 upon 4 आया 25 upon 4 आया अब यहां पर मैं आपको बदाता हूं यहीं पर आपको लर्न करने का चीज है अब 25 upon 4 परसेंट आया तो आप तीन लेयर इसका तो निकालोगे नहीं सक्सेसिफ नहीं निकालोगे नो निकालोगे फस जाओगे टाइम ज्यादा लग जाएगा तो यहां पर रेशियो मेथड बेस्ट है तो वहीं बोल रहा हूं कर डेटा देखके आपको डिशाइड करना है यह कौन सा मेथड बीक से मतलब बेस्ट है अभी इसको आप होंगा तब यह वन अपॉन सिक्स्टीन आया तो कैसे भी आपको जैसे ही रेट परसंट दीखा उसका फ्रेक्शन फेलू लिखे वन अपॉन सिक्स्टीन हुआ तीन लेयर के लिए चल रहा है तो सिक्स्टीन जाएगा तीन बार अब मैंने क्या पता है 4096 का फेलू पता है 4913 लेकिन आपको 4913 जो आएगा ओ एमाउंट होगा यह पुछा एक्जामिल इंट्रेस्ट है इंट्रेस्ट में फोकस करो ना माइनस करते हैं तो 813 प्लस 4 817 जो इंट्रेस्ट हुओ 817 है नेठ हुओ 4096 का फेलू 8192 सीधा सीधा देख रहा है टू टाइमस है तो इसका टू टाइमस आंसर हो जाएगा 4096 का टू टाइमस 8192 है तो 817 का टू टाइमस आंसर होगा 816 जो यह देखो चातर दुना 34 सेबंटीन टू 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 आगे आंसर बिलकुल तकलीफ नहीं हुआ तो आप बातों को डेटा को इसी तरीका से अब्जर्ब करना है डेटा आप करोगे तो एक बार में कॉर्शन सॉल हो जाएगा साइद मैं तेज 16 आया 16 से 17 तीन साइकल 16 का क्यूब से 17 का क्यूब 4096 से 4913 एंट्रेस्ट 817 हुआ 4096 का वैलू 8192 है एक यूट का वैलू 2 है तो 817 का वैलू 1634 हो इस तरीका से ही करना होता है टाइम नहीं बरबात करना होता है 15 अब मैं बोलू तो आपको पता है 12 महीने के लिए 15 परसेंट है तो आठ महीने के लिए क्या होगा 10 परसेंट अगर नहीं आ रहा है तो ऐसे कालिकूलेट कर लेते हैं पटापट से चारदुना आठ चारतिये बारा कितना होँआ 10 हर 8 मंथ पर चलेगा कितने दिन के लेट चला है कर टेड़ 2 यशे ड्य low ड्य चुटने मंथ होते हैं 24 हर अठ वर युट आठ मंत्ली कंपांट करना है मतलब कितने साइकल बने तीन साइकल दस-दस परसेंट के तीन साइकल ड् इंक्रीज होगा 33.1% का इंक्रीज होगा 33.1% का इंक्रीज होगा किस पर होगा 55 पर नेट पर हो अंसर आजाएगा 5 का एक बार टेबल पढ़ा 5 से कम 5 235 165 एक बार 11 का टेबल पढ़ा 5 5 5 10 8 10 6 5 11 12 6 7 8 और 1 18 सब 20.5 और यहीं आप क्या किये ही क्या अब देखू क्या करना क्या था आपको फटा-फट ब्रेन में यूज कर लिए तो ब्रेन में नहीं तो आप 10 परसेंट निकालना था 10 परसेंट का तीन साइकल पर पदा था इतना का इंट्रेस्ट इंक्रीज करता है आं वो क्या करें, खुद से प्रक्टिश करें, जो डॉट हो रहा है, जो डिफिकल्ट हो रहा है, जिसमें फस रहे हैं, उसको इसे अब देखो, कुछ नहीं चीजें में बता देता हूं बीच-बीच में, तो टुएक्स मौड पर देख सकते हैं, यह कुछ पॉइंट, कुछ बाते तो नहीं बोल गया, जो उनके काम का हो, और जिनको नहीं आ रहा है, जिनको अभी मतलब हलका दिक्कत हो रहा है, वो एप्रोचेज को सीखक के कोशन में अप्लाई करने, लन करें, दो टाइप के बच्चे होंगे, दोनों अपने अनुसार, क्लासेज ले और ज्यादा स्यादा लन करें और स्कोर करें, वाट इस दा कंपाउंड इंट्रेस्ट इस कंपाउंड फाइफ मंतली, कितने मंत के लिए है, फिप्टीन मंत, फाइफ मंत का तीन लेयर बनेगा, 12 मंत के लिए 8 परसेंट है, तो 5 मंत के लिए क्या होगा? निकालो 10 अपन 3 परसेंट है, 10.3% कैसे निकाला तो वही तरीका है 8.12.5 कार्ट दिया अब दो को यहाँ पर आपको difficulty होगा तो यहाँ पर दो चीज़े आपको पता होना चाहिए या तो आप यहाँ पर ratio से खेल जाओं तो ratio से खेलोगे तो cube आपको याद होना चाहिए और ratio से निकालोगे तो आप जाओगे successive increase से और successive increase से आप 2 साल वाले method से जाओगे तो calculation थोड़ा गंदा बन जाएगा और थोड़ा जादा दिक्कत होगा आपको तो आपको 3 साल वाला यहाँ याद होना चाहिए 3 साल वाला कभी कभी ही उज़ होता है बहुत rare उज़ होता है लेकिन एक बार मैं लिख देता हूँ ध्यान रखना कभी न कभी काम कर देगा ने तो इससे काम चल जाता है सारे question में इससे काम चल जाता है बिल्कुल दिक्कत नहीं होता है दो बार निकालो फिर एक दो बार निकालो तीन साल वाला कभी आपको यूज़ नहीं करना है इसी पर आपको कमांड बनाना है क्योंकि rare चीजों पर कभी कमांड नहीं बना जाता है जो repeated चीज है उसके उपर कमांड बना जाता है तो repeated चीज यह है तो मैं आपको पहले बताता हूं रेशियो से कैसे करेंगे 10 upon 300 हो जाएगा तो 1 upon 30 तो 30 से 31 का इंक्रीज होगा होगा अब क्या होगा तीन बार का इंक्रीज है 31 का क्यूब और 30 का क्यूब यह क्या हुआ 27,000 अब आपको 31 का क्यूब याद है तो आप खेल जाओगे और नहीं याद है तो फिर आपको फस जाओगे यहां कितने का चेंज आए 279 आपको पता है 27,000 उनिट का फैलू क्या है 81,000 एक इरोंट का फैलू क्या होगा 20 से 20 गया 27 तिया 81, एक इरोंट का फैलू हुआ 0.3, 0.3 से मल्टिप्लाई करो आंसर पाओ तीन एकम तीन, तीन नावशा 27, 27 तिया 81, 2, 3, 827.3 रूपीच इंटरेस्ट आएगा लेकिन अब तब कर पाए जब आपको 31 का क्यूब याद था तब आप कम टाइम में कर पाए ओप्शन 837 नहीं है क्या है ए अप्शन ए आंसर हो जाएगा आप इस तरीके से तब कर पाए जब आपको 31 का क्यूब याद था अगर नहीं याद होता है तो आप फस जाते 31 क्यूब कैल्कुलेट करने में हो सकता है थोड़ सा टाइम लगता है मान लिए 31 का स्क्वार 960 और फिर 31 का टेबल पढ़ दिया आने को तो आ जाएगा तरीके बहुत है बस आपका हाथ प्रिन रुकना नहीं चाहिए तो आपको मैं एक और फ़र्मूला लिख दे रहा हूँ जब 3 साल का इंक्रीज होता है तो फ़र्मूला यूच कर लेते हैं हम लोग तो मैं उस फ़र्मूले को एक बार लिख दे रहा हूँ देखो आप क्या है एकस प्लस वाई प्लस जेट प्लस एकस वाई जो जो है तीन परसेंटेज इंक्रीज है तो ऐसा नहीं कि वो अलग अलग चीज़े है जैसे वहाँ पर दो बार था माल लिया दस परसेंट और बार परसेंट यहाँ 10 परसेंट 12 परसेंट 15 तीन रेट है और तीनों को इफेक्टिव मिला के क्या होगा उसको निकालने मैं बता रहा हूँ और यह क्या होगा एकस वाल जेट अपॉन हंडेट का स्कॉर यह जो आया पूरा यह जितना परसेंट आता है वही एक्यूमिलेटिव यह इफेक्टिव लेट परसेंट होता है अब मैं आपको सॉल करके दिखाओं मैं क्या किया 10 अपॉन 3 पूट किया एक्स पर 10 अपॉन 3 पूट किया वाई पे 10 अपॉन 3 पूट किया जेट पर तो कुछ इस तरीका से कभी के मैं देखता हूं कुछ एजुकेटर रटाते भी हैं तो मैं रटाना नहीं चाहता कुछ लोग क्या बोलते हैं इस तरीका स्क्रिक देखते हैं इसको 3x बोलेंगे जब इस तीनों इक्वाल हो गया तो फिर इसको बोलेंगे क्या हुआ और फिर उसको बोलेंगे एक्स क्यूव अपको रटना नहीं है मैं फॉर्मूला लिखना चाहता तो बहुत सारा फॉर्मूला लिख सकता हूं अब एक एक फॉर्मूला लिख लो एक फॉर्मूला लिख लो एक फॉर्मूला कितना रट होगे मैं आपको समझा रहा हूं बात प्लस यहां पर क्या होगा 10 upon 3 into 10 upon 3 तो 100 upon 9 और 100 upon 9 यहां पर भी 100 upon 9 यहां पर भी तो टोटल 3 times 100 upon 9 upon 100 तो यह 100 100 खतम यहां क्या मिला 1 upon 3 तीन से काटा 9 को अब मैं इस पार्ट को देखू तो 10 upon 3 का cube मतलब क्या होगा 1000 upon 27 पर 4 0 तो 4 0 ना रखके 3 0 काट लिया एक 0 ही रखा प्लस 1 270 यह जो इतना परसेंट आएगा वही आंसर आएगा तो मैं क्या करूँगा easily करने के लिए पहले परसेंट को अलग लिए एक बार 10 परसेंट एक बार 1 upon 3 परसेंट एक बार 1 upon 270 परसेंट उसका निकाल के आंसर कर दोगा मैं बोला आप पहले 10 परसेंट निकालता हूं इक्यासोशी का इक्यासी 100 का तो क्या होगा 10 परसेंट 810 होगा फिर मैं 1 upon 3 परसेंट निकालता हूं होगा 27 यह क्यासी तो 0.3 हो जाएगा एड किये तो क्या हुआ 837.3 वही आया जो आप रेश्यों से किया थे तो आया था option A बस मैं आपको यह लर्न करना चाहता हूं कभी कल को और तेना परसेंट दे दे तो ऐसा नहीं आपको घबरा जाना है आपको फटाफट फटाफट य सब्सक्राइब 25 से सब्सक्राइब बीच मैं तो आपको इस जातकर कर रहे हैं करना चाहिए कोई कोश्चन जीकों किसी कशी को करने नहीं आ रहा है यह कर भी रहा है तो 2,5-3 मिनट ले रहा है उसको आपको एक से कुछ कोश्चन लोग पहुच ही नहीं पार रहे हैं क्योंका टाइम इसू हो जा रहा है वहां आपको दो मिनट तीन मिनट इन्वेस्ट करके करने आना चाहिए तो आप इस rule को follow करोगी कि जहाँ पे लोग पहुँचनी पार है वहाँ मैं time दे दूँगा typical question को जहाँ पे लोग time बरबाद करें वहाँ मैं time save कर लूँगा तो फिर आप सारे questions को ठंग से attempt करोगी और improve होगा क्योंकि लोगों का improve हो रहा है हम अपने batch के ही बच्चों का improve हो रहा है Zoom session के दिन पता चलता है message आते है screenshot आते है support के पास तो screenshot आते रहते है मेरे पास screenshot देखने को मिलता है नाम के साथ मुझे भी बहुत खुशी मिलती है जब support के पास को screenshot बेचता है मेरे पास share करने के लिए तो बहुत अच्छा लगता है जिसका भी score improve हो रहा है जिसको भी अच्छा जो भी review अच्छा लग रहा है तो आप क्या करो support के पास message कर दो मेरे पास transfer हो जाएगा तो मैं read कर लूँगा अगर बहुत अच्छा लगा मैं call करके भी बात करता हूँ बहुत बच्छों से तो आप लोग पढ़ाई करो improve करो आपका target यही रहना चाहिए इस sum of 10,500 amounts to 13,650 इन दो साल at a certain rate of peranum simple interest पहले हम लोग यहाँ से interest निकाल लेंगे फटाफट calculate करना सुरू कि यह सिदा सिदा देख रहा है तेरा का multiple है 105 time में काटा उपर 10 unit बचा और नीचे 30 unit बचा दूसरी तरीका से भी काट सकते हो मैं कुछ नहीं किया हूँ मैं पहले 0 से 0 काट लिया फिर 105 से 105 का काट लिया उसको 105 से काटा तो 10 बार इसको 105 से काटा तो 13 बार यह इतना जल्दी कैसे देख लिया तो मैं लोगो यह number दिख रहा थे यह 13 है यह 65 है तो 13 का multiple है तो 105 को काट लिया 10 से 13 के होतने में कितना इन टाम लगा 2 साल कितना के increase है 30% का तो एक साल में कितना के increase हो आओगा 15 परचेंट रेट आफ इंट्रेस के वह 15 परचेंट यह भरबली करने वाला काम है आपको SI में सिखा चुका हो कि रेट आफ इंट्रेस केसे निकालते हैं भरबली 15 परचेंट अब क्या बोला दा सेम सम्विल एमाउंट तो what in one year at the same rate if the interest is compounded half yearly nearest to one देखो यहां पर भी क्या वहला अब 15 परचेंट के हिसाब से आपको दो साइकल चलाना है क्योंकि half yearly बोल दिया एक साल के लिए बोल दिया तो यहां पर 15 परचेंट इस साल और 15 परचेंट इस साल यही होगा न आपको चलाना पड़ेगा आप accumulative rate परचेंट निकालो या फिर formula लगा दो दोनों से वही आएगा या फिर ratio लगा दो वही आएगा तो आप जो comfortable फिल कर रहे हो ही करो मैं comfortable ज्यादातर फिल करता हूँ accumulative rate परचेंट निकालने में rare here मैं ratio से जाता हूँ क्योंकि ratio से लिखना पड़ता है ratio से लिखना पड़ता है तो मैं इसको मैं क्या करूँगा निकाल दूँगा एक्किनमेटिक ये क्या हुआ 7.5% हुआ तो 7.5% प्लस 7.5% 15 और 7.5 का स्क्वार क्या होता है 5.625 यहाँ पर decimal क्या यह 0.5625 हो जाएगा तो जो मैं rate % हुआ 15.525% हुआ यह मैं देखने के अगले 10 सेकेंड बार डिसाइड करलूँगा इतना परसेंट का इंक्रीज होगा 10,500 साइद आप लोग कोस्टन कम दिख रहा हो तो मैं थोड़ा उपर गा देता हूँ अब 10,500 पर 15.625 का इंक्रीज होगा अब यहाँ पर बोला क्या है कि आपको CI नहीं निकालना आपको क्या निकालना है Compound Interest तो 115% निकाल दो इसका अब देखो यह थोड़ा सा डेटा कितना कैलकुलेटीव हो गया आपके सामने दिख रहा है जीरो हटा लिया हूँ लेकिन तब भी बोलता हूँ कि आप कर सकते हूँ बहुत ज़्यादा डेफिकल्ट नहीं हुआ है कुछ नहीं करना है एक बार 5 का टेबल पड़ो एक बार 21 का टेबल पड़ो आंसर आ जाएगा एप्रॉक्स में आंसर है कि 116 पर्शेंट निकाल दू या 115.5 पर्शेंट ही निकाल दू या फिर 115 पर्शेंट ही निकाल के कुछ एक्स्टा आंसर कर दू जितना दर यह सोचने में दिमाग लगाऊ उतना दर में कैलकुलेशन हो जाएगा और कहीं करने के बाद आपको ओप्शन से देखो कि इतना क्लोज मिले यह तीनों तो क्लोज है चोथा भी ख्लोज नहीं है इतना क्लोज मिले तो फिर आंसर टिक करने में आपको दिक्कत होगा तो बहतर है कि आप इसे टेबल पर दो या फिर रेशियो से खेल जाओ रेशियो से खेल सकते हो, रेशियो से भी खेलो, मैं रेशियो से भी समझाता हूं, पले इसको सिखाता हूं 5 का टेवल पड़ा, 25, 5, 125, 35, 59, 25 25, 23, 28, 2 बचा, 25, 27 7 बचा, 11, 15, 25, 27 यहाँपे डेशिमल आ भी, 21 का टेवल पढ़ूगा 25, 115 10 बचा, 21, 42, 52 5 बचा, 25, 25, 21, 22, 25, 26 2 बचा, 21, 68, 22, 70 कितना हुआ? 17 बचा 21 साथ 147 और 17 कितना हुआ 164 16 बचा और फिर 168 करो तो कितना हुआ 163 कितना बचा 16 25 और 16 121 तो मैं आपको इतना टेबल गंदे तरीके से क्यों पढ़ा आपके सामने में टेबल पढ़ा हूँ ऐसा नहीं कि मेरे कोई याद था डेटा तो आप क्यों पढ़ा रीजन बता रहा हूँ कि आप हैबीच्योल हो जाओ मैं ऐसा नहीं स्वाफ कर रहा हूँ 21 का टेबल मेरे को याद दे कुछ नहीं करना था 21 का भी नहीं आद है तो आप इसको तीन और साथ में तोड़ दो एक बार तीन का टेबल पढ़ो एक बार साथ का टेबल पढ़ो तीन का टेबल पढ़कर लिखना फिर साथ का टेबल पढ़कर लिखना आ जाएगा ऐसा नहीं कि अलग आंसर हैगा वही आएगा तो आप पस में हैबिट डेबलब करने के लिए मैं ये काम करना हूँ कि आप अभी हैबिट डेबलब कर लो उस दिन रुको ना आंसर आगया 12 12 134.0625 जो कि ऑप्शन ए है जो कि ऑप्शन ए है उस दिन बिल्कुल आपका पेन रुकना नहीं चाहिए एकजाम में आपको सिर्फ एक बात पता है आपको टेबल पढ़ने आता है आप कल्कुलेट कर लोगे हो बस आपको यह confidence बिल्ड करना अपने अंदर कुछ नहीं बाते नहीं आपको practice करना है और confidence बिल्ड करना है आपको मैं ratio से भी सिखाता हूं क्या था 15.2% तो मैं इसको लिख सकता हूं 15.200 15.200 लिख सकता हूं तो क्या या मेरे लिए 15.200 3.40 मतलब 40 से 43 का increase है दो साल के लिए तो 1600 से 1849 का increase है तो थोड़ा सा आसान हो गया 1600 से 1849 का increase है अब यहां पर आसान उसी के लिए हो गया जिसको 43 का square पता हूं जिसको 43 का square पता हूं जिसको नहीं पता हूं उसके अभी भी difficult है अब मैं बोलू कि आपको 16 unit का फेलू पता है 1849 का निकानला है तो calculation से नहीं बच सकते मे पढ़ना पड़ेगा एक बार पांच केट बार 21 का फिर 16 से डिवाइड करना पड़ेगा तो आप calculation से नहीं बच होगे आपको जैसे भी जाओ calculation करना है square square root याद रहना चाहिए table याद रहना चाहिए कभी cube याद रहना चाहिए कभी fraction value याद रहना चाहिए आप खुद देखो इसको भी करोगे तो वही काम चलो थोड़ा असान मुनाते है टेबल नहीं पढ़ना पड़े उसके लिए तो कैसे असान मुना सकते हैं एक ब 14, 18, 19 इसको 16 से डिवाइड करोंगा टेबल पढ़ना पड़ेगा सोरा एकम सोरा अगर मान लिया सोला का याद नहीं किसी को तो उकुष नहीं करें दो बर चार का पढ़ने तो फाक्टराइजेशन पर कमांड बनाना है दो बर चार का टेबल पढ़ने एक बर चार से काटे फिर एक बर चार से काटे आंसर वही आएगा आंसर वही आएगा 16 से काटा 16 एकम 16, 1632, 2 बचा, 16 एकम 16, 5 बचा, 178, 44, 44, 44, फिर 0, 1 बच गया तो 0 बार में नहीं जाएगा, 176, 96, 96, 4 बचा, 1732, 8 बचा, 1735 वही आया डेटा बिलकुल भी चेंज नहीं आया है 12134.065 यह नहीं कि मैं करके दिखाया, टाइमर बात किया, कि लर्न करो कि आपको रुकना नहीं है, यतना भी कैलकुलेशन है, आप confidently solve करोगे, आंसर में कैलकुलेशन है तो लोग रुक के हुए, आपके दिमाग में चल रहा है कि लोग की तरह नहीं होना है, जो लोग रुक के सकतल यह चापकर स्परोगेशन हम पुखेये, चाना चाहिका को करता इस घरे चाहिए, आपमर बात रिमकर रहें को लिए तसरे बेक्टारी ता हिसे Kor왈ल को लिए पेध्रोगेशन का इस ही एंफेदी करुआ को ज़कित है, यह चल रहा है, भी चाहिए, आपन सी का बेलेश को देखते हैं बाते आप समझ गया होंगे क्या करना होता है अगले कोशन को देखते हैं क्या है अगला कोशन मेरे भाई देखो the compound interest on 4000 after three year reach 630.5 then the rate of interest compounded yearly आपको अरड़ी बता चुका हूं मैं calculation में भी कि तीन येर बोला मतलब क्यूब रूट का केस है कैसे है आज बता देता हूं क्या होता है amount upon principle equal to 1 plus r upon 100 to the power n और n जो होता है वो time होता है तो 3 अब ये 3 इस साइड आएगा तो amount और principle का जो ratio होगा उसका cube root होगा जो 3 साल बोला तो cube root 4 साल बोला तो fourth root 5 साल बोला तो fifth root 2 साल बोला तो square root ये बात तो आप understand करते होंगे मैं already बता चुका हूं अब आपको यहां पर दो तरीके से सोचना है पहला आप amount और principle का ratio निकाल के उसका cube root करो और फिर interest rate निकालो या आप सिधा सिधा approach निकाल आये पहले मैं इस समझा दे दो 4603.5 upon 4000 ये क्या होगा यहां 0.5 को हटाया तो एक 0 आ गया है यह मेरा amount हुआ यह मेरा principle हुआ यह आया कहां से 4000 plus 630 principle plus interest equal to amount अब मैं क्या करूंगा इसको ratio देखूंगा तो ratio देखना आसान है सिधा सिधा देख रहे है 5 का multiple है 5 से पहले काटा त एक बचा 5 दुना 10 उसके बचा पांच साथे 35 कुछ error है क्या यहां काटा तो 8000 यहां काटा तो 8000 फोर 6305 तो देखो error है मेरे को पता चल गया था error है 305 ऊपर जो आएगा 6 वना आएगा अब मैरे को क्या मिला यह 9261 मिला यह 800 मिला अब यह क्या हुआ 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 हु ही और नीचेवाला 20 का क्यू सिर्ट करें गार्ट है मिसाल फ्रिंस्पल पर एक साल में इक साल में सीपल पर एक साल में इक साल में तो जब लेकिन मैं बोलता हूँ यह भी नहीं करना है यह तो मालो इजी था 9261 आ गया 8000 आ गया लेकिन डिफिकल्ट आगा तो आप पकड़े नहीं पाओ इसी वह से मैं आपको बोलता हूँ एप्रॉक्स लगाओ ऐसा नहीं बोलता हूँ यह नहीं आना चाहिए यह आना चाहिए आप इतना का पर्सेंट इंकरीज है तो मैं इसको चार से काटा काटा तो 15-22 का 6 है जोट क्या मिला 15-24 और चारच 2 28 होस को जीना Todo फीक्रेंट का परओं काड़े आपसपर इसन के मिला है 15% है तीन साल कीस्सटीन का पॉएं सब को पता है पांश परसेंट का पूरा पूरांद रूट नहीं थी आप सीधा सीधा देख सकते थे पंदर जोगा साथ 15% से थोड़ा सा जाधा है ऐसा नहीं कि 16% 16% नहीं है 15% से थोड़ा सा जाधा है मतलब 15 और 16 के बीच में वह किस केस में आता है 5 परशेंट के युगि 6% के तो साल कही strength होता है उन 19.01 6 परसेंट होता है और पांच पर्सेंट का तो अभी अभी लिखे 15.7.717 ऑनखी नहीं तो स्याद कर ले नैए तो उस दिन आपको कोई कुछ नहीं कर सेपता है एक परसेंट का है इसाल का साथ सेकंड का कोश्चन है आप खुद सोचो अगर आप कैल्गुलेट करने जाओगे कोई भी बच्चा होगा जिसको डेटा पे थोड़ा भी कमांड नहीं होगा वो 40 सेकंड 35 सेकंड 55 सेकंड ऐसे लेगा टाइम आप उसको 5 सेकंड में करें कितना डिफरेंस क्रियेट कर रहे जो जानता है वो क्रियेट करेगा तो सब लोग तो जानते नहीं सब लोग तो यूज करते नहीं नहीं तो सब लोग टाइम बचा रहे होते हैं सिर्फ आप यूज करोगे आप टाइम बचाओगे आप इसी तरीके से आप फटाफट लर्न करते जाओ RS 2,40,000 is taken as loan for 3 years compounded annually at 12.5% हिंट है रेशियो से जाओ 12.5 देखके आगे क्या बोला at the end of first year the interest is revised to 12% परिनाब the total amount to be repaid at the end of third year सिधा सिधा एमाउंट निकालना है आपको रेशियो से खेल जाओ answer एक line में आजाएगा 2,40,000 था उसका क्या 2,40,000 क्या था उसका principle 2,40,000 क्या था उसका principle आगे क्या बोल रहा है कि उसका पहला साल 1 upon 8 से इंक्रीज हो रहा है मतलब 9 upon 8 हुआ दुसरा साल 12% से 12% का fraction value होगा 3 upon 25 मतलब 28 upon 25 से इंक्रीज होगा और थर्ड साल भी 28 upon 25 यहां पर एक हिंट भी है मेरे भाई देखो क्या हिंट है 9 का multiple होगा answer मैं check करने गया check करने गया 3,2,5,4,9 नहीं होगा answer 3,3,6,4,10 हो सकता है 3,3,6 और 3,6,9,8,4,23,7 यह भी हो सकता है अगला वाला देखो तो यह भी हो सकता है तो B, C, D तीनों answer possible है इसी वज़े से digital sum पर आपको ज़्यादा focus नहीं करना है क्योंकि अभी digital sum इतना popular हो चुका है कि एक्जाम ज़र को पता है हर बच्चे डिजिटल sum से करी नहीं पाऊगी मतलब आप digit sum नहीं लगा पाए कुछ बच्चे होंगे जो 7 का multiple चेक करेंगे तो 7 का multiple चेक करना है इस case में बेवकूफी है क्यों है यह थोड़ सा typical data है ट्राई कर सकते हो आप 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 ट्राई ही नहीं कर सकते हो अगर आपको ट्राई करना का मतलब तो 7 का multiple भी ट्राई कर सकते हो अब मैं आपको 7 का multiple का rule भी बता चुका हूँ एक हाजार एक वाला rule लागा दो तीन डिजिट माइनस तीन डिजिट माइनस तीन डिजिट जो 7 का multiple हुगा वो answer हो जागा कहीं ऐसा हो कि 2 multiple निकल जाए तो आपको cut करना पड़ेगा मैं hint दिया हूँ करके नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं करके ज्यादा solution में focus करूँगा लेकिन एक बार मैं 7 का multiple से भी try करके दिखाता हूँ कैसे हो जाता है 8 से 8 गया 0 8 से 3 गया 5 यह 7 का multiple है answer possible है इसको देखा 8 से 2 गया 6 4 से 4 गया 0 6 से 3 गया 3 यह 7 का multiple नहीं है यह answer possible नहीं है इसको देखा तो सिधा इसको calculate कर लेते हैं 0 को छोड़ दो 7,4,8,5,7,7,7,8,4 कितना हुआ? 5 यह भी नहीं है option ची answer हो गया प्रख के लिए यह करा गया साटिस्फाइब निकल जाओं के इसी बजी से नंबर सिस्टम पर कमांड बहुत अच्छा होना चाहिए अब आपको मैं कैलकुलेशन करके भी समझाता हूं कैल्कुलेशन गुतना डिफिकल्ट नहीं है यहां टू छूटा हुआ है 25 से काटा 25 से काटा दो बार दोनों 0 खतम हो गए 8 से काटा 3 टाइम्स खतम हो अब मेरो वो क्या कैल्कुलेशन करना 3 into 4 into 4 into 9 into 28 into 28 कुछ नहीं करो जितना जल्दी जदी टेबल पढ़ सकते हो पढ़ना स तो मैं क्या क्या 12 गुना 36 कर दिया है अब मैं कुछ नहीं करेंगा एक बार 36 का टेबल पढ़ोंगा एक बढ़ तो आज आद है न है होता है 36 into 4 144 होता है 14 बचा 36 288 और 14 क्या हुआ 302 30 बचा 36 साथे कितना होता है 252 होता है ना 36 साथे 252 और कितना बचाते यहाँ पर 30 282 अब 12 कर टेबल एक बड़ पर दो 12 कर 40 12 24 और 28 दो बचा 12 24 और दो 26 इतना बचा 2 12 8 96 और 29 9 12 24 और 29 33 यह यहाँ ना 33 यासी अठासी टेवल परना बहुत ही असान होता है आप कैलकुलेशन करने से डरो मत इस बचे से मैं लिख के दिखाता हूं अधर वाज यह जरूत नहीं थी लिखने के मेरे अधर एजुकेटर कोई कैलकुलेशन करके इस नहीं सिखाता है लेकिन मैं छोड़ के जा सकता था लेकिन मैं नहीं चाहता कि आप लोग भी वही हैब अगले कोशन को देखो अब अगला कोशन क्या है दा कम पर अगले कोशन को देखो आप अगला कोशन क्या है दा कमपाउंट इंटरेश ऐन इश्थ साम इशे आट सोबैस यह क्या है इंडरेस्ट है यह क्या है इमodge है तो मिलस प्रिंसिपल कै रहा होगा 8000 तो मैं 00 card दिया 800-80 हो गया यह क्या हुआ principle यह क्या हुआ amount बोड़ा दो साल में ऐसा हुआ है एक बार और काटा यह 400 से 4001 होगा लग 20 से 21 है 5% कही case है 5% rate percent होगा answer option दिखनी रहे क्या option C answer है अगर इस तरीका से आप नहीं सोचे तो आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि 8000 मेरा principle है और इस पर इंक्रीज है 820 का ओभी दो साल में यह प्रोक्स कितना की इंक्रीज है 10% से थोड़ा से ज्यादा और कब 10% से थोड़ा से ज्यादा होगा जब 5% होगा जब 8% होगा तो 16.64% का इंक होता है लेकिन यह 5 है तभी जाकि यह 10% से थोड़ा साधी कि दीज है 7% है तो 14.49% तो बचा एक ही वो कहा है 5% जो कि होता है 10.25% 10.25% इस तरीका से भी आप देखके बिना पेन उठाए सीधा सीधा कल्कुलेट कर सकते हैं वहीं पे लेकिन यह असान डेटा था यह सिंबली दीख रहा था 221 का स्क्वाइर है यहां पर आप नहीं भी किये तो काम चल जाए जब टिपिकल डेटा है तब यह काम करना है अप्रोक्सिमेशन वाला अगले कोशन को अब लिए क्या है अगला कोशन एट अट वार्ट रेट परसेंट परेनम विल बहत्तर सो इमांट्स तो ज़्यादा है मतलब आउसर 5 परसेंट होगा ऑप्शन देखने आया ऑप्शन एविल बीदा राइट अंसर लेकिन एट टिक करेंगे अप्शन डी होगा अब आप लोग सुच रहोंगे क्यों ऐसा मैं बोला मैं खुद एरर कर देता अगर एक जाम के दिन रहता है तो वो ब आइप छे महींने पर फाइप ज्यां पे और पूछा क्या है। अपर आप डेंट परसेंटी यह रहों प्रॉक्स रहों कि अप्लेट डेब्लक करोंगे यहिं आन्सर पसीबल हो है अप 10.25 भी करोंगे तो आंसर रहता है यहीए लाग 10.2 अअग हुग है तो 738 मेरे को पता है लेकिन आप इस तरीका से हैबिट डेवलक करोगे तो आप सीधा कोशन ऐसे आपके सामने बोर्ड पर दिखेगा या फिर कंप्यूटर इसकिन पर पढ़ोगे अब क्या होता है अब क्या होता है आपको जो वह टो इंक्रीज है ओएट से नाइन का है और जो बोल रहा है अभी एक खुद दिया हुआ है यह खुद दिया का increase है और यह क्या है amount ratio principal है अगर आप basic से जाते तो क्या होता amount upon principal बराबर one plus r upon 100 to the power n अगर आप r upon 100 करते तो 1 upon 8 आता यहां पे और 1 upon 8 को solve करते तो 9 upon 8 आता जब आप इसको काटा कोटी करते 405 upon 320 तो क्या आता यह 81 upon 64 आता 81 upon 64 आता तो ultimately उसी बात को आप indirectly लिखें अब आपको पता है यह जो है क्या है 9 upon 8 का square है 9 upon 8 का square है आपको पता है जैसे ही base same होता है तो जो power होता है और compare होके equal हो जाता है तो n बराबर 2 दो साल answer हो जाएगा इस तरीका से लेकिन क्या हर बार आप ऐसे करो वह लिखली के नहीं आपको सिर्फ देखना है numbers को number मेरे को दिख रहाता है square number है 2 साल cube number दिखा cube root हो रहा है 3 साल 4 तो देखा power का 4 जिसमें increase हो रहा है उसका square root है क्या हो रहा था 8 से 9 था मेरा rate का increment और जो मेरा amount ratio principle था वो 64 principle ratio जो amount था 64 ratio ही क्या सी था मतलब square हो रहा है 8 का square से 9 का square है time क्या है 2 साल अगर 8 की cube से 9 का cube रहता तो time 3 साल 8 to the power 4 से 9 to the power 4 रहता तो time क्या होता चार साल बात coordination कर गए बिल्कुल दिकत नहीं होगा आगे questions को देखे आप यहां पर answer होगा दो सार आगे questions में आपको फटा-फट करना है आपको देखती ही पता चल लगे है यह कोई कि ना कोई नंबर का cube होगा अब आपको यह तो याद होगा यह तो आसान है 25 का cube है अब यह क्या है आप पता करना पड़ेगा तो आपको याद होना चाहिए 26 का cube क्या होता है 17,566 यह आपके brain का functioning है और आपको कितना cube root पर कमांड है देखने के साथ ही आप यह लिखना नहीं पड़ेगा कि increment जो है 25 से 28 है तो बतलो 3 upon 25 आंसर होगा 3 upon 25 आंसर होगा 3 upon 25 आंसर होगा गुणा 100 किये तो 4-3-12 परचेंट आंसर हो जाएगा 4-3-12 परचेंट आंसर हो जाएगा समझ रहे ना आप सोचो कि सिर्फ आपको थोड़ा सा चीज पता है जो है cube और cube पता होने से आप क्या करोगे फटा फट्साल कर लोगे तो यही चीज आपको ध्यान देना है और कुछ नहीं करना है अगले question को देखो in how many years the compound interest if compounded annually on a sum of 60,000 at a rate of 8% per annum is इतना तो आप यहाँ पे दो तरीके से कर सकते हो दो तरीके से कर सकते हो आप पहला तरीका होगी रोट स्क्वार रोट चेक करो क्या चीज का है और दुसरा आप a-prox निकाल लो यहाँ पीछे वाले में भी आप a-prox निकाल सकते हैं जो भी question थे सब में अप्रॉक्स निकाला जा सकता है मैं आपको सारे तरीका बता रहा हूं जिससे आप जल्दी से जल्दी कर पाएं यहां पर भी आप एप्रोक्स निकाल सकते थें, यह कितना पर्षेंट का इंग्रीज है, आपको मैं समझा देता हूँ एप्रोक्स कैसे निकालते हैं, थोड़ा सा लेकर डिफिकल्ट होगा, जिसको नहीं याद होगा उसके लिए, अब मैं बता हूँ जिसको डेटा नहीं या कि जो इनक्रीमेंट है, क्या 40 परषेंट का है तो इसा मज़ जाँगा, 12 परषेंटा पाले स्कता है, क्योगि 8 यह है यह 25.9712 यह कहीं समय का सब्कर्राइद हों जान है, 9 परसेंट मि मैं पता है 29.5029 का इंखरीज है और 10 परसेंट पाइद 23.1 , अब मैं छेक करों कितना के इंक्रीज हुआ है अगर 40% के प्रॉक्स इंक्रीज हुआ होगा तो आपको चेक करना है आप चेक करो कितना एक्स्टा है हो तो 5000 उदर कितना एक्स्टा है सीधा है वह 5952 और पीछे कितना है 375 दोनों को आड़ कर लो थौसा आप गंदा लिग दिया 375 अपको एक्जाम के दिन ऐसे ही सॉल करना होता है जैसे मैं लिख रहाता है इसी स्पीड में लिखता और एड़ करके सॉल करता है आपको यही स्पीड डेवलप करना है एड़ किया तो क्या हुआ यह आया यह 6,327 अ ना रहके वह ऐसे रहता 15700 तो क्या करते हैं या फिर 15600 भी रहता तो आप क्या करते हैं इसके चारगुना करते हैं 4-6-24-25-240 के राउंड उससे थोड़ा जादा है क्योंकि यह पर 25 है तो आपको एप्रोक्स मिल गया 40% के राउंड है तो आपसर एटिक कर लेते हैं तो लर्न करना है दिमाग में बातों करकना है कभी क्यूब दिख जाएगा कभी क्यूब रूट नहीं दीखेगा कभी आपको अश्कुर्ड रूट दिख जाएगा कभी आप फ्रैक्शन परसेंटेज कितना बढ़ा है यह देख लोगी जो दिख गया उससे अंसा ओकर ब्रेन open करना है solve करने के तरीके से आपका मैं brain ही open कर रहा हूं मालों यहां पर मैं बोलू कि मैं square square root q q check नहीं करूगा check नहीं करूगा check नहीं करूगा सिधा-सिधा में check कर लोगा कितना percent का increase है यह 60,000 है ओक्या 99 एप्रोक्स कितना increase आप देखो अगर मैं 6 से divide करूगा आपको इसका ratio निकालना पड़ता फिर आपको चेक करना पड़ता है square root है या cube root है क्या है उसको दब decide कर पाते है यही होता न और मैं क्या बोल रहा हूं बस देखो कितना percent का increment है तो पर्षेंट तो 16 कप किस में आएगा जब 8% दो साल चलेगा यूवी 8% जब तीन साल चलता है तो 25 परशेंट होता है चार साल चलेगा तो 35-36 के round होगा इससे कम में होगा नहीं इस तरीका से आपको एप्रॉक्स एप्रॉक्स भी खेलके क्योंकि एकजाम में हम लोग के SAC में असान कोस्टन आता है कभी difficult आता ही नहीं सिया इसे जो difficult आता है ओभी असान होता है करने लोगों को नहीं आता उस तरीके से अब ये कोस्टन है Will a sum of Rs.13,25 जार amount to Rs.14,48 जार जो भी है 870 at 12% if interest is being compounded half yearly मतलब आपको 6-6% का देखना है 6% के कितने layer बनेंगे या पर 6% के कितने cycle बनेंगे अब आप यहाँ पर क्या करोगे best है कि आप approximation लगा कितना percent approach increase हुआ है तब इतने बड़े data को तो देखो के नहीं तो मैं decimal में data देखता हूँ decimal में देखने इंटेसेंज कि मैं बोला अगर 125 रुपया होता तो कितना की increase होता है 148 रुपया का तो 125 से 148 का increase है approach कितना की increase है 23 point something रुपीज का अगर मैं बोलू कितना percent है 23 12, 125 का सिधा सिधा दिख रहा है कि ओ 20% से कम है कि 20% की increase होता तो सिधा सिधा 25 का increase होता लेकिन increase कितने का है 23 का मतलब 20% से जो थोड़ा कम answer होगा वही हो जाएगा 20 परसेंट कम 6% कुतना साल में मनता है 3 साल में 3 साल में क्या बनता है 19.1016 मतलब 20% से कम answer हना चाहिए 20% से कम तीन साल में 66% का केस बनता है आप एप्रोक्स लगाएं कि एप्रोक्स 20% था 20% था कम था आंसर हो गया जब 6-6% का 3 layer बनेगा तो ओ इतना increment हो पाएगा अब आपको पता है 12 साल पे 12% पर कितना साल दिया जाए तो जब आपको पता है कि 6-6 महीने पर यह increase हुआ है एक एक साल पे नहीं हुआ है half yearly बोला है तो रोल टाइम कितना है हुआ 6 plus 6 plus 18 महीन है यहाँ पर error क्या होता है कि गलती से अपन the answer टिक कर देते है 3 साल यह सब कर लोगे आप यह सान है लेकिन वहाँ error हो जाएगा यह बड़ा चीज नहीं है यह आप देख सकते हो कर सकते हो लेकिन यह जो है ना बहुत बड़ा चीज है आप लोग लग रहा हूँ मैं इतना क्यूं जोर देके बोल रहा हूँ क्योंकि ऐसा ही error करके मैं कभी 200 में 200 नहीं ला पाया छोटा-छोटा error मेरे से हमेशा हो जाता था पता ही नहीं चलता था अब मैं देख लेता मन में करता चाँ 23 का increase है तो approximately 20% से कम का increase है तीन साल आंसा होगा अब 10 सेकंड का अंदर मैं सोच लिया टिक करके निकल गया अब बाद नें पता चला अब दो तरीक़े से कर सकते हो आपको पता है 5% पर दो साल में कितना किंटीज होगा 10.25% 10.25% का भीलु आपको पता है आपको 100% का निकालना है तो 32 के रावंड आंशार आएगा सिद्हा-सिद्हा दिख रहा है 32 के रावंड आंशार आएगा लेकिन आप बोलो कि ठीक है नहीं देखना ऐसे नहीं करना मेरे को तो दुसरे तरीका से कर लो कि आप पूरा-पूरा कैल्कुलेट कर लो फ़र्स तरीका है कि 328 अपॉन 10.25 गुणा 100 काटा कुटी लगाया तो 2-0 गया 25 का टेबल पढ़ा 25 का 100 25 से कम पचीस यह 4 बार में गया एक तालीस आठ है 328 तो 3200 तो आया आपका वही अगर इस तरीका से आप कर लिये कैल्कुलेशन बहुत अच्छी बात है बहतर तरीका बेश तरीका यही है लेकिन अगर आप ब्रेन ओपन है आप देख लिए कि रेशियो से और जल्दी हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है वहां से भी कर लो लेकिन मैं बोलता हूं इस तरीके को ज्यादा प्रिफ्रेंस दो यह ज्यादा जगे हेल्प करेगा रेशियो से ज्यादा हेल्प यही करेगा सक्सेसिम इंक्रीज वाला मैं रेशियो से क्या करता हूं 20 से 21 साल में इंक्रीज है दो साल में कितने के इंक्री तो जो चीज आप कर पाए जहां आपका जैसे ब्रेन फंक्शन किया इसको इस तरीके से की तो भी आपको उतना ही टाइम लगेगा इस तरीके से के तो भी उतना ही टाइम लगेगा थोड़ा सा 2,005 सेगंड का डिफरेंस होगा और कुछ नहीं होगा अगले कोशन को आप 27 दोनों में से कोई तरीका से जाओ आप रेशियों से बिजा सकते हो आप सिदा शिधा देख लो 55.44 परसेंट का भेलू दिया हूँ हाँ है हंडिडर परसेंट पोच रहा है इसका एप्रॉक्स्याम के दिन इसी इसी स्पीट से करते हैं एक्जाम के दिन या फिर होता ऐसा कि डेटा कुछ इस तरीका से होता कि 1870 1875 अठारा सो नबे अठारा सो तिरानबे ऐसे तो फिर आप वो पूरा सॉल करना था अधरवाज पूरा सॉल करें जो नहीं थी मेरे को पता है 12% प्लस 12% 24% प्लस 1.44 45.44 परसेंट का भेलू पता है तो जो 100% होगा 25 का चारगुना होगा तो 25.44 परसेंट का चारगुना किया एप्रोक्स आंसर जो मेरा आया चार साथे 28 और 47 चोग 188 और 2 190 यह वह न तो मेरे 190.8 से थोड़ा कम है क्योंकि वह मेरे पास 25.44 परसेंट का भेलू था तो इस तरीका से आप ब्रेन आपका फंक्शन तेजी से करना चाहिए सोच लो यह अच्छी बात है लेकिन अगर नहीं सोच पाए तो आपको बेसिक तरीका तो आता है बेसिक दोनों तरीका आपको आता है एक जो आपको बेसिक कैलकुलेशन कर दोगे यह 47 जो है 25.44 परसेंट का भेलू है तो 100 परसेंट का भेलू क्या होगा इस तरीके से काटा कुटी करोगे आंसर आजाए जो मेरा CI होगा, वो क्या रहा होगा, 14 से 5 गया 9, और 6 से 2, 7 से 2 गया 5, मतलब 159 इनुट CI है, 625 इनुट के अभेली पूछा है, तो 1459 के सीरह सीरह देख रहा है, 3 टाइमस है, तो जो प्रिंसिपल है, 625 इनुट का 3 टाइमस हो जाएगा, तो आप जैसे भी करोगे, आपका ब दो तीन कोस्टन आते हैं, कभी कभी चार कोस्टन भी मिल जाते हैं, तो जो आते हैं, बहुत तीखे सवाल होते हैं, लोग करने वाजे दो मिनट, धाई मिनट, तीन मिनट बर बाद कर देते हैं, एक कोस्टन है, आप याद अपना धाई-तीन मिनट एक कोस्टन में लोग ले हो सकता है या इससे भी अधिक लेक्चर सी आई पर दो क्यों कम है छोटा है लेकिन इसके कॉंसेप्ट छोटी-छोटे हैं कैल्कूलेशन करने का तरीका छोटी-छोटे हैं उससे आप दिमाग में एक बार इनकल्केट कर लोगे तो तेज करने लगए कोस्टन्स को इस सर्टेन सम इमाउंट्स टू इतना इन टू यर्स एट सिक्स परसेंट पर इनम इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट कंपाउंड एन्वली दसाम बीच यह तो असान हो गया सिक्स परसेंट को लिखूंगा 53 अपॉन 50 एमाउंट 53 उनिट और 50 क्या हो गया प्रिंसिपल तो 53 का स्क्वार गीवेन है 50 का स्क्वार आंसर होगा अब यहां पर आप कर रहे हो 6 प्लस 6 प्लस 6 का स्क्वार अपॉन 100 तो आप बेवगूफी कर देओ आपको डेटा का नॉलेज नहीं हो रहा है आप डेटा को समझने रहो नंबर को समझने रहो जब आप नंबर को समझोगे तो दिक्कत नहीं होगा इसको ऐसे ही समझाया आपको 100% का निकालना है जैसे कर सकते हो आपको और बस आपका आंसर विधिन सब्सक्रण क्या I get used a compound interest annually then what some will become इतना इन 2 years, the rate of 8% compound interest, अब 8% पर दो साल में कितना होगा, 16.64%, amount कितना होगा, 116.64, जो आपका amount होगा, 116.64 होगा, इसका value given है, 100% का निकालना है, जो बच्चा तेज होगा, वो थोड़ा सा दिमाग लगाएगा, option के उपर, किसका 15-16% उतना होगा, लेकिन डेटा बड़े- सारे 2200, 2200, 2200, 2200, 2200, 2200, सारे near-near में भी option है, 2100 और 2200, 2200 और 2200, तो फिर नहीं जाएगा option से, अप्रोक्सिमेशन से नहीं जाएगा, पिछे वाले में दूर दूर थे, अप्रोक्सिमेशन से जाओंगा, थोड़ा सा near में आंजर्टी कर लोगा, अगर नजदिक नजदि में रिस्क क्यों लेना है, अगर जहां बच गया है, जहां रिस्क नहीं है, वहां रिस्क ले लेंगे, मतलब वहां solve कर लेंगे, उस तरीके से, उठाया उपर, तो यह 1000 हो गया, यहां का 2-0 उपर ले गया, 1-0 खतम कर दिया, 3-0 होगा, decimals को खतम कर दिया हमेशा के लिए, अब मैं काटा कुटी करूँगा, 8 से तो सिधा सिधा डिवीजबल है, तो 8 से इसको काटता हूँ, 8-8, 8-4, 32, 8-4, 48, 64, इसको 8 से काटा, तो क्या होगा मेरा, 8-3, 24, 8-6, 48, 48, 64, दो से कट रहा है, 9 से भी कट रहा है, 9 से काट लेते हैं, पहले 2 से काट लेते हैं, 2-5 रहा 27, 2-3, 6, और 29, 18, अब 9 से काट लेंगे, यह तो सिरा सिरा दिख रहा है, 9 का Q भी है, 729, तीन बार अगर 9 से कट जाएगा, तो आंसर आ जाएगा, तीन बार लगतार 9 से काटते हैं, उसको, तीन बार 9 से काटते हैं, मैं दूसरा कलर यूज करता हैं, आप लोग अपने स्प देखो आप थोड़ा सा सिंपल कैलकुलेशन है, तीन चार पांच टेबल पढ़ना था, एक बार आठ का, एक बार दो का, एक बार नाइन का, आंसर आ गया, और इसी के लिए क्या होता है, ताइब बार बार जाता है, क्योंकि confidence के साथ जल्दी जल्दी आपन काटते नहीं है नंबर देखके छोड़ देते हैं, बड़ा सा नंबर है, टाइम लग जाएगा, अगर वही स्पीड में काटना सुरू कर देगा बचा, 15-20 सेकंड में काटके निकल जाएगा, बातों को घराई को समझना, नंबर आप कोस्चन इसलिए जादा लिया हो, कि आप बिल्कूल भ थो थेरेस्ट उन शर्टेन सम आफ मनी फोर थी यहर्स कंपाउंड ऐनुवली एट रेट ऑफ इन्डेस्ट फोर यहन्म इच तेज तेरह सो चो चो बिस लग जाएगा, टैन पर सेबिस तरह जाएगा, तेना पर सेल्पर सेलिए जाए जाएगा, थैंट प्रिस जाइन साल्र इसी तरीके से questions आते हैं और इसी तरीके से आपको करना होता है आगे questions को देखो आप मैं थोड़ा तेज करा रहा हूं क्योंकि आप लोग बहुत सारे questions प्रक्टिश कर लिए हो तो अब आपको यह speed maintain हो गया होगा अब मैं एक एक step धीरे धीरे नहीं करा रहा हूं क्योंकि फिर फायदा नहीं होगा आपको आपको वही speed पकरना है तो आप देखो क्या है यह क्या है कैसा हिंट है कि ratio से जाओ अब मैं रेशियो से जाओंगा एक साल में क्या है 1 upon 16 पहले साल में 16 से 17 हो रहा है तो 3 साल में 16 के cube से 17 का cube हूआ होगा सेवेंटीन का क्यों क्यों होता है उन्चास दे रहा है शिक्चीन का क्यों क्यों होता है 4096 आपको इसका वेलू गीवेन है और इसका वेलू पूछ रहा है यही तो कर रहा है अब ध्यान से देखो नंबर्स को 13 x 3 39 49 x 3 1 47 थी टाइमस हुआ है देख रहे हुँ न थीन को अलग सब्सक्राइब को अलग देखो तो इसका थी टाइमस आंशर होगा ओभी आपको दिमाग लगाना पड़ेगा मेरे को लगा उनिट डिजिट से हो जाएगा लेकिन ऑप्शन भी और ऑप्शन डी मैच कर गया था तो मैं पढ़ लूँगा तीन सके अठाथा तीन नोवसा ता मेटिपलाएगा आंशर इसी स्पीड से कर लोगों को दस सेकंड जाधा का टाइम ही लगेगा यह सब पॉच्छन आप प्राक्टिक्स कर लोगों तो दस सेकंड जाधा ना जाधा नहीं इस सम आफ एक्स बिकम्स इतना आरेस इन टू येस तरे रेट परेनम् विन दरेस्ट इस कंपाउंड एंट मंथली तो आपको एमाउंट गीवेन एट मंथली कंपाउंड किया जा रहा है तो 15 अपॉटी इंटु एट 10 परसेंट मैं लिख दे रहा हूं 15 अपॉटी नूट इंटु एट चार दुना आठ चारती या बारा तीन बचे पंद रहा है तो क्या हुआ कितना परसेंट की निखी ओगा 33.1 आपको गीवेन किसका वेलुए एमाउंट का मतलब इमाउंट कितना दिया हुआ है 133.1 परसेंट का वेलुए 100 परसेंट का निकालना है तो अब तीन बार उसको 11 से काटो आंशर आ जागा तीन बार लगा तार ओ 11 से कटेगा ही कटेगा अधर्वाइज options ऐसे नहीं रहते decimals में रहते बस आपको question रीट करना था समझ जाना था 11 का multiple है तीन बार पटापट पटापट काटो आंसर में जाएगा समझ रहो ना बातों को काटो 11 कमी 11 11 एक बचा 11 कमी 11 6 बचा 11 6 के 66 11 कमी 11 11 6 के 66 मैं point को ने छोड़ दिया decimals को ignore करगा decimals तब नोर करता जब सेभी नंबर को तीन चर बार लिखा रहता है इधर होदर करके अब मैं फिर काटोंगा 11 कमी 11 0 11 5 6 11 6 6 फिर काटोंगा 11 9 9 11 11 6 एक इन इन गड़ो 96 है तो 96 वाला answer होगा option D 9600 कोई दिक्कत हुआ नहीं हुआ मेरेको कोई फ़्यक नहीं परता किधा decimal आगा क्या आएगा जिसमें 9600 का answer होगा इस तरीके से ही आपको एक्जाम के दिन सारे एक्जाम की इस टाइप से एक्जाम में आते हैं आप उठागा paper देखो कोई भी question आपसे छूटेगा नहीं य 1st year 5% for the second year and 6% for the third year दो तिन तरीके से कर सकते हो पहला तरीका आप accumulative rate percent निकालो दूसरा सिधा ratio से खेल जाओ डेटा इजी इजी है तिसरा approximation अगर minimum increase हुआ तो क्या होगा 4,5,9,15% से तो अधिक कहीं increase होगा आप अगर accumulative rate percent निकालेगो तो क्या करोगे कि 4 प्लस 5 प्लस 4 इं अब इस 9.2 को 6 के साथ निकालोगे ऐसे यह brain में करना है मैं आपको अलड़ी बता चुका हूं मन में करना है 15.2 और यह कितना आया चौदूना बार चौदूना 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 एक पचपाल तो 0.552 यह हुआ नो अब मैं add करूंगा तो क्या होगा 15.752 मैं वही बात बोल रहा था जो इसका एक प्रोक्सिया मिनिमम इंक्रीज हुआ होगा 4 प्लास 5 प्लास 6 15 परसेंट तो थोड़ा ज्यादा इंक्रीज हुआ होगा तो मैं चेक कर लूँगा किसका 15 परसेंट इंक्रीज इसके बराबर है आप ऑप्शन जाओगे तब 45 का 15 परस तो जो 675 इसमें एड होगा तो 45 में 675 एड होगा तो यह अधिक जाएगा तब को मन में करना है मिरे भाई मन में करना है 4800 जो 4500 पॉसिबल नहीं तो उसे बड़ा वाला तो और पॉसिबल नहीं है 4000 का 15% निकाले तो कितना है 600 400 के प्रॉक्स में है option c answer 3500 देखना ही नहीं है 3500 का 15% 4000 भी नहीं पहुचेगा मिला जुला के तो आपको अगर आप एक्जाम में होते सीधा question पढ़े options पर देखने में options देखने में option a b खतम c answer 10 seconds अगर आप नहीं देख पा रहे हो मैं सारे तरीके बदाता हूं जो लोग देख लिए वो लोग का speed मतलब pro level जो नहीं देख पा रहे हैं उनका भी तो solution तो बेसिक से कर ले आपको जो आया था cumulative rate percent उससे भी कर सकते थे उससे भी कर सकते थे क्या आया था मेरे को ध्यान नहीं है फिर से 100 निकालना है आपको यहां वह दिख रहा है सिदे आज़ा नहीं भी दिखता आपको options का help दो लेना है न ऐसे नहीं भी भी करोगे तो आपको तो रेशियो में तो आता है तो आपका ब्रेन इतना तेज काम करना चाहिए एक्जाम के टाइम कि आप किसी भी राश्ते से जाओ आंसर के पास फट से पहुंचा फटा फट और यह तभी होगा जब आप प्रक्टिस किये रहोगे मैं सिर्फ पढ़ा दि अगले में फाइप परसेंट का इंक्रीज है तो 21 अपॉन 20 और अगले में 6 परसेंट का इंक्रीज है तो 53 अपॉन 50 यह किस के बराबर है फोर जिक्स तीस जीरो जीरो एट अपॉन 100 जीरो से काट लिया खातम अब मैं कैल्कुलेशन करूंगा 21 का टेबल एक बार पढ़ पढ़ देता हूं आपके सामने इत बार जिससे आप लोग कॉन्फिडेंट रहों सिर्फ बता के चला जाओंगा तो आप लोग खुद से नहीं करोगे 21 दूना 42 चार बचा 21 दूना 42 एक बचा 214 और 218 16 26 का पढ़ता हूं 26 28 12 बचा 26 14 20 बचा और 26 28 जीरो हो जाएगा यही हो अब मैं 53 का टेबल सिधा सिधा पढ़ोंगा आपको पता चल रहा हूं कियों 53 का पढ़ रहा हूं तो मैं आपको बताता हूं क्योंकि एक कटे गा ही कटेगा अगर 53 से यह कंप्लेटली नहीं कटेगा तो मेरे आंसर्स नेचुरल नमबर नहीं रहेंगे योगि 53 क्या है एक प्राइम नंबर है काटा 53 से वन टाइम्स गया कित्रा मिला मेरे को साथ और उदर चौबीस साथ एकतिस तीनसो अठारा छे टाइम जा रहा है सिधा सिधा छे ती आठारा छे पाचे तीस सिक्स्टीन टाइम्स कट गया अब मेरे को मिला क्या आंसर 25 इंटू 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 two into five ten इह मेरा है क्या इए कई है मेरा इंट्रेजर टो आपका मैं क्या करना चाहता हूं बातों कॉंडे कर गए होंगे अब्रेंबल अंसर आपके हाथ में अगला क्बोशन आप रहे इंट्रेस्ट ईनू गर्ष्टू यंटू if the rate of interest is 20% for the first year, 40% for the second year, 50% for the third year यह data आसान है, फटापट मैं लिख दूँगा, 5 से 6 हुआ होगा, 7 से 5, मतलब 5 से 7, और यह 3 हुआ होगा दौस्टा, यह मेरा amount है, यह मेरा principal है, पूछा क्या है, आप से, what is the sum, sum मतलब principal निकाल लो, काटा कोटी यह स्टार्ट किया, 7 यह 21, 21 दूना 42, 24, 6 से खाटा, 6 चाओ का 24, तो आपको मिल गया, एक unit का value, 40, तो आपको निकालना क्या है, 5 पचे 25 दूना 50, पचास unit का value निकालना है, 50 दूना 40, वही ratio मैं इस तरीका से लिख दिया हूँ, ऐसे भी ratio लिखा जाता है, आप लोग confuse मत होना, यह 6 गुणा 7 गुणा 3 है, और यह क्या है, 5 गुणा 5 गुणा 2, मैं इसका value से compare किया हूँ, काटा, तो एक unit का value 40 है, तो 50 unit का value 50 into 40, मैं यहां पर ऐसे क्यों किया, क्योंकि मिलेको data दिख रहा था, 50% है, 20% है, 40% है, इसका fraction value में easily लिख सकता हूँ, तो मैं ऐसे चला गया, मिलेको वहां 4%, 5%, 6% दिख रहा था, अब हर बार मैं बोल रहा हूँ, शुरू से data देखके decide करो, कैसे solve करना best है, जब आप data देखके, यह decide करना लगे solution का तरीका best कौन सा है, तो आप तेजी से निकलोगे, अब अगले question को आप देखो, what will be the compound interest, on a sum of 25,000 for 2 years at 12% per annum, if the interest is compounded 8 monthly, 8 monthly compound किया जा रहा है, 25.9712, 25.9712%, answer, होगे answer, अब मैं approach देखूं, तो देखो आपको option थोड़े close-close है, 63946493, यहाँ I think comma होना चाहिए, comma नहीं होगा, तो option B और D खतम हो जाएंगे सिधा, अगर comma नहीं दिया, तो option B और D खतम होगे, option A और C में से answer होगे, क्योंकि देखिमल में कभी इतना कम तो आएगा नहीं, 25 जर का, 26% के approach, तो मैं आपको बता रहो, approach भी यहाँ पर 46% निकाल के चेक कर सकते हो, लेकिन डर हो, सहब बहुत सारे options close-close है, तो risk नहीं लेना है, जब option close है, तो बिल्कुल risk नहीं लेना है, आपको calculation सिखा ही गया है, इसलिए, मैं इसको नीचे किया, तो 4 decimal से होगे, तो 3 0 काट लिया, तो 3 0 बच गया, 25 से काटा, तो यह 3 के 3 0 भी कट गया, 25 4 के 100, कट गया, अब मैं उपर डिवाइट कर दूँगा, फोर से, 4 6 के 24, 1 मिला, 4 4 के 16, 3 मिला, 4 5 36, 1 मिला, 4 2 8, 4 32, 4 692.8, मतलब 4 693.8, रिस्क लेना ही नहीं है, बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना, जब थोड़ा भी आपको डर लगे, के प्रॉक्स से आंसर गलत हो सकता है, कैल्कुलेशन करो, कैल्कुलेशन करने आपको आता है, जिसको नहीं आता है, ओ लोग डरेगा, और ओ लोग समय भरबाद करेगा, अगला कोशन आप देखो, वाट वी देखो, डेटा एक्जामने रिपीट कर रहा है, वो डेटा भी रिपीट कर रहा है, तो आप इसका फाइदा उठाओ, रट्टा लगाके, इसका फाइदा उठाओ, आप रट्टा लगाके, सेम काम है मेरा करूंगा, चार दो, छे जी जी रो नीचे आएगा, एक जीरो कट गया, तो नीचे 5 zоля बचे है, दरे पास, अब ये दिख रहा है 25 का मल्टिपल है, 25 से एक बार काता, तो कितना बार में किया ? 25 से कम 25, 25 दो ना 50, 25 पार 25, वह बढ़ावावा खानेक है चार के चीतम नेश्चेत रहा पाश्चेट भूंग है। तैलेंड़ना है 328 252 32 32 कितना बचा 181 1932 आकर एक्सबरान में 21 से शोलो विट राइट एंसर ओप्शन बी देखो यहां पर आप फस सकते ते अगर अगर अप्रोक्सीमेशन से गय तो 8106 8116 80168156 पर अप्रोक्सीमेशन लेना कहाँ जो बहुत दूर-दूर हो और हुए तो बरबाद करोगे समय और जब दूर है तो आप फटा-फट लेकर आंसा टिक करो अगले कोशन को आप देखो तो दो साल तो 20-20% पर चलेगा लेकिन तीसरा साल 20 का 2.5% पर चलेगा तो कितना हुआ पांचों का भी चार दूना आठ परसेंट तो तीन साइकल है दो 20% का और एक 8% का अब आपके मूड पे डिपेंट करता है आप कैसे जाओ मैं जाओंगा एक्स प्लस वाई सक्सेसिप से क्यूं जाओंगा कि एक बार एमाउंट निकालू और एमाउंट निकालके प्रिंसिपल को माइनस करके कंपाउंट एंट्रेस्ट पर पहुंचू प्रोसेस लंबा है कैल्कुलेशन अल्मोस्स से भी पड़ेगा तो मैं सीधा इफेक्टिव रेट परसेंट निकालके और सी आई निकाल दूँगा निकाला यह 20 प्लस 20 फोटी और फोर हो जाएगा 20 का स्कॉर अपोर 100 तो 44 इससे म निकालना है किसका किसका निकालना ए 7200 कुछनि करूंगा मेरेको पता है 72 से इसको मोल्टिप्लाई करूंगा मेरेको आंसरमिल जाएगा क्योंकि परसेंट से 2-0 काट लिहाओ अब एक बार मैं 8 अबर 8 का टेबल पढ़ूंगा और क्होंगा पढ़ना शुरु किए याच दूआ जोला आठफचे चालीश इगा टालीस आठफचे चालीश चालीस आठफचे चालीस चालीश ना यान केर टेवल पढ़ा नौ शा के चालीश का। नौ एकम नौ पान, चालीश नौ ओक्धा, दू आ जातीस इतना असान कोश्चन है अगर आप थोड़ा सा कैल्कुलेशन थोड़ा सा टेवल आपको आता है तो बिल्कुल ही बेसिक सा कोश्चन करने का तरीका बेसिक है अगले कोश्चन पाम देखें इस सर्टेन सम अफ एमाउंट्स टू ब्यालिस जीरो फाइफ पॉइंट फाइफ फ साइकल रहेगा और तीसरा साइकल रहेगा आपका दस का पंद्रा पंद्रा का करो गें दस नहीं आया ना छे आया पांच यह वांश्चे का निकाल लो एक क्युमिलेटिव लेट पर्सेंट और ट्याल्कुलेशन कर दो जिसकिसी थोड़ा सा ओध दिमाग काम करेका वो 32.25 हुआ अब 32.25 और 6 को सॉल करेंगे तो 38.25 प्लस 6 को मल्टिप्लाई करके दो डेशिमर अबढ़ा लेंगे 25 चाका 500 और 32 चाका 91, 93 1.935 अब मैं इसको एड किया तो क्या होगा मेरा एड करवा 5 358 9211 और 40.185 अब आपको जो मिला है वेलू ओ 40.185 परसेंट का वेलू मिला है सॉरी 140.185 क्योंकि amount दिया है CI ने दिया हुआ है 140.185 का भेलू पता है आप से पूछा क्या है 100% का भेलू आप थोड़ा सा गौर से देखो मैं डिवीजन टाइप आपको दिखाया था बड़े नंबर को गौर से देखो कितने से कट रहा है थोड़ा सा गौर से देखो तो 14 42 हो रहा है 14 x 3 42 हो रहा है तो लास्ट वाले में 3 से मल्टिप्लाई करों तीन पचे 15 अठार तीया चाओ ने पचपर यह पार्ट सिधा सिधा 3 से कट रहा है जो आंसर होगा 3000 होगा जो आंसर होगा 3000 हो बातों को समझ रहे हो ना गहराई को अब गौर से देखा करो नंबर को देखो 14 या 42 जैसे आपको 13 और 65 अलग अलग रहता है 14 और 98 अलग दे देता है तो आपको 7 का मल्टिपल दिख जाता है उसी तरी का सिधा बड़े नंबर है इसका मल्टिपल देखा 3 ताइमस इसका मल्टिपल देखा 3 ताइमस उली खा गया है तो आंसर होगा 100 का 3 ताइमस बतलब 3 पर 00 रहेंगे और कुछ नहीं रहेंगे जब आप इस तरीका से एक्जाम की दिन देखने लोगे तो आपको कोई रोक नहीं पाएगा रोकने का बात थोड़ो आप रैंकर्स के लिस्ट में चले जाओगे आपको जाना है तो ऐसे कोस्टन्स को ऐसे नंबर्स को देखना पड़ेगे और जब आप देखोगे तो आप प्री में थोड़ा कम भी किया है तो 500,000 में भूच जाएगा रैंक दा इंट्रेस्ट टू भी पेड अन सम अव थर्टी थाउजेंट एड फंद्रा पर्सेंट परेनम आफ्टर टू साइज टू अपॉन थी यर्स इफ इंट्रेस्ट कंपाउंडे यर्ली आपको सिधा- अब इस तेन के साइकल को सॉल करो 32.25 प्लस 10 कितना हुआ 42.25 और जब मैं 32.25 में 10 से मल्डिप्लाइ करूंगा तो एक डेसिमल आगे चला जाएगा कैसे आगे चला जाएगा देखो आप इंटू 10 अपॉन हंडे एक जिरो से एक जिरो गया एक डेसिमल आगे चला गया तो मै मैं 42.25 में 3.225 एड़ किया यह मेरा आया इफेक्टिभ रेट परसेंट एड़ करता हूँ तो 45.475 अब मेर springs 30,000 का 45.475 निकालए तीन का टेबल पढ़ो आप नमबर्स नहीं देखने है decimals नहीं देख लें तीन का टेबल पढ़ा तीन पच्छे 15 तीन साथे 21 एक बाइस तीन चोग का बारा दो चौदा 45 ती या 135 एक तो 136 तेरह 6 चार दो जिसमें है option B will be the right answer तो आप questions को करने के technique आपको मिल गए होगे around 35 question 38 question मैं करा दिया हूँ 38 questions आपको सिर्फ एक pattern पर मैं 38 question कराया और सिर्फ दो तरीके पर अभी एक दो तरीके और है एक दो pattern और है उस पर भी मैं 30, 30, 40, 40 question कराऊँगा क्योंकि number of question इसलिए ज़्यादा करा रहा हूँ कि CI कैलकुलेटिव आता है और time taking होता है आप मेरे साथ number of question ज़्यादा कर लोगे तो confident रहोगे तो मैं आपको 30, 40 question मतलब around 60, 70 question ज़रूर कराऊँगा 60, 70 करने के बाद आप बार बार इसको practice करो exam के दिन CI आपको आसान लगेगा और time save कराएगा time लेगा नहीं यह सबसे ज़्यादा time consuming chapter है questions बनते हैं तो आप यहाँ से time save करने लगे तो सुचो आप कितना आगे निकल जाओगे तो आज का lecture यहीं तक कल के lecture में आप लोग देखेंगे अगला type जो आता है क्या होगा everyone आज हम लोगा compound interest का lecture number 2 देखेंगे इसमें मैं आपको और कुछ methods बताऊँगा जिससे compound interest निकालते हैं जिससे और भी जो चीजे होगी कभी कुछ देता है second year का compound interest बताओ कभी third year कभी fourth year तो कुछ एक method जो होगा वो help करेगा जब कुछ अलग type के question बनेगे जब कुछ अलग type के question बनेगे उसमें ये help करेगा लेकिन जो चीज मैं पढ़ा चुका हूँ दो method एक था successive increase और एक था ratio उस दोनों से आपका 70 to 80% question जो अभी के exam pattern में पूछ रहा है वो solve हो जाएंगे लेकिन हम लोग तयारी कर रहे हैं पूरा तो 100% तयारी करेंगे एक चीज और बता दू कभी कोई subject का या कोई chapter आप 100% नहीं पढ़ सकते हैं हाले कि 95% 98% पढ़ सकते हो तो maximum चीजे cover करने के कोशिश करेंगे 100% जो word बोलता है गलत बोलता है तो मैं आपको उसमें help मिलेगे कुछ एक method बताऊँगा तो तो आपको इसको भी learn करना है इससे भी आपको compound interest निकालने amount निकालने सब कुछ हाएगा लेकिन जो बाते में बताऊँगा जहां पे इसको ध्यान देना है सिर्फ वहीं पे उच करना है ऐसा नहीं कि हर जगे ये method ये उच करना है मैं जो बाते बोलता हूँ उसको आपको बहुत ध्यान से सुनना है और उसी को यूज करना है जहां पे यूज करना हो वहीं पे हर जगे नहीं हर जगी यूज करने के लिए method आपको अल्रड़ी बताया जा चुका है स्टार्ट करते है हम लोग का जैसे मैं example से ही लेता हूँ theory based अगर मैं PRT लेकर solve लिखूँ तो क्या होगा lindy बनेगा और आप लोग भी बोर हो जाओगे कि PRT सब ले रहा है और गंदा सा equations सिर्फ बनेगे तो इसको समझाने के लिए मैं numbers का help लेता हूँ अधरवाज मैं PRT के help लेता तो बहुत ही गंदा लगता यह solution या फिर equations तो मैं equations लिखूँगा ही नहीं variables मैं काम ही नहीं करूँगा सिर्फ numbers में काम करूँगा जैसे मैं example के तोर पर एक number लिया 1000 यहां लिखता हूँ 1000 बोला मेरा 1000 रुपी प्रिंसिपल था और जो rate परसेंट था ओ मैं 10 परसेंट माल लिया rate परसेंट 10 परसेंट था तो मेरा एक साल का CI क्या मिलेगा 100 रुपया आपको आता है 10 परसेंट निकाल दिया अब मैं बोला ठीक है दो साल में क्या आएगा यह बताओ तो मैं बोला ठीक है दो साल का निकालता हूँ तो दो साल निकालते कैसे आपको आता है हजार रुपया का दो साल कैसे निकालोगे आपको पता है पहले साल भी C.I. मिलेगा और दूसरे साल इस C.I. पर भी C.I. मिलेगा मतलब पहले साल आपको इस पे 10% मिला तो 100 रुपय मिला और दुसरे साल तो पूरे का 10% मिलेगा ही आपको समझाया था इस पर 10 मिला तो 110 मिला तब इस तरीका से भी इसको understand कर सकते हैं इस 110 का 10% 11 आएगा यही बोला था नो तो यह 121 हो जाएगा इस 11 को एक और तरीके से understand कर सकते हैं किस 100 पर मेरे को 10% मिला 10 रुपया और इस 3 पर मेर 11 का इंट्रेस्ट मिला तो 11 का इंट्रेस्ट कैसे आया प्रिंसिपल पर 10% और इस इंट्रेस्ट पर 10% अब मैं बोलूँगा अगले साल यह फस्ट यह का इंट्रेस्ट है यह सेकंड यह का इंट्रेस्ट होगा अगले साल 100 रुपया का तो इंट्रेस्ट मिलेगा ही मिलेगा लेकिन और भी कुछ इंट्रेस्ट मिलेगा, जो इस इंट्रेस्ट के ऊपर मिलेगा, इसका 10 परचंट है अब मेरे को दो साल का इंट्रेस्ट कोई पूछेगा, तो 100 प्लस 100 प्लस 10, 210 रुपे यह साल का इंट्रेस्ट कोई बोले तीन साल का इंट्रेस्ट है दूसरे साल भी सो कमाया लेकिन इस पे भी दस पर शेट मैं कमाया थो एक सो धस ओ गई तीसरे साल मेरे को इस पे तो 100 मिलेंगे ही साथ साथ जो इंट्रेस्ट मिल चुके थे उसके उपर भी इंट्रेस्ट मिलेगा तो एक इंट्रेस्ट ये है तो इसका 10% मिलेगा तीसरे साल तो तीन साल का क्या हुआ, 100 प्लस 100 प्लस 300, 10 प्लस 10 प्लस 20, 330 और 331, 331, 3 साल में 1000 रुपया पर, रेट परसेंट जब 10 परसेंट हो, तो आपको मिल रहा है 331 का ब्याज, मैं statement लिख देता हूँ, मैं P 1000 लिया हूँ, सारे case में, मैं अभी आपको theoretical पार्ट समझा रहा हूँ, सा जो को understand करना, एक बार थोड़ा 10-15 मिट, 20 मिट बोर हो लो, उसको मज़े आएंगे question solve करते time, यो खुद में theory पढ़ना ज्यादा पसंद भी करता था, question सी solve करता था, इसलिए आपको number of question ज्यादा solve कराता, आईए अगला हूँ मैं बोलू, 4 साल के लिए same कहानी ले रहा हूँ तो क्या होगा, पहले साल 100 रुपया, दूसरे साल 100 रुपया, प्लस इसका 10 रुपया, तिसरे साल फिर 100 रुपया, और इनका 10-10 और इसका एक, चोथे साल क्या होगा, 100 रुपया, और इस तीनों पे 10-10 परसेंट, इस पे 10-10 परसेंट, तो 10-10 तीन बार, और इस तीनों पे 10-10% 10-10% 10-10% और इस 1 पर 10-1 मतलiqu 0.1 मैं क्या किया हूँ हर इंट्रेस पर 10% लिया हूँ चौते साल में इस साल में हर इंट्रेस पर 10% लिया इसका 10%, इसका 10%, इसका 10% और कुस तो नहीं किया जब आप इन चीजों को देख रहे हैं तो आप पहला चीज कोई पुछे एक साल का क्या हुआ एंट्रेस्ट, तो 100 रूपया, कोई पुछे दो साल का एंट्रेस्ट क्या हुआ, तो 100 प्लस 100 प्लस 10, 210, कोई पुछे तीन साल का एंट्रेस्ट क्या हुआ, तो 100 प्लस 100 प्लस 10, प्लस 10, प्लस 10, 10, टोटल हुआ, 330 प्ल साल का इंट्रेस निकालने आता है जब आप एक चीज को आप नोटिस करोगे तो हर बार आपको फिगर बनाने की ज़रूरत नहीं है ऐसे फोटो बनाकर सॉल करने की एक चीज आपको एक फिक्स रेशियो मिल जाएगा पहले में उस रेशियो को लिख देता हूं फिर आपको उ यूज करो गए तो सीधा आंसर स्टिक करना चूरू करोगे मैं रेशियो लिखा इसर इग्यारा नहीं की 11 का इसकुरे का होता है 121 कि 11 को अधी परफोर क्या होता है 11 का तूदी पॉर फोबवार फोर क्या होता है पूर वन मैं इस पार्ट को ऐसे मिटा दिया अब मेरा क्या है यह रेशियो आपको याद रखने का तरीका था 11 11 का स्कुरर 11 का क्यूब 11 का पूर 4 पहले साल के लिए रेशियो यह है दूसरे साल के लिए रेशियो यह है एक साल के लिए यह दो साल के लिए यह तीन साल के तो 5 साल के लिए पहला वर्ड 5 होना चाहिए, देखो पहला वर्ड 1 साल के लिए 1, 2 साल के लिए 3, 4 साल के लिए 4, अब आगे निकालना है, पहला हो जाएगा नंबर 5 साल के लिए 5, 2 साल 4 प्लस 6, 10, 3 साल 4, 10, 4 प्लस 1, 5 और फिर 1, इस तरी के साथ यहां भी नोटिस कर सकते ह यहां पर 2 हो गया, दूसरे साल के लिए और 1 ही है, तीसरे साल के 3 अपना खुद का, फिर 2, 1, 3, फिर 1 आगया, आप अगले देखो, तो अगर 3, 3, 6, 3, 1, 4, फिर 1 आगया, उसी तरीके से आया है, जैसे आप याद रखो, लेकिन आप याद रखना ना उपर के कम से कम 4, अब ये रेशियो आया कहां से आप ध्यान दो, देखो, ये एक है क्या, पहला बार जो इंट्रेस्ट मिला प्रिंसिपल पर, जो 100 के उपर, जो 100 का इंट्रेस्ट मिला, वही वन है, अब ये 2, 1 क्या है, आपको दिखाता हूं, 2, 1 क्या है, ध्यान से समझना, थोड़ा सा मैं समझा देता हूं धीरे-धीरे, आप लोग थोड़ा तेजी इस प्यूड में देख सकते हो, जिसको स्लो पसंद नहीं है, देखो क्या है, मैं बोला, 1000 रुपे पर पहले साल में क्या इंट्रेस्ट मिला, 100 रुपे और दूसरे साल में इस पर क्या इंट्रेस्ट मिला, 100 पर 10, तो यह फस्टियर मिला इंट्रेस्ट, और यह सेकंडियर, अब मैं बोलू, कि यह 2 रेशियो 1 क्या है, तो जो प्रिंसिपल था, उस पे दो बार इंट्रेस्ट लगा था, एक एक दो, इसमें दो से मल्टिप्लाई कर दो, और जो इंट्रेस्ट था, उसके इंट्रेस्ट के और एक बार दस आया, अगर मैं इसको दिखाऊं, तो आप यहां से देख सकते हो, तीन बार 100-100 का इंट्रेस्ट लिया है, तो मैं हजार पर कितना का इंट्रेस्ट मिला, पहली बार 100, इसके उपर दूसरी बार कितना का इंट्रेस्ट मिला, 10, इसके उपर अगली बार कितना मिला और यह क्या है फरस्ट यह एक्या है नीजुट यह क्या है ठाड और तीन साल का है त्ट रेशो क्या चलता है घिन धीन हम इंफील्ट तेस और 630 100 30 plus 1 331 समझ रहो ना अगला वाला में बात करूँ तो सेम काम करूँगा उसके लिए मेरा मेरे को पता चल गया कि इंट्रेस्ट कैसे मिलता है पहला साल का क्या होगा 100 दूसरे साल का इसका 10% 10 तीसरे साल का इसका 10% 1 चौतरे साल का इसका 10% 1 100 का 10% 10 10 का 10% 1 1 का 10% 0.1 इस पर रिश्यू कहा चलता है 4, 6, 4, 1 multiply किया 400 plus 60 plus 4 plus 0.1 इसा में plus है आप यहां से भी notice कर सकते हो 100, 100, 100, 4 बर आया है यहीं 4 है 10, 10, 10, 10, 6 बर आया है यहीं 6 है 1, 1, 1, 4 बर आया और यह 0.1 एक बर आया यहां पर भी आप 3 बर 100 आया 3 बर 10 आया और एक बर बनाया मैं उसी चीज को लिखा हूँ कुछ नई बातें नहीं लिखा हूँ सिर्फ आपको बोल रहा हूँ बार बार ऐसे लिखने के बज़ाए इस रेशियो को याद रख जाना तो आपको जब कभी बोले दो साल का C.I. निकालो तो आप इस तरीके से रेशियो लगाए निकालोगे तीन साल का C.I. निकालो तो ऐसे निकालोगे चार साल का C.I. निकालो तो ऐसे निकालोगे दो तीन एक जामपल आप सॉल्व करो तो आपको थोड़ा सा ज्यादा अच्छा फील होगा मैं एक्जामपल लेता हूँ मैं ले लेता हूँ प्रिंसिपल बारा हजार रेट परसेंट पंदरा परसेंट बोला कि दो साल का C.I. बताओ टाइम टू साल में क्या होगा C.I. और फिर वही कोश्चन में बोला जब टाइम तीन साल हो तो फिर C.I. क्या हो एक कोश्चन और एक कोश्चन और लिख देता हूँ कि प्रिंसिपल आठाजार है रेट परसेंट मैं यहाँ पे टॉन्टी परसेंट ले लेता हूँ और बोला टाइम जो है तो आप बताओ C.I. मेरे को पता है आप लोग को मेथड आता है लेकिन फिर भी मैं इस मेथड को भी सिखा रहा हूँ तो इसके पीछे रीजन होगा कुछ ना कुछ तो पहले आप इस दो कोश्चन सॉल करो आप लोग को पता होगा कि आप बेसिक से भी कर सकते हो सक्सेसिप से 32.25 निकाल दोगे इसका इसका आप कितना आता है 52.0875 आता है 15 परसेंट का 3 साल में 52.0875 परसेंट आता है उतना निकाल दोगे 20 परसेंट का 2 साल 44 परसेंट निकाल दोगे मेरे को पता है इस तरीका साब कर लोगे लेकिन ये तरीका भी लर्न करो ये मेथड भी लर्न करो 12,000 का 15% क्या होगा 15 गुण 12 अठारा सो पहले साल अठारा सो का इंट्रेस्ट आएगा पहले साल अठारा सो का इंट्रेस्ट आएगा दूसरे साल इसका 15 परसें तो 18 गुणा पंदर कितना होता है? 270 दो साल में यही मेरा एंट्रेस्ट आएगा 1800 और 270 दो साल का रेशियो क्या चलता है? 2 रेशियो बना 18 गुणा 36 इंटो 270 इंटो 1 36 प्लस 270, 3870 स्याई हो जाएगा 3870 स्याई हो जाएगा समझे रहो ना? अब मैं बोलू 3 साल का क्या होगा? तो मैं इसी जेटा को आगे बढ़ाता हूँ इसका 15 परसेंट एक बार और लिखता हूँगा कितना होगा इसका 15 परसेंट? 27 और साढ़े तेरा 40.5 40.5 10 परसेंट 27 उसका आधा किया तो 5 परसेंट मिल गया 13.5 27 प्लस 13.5 एड कर दिया 40.5 अब तीन साल में क्या रेशियो चलता है? 3 रेशियो 3 रेशियो अब मैं इसको सॉल किया तो क्या होगा? 1800 इंटू 3 चोवान साओ प्लस 27270 इंटू 3 क्या होगा? 810 और 40.5 इंटू 1 40.5 अब मैं इसको सॉल किया तो क्या मिला में रेखो? 5400 प्लस 810 621 0 प्लस 40 तो 6250.5 0.5 इस तरीका से क्वेश्चन सॉल होगा मेरा CI आ गया आ गया नो? अब मैं उस क्वेश्चन को सॉल करना चाहूँ ऐसे ही सॉल कर लोगा 8000 का 20% क्या होगा? 1600 इसका 20% क्या होगा? 320 यह 2 रेखो 1 चलेगा तो सोरा दूना 32 और 3 3520 होगी दर है अगर मैं इहीं पर 3 साल का निकालने का कोशिश्चन को क्या होगा? उसको एक बार आगे बढ़ा दूँगा 32 दूना 64 हो जाए गयी और रेशियो के चलेगा 3 रेशियो, 3 रेशियो होगा multiply किया तो यह 4800 आप तेजी से में समझा रहा हूँ यह हो जाएगा 640 प्लस हो जाएगा यह 64 add किया तो 4 प्लस 0 785 45 आप बातों को understand कर गए होंगे किस तरीका से निकालते हैं? आप CI को इस तरीका से में निकाल सकते हूँ लेकिन मेरा purpose सिर्फ यह सीखाना नहीं था इस method को सीखाने का purpose कुछ और था उस purpose के पीछे चलते हैं दो example आप इस पे भी सीख लिये हो अब मैं आपको जो सीखाने के लिए यह method बताया, वो सीखने का कोशिश करते हैं इस example को मैं रखता हूँ उसके पहले मैं ओ method सिखा हूँ पहले एक बात आप से बता दू आप यह बात समझते हो ना two year और second year three year और third year आपको पता है दो साल मतलब पूरा पूरा दो साल second year मतलब सिर्फ दूसरा साल three year, completely three year three year, तीनो साल और third year मतलब only third year इन बातों को आप समझ रहे हो जिससे हम लोग बजपाने पढ़ते हैं तो कोई पूछा किस क्लास में पढ़ते हो तो अपन बोलते हैं शिक्स्त क्लास में या एट्थ क्लास में या एट्थ नहीं बोलते थे कि आठ्थ क्लास में पढ़ते हैं आठ्थ क्लास हुआ तो आलग अलग आठ्थ क्लासे का बात हो रहा है एट्थ बोला तो मैं एट्थ क्लास में पढ़ता हूँ या फिर ऐसे भी बोल सकते हो child है तो बोला 8th child तो आठवा child बोला 8 child तो टोटल 8 child इस तरीका अग्याद आप समय सकते हो mango का भी example ले सकते हो कि 8 mango मतलब पूरे कोई टोकरी से 8 mango का बात हो रहा है 8th mango मतलब कोई आठवा mango बहुत सारे mango को ऑसमें 8th mango का बात हो रहा है सिर्फ एक साल के लिए थे दो साल के लिए तो मैं इस एक और दो को मिटाता हूं आपको सिखाने के लिए अब मैं बोलू अब मैं बोलू कि क्या इसमें फस्ट इयर का इंट्रेस्ट क्या है look the stock Centres ौश्च यर का सब्सक्राइं कि अब ऐसा नहीं बोला कि आसा गिया है कि क्या कूकि क्या है अगर टू एर बोलता तो यह 210 अगर यह विए ट्रीयर त्रीयर आपको पूरा 3 year 331 लेकिन 3rd year 121 तो आप 2nd year 3rd year का मतलद समझ गए अब आपको question पूछेगा direct कि 3rd year का interest क्या होगा 2nd year का interest क्या होगा 4th year का interest क्या होगा ऐसा नहीं कि 4 सिर्फ 4th year उस ताइम पर आप confuse ना हो इस बज़े से आपको यह चीज़ ध्यान रखना है और यह ratio ध्यान रखना है अब मैं question यहीं पर बोलता हूं कि सिधा पूछता में कि principle 1000 रुपया है जो question यहीं था principle 1000 रुपया है और 8% 10% है तो बोला कि आपको time नहीं दिया है सिधा बोला find ci of third year ci of third year तीसरे साल का बयाज बता है तो क्या अंसर होगा 121 लेकिन आप उतना जल्दी निकाल पाओगे बिना लिखे है तो हां कैसे निकालोगे तो पूरा 3 year का ci निकालो उसमें 2 year का ci minus कर लो तो पूरा 3 year का ci क्या हुआ 331 पूरा 2 year का ci क्या हुआ 210 यह क्या हुआ 121 लेकिन पूरा ऐसे करने की जरूरत है नहीं है योगि आप तो ऐसे लिखोगे तो timer बाद होगा तो आपको सिधा ratio को ध्यान रखना है आपको पता है कि 3 साल का ratio क्या होता है 3 3 1 दो साल का ratio क्या होता है 2 1 तो आप ratio से ratio को minus कर दो स 100 को मिटाता हूं मैं सिद्या कर लिखते है 100 से कर लिखता है अ तर्ड के इंट्रेश का आता है 10 सिधा 3 एक 155 का बतहा हो तो आप क्या कर eg अर्व कर से पे 3 3 23 साल कर निकाल लेते फिर 2 1 धो मैं आपको समझाता हूं 2 साल का निकाल हो गया believe 100 उर 10 तो दो साल के क्या होगा 2, 1 तो यह 210 और जब अफ़ तीन साल का निकालोगे तो क्या होगा 331 और फिर minus करोगे तो 121 आएगा, लेकिन मैं क्या बोल रहा हूँ कि आपको ऐसे ना करके सीधा ratio को ही minus करो और solve करो, मैं अब रatio से रेशियो को माइनस कर दिया, तीन साल के रेशियो को माइनस किया, दो साल के रेशियो से, तो क्या आया, टू, और यह एक का एक आजाएगा, यहां से आप सिधा निकालोगे, तो 100 प्लस 20, प्लस 1, क्या हुआ, एक सिधा आपका 3rd year का इंट्रेस्ट आ गया, कोई पुष्ता 2nd year का इंट्रेस्ट बता हो, इसी क्वेश्चन है, तब वो क्या करना था, 100, 1st year, और यह 10nd year, रेशियो माइनस किया, 2 से 1 गया, 1, और 1 से 1 सिधा आपका, 2nd year का इंट्रेस्ट का है, यहां से आप देख सकते हो, 4 से 3 गया, 1, 6 से 3 गया, 3, 4 से 1 गया, 3, सब सही है, और 1 का 1, अब मैं इसको solve किया, तो क्या मिला मेरे को, 100, प्लस 30, प्लस 3, प्लस 0.1, तो 133.1 मेरा 4th year का इंट्रेस्ट आएगा, अब मेरे को चेक करने का मन किया, कि चेक करलो 4th year का इंट्रेस्ट क्या है, तो मैं इस नमबर को add करके चेक करता हूँ, चेक किया, तो 10, 10, 20, 10 एक, एक, दो, एक, तीन, और 100, प्लस 1, 100, प्लस 30, प्लस 3, प्लस 130, प्लस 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 एंट्रेस्ट होना है, तो direct आपको 4th year का CI बोलेगा, तो भी निकाल लो, direct आपको 3rd year का CI बोलेगा, तब भी निकाल लो, आओ कुछ example solve करते हैं, कि direct question आपको बन रहा है, कि 3rd year का CI बता तो भी आप निकाल लो, principle में late करता हूँ, question में, 8000, rate percent में late करता हूँ, 15%, और question बोला, पहला question, CI of 3rd year, बता, अगला question में देता हूँ, खुद से आप लोग एक बार solve करना मेरे भाई, principle में दिया 12000, यहाँ पर rate लेता हूँ, 25%, 10% लेता हूँ, थोड़ा छोटा होगा, number, 10% यहाँ बोला CI बताओ, 4th year का, अगला question में लिखतेता हूँ, यहाँ पे, आप लोग ध्यान से देखो, यह principle में ले लिया 10,000, rate percent में थोड़ा सा लेंदी ले लेता हूँ, 12%, बोल दिया बतादो CI आप, 3rd year का, काफी है इतना example, एक easy question ले लेता हूँ, CI ले लिया, बताना है आपको 50 year का, क्या होगा, जब principle 10,000 हो, और interest 10%, इन चारो question को आप solve करो, फटाफटा solve कर लोग, आपको क्या करना है, पहले आपको 3rd year निकालना है, 3rd year के लिए इसका 15% पहले निकालो 1200, फिर इसका 15% 120, फिर इसका 15% कितना हो, 27.5, कैसे किया इतना तेज, तो 18-10% हो गया, उसका 9, 27.5, 27, 18 plus 9, 27, तिये मेरा 1st, 2nd, 3rd, मेरे को CI थार्ड year का, निकालना है, 3rd year का ratio के चलता है 3, 3, 1, 2nd year का ratio के चलता है 2, 1, तो 3 से 2 गया, 1, 3 से 1 गया, 2, और 1 का 1, तो 1200, प्लस 360, प्लस 27, 15, 87, ये मेरा जो होगा, 3rd year का interest होगा, 3rd year का interest होगा, error नहीं नहीं किया हूँ, जोडने में, नहीं, तो 3rd year का सिधा-सिधा interest आप निकाल के रखती है, जा में questions आ रहे हैं, MTS का paper उठागे देखोगे तो questions आयोगे, सिधा-सिधा 5th year का interest बताओ, इस बज़े से इसको पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि ये पूछ सकता है, कोई बड़ा चीज नहीं है, सिधा पूछ देगा 7th year का interest बताओ, तो 7th year पुछेगा, 10th year पुछेगा, 14th year पुछेगा, उसके रहे मैं अलग logic बताओंगा, ये 3-4th second तक का मैं बता रहा हूँ खुद से, ऐसे, आपको पूरा ध्यान से logic सिखते जाना है, अगला question बोला, कि आप 4th year बताना है, पहले आप इसका 1200 का लिखोगे, 12,000 का 10 पर देना है 1200, फिर इसका 10% 120, फिर इसका 10% 12, और 4 साल का बात हो रहा है, तो इसका 10% 1.2, आपको रेशियो यादे 4-6-4-1, चार साल का, तीन साल का रेशियो यादे 3-3-1, तो 4-6-4-1 है, तो यहाँ पे, यह 1200 हुआ, यह 360 हुआ, यह 36 हुआ, और यह 1.2 हुआ, अएड कर दो सबको, 396, 15, 157 पॉइंट दो, यह क्या हुआ, 4th year का CI हुआ, इस प्रिंसिपल और इस रेट पर, इस प्रिंसिपल और इस रेट पर, आपको एक चीज नोटिस हो रहा होगा, कि डिफ्रेंस इस रेट रहा है, 11 वाला केस रहा है, लेकिन आपको नहीं याद करना है उस तरीके से, तीन साल का है का तो 11 का स्क्वार लेलो, 4 साल का तो 11 का क्यूब लेलो, रेशियो, समझ रहे हो नो, जो बोलना चाहता हूँ, आप नोटिस कर रहे होंगे, आपको पीछे से नोटिस कर ूब अबको मन होगा तो रड सकते हो, लेकिन मैं रटाता नहीं हूँ, हर कितना रचोंगे यार आप, इनसान है आप लोग, मैं बोला के डिफरेंस, इक डिफरेंस का डिफरेंस क्या आ Yuk आप देखोगेस 2 से के डिफरेंस का रेशियो, अन आलएगा, आप देखोगेस का डि 3 3 1 5 का difference देखोगे तो 11 का to the power 4 आएगा जो difference आ रहा है एक कम होते जा रहा है तो बस वही difference आपको ना होता है आप क्या कर सकते हो देख लिए आप ऐसे ही आपको यह याद रखना है आप ऐसे याद रख सकते हो तो कोई बात नहीं रखना है तो आप ऐसे minus करकर के तो आप ध्य कि आ है कोई देखोऊ यह आया आप मैं बात करूइस का तो क्या अब या कुछन आप रखने क्षें क्वाव एक सभी कि इसका भारा कहा हुआ इसका बारा प respectively ऑल्ता пой से अग्लेंत सुपीट है यही ता ना है इसका बारापरिशेंट इसका बारा पर सेंट गालना था तो बढ़ियर निकालना था तो मैं क्या रेश्यों लूँगा 1 to 1 का 1200 प्लस 288 और प्लस 77 तो सिधा सिधा एड़ कर लेते हैं 505.28 पंधाश्यों 505.28 अंसर आ गया अगले साल को आपको बोले आप किसी फ्रेंड को अपने सॉल्व करने को दे देना सिधा कि 5th year का CI बता 4th year का CI बता फस जायगा इसलिए फस जायगा क्योंकि उप ढ़ंग से नहीं पढ़ा है ढ़ंग से पढ़ा होता तो नहीं फस ता अब दे मनें देखना चाहिए एक बार अब आपको देखो इस में बोला पहल 시ас में क्या होगा हजार दूसरे क्या चलेगा आप ऐसे घंटा सकते हों अपको अगर याद ने है तो घंटा सकते हो नहीं तो आप सीधा-सीधा लिगदो 14641 तो कैसे आया यह तो 10 से 6 है निकाल रहे हो 50 का सिया निकाल देओ अब यहां पर क्या करोगे हजार इन्टू हजार हजार प्लस चार सो साथ चार सो चौशट 146.4 यह अपका 50 एर का CI है तो आपको कभी भी कोशन पूशेगा 3rd एर का CI, 4th एर का CI, 5th एर का CI 6th एर का CI तो आप easily handle कर लोगे अभी मैं और भी तरीका एक बताऊँगा जो geometric progression से आता है कि सीधा 2nd एर के CI से मैं कैसे 5th एर का CI पे चला जाओ 3rd एर के CI से कैसे मैं 7th एर के CI पे चला जाओ तो उस method को discuss करने से पहले एक चीज और हम लोग discuss करेंगे देखो क्या हम लोग discuss करेंगे आप 2 चीज़े understand करेंगे पहला आपको CI निकालने का एक और method मिला दुसरा आपको direct 3rd year, 4th year, 5th year का CI निकालने का एक method मिला चौथा चीज़ जो हम लोग सीखेंगे यहाँ पे देखो आप इसको तो मिटाओ ही मत यह बहुत help करेगा आप इसको नहीं मिटाना आप ध्यान से देखो पता नहीं क्यों यह board काम नहीं कर रहा है देखते हैं क्या होता है आगे देखो अब हम लोग बात करेंगे क्या कैसे अब हम लोग जैसे अभी तक दो चीज़े पढ़ लिए तिसरी चीज़ पढ़ेंगे difference के बारे में जब CI और SI का difference का बात हो बोड में इसू आ गया था तो आपका difference के बारे में पढ़ेंगे तो आपको एक चीज़ यहां में मिटाता हूं इस बात को रखना है और आगे की बातों को नहीं रखना मैं मिटाया अब बोलू कि SI और CI का difference क्या होगा एक साल में आपको पता है कि SI और CI पहले साल equal होता है यहां पर आप देखो 1000 रुपे पर पहले साल भी SI भी 100 आएगा और दूसरे साल CI भी 100 आएगा SI लिख रहा हूं यहां सी लिख रहा हूं अगर मैं बात करूं कि दो साल में क्या condition बन रहा है तो दो साल में आपको पता है कि SI फिर 100 ही increase होगा SI में तो कुछ change नहीं होगा SI 200 हो जाएगा लेकिन CI के case में आपको 100 प्लस 100 प्लस 10 जो interest के उपर interest मिला है वो मिल रहा है यहां difference मिला वो difference कहां से मिला है जो interest के उपर interest लागा उसके उपर अब मैं बहुत तीन साल में तो CI तो 300 होगा लेकिन SI तो 300 होगा लेकिन CI 331 तो यहां भी difference मिला 31 तो आप एक चीज़ जब notice करोगे तो आपको difference वाला पार्ट जो है यह दिखेगा आपको देखो जब first year देखे आप जीरो मिला यहां पे जब आप second year देख रहे थे तो आपको 10 मिला यह 10 second year के नीचे वाला पार्ट जब आप देख रहे तो आप देखो 3 साल 3 साल तो आप यहां से काउंट कर लो यह वाला पार्ट जो है वह difference होता है यह वाला पार्ट difference होता है क्या है 6, 60, कुछ गलत लिख दिए कि 64.1, 64.1, 64.1, तो आप देखो 10 प्लस 10 प्लस 10, 60, 1 प्लस 1 प्लस 14, 64.1, तो आप एक चीज देख रहे हो, कि हर बार जो difference आ रहा है, जो interest के ऊपर interest लग रहा है, वही part difference create कर रहा है, तो आपको हर बार ऐसे लिखके difference नहीं निकालोगे, तो ratio का ही help लेंगे, कैसे ratio का help लेंगे देखो आप, मैं बोला कि 2 साल का difference क्या होगा, SI, CI का, तो पहले साल का CI क्या हुआ है, 100, इसके उपर interest क्या हुआ 10, बस इसी को target करना है, इसी को target करना है, जो दूसरे साल का आया ना, उसी को target करना है, अब आपको 2 साल का पूछा है difference, दो अब आपको सिर्फ इतना part को ही count करना है, आपको 2 साल का CI, SI का difference पूछा है, जखो wife से गेरा हुआ, 1, मतलब यहाँ पर 1 से multiply होगा 10 answer, 2 साल का CI, SI का difference, अगर यही 3 साल का पूछता, तो आपको जो equation बनेगा, मतलब जो बनेगा, लिखेंगे, पहले साल का CI, 100, यह 10, यह 1, 21, वो बोलता है, चार साल का CI, SI का difference का होगा, आप 641 को notice करो, 641 को, पूरा नहीं notice करना है, तो क्या होगा, 100, इसको देखना ही नहीं है, 10, 1.641, तो 64.1, तो 64.1, तो सिर्फ इसी ratio का यूज, जब difference निकालना हो, तो एक छोड़ देना है, जब 3rd year, 2nd year निकालना है, तो आप आपको ऐसे घटाते जाना है, या फिर आपको पता है, 2nd year पूछा तो 11, 3rd year पूछा तो 11 का square, 4th year पूछा तो 11 का Q, 5th year पूछा तो 11 to the power 4, जब आपको ऐसे निकालना है, SI, CI का difference, तो एक नंबर को छोड़के आगे वाला का यूज करते जाना है, अब मैं आपको एक दो question इस पे भी दे देता हूँ, जिससे आपको क्या होगा, knowledge थोड़ा सा मिल जाएगा, question का भी, लेकिन ज़रूरी नहीं सिर्फ आप इसी method से हर बार निकालो, आपको मैं successive knowledge से भी difference निकालने सिखाऊंगा, यह difference के उपर particular class रहेगा हम लोग का, जिसमें SI, CI के difference का हम लोग 20-30 सव आपको CI तीन साल का और SI तीन साल का difference क्या होगा, CI दो साल का और SI दो साल का difference क्या होगा, अगला question यहीं पर मैं लिखता हूँ, कि principal आपका 8000 है, rate percent 15 है, फिर question है कि CI तीन साल का और SI 3 साल का क्या होगा difference, Sam question, CI दो साल का और SI 2 साल का क्या होगाँ आप फटाफट निकाल लोगे, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगा, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगा, देखो, क्या होला 20 परसेंट, तो क्या होगा 24 सा, इसको कंसीडर नहीं करना है, फस्तियल वाले को, फस्तियल वाले को कंसीडर नहीं करना है, अगले बार से दूसरे साुल क्या होगा सुबस दूना 48 am n K2 c Р 32 को काॉंट करना सिर्फ त्री ऑर वन को काॉंट करना कितना हो जाएगा एड कर लो 1536 तीन साल का डिफरेंस 1536 दो साल का डिफरेंस 480 अभी आपको और डिटेल में डिफरेंस के ऊपर क्लास मिलेगा यह बेसिक अंडेस्टेंडिंग है आप इस तरीका से भी निकाल सकते हो यह सीख लोगा मैं इस रीच को बोलू आपको क्या होगा पहले 15% निकालो 158,120 फिर इसका 15% क्यों गिसको तो कंसीडर नी करेंगे डिफरेंस का बात हो रहा है फिर इसका 15% निकाला तो 1512,180 फिर इसका 15% 189,27 अम मेरिको डिफरेंस बताना है दो साल का तो सिर्ख इसको 2 रेशेव,1 करूँगा तो यह वाला काउंट करूँगा मैं पूरा तीन साल का डेफरेंस निकाल recorded three three one होता है three hour फान्सो चालईस फ्रोस सटाइस फान्सो शार्षट कर गये कि क्या होता है होता है दो साल का डेफरेंस दो कोच्टन भी आप कर ली दो नी चार कुर्टन कर ली एक कोच्टन में दो एक कोशन में दो रोड़ा चार एक्जामपल हो गए तो आप बेसिक अंडरस्टेंड कर गए कि एसा इसे गा डिफरेंस जब बेसिक तरीके से पूछे तो ऐसे आप निकाल सकते हैं सिर्फ रेशियो के हिल्प से अब हमनों तीसरा चीज पढ़ेंगे तीसरा यह चौथा तीन गंदा बन जाएगा मैं वहीं पर लिखता हूं अलग से फिर से साफ साफ लिखूंगा तो आप लोग ज्यादा अच्छे से समाझ पाएंगे मैं आपको क्या कर रहा हूं कि आप देखो मैं बोला प्रिंसिपल आपका थाउजंट रूपीज है फिर से मैं प्रिंसिपल जब ized 1000 लिखा और बोला 10% का बयाच दो 10% का बयाच दियाओ तो क्या हूआ ये इंक्रीज हुआ हिसी पर फिर यह नसबी कई RS हो गया sound एक नजर में आप देखो क्या होकर हरवार 11 एक परशेंट से करा हुआ हुआ हर बार यह बार 11 भार अगला बार आप देखो यह क्या होगा यह क्या होगा इसका 10% इंक्रीज होगा तो मैं इसका 10% इंक्रीज किया 1331 121 का इंक्रीज है इसका 10% इंक्रीज किया 146.41 यही होगा ना वही होना चाहिए यहाँ पर कितना की इंक्रीज हुआ 133.1 का गलती दिख दिया हूं क्या अब आपको दो चीज यहाँ नोटिस करना होता है पहला चीज जो आपको नोटिस करना है कि जो CI है ओघ्रीज है कैसे GP में चल रहा है देखो यहाँ इसका 11 वा तो यह आया फिर इसका 11 वा टू आया 10 आया तो यह हुआ मतलब जो amount चल रहा है ओ हर बार GP में चल रहा है हर बार GP में चल रहा है कि हर बार 11 by 10 से increase हो रहा है तो question कैसे बनेगा आप देखो मैं आपको basic सा question बना करेकाता हूं पहला question बेशिक सा एक question जैसे आपके सामने लिखा थोड़ा सोचने का मौका देज़ो आप क्या है 500 यह second year का amount है second year का amount है और अगला बात जो बोल रहा है examiner वो क्या बोला कि जो 575 है वो third year का amount है third year का amount है आप समझे रहो न second year का amount क्या होगा third year का amount क्या होगा देखो आपको पीछे दिखाता हूं अब मैं बोला यह एक साल में हुआ यह दो साल में हुआ तो यह second year का amount हुआ और यह third year का amount हुआ समझे क्या कैसे दिखा है कि 500 is the amount of second year या फिर a sum increased to 500 in 2 साल and increased to 575 in 3 years ऐसे question लिखेगा कि a sum x is increased to 500 in 2 years and 575 in 3 years then find the rate percent ऐसे question देगा find the rate percent तो आपको पता है कि एक साल में इंक्रीज कितने का है वही जो amount rate है तो कितना की इंक्रीज है 75 का 75 का कौन 500 तो क्या आएगा आपके सामने 15 परचेंट तो आपको ऐसा ही simple सा question आएगा 15 लेकिन अगला बार मैं ऐसे question बना दूँ थोड़ा सा मौका दे question मैं बना रहा हूं दूश्रा देखो आप मैं बोला कोई amount 1200 से 1728 हो गया 1200 से 1728 हो गया यह 1200 हुआ है 3 year में और यह 1728 हुआ है 5 year तो दो चीज पूच सकता है यहां पर आपको principle भी पूच सकता है ऐसा नहीं कि principle नहीं पूचेगा यहां पे आपको principle भी पूच सकता है rate परचें पूंज़ान सब्सक्राइंगे लेकिन प्रिंसिेपल भी पूछ सकता है आपको प्रिंसिपल निकालना असान है 2 साल बार 500 हुआ तो धो साल में कितना की इंक्रीस हुआ ना की इनक्रिस हुआ तो जो इस केस में प्रिंसिपल आएगा वो आएगा 4 into 500 मतलब 20 के ऊपर 4 0 upon 520 यहां पे यह प्रिंसिपल है इस कोश्चन के लिए यह प्रिंसिपल है आपको मैं और सारे कोश्चन कराऊंगा यह एक्जामपल के तोर पर आप संजो अगर मैं इस कोश्चन को लूँ तो आप क् बोल्नागा यहां पर आप 12 साल का गयब दे रहूं कि यहां से देखो एक साल बात गैरे अर्प 10 का इमक्रीज को करेंगा तो मैं क्या करूंगा एक बार स्कॉार रूट के लिए लूगा फिर से 11 बाइट आ जाएगा तो यह तो इंक्रीज हो रहा है यह तो इंक्रीज हो रहा है तो इस दो का लो फिर इस दो का लो इस टो का लो हर बार ही आएगा यहाँ पर दो साल बोला है दो साल बोला है गैप घर पहले में क्या करूंगा रेशियो निकालूँगा जिसे मेरे क्या हो स्क्वाइर रूट लेना आसान हो 12 से काटा 144 गया 100 रेशियो 144 है तो 10 से 12 का इंक्रीज है तो जो इंक्रीज है कितने का 20% 20% का इंक्रीज होने के रेट पर्शेट आंसर आएगा पूछ लिया और में एकजामिनर का प्रिंसिपल बताओ तो 3 साल बाद 12 होगा एक साल में 6 x 5 का इंक्रीज है क्योब इकस इंटू 6 x 5 का क्यूब तो सिधा-सिधा शिधे काटा और लिखा 216 अपॉन 125 बराबर हो जायगा बरस अब मैं काटा कुटी लगाऊंगा जो भी आए अभी मैं पूरा काटा कुटी नहीं लगा रहा हूँ आपको सिर्फ सिखाना चाहता हूँ जो चीज ओधे सीखने पर आप ध्यान दो 2250 अपन नहीं यह आजाएगा प्रिंसिपल यह प्रिंसिपल आ जाएगा आप बात को समझ गहोंगे कि जो CI चलता है GP में चलता है और दो टाइप से कोश्चन पूछे जा सकते हैं यहाँ पर रेट निकालने को बोल सकता है प्रिंसिपल निकालने को बोल सकता है इन दो टाइप कोश्चन को आप ध्यान रखेंगे लेकिन इस दोनों case में हम लोग amount पे खेल रहे थे लेकिन एक जगे और हम लोग खेल सकते हैं क्या ओ जगा है भाई देखो अब ध्यान से देखना यह बहुत ही important चीज़ है जो अभी में बताने वाला हूँ बहुत important चीज़ है देखो यह क्या है मेरा CI है first year का CI है first year का CI1 यह क्या है CI है second year का यह क्या है CI है third year का और यह क्या है CI है fourth year का अब एक चीज़ नोटिस करोगे तो CI का भी increase है वह भी 11 ratio 10 ratio 11 में मतलब 10 percent interest है तो first year से second year का CI इस पर 10 increase किया तो 110 हो गया इस पर 11 increase किया तो 120 हो गया इस इस ही पता है तो मैं third year का निकाल लोगा और साई बता तो मैं fourth year का निकालोंगा तो आप एक चीज़ notice कर पारहे हों? तो हाँ notice कर पा रहे होNotice ब्सक्रान हो तो यूज करो ना आप बस इस बात को notice कर लिये तो आपको कोई बोला कि आपको दो चीज दिखा पहला क्या क्या दिखा मैं पहले यह बता दो आपको amount भी उसी ratio में दिखा कर देखोगे तो आप एक साल में amount का increment यह है एक साल में देखो 10 से 11 अगर कोई बोले दो साल में amount increment क्या है तो 1000 से 1210 मतलब 10 के square से 11 के square तो यह इस चीज आप लर्न कर चुके हूँ ratio में तीन साल में क्या है लेन का क्यूब से 11 का क्यूब यह principal amount के साथ साथ c i का भी ratio है अगर कोई बोले यह क्या है तो c i first year से c i second year यह क्या होगा c i first year से c i third year दखो मैं इसको मीटाता हूँ अब मैं c i के लिए दिखा रहा हूँ इसके पले मैं principal amount के लिए दिखा रहा था अब मैं यहां पर देखूं तो कोई बोले c i first year से c i third year का ratio क्या होगा c i third year तो आप देखो 10 का square से 11 का square यह 10 का square यह 11 का square मतलब 2 साल का gap है interest में तो square हो गया compound interest को आप सिर्फ notice करना मैं यहां पर सिर्फ interest का बात कर रहा हूँ principal amount कुछ नहीं गीवेन है आपको इंट्रेस्ट की बने आपको बोला कि आप बताओ चार साल में इंट्रेस्ट का gap क्या होगा तो मैं बोला आपको c i1 पता है और c i5 निकालना है तो 10 इंट्रेस्ट बता है तो 10 to the power 4 to 11 to the power 4 हो जाएगा कोई पुछे आपको कि 100 रूपया c i यह first year का 100 रूपया थार्ड-year का c i बताओ तब क्या करोगे इंट्रेस्ट रे दिया है 10% तो आपका जो incredible c i को स्क्र programa लोगा कि यही कोस्टन मैं बोलू इसी डियर्टा पर एक और कॉस्टन मैं रिपको लिखन की ナ्टन मैं बोला कि आपका जो CI था फस्ट यर का 100 था CI बताओ फोर्थ यर का क्या होगा अगर 8% 10% है तो क्या होगा I1 से I4 मतलब 3 का गयब है तो 10 का क्यूब से 11 का क्यूब का गयब अब आपको 1000 unit का value पता है 100 है तो 1 unit का value 1 upon 10 11 cube मतलब 13, 3.1 हो जाएगा इसका भी तो यही है तो आप शिर्फ interest को देखें तो आपको दो बात पता चला दो बात क्या क्या पता चला पहला कि CI में जो a amount है 200 ग जी पी में रहता है और CI में जो खुद Xiaomi BA ही TOP TV में रहता है TOP 200 मेंरता हैlı KGP मेता है आप सोचना पड़ेगा पहला एक्जाम्पल जैसे में ले लिया सोच लिया कि आपको दिया हुआ है कि तीसरे साल का सी आई दोसो तीस रुपया है और चौथे साल का सी आई आपको तेस्ट तो सो त्यालीस पॉइंट एक तो बोला रेट पर्षेंट बताओ यहां पर रेट पर्ष कोच लेने दो यार कि आजाओं दूसरे साल का सी आपर है और वाइट पर्षेंट यह तो आपको बताना है कि पाँछवे साल का सी आई क्या होगा सिधस सी आई से कोश्चन सी आई ही divan और दोस्ट कर लिए होंगे तो मैं कॉश्य और लिप देता हूं, CI चार साल का है, कितना, आपको मैं रेशियो देदू, कितने का क्यूब ले लेता हूं, तो हजार रूपीज, और जो इंट्रेस्ट है, वो चल रहा है, 20% रेट पर, तो आपको सात्वे साल का CI बताना है, दो कोशन में, तीन कोशन में पूछ लिया, तो आप इजीली कर लोगे, पहला आपको पता है, CI भी GP में चलता है, जो रेट परशेंट है, उसी के रेशियो से इंक्रीज करता है, तो इंक्रीज कितने का है, 16.1 का, तो 16.1 का इंक्रीज है एक साल में, तो रेट परशेंट क्या होगा, 16.1 अपॉन दू ठात्ती, एंटु हंड़ सीधा सीधा दिख रहा है, 23,161, 7%, 23,161, मैं खुद लिखा हूँ, मेरो थोड़ जल्दी दिख रहा है, 23,161, 7%, यहाँ पर बोला, तो CI का गैप कितना है, तीन साल का दिया है, पांच साल का पूछ रहा है, दो साल का गैप है, तो 5% का फ्रेक्शन वेलू क्या होता है, 1 चार सो एक टालीस होगा, तो 400 इनोट का वेलू क्या है, 800, 441 इनोट का वेलू क्या होगा, 800 गैप है, अगला बात अगर चार साल का CI गिवन है, बीस परसेंट का क्या है, फ्रेक्शन वेलू, तो 1 अपौन 5 होता है, मतलब जो इंक्रीज होगा, वो 5 का क्यूब से 6 का इस तरीके से ही आपका कोश्चन आता है एक्जाम में अब जितने भी कोश्चन है मैं करा दिया हूँ कुछ कोश्चन मैं लेकर आऊंगा अभी कराने के लिए एक्जामपल के तौर को कि आप थियोरी समझ पाएं क्योंकि मैं थियोरी पी आर टी में अगर लेक के समझाता तो आप बोर हो जाते हैं कि पी है तो पी आर इसक्वाइर का इंक्रीज होगा पी आर क्यूब का इंक्रीज होगा इस तरीके से मैं लिखूंगा कोई भी बोर हो सकता है मेरे को पता है और इस बज़े से में पी आर टी टाइप के questions सारे questions में लाया हूं कि जब अब question practice कर लोगे तो सारे टाइप आपके cover हो जाएंगे दोणों साइड से मतलों theory part और question part भी question इस्टार्ट करते हैं question वो क्या करना है पढले आपको एक बार solve करना है क्योंकि कि जो questions है जो बच्चे अच्छे से पढ़ लिए होंगे थियूरी वारा पाट सारे questions solve कर लेंगे एक भी ऐसा question नहीं होगा जो उन्चा नहीं बनेगा लेकिन फिर भी मैं आके solve करा रहा हूं तो आएए मैं थोड़ा तेजी solve करा हूंगा क्योंकि सारा थियूरी में मैं एक्जामपल ले लेकर सबकुछ अल्मोस्ट एपरिटिंग कभर हो चुका है a sum invested at compound interest amounts to 750 at the end of first year and 900 at the end of second year what is the sum best तरीका है ratio काटो जो increase होगा percentage खोजना आसान होगा ratio काटा तो 15,75, 15,60 कितना की increase है एक का increase है तो 20% आया rate of interest लेकिन rate of interest निकालना ही नहीं था यहां पर दिख्या रहा है कि एक साल में 6.5 का increase हो रहा है कोई amount P होगा यह 6.5 होके 750 हुआ होगा यह फिर ऐसे बोल सकते हैं 20% increase होके 750 हुआ होगा फिर यह 20% increase होके 900 हुआ होगा तो 6.5 होके 900 हुआ होगा तो P का 6.5 चुँए ओग और 750 के बराबर है 750 के बराबर है calculation करोगे आप 6 से सिधा सिधा काट लिया में 12 चके 70 और 6.35 तब P का value क्या है 6.25 P का value क्या है 6.25 Easy question है बिल्कुल भी आपको परेशानी नहीं हुआ होगा हुआ क्या होगा इस तोरी P से कुछ बना होगा यहां फिर यहां कुछ बना होगा और यही जो है given है यह आपको मन में करना है वहां फोटो नहीं बनाना यह last है जो मैं फोटो बना के समझा रहा हूं आपको वहां पर फटा-फट करना होता है पहले साल यहां कुछ बढ़ा होगा दूसरे साल यहां कुछ बढ़ा होगा पता नहीं किस रेशियो से बढ़ रहा है लेकिन दूसरे साल यह आपको 28,224 हो जा रहा है और इसके बाद एक बार और इंक्रीज होके यह 29,635.2 हो रहा है तो आप यहां से क्या करो किस रेशियो मे equate करके इससे equate करके principle निकाल लोगे यह process है अगर आपके पास 100 110 वाला होता तो मैं बोला 100 था 10% से बढ़के 110 हुआ फिर 10% से बढ़के 11 by 10 का इंक्रीज है अगर कोई पूशता यह वाला बता हो तो एक बार 11 by 10 का इंक्रीज है तो एक बार 11 by 10 निकालोगे तो एक सुनसा है process आप समझ गह होंगे अब मैं इतना process slow slow नहीं शमलाओंगा वाले भी solution कैसे करते हैं यह देखो क्या बोला दो साल से तीन साल में यो हुआ रेशियो चेक करो कितने से बढ़ा काटा कोटी करेंगे 29,635 2 upon 28,214 1,0 काटा कोटी करूंगा पहले तुम्हेरे को देख रहा है यह सिधा-सिधा 4 से कट रहा है तो पहले 4 से काटते हैं छोटा नंबर है 4 शाथए, 244 का शोड़ो, 14 तो फिर 4 से काटा यह नीचे वाला तो 7 से कट रहा है, शिधा-सिधा दिख रहा है 7,8,家पपण, महीं मैसाज है ऊपरवाले को चेक कर लेते हैं, साथ से कट रहा है कि नहीं कट रहा है तो उपरवाला भी साथ से कट रहा है किसे चेक किया तो 88-74 कर दिया 14 आ गया आपको बहुत लोग मैसेज किया था सायद एक बच्चा मैसेज किया था 7 का डिविजबिलेटी रूल नहीं पड़ा है तो मैं ध्यान नहीं दिया हूंगा एक स्पेशल क्लास ले लूंगा जिसमें बता दूंगा 7 17 13 19 23 यूजलेस है ज् कोई भी नंबर है यह अगर तीन डिजिट से ज्यादा कहूं तो आप उसको किसे चेक करेंगे तो तीन तीन डिजिट का पेर बनाके डिफरेंस लेंगे तीन तीन डिजिट का पेर बनाके डिफरेंस लेंगे अगर वो डिफरेंस है 7 का डिविजबल तो नंबर 7 का डिविज है तो यह बड़ा वाला नंबर भी शेविजबल है और में एक्जामपल लिख देता हूं 49728 728 से 49949 घटाओगे तो जो नंबर आएगा अगर डिविजबल होगा तो यह पूरा नंबर 7 का डिविजबल होगा यह रूल में बता चुका हूं दूसरा 7 का रूल जो होता है ओ होता है मेरे को अभी ध्यान आ गया बोर मत होना आप लोग नंबर से समका पार्टे थ्रोड़ सा डिसकस कर दे रहा हूं कि सडंगी सड्टों कोई ऐसा नहीं आप देखो क्या है पताशनी नाम नहीं आ रहे उस बच्चे का या जो आगरे को जिसका मैसेथ सब्पर्सों यह तर्सों लेकिन आपको उतना डिटेल जाना नहीं होता है मैं उतना ही पढ़ाता हूं जितना रेलिवेंट रहता है अभी अचानाक से आ गया तो इसको मैं डिसकेस कर दे रहा हूं इस्पेशल क्लास भी दे दूगा नंबर सिस्टम में अभी जैसे ही हम लोग का बैज खतम होगा तो मैं छोटे-छोटे इस्पेशल क्लासे सब चेप्टर में देते रहा हूंगा जब तक एक्जाम ना हो जाए उस्पेशल क्लासे से आपको बहुत ज़्यादा इंप्रोब्मे करते हैं आप कैसे हुआ क्यों हुआ किसी क्लास में बता दूगा जब 7 इंटू 14 को माइनस करोगे तो क्या आएगा 21 यह नंबर 7 का डिविजबल है हाँ है अगर आपको मन है और चेक करने का तो यूनीट डिजीट में 2 से माइटिप्लाई करके माइनस कर दो एक गुड़ा 2 यह पूरा बड़ा वाला नंबर 7 का डिविजबल है अगर मैं और दिखाऊं तो यह क्या करना है 49714 मेरे को चेक करना है कि यह नंबर 7 का डिविजबल है या नहीं है तो मैं क्या करूंगा 4 में 2 से मल्टिप्लाई करके माइनस कर दोगा 8 माइनस किया तो 11 से 8 गया 3 6 4 9 इस 3 में 2 से 3 में 2 से मल्टिप्लाई करके माइनस कर दोगा तो 6 क्या हुआ 490 जीरो को को कंसिदर नहीं करते हैं मैं 9 को चेक करता हूं या फिर आपको गांसिदर करने का मन होगा तो कर सकते हो 0 में 2 multiply करके minus करो 9 में 2 multiply करके minus करो 4 में 2 multiply करके minus करो Ultimately 7 आ गया तो आपको हर बार divisible मिल जाएगा आपको यहाँ से भी decide हो जाता है यहाँ से भी decide हो जाता है यह 7 का multiple है लेकि रूल understand करने के लिए मैं आपको बता दिया और एक चीज मैं बता दू आपको कि माल लिजे कोई number है 353 आप मेरे को चेक करना यह 7 का divisible है या नहीं है किसे चेक करोंगा इसमें 2 से multiply करोंगा minus किया 35 से 6 किया 7 का divisible नहीं है इस तरीका से decision लेना आपको 7 का divisibility का rule का कभी आपको special class में मैं 13, 17, 19 सब बता दूगा कोई बहुत बड़ी बात में सब seed number से निकल के आता है ऐसा नहीं कि सिर्प्ट 2 से मैं 7 का 3, 4 rule बता सकता हूँ आप जैसे हम लोग क्या कर रहे थे हम लोग इस बार कर रहे थे कि unit digit में 2 multiply करके 1 minus कर रहे थे आप अगर एक और rule निकालोगे तो unit digit में 5 multiply करके add करो फिर भी वो satisfy करेगा देखो आपको दिखाई देता हूँ मैं 21 ले लिया divisible है न unit digit में 5 multiply करके add किया एक पांचे 5 दो एक पांचे 5 इसमें add करूँगा तो साथ है यह number 7 का divisible है और number मैं आपको दिखा दू 28 आठ पांचे 40 एड किया 42 आया ना डिविजबल 2 पाचे 10 14 आया ना डिविजबल बड़ा नमबर देखना है आपको देख लो 74 अठाई 77 यह डिविजबल है यह नहीं है मैं इस rules दे सटिस्वाई करा रहा हूँ 9 पाचे 45 एड किया 5 दो साथ 4 दिन साथ इविजबल आगया तो मैं rules जितना चाहो बना सकते हूँ लेकिन कितना रटोगे आप rules rules आपको रटना नहीं है क्या नाम था? अनुझ या कुछ नाम था rules आपको रटना नहीं है अनुझ आपको क्या करना है? कि ये आपको सीख लेना है एक बर मैं सिखा दोगा, लेकिन यह होता क्यों आप तक तप तक नहीं समझोगे, जब तक आप seed number नहीं समझोगे, seed number मैं किसी class में आपको समझा दोगा, seed number क्या होता है, इसको एक और नाम बोलते हैं, मेरे को नाम ध्यान नहीं आ रहा है, सीड नंबर को हिंदी में कुछ और बोलते हैं मेरे को ध्यार नहीं लेकिन आपको इतने सारे रूल नहीं याद रखने हैं सिर्फ आपको एक चीज याद रखना है कि आप यह 7 का unit digit में 2 से multiply करके जब minus करोगे तो आपका answer आजाएगा वो ऐसा क्यूं हो रहा है क्यूं हम लोग बाद में बाद जानेंगे यह बात हो गया अब मैं आगे आपको बता दू इस question में इसमें decision में कैसे लिया था मैं pairing बना कर decision लिया था maximum time में pairing बना के ही decision लेता हूँ और छोटे number तो आप 3 digit के number में क्या ही बहुत बड़ा चीज है 7 का table भी पढ़ लोगे लेकिन जब बड़ा number आएगा तो 7 का table पढ़ने में time लगेगा तो 30 digit का pair बना के चेक करना चाहिए ज्यादा देर तक हो गया बकाई थी अब हम लोग पढ़ाई करेंगे ओभी पढ़ाई वाला ही पाट था 88 से 74 गटा है आज 7 का division मिल गया था काटा इसको 1008 इसको काटा साथ एकम साथ 75 से 35 साथ चार से दोनों कट रहा है चार से पले 11 से भी कट रहा है 11 के साथ साथ 9 से भी कट रहा है दिख रहा है ना 549 आठेक नव आठेक नव आठेक नव 11 से देखू तो यह वाला पार्ट 11 से नहीं कट रहा है वह वाला से पार्ट 11 से कट रहा है तो मैं क्या कर रहा हूँ पले 9 से काटता हूँ थोड़ शोला साते 112 शाथ से काटा 7 एकम साथ साथ से के भी आलिस उद्ट आप कहीं एरर करने क्या कि अच्छा एक जीरो मिसीं जीरो अब मैं इसको और एक बार काटूंगा एकीसाथे 161 और अब क्या मिला आपको क्या करना था फटा फट काटना था और कुछ नहीं करना था रेट ना था काट लिए तो आपको पता चल गया कि 21.20 से इंक्रीज हो रहा है एक साल में तो जो रेट परसेंट पूरता तो 5 परसेंट यह फिर आप यहां से एक और तरीका है उसको भी मैं डिस्कस कर देता हूं अब आपको दो साल बढ़ा होगा पीछे दो साल बढ़ा होगा इसको एक और तरीके से आप कर सकते थे आप थोड़ा सर कैलकूलेशन से बच जाते मैं वो तरीका आपको बताता हूं ऐसे भी आप कर सकते हो थोड़ा सब डिवाइड है छोटे नंबर से मुल्टिपल है कोई बड़े नंबर नहीं थे बीच में आप क्या करों दूसरे तरीका मैं आपको बताता हूं धिहान से जुनना देहो क्या है अगर मैं चेक करलू कितना percent का increment हे वो चेक करना थोड़ा से आसल है तक पहले मैं क्या करूंगा percent increment के लिए कितना increase हुआ है देखूँगा तो उस इसको माइनस करूंगा उससे इसको माइनस करूंगा तो माइनस किया तो कितना है पॉइंट का टू पांच से माइनस किया तो एक आया तीन से माइनस किया तो एक आया छे से माइनस किया तो क्या है चार और नाइन से माइनस किया तो क्या है वन नाइन से माइनस किया तो क्या है ये किस पे इंक्रीज है 28,214 गुणा 100 ये मेरा क्या आएगा rate percent ध्यान से देखोगे आप ये 14,1,1,2 का दुगना है तो से काट दिया टू टाइम्स तो 25,100 तो ये थोड़ा सा आसान हो गया calculation भी बच गया जैसे आप rate percent निकाले तो 5% का मतलब क्या होता है 21,20 इंक्रीज हुआ है 21,20 जब आप 21,20,21,20 दो बार निकालोगे तो आपको ये पार्ट मिल जाएगा 256 अंसर आजाएगा डबल जी तो आप थोड़ा सा ये असान पढ़ रहा है उससे ये बड़ा होला नंबर फटाफट दिख जा रहा है किस से डिविजबल है तो एक्जाम में जो दिख गया हो सकता है वैसे जाओगे तो दस बंदर सेकेंड कर लोगे वाला उसको अधी पार्ट लिखना ही लिखना है तो दोनों के इसमें आपको लिखना है अगले कोशन को आप देखें क्या है if an amount becomes 4000 रुपीज after two years and 6000 रुपीज after four years at the same rate of compound interest what is the amount दो साल में जितना ब कितना कर एंच्यों से इंक्रीमेंट हुआ है यहाँ 6000 है यहाँ 4000 यह 3 X 2 का इंक्रीज है यहाँ भी 3 X 2 इंक्रीज होता यहां भी 3 by 2 का इंक्रीज होगा तो P का 3 by 2 यह brain में करने वाला पाठ है फिर से बोल रहों यह brain में करने वाला पाठ है सिदा सिदा दिखे का P का 3 by 2 जो है वो 4000 के बराबर है तो P किस के बराबर है? 8000 upon 3 8000 upon 3 मतलब 26 यह 78 तो तींचा के अठारा तींचा के अठारा Option B will be the correct answer Option B will be the correct answer Easily solve हो गया, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हुआ अगले question को आप देखो Sum of Rs.2400 becomes 3700 in 6 years at certain rate of compound interest What will be the amount after 12 years? हुआ क्या है? कुछ बढ़के 26, 6 साल में हुआ है कुछ तो अगले 6 साल में क्या होगा? पूछ रहे हैं टोटल 12 साल में क्या होगा? तो जिस ratio से यहाँ increase होगा? उसी ratio से वहाँ increase होगा बस यह चीज देखना था किस ratio से increase होगा है? 12-36, 12-24 तो 24 से 3 by 2 होगे 36 मिला है तो 36 से 3 by 2 होगे अगला वाला पार्ट मिलेगा तो कितना मिला में रहे हो? 5,400 इसी कोश्चन है सारे? बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि इसमें टाइम बार बात करना है आजाओ अगले कोशन को देखो एसम फ एट जीरो टुट इट इन थी यर्स अट टु आरेस अच्छा अट नहीं होना चाहिए यहाँ पर अमाउंट टु इन थी यर्स अच्छा स्वरी कुछ गलत है? एसम अमाउंट टु आरेस 8028 in 3 years and amounts to यहाँ पर इमाउंट छूटा होगा amounts to 12042 in 6 years at certain 8% पर इन हम what is the interest is compounded yearly? when the interest is compounded yearly the sum is sum बताना है कुछ नहीं करना है? देखो कैसे होगा? अब को पता है P से 8028 तीन साल में हुआ है 8028 से 12042 छे साल में हुआ है जितना गेंगरीज यहाँ होगा इतना गेंगरीज यहाँ होगा ratio निकालो, ratio से compare कर दो answer आजाएगा मैं compare किया, सिधा-सिधा दिख रहा है आपको ध्यान से दिख रहा है क्या? यह 14 गुणा 2 है, यह 14 गुणा 3 है अगर दिख गया तो अची बात है नहीं दिखेगा तो calculation फशादेगा अब मेरे को तो दिख गया 4014 का ऊपर में 3 का multiple है एक में और एक में 4014 का 2 का multiple है वो numbers वैसे मैं अलग अलग देख रहा था इस 8 को 8 की तरह देखा, इस 12 को 12 की तरह देखा तो 4 गुणा 8, 4 गुणा 12 गुणा 12 गुणा यहां पर 14 गुणा 8 है, 14 गुणा 12 गुणा 12 गुणा तो मैं इसको notice कर पाया तो जो increment है 3 साल में, वो किसका increment है? 3 upon 2 का यही principle पर होगा, तो 8028 upon, 8028 मिलेगा सल्यूशन कर दो, easy question हो गया, बस ओ रेशियो काटना ही थोड़ा डिखल था दिख गया तो, इसली आप जल्दी साल कर लोगे अधरोज आप 2 से एक बार काटो गया, फिर कही ने कहीं कुछ ना कुछ कट जाएगा 4, 0, 1, 4 सॉरी, 3 से काटना था ना 26, 3, 78 आप इसको मल्टिप्लाई करो, 26, 52, 16, 12 क्या होगा, 5, 3, 5, 2 होगा option, a will be the right answer a will be the right answer सिधा सिधा दिख रहा, 26, 12, 26, 12, 3 5, 3, 5, 2 सल्ल हो गया, अगले question को देखो आप क्या है अगला question, यह देखो, 5, 3, 5, 2 यहाँ यूज किया पीछे हमनों को 5, 3, 5, 2 है देखो अगला question क्या, sum of money becomes 3, 5, 6, 8, 0 after 3 years and 5, 3, 5, 2 after 6 years at a certain rate percentage per annum compounded yearly, what is the compound interest on the same sum in the first case compound interest पुछा है, क्या पुछा है sum नहीं पुछा है, compound interest तो क्या करोगे, amount से minus कर दो principle को, हो जाएगा compound interest दो तरीके से निकाल के सिखाऊंगा आपको, सबसे पहला क्या मापो क्या होगा, दोनों का ratio लेना पड़ेगा तब ratio ले लो ratio में लेता हूँ, तो काटा कोटी शुरू करता हूँ 5, 3, 5, 2 3, 5, 6, 8 नंबर दिख रहा है क्या है किसी से मेरे को तो दिख नहीं रहा है काटते हैं, 4 से तब तब काटते हैं 4 से तो काट रहा है 34 के 52 उसके बाद क्या होगा 4, 3, 12, 4, 8, 32 इसी से काट रहा है ना नीचे काटोंगा 4, 7, 8, 8, 4, 8, 32 4, 9, 6, 4, 2, 9 8, 9, 9, 9 दिख रहा है क्या किसी से 46, 46 ती या 4, 46 से ये कट रहा है इसका 2 गुना यहाँ इसका 3 गुना यहाँ हर बार ऐसे कटेगा आपको नमबर्स को ध्यान से देखना है मेरे को ये दिखा 38, मतलब 23 का टेबल में आ रहा था तो मैं 46 को ट्राइ किया तो आ गया 46, 33, 38, 48, 48, 42, 13 अगर आइसे नहीं दिखता तो आप 2 से एक बार काट लो 2 से एक बार काटोगे तो क्या है कही ना कही तो में ने गई 2 6 के 12, 2 6 के 12, 2 9, 18 2 4 के 8 और 446 इस केस में तो आपको सिधा-सिधा दिख जाएगा 2 गुना 2 गुना 3 और 3 गुना 2 गुना 3 यह 2 गुना 6 है यह 2 गुना 4 है यहां पर आपको 213 दिख जाएगा इस पार्ट में 23, 29 लग रहा है यहां 23, 24 लग रहा है यहां 2 गुना 6 लग रहा है तो फिर आपको दिखेगा यह 3 यह 2 मतलब जो इंक्रीज है वो 3 अपॉन 2 का इंक्रीज है यह 3 अपॉन 2 होगा को बताओ यह 3 रेशियो 2 रेशियो 3 है क्या ही यह प्रिंसिपल है यह इमांट है जो इंट्रेस्ट हुआ होगा क्या है 1 का हुआ होगा तो यह 1 का इंट्रेस्ट पर यह 3 बना होगा तो मैं सीधा इंट्रेस्ट ही न निकाल लो कि प्रिंसिपल का 1 upon 2 जो होगा इंड्रेस्ट होगा तो प्रिंसिपल का 1 upon 2 फाइंड कर लूँगा आंसर आजाएगा तो रेधर देन कि मैं पहले प्रिंसिपल निकालू फिर माइनस करूँ मैं सीधा 1 upon 2 निकालता हूँ काटा इसको तो क्या हुआ 1133 324 397 और 3 तिया 9 110893 यहां पर बोला भी है कि नियरेस्ट बताना है तो अप्सन भी हो जाएगा अगर आप क्या करते यहां पर फस सकते थे देखो आप कैसे गंदा फसते अब इसको आप मल्टिप्लाई करोगे फिर माइनस करोगे तब आशर आए पर आता वही आंसर 666 2918 और 2816 17 12 अब इसको 35,680 से आप माइनस करते हैं फिर आपको आंसर वही आएगा लेकिन मैं यहां अंडेस्टेंड कर गया तो मेला टाइम बच गया सीधा सीधा आंसर एके स्टेप में आ गया डो स्टेप आगे लिखना नहीं पड़ा अगले कोशन क क्या है इस सटेन अमाउंट अप मानी एट कंपाउंड इंट इस ग्रोज तू डबल सिक्स फाइफ डबल जीरो इन त्री यह तो यहां पर हिंट है 11 का मल्टिपल है एंड 73205 इन 4 यह तरेट परेनम काटा कुटी करके छोटा कर लेके नंबर 11 का मल्टिपल है तो जल्दी हो इस नंबर से इस नंबर को काट लिया तो 10 रेशियो 11 का रेशियो आगया जो इंक्रीज है 10 से 11 का है मतलब 10 पर्शेंट का इंक्रीज है 10 पर्शेंट का इंक्रीज है डेखनी पाया अभी अभी काटा तो दिग गया काटा तो दिग गया तो वहीं सी उज़कर दिया आगे केल्कुलेशन करने के जुरूत नहीं पड़ी अगले कोश्चन को आप देखो a sum amounts to इतना इन 4 साल and इतना इन 5 साल a certain rate percent per annum what is the interest is compounded annually option से भी आप जा सकते हो अगर मैं बोलू कि वो 8% से increase करता तो कितना increase होता है unit digit पर 6 आता आपको समझाता हूँ ऐसे questions को option से solve करना होता है 7562 का मैं 8% निकालूंगा तो कुछ भी आएगा वो 6 जो आएगा decimal के बाद ये unit digit आएगा लेकिन unit digit 4 है तो option A गलत है अगर मैं 20% निकालूंगा तो 20% क्या आएगा उसका निकाल लो लेकिन 20% निकालने के बाद एक चीज आपको ध्यान देना है decimal के बाद 2 number नहीं आएगा मैं निकाल के चेक कर लोगा मन में ही निकालना है पूरी बड़ा चीज नहीं है उसमें 2 से multiply किया दो दूना चार दो शक्के बारा और 75 दूना देड़ सो 151 ये ये जो आएगा 20% के हिसाब से interest आएगा अब मैं 7562 में 1500 एड करूंगा तो 9000 हो जाएगा आपशन सी खता हूं और आपशन डी भी आपका नहीं आएगा तो आपशन भी ही दे रहा है जो उनिट डिजिट से हो पारा है उनिट डिजिट से ही ऐसे question सॉल करते है अगर आपको सॉल करना पड़े बिना उनिट डिजिट का तो कैसे करोगे अब पहले माइनस करो तो पॉइंट फोर फोर नौ से दो गया साथ छे से छे गया जीरो चार से पांच चावदो से पांच गया नौ 907.44 का इंट्रेस्ट मिला है पच्छतर सो बाशाट रुपया पर इंट्रेस्ट आजाएगा ऐसे आप निकालोगे लेकिन आप उप्षन का सहारा लोगे तो जल्दी हो जाएगा इस केस में भी यहां आके भी उप्षन का सहारा लेलो लेकिन आपको नहीं लेने का माने तो कैसे करोगे देखो क्या कि आप कटा कोटी लगाओ देखो किस नंबर से डिविजबल है सिधा सिधा देख रहा है पहले टू सेट तो काटना पड़ेगा और कोई सलूशन है नहीं सिधा सिधा भी आप देख सकते हो एक ही बार 75 से 62 से डिवाइड करके कि कोई ना कोई integer value है option में integer value तब ही होता है जब पूरा calculated पूरा calculate हो जाए आपको ऐसा रहा है डेसिमाल में रहता या एप्रॉक्स में रहता तो भी पूरा नहीं कटता लेकिन integer नंबर है सारे तो पूरा कटेगा ही कटेगा तो मैं direct बड़े नंबर से भी कटा कोटी लगा सकता हूं लेकिन लगा नहीं रहा हूं कटा क आपकी किया छोटे नंबर से 37 दूना चोहत्तर दो अटे शोला दो एकमे खतम हुआ इसको काटा तो क्या मिला मेरे को यह 45 दूना नब्वे दो तीया छे दो साथे चौदा दो दूना चार अब मेरे को कोई option नहीं मिला 371 कासी किसी नंबर से डिविजबल दिख नहीं रहा ह इस तरीका से करो तो भी आंसर आएगा एप्रॉक्स लगा दो तो भी आंसर आएगा इसे केस में पर्टिकुलर इस ट्राइब को कोशन में यूनिट डिजिट आप ट्राइब कर सकते हो अगली कोशन को देखो क्या है इस सम्में मौंट्स तो सेम कोशन अच्छा इसमें कुछ और पूछा है अजब साटी ने इंट्रेसिश कंपाउंड अभी अभी हम लोग इंट्रेस इंट्रेस निकाल ले थे बारा पर्शंट आयता है अब आगे क्या बोला इस दस जार अट आड़ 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 आ तो 12% पर दो साल के लिए अगर 10,000 पर दिया जाता तो क्या आता निकाल दो successive 12% दो साल में कितना परसेंट बनाएगा 25.44 10,000 का 25.44 परसेंट निकालो आजाएगा option C will be the right answer option C will be the right answer इसमें भी question में struggle कहा था 12% निकालने तक इसमें आप option का सहरा नहीं ले सकते थे इसमें आपको यह करना पड़ता प्रोसेस इस केस में आपको यह process करना पड़ता तो एक्जाम जर समझ गया था बच्चा सब option लगा रहा है तो अगला बार question थोड़ा सा change कर दिया और थोड़ा सा change कर दिया तो यह high level question हो गया एक्जाम टाइम 12% निकालना difficult है यहां भले में बता दिया एक्जाम टाइम इस question से 12% निकालना difficult है और यह question difficult में count होगा maximum बच्चे छोड़ के भागाएंगे answer ही नहीं कर पाएंगे जो धीठ टाइब बच्चे होंगे जिनको पता है करना ही करना है ओलो कर लेंगे अगले question को देखो करने वाले तो option यहां पर भी लगाएंगे लेकिन यहां आपको option का सहरा नहीं लेना है आरे साथाजार invested at certain rate of certain rate for a certain even number of year compounded annually grows to 63654 to how much amount would it grow if it is invested at the same rate of for half period पहले मैं ratio देखता हूं सिदा सिदा देख रहा है 600 कट रहा है यह 10,000 है और क्या 6 कम 6, 66 क्या 36, 694 अब मेरे को बोला even number of year के लिए लगाया गया और hint है 100 का square है और 103 का square है दिख रहा है नहीं 103 का square अब मेरे को hint है तो मेरे को मिल गया कि यह half year के लिए लगाया गया अगर एक year के लिए लगाया जाता इस ratio में grow करता अब आपको इसका value पता है इसका value निकालना है और यह पुछा है कि आदे समय के लिए लगाया जाए तो क्या है इसका value क्या है 60,000 एक क्योंट का value क्यों और 600 इसमें जैसे 600 का multiply करो गया आप answer आजाएगा यह नहीं इजीली सॉल्व होगया बिल्कुल भी दिकत नहीं हुआ होगा एक बार में सॉल्व होने वाला कोश्चन है जब आपको कॉंसेप्ट एक बार आता है तब कॉंसेप्ट नहीं आता है तो time थोड़ा लग जाएगा a certain sum amounts to इतना इन दो साल and इतना इन तीन साल on compound interest annually how much will be the simple interest on challenger at the same rate for two years approach यहां पर भी लगा सकते हूं अगर मैं option से जाओं तो मैं अगर यहां पर छे है क्या percent हो सकता है मैं आपको दिखाता हूं एप्रोक्स किसे लगाते हैं अगर मैं 8% लोगा तो unit digit 8 बनेगा अठशा के 48 इक option मैं पर पास 8 परशेंट ले सकता हूं उसके बाद क्या लोगा तो यह उतना बनेगा इक दो 3,000 तो बना नहीं नाइन पी नहीं बना तो आठ दूना सोरा चौशाट सो आंसर होना चाहिए ऐसा ही पहले ही साटिस्फाइ कर गया अगर अठारा परसंट रहे तो आठारा दूना चातिस चौक एक्षो चौक चौक चौदादर चार सो अगर ऐसे एक्जाम में करते हैं कॉस्टन्स को अगर ऐसे आप ठोड़ा डर ल रेशो निकाल दिया 314928 इधर वोला पाट तो साथ से कट रहा है इधर वोला 31 है डिफिकल्ट है 2916 यह 54 का स्क्वाइर है 2916 54 का स्क्वाइर है 54 का स्क्वाइर है तो 9 का मल्टीपल है 3 1 4 4 8 2 2 6 9 से दोनों कट रहे हैं उपर नीचे अब मैं यहाँ पर रेशो निकालोंगा 9 से काट लोंगा 9 से काट लोंगा 9 से काट लोंगा 9 से काटा कोटी किया आपके सामने ही काट रहा हूं तो 29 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 फिर यह 9 से काट रहा है तीन बार 9 से कटा है याद रखना आपलों 9.4, 36, 2,99, 27, 9,21, 18, इसमें क्या था? 54 x 54, मतलब तीन बार 9 इसमें था, बचा क्या? 4, बचा क्या? 4, कैसे किया? इसमें मेरे को दिख़रा था, 54 का स्क्वाइर है, चाओवन में क्या है? 9 x 6, 9 का स्क्वाइर दो बर कटा, बचा क्या? 6 x 6, इसको एक बर कटा था, चार बचा, अब मेरे को 400 ratio 432 मिला, 4 से एक बार और कटा, तो 108, तो 100 से 108 का increase है, मतलब 108 अपॉन 100 आया, मतलब 8% यहां से 8% आगया, 8% आगया, दुसरा तरीका था, आप सिधा rate परसेंट को ही focus करो, आपको ratio ना लो, तो क्या करोगा, कितना का increase है चेक कर लोगे, तो चेक किया, 8, ये 2, ये 9 से 6 गया 3, ये 4 से 1 गया 3, 31 से 39 किया 2, कितना है, 291600, अब आपको यहां है प्रोक्स लग जाएगा, कि अगर 10% होता है, तो 39,160 का increase होता है, उससे थोड़ा कम है, तो चेक करो, यह उनु डिजिट से 8% पर, आइसे भी आपको बता है, 39,232 होता है, और 148,128, इसको focus करो होगे, तो 39,232 होता है, और 148,128, तो सब कट रहा है, 8% पर, ऐसे बड़े-बड़े नंबर को focus करो, 8% आगया rate, तो आट दूना, 16,4 के, 6400 हो जाएगा, क्योंकि 40,000 पर आपको दो साल के लिए, सेम रेट पर निकाना जाता, तो सेम रेट पर कितना होता है, 16%, 40,000 का, तो 64 will be the right answer, easy question था, बिल्कुल difficult नहीं था, बस देखने, देखने का नजरिया है, अगले question को देखो, अब देखो, आपको बताओ, मैं बोल रहा हूँ, कि कोई सम, 100 से 110 हुआ, 110 से 121 हुआ, तो मैं इस 110 को गयब कर दिया, और बोला, कि दो साल में कोई सम, 100 से 112 हो रहा है, तो एक साल में कितना होगा, 10 से 11, और यही लाइन में दुसरे तरीका से बोलू, कि 100 से 112 होने में 8 साल लगा है, अब क्या बोलोगे, 10 से 11 होने में 4 साल लगा है, स्क्वाइर रूट कर दिये, स्क्वाइर रूट ही तो किये हो, अगर यही लाइन में बोलोग 10 से 11 होने में 6 साल लगा है बोल दिया 10 से 11 सार 10 से 11 होने में 6 साल लगा स्क्वायर करूंगा तो यह क्या होगा यह तो दिया हुआ है एक डायरेक्ट इसके यूज होता है एक कोस्चन है उस कोस्चन का डायरेक्ट यूज आपको सिखाऊंगा अभी आप ऐसे समझ लो जब आप उपर जाते हो मतलब की रेशियो से प्रिंस्पल अमाउंट में तो उपर जाते हो तो स्क्वायर हो रहा है और डबल जिरो से डबल जिरो गया तो 25 से 36 हुआ आठ साल में तो चार साल में कैसे बढ़ेगा पांच से छे और पूछा है एक कोई अमाउंट 6550 चार यहर में तो चार साल में कोई इंक्रीज कितना हो रहा है तो 6550 पर 1 by 5 का इंक्रीज होगा चार साल में निकाल दो यह अच्छे कोईशन में आता है अचानक आ जाये तो आपको दिखेगा नहीं कि 8 का आधा चार करके कोईशन बनाया गया है वहीं आपको यह स्टेट्मेंट में दे द अभी बार से ध्यान रखना टेरो सो दस विल भी आपाइट अंसर ऑप्शन दी ऑप्शन डी कट गया तेरा पचे पैसाठ पाचे कबच असान कोईशन था अगले कोईशन को देखो क्या है the annual interest compounded on any amount is Rs.320 for the second year and 1422 for the third year what will be the original amount at the beginning of the first year the annual interest यहाँ पर क्या है यह एक साल का interest है आपको जब मैं पढ़ाया तो बताया था interest भी उसी ratio में बढ़ता है जिस ratio में amount बढ़ता है ति किस ratio में बढ़ा है तेरह सो बीस से 425 है सीधा सीधा दिख रहा है 10% increase हुआ है लेकिन तब भी कटा कोटी लगा के आपको दिखाता हूं 11 बढ़ हां 132 111 11 11 33 23 29 22 फिर से 12 से काट लिया 12 12 22 10 से 11 बढ़ा है 10% बढ़ा है 10% बढ़ा है अब आपको बोला है कि तेरह सो बीस जो है सेकेंड यर का इंट्रेस्ट क्या है सेकेंड यर का इंट्रेस्ट वो पूछा क्या है वाट वी दो ओरीजिनल इमाउंट अड़ बीगिनिंग अब फिर्स्ट इयर अब आप कैसे निकालों कि दो तरीका है आपके पास आपको 10% दो साल में कितना बढ़ा होगा इस तरीका से सोच सकते हों सक्सेशिव को यूज करके या फिर आपको बास और भी तरीका हैं लेकिन सक्सेशिव देस आपको यह इंक्रीज वह इसके बराबर है तो प्रिंसिपल निकाल लो प्रिंसिपल का जो 11 परसेंट है वह बराबर है 13200 काटा कोटी लगाया तो प्रिंसिपल आगया 12000 अब इस तरीके से करोगे तो बिल्कुल दिक्कत नहीं होगा दुसरा तरीका क्या है कि आपको एक चीज और पता है कि सेम आपको पता है कि सेकेंड डियर का सी आई क्या है कि आपको सेकेंड डियर का बता है तो आप क्या कर सकते हूं निकाल लो प्रिंसिपल का अच्या फर्स्ट इयर का सी आईया तो प्रिंसिपल का जो ये द हएक रहता है अंजर आजएगा क्या होगा प्रिंसिपल के थएर का 1210 सो और इसका का CI क्या होता है principal का 10% इसका principal का 1 upon 10 जो है 1200 इस तरीके से आप निकाल सकते हो तो आप दोनों तरीका सोच सकते हो फस्तियर का CI निकाल के भी एफिर डायेक्ट जंप करके चले जाओ सेकंड यर के CI में सक्सेशिब से दोनों तरीके आपको समझ में आव गया होगा अगले कोशन को देखते हैं क्या है क्या है the compound interest on a certain sum at a rate of at a certain rate of interest per annum for the second year and third year is 3300 and 3630 सिदा सिदा देखर 330 बढ़ा है 10% का increase है what is the amount obtained after 2.5 year when the sum is lent at the same rate of interest compounded yearly तो पुछ रहा है कि 10% की हिसाब से अगर yearly compound किया जाए तो 2.5 year में क्या amount आएगा तो पहले आपको तो principle निकालना पड़ेगा तब जाकि आप amount निकाल पाओगे आपको second year का क्या पता है CI ratio लगा दो 10 से 11 हुआ होगा आपको 11 का value पता है 3300 तो 10% का value क्या होगा 3000 यह 10% 3000 क्या होगा first year का CI मतलब principle का 10% 3000 प्रिंसिपल कितना है 30,000 प्रिंसिपल का 10% आपको पता है तो प्रिंसिपल कितना होगा 30,000 अब इस 10% प्रिंसिपल पर 10% के लिए 2.5 years का कितना होगा CI CI ही पूछा है न हाँ CI तक दो तरीके निकाल सकते हो successive से भी और आप basic से भी तो मैं successive से भी सिछाता हूं basic से भी सिखाता हूं 2 साल तो 10-10% के लिए और जहां 5 परशेंट के लिए यह हुआ होगा तो मैं आपको सिदा सिदा निकाल दिया 11 upon 10 into 11 upon 10 into 21 upon 20 calculation करूँगा कट जाएगा यह 15 बार में अब मैं multiply कर दूँगा 15 गुणा 21 गुणा 11 गुणा 11 जो answer 11 का multiple होगा वही answer होगा और unit digit पर भी 5 आएगा अब मैं देख लिया 5 2 7 3 10 7 8 यह खतम होगे 5 1 6 3 9 8 इस तरीके से आप unit digit और 11 का divisability आप CI को solve कर लिए लेकिन आपको मन होगा नहीं मेरे को करना है दूसरे तरीक्या से तो आप यह direct amount ना निकाल के पहले आप क्या करो CI निकाल लो CI कैसे निकाल होगे 30,000 आपका principle पता था अब आप क्या किये 10 10 5 का effective rate percent निकाल लिए effective rate percent 10 और 10 का क्या होगा 10 प्लस 10 प्लस 10 इंटो 10 अपन 100 21 परसेंट और 21 परसेंट और 5 परसेंट का क्या होगा 21 प्लस 26 5 26 प्लस 21 गुना 5 105 अपन 100 तो 1.05 तो आपका जो effective rate percent आया 27.05 परसेंट आया तो क्या है percent से 20 और 05 से 20 चार 0 खतम होगया तो 3 से multiply किया तो 27 दिया 81 और 3 परसेंट पंदरा 81 पंदरा का आपका interest आया 30 जार पर तो 30 जार प्लस 21 पंदरा 38 115 आंसर होगा तो आप तरीके समझ के होगे जब direct CI देता है तो अधिकतर बच्चे फश जाते हैं आपको फशना नहीं है इस तरीके से करना है आगे की questions को देखते हैं कैसे कैसे questions से अगले question को देखते हैं क्या है अगला question अब देखो अपको क्या करना है मेरे भाई देखो आपको already theory time मैं discuss कर चुका हूँ कि इस type का question हो कि आपको second year का interest given हो और fifth year का पूछ ले तो क्या करना है साथ में आपको rate percent given हो ऐसा question कराया था न तो rate percent क्या है 20% इसका fraction value क्या हो 1 upon 5 मतलब 5 से 6 हो रहा है एक साल में 5 से 6 हो रहा है एक साल में interest भी उसी ratio से बढ़ता है जिस ratio से amount बढ़ता है ये gap कितने साल का है तो तीन साल में 5 के cube से 6 का cube हो जाएगा interest अब 5 का cube का value आपको given है 250 मतलब 125 unit का value आपको given है 216 unit का value निकालना है 125 unit का value 250 मतलब into का 2 तो 6 का cube 216 into का 2 जो आएगा और fifth year का interest आएगा 432 आप खुद देखो आप इतना असानी से इस question को कर पा रहे थे ये आपका MTS का value question है अगर आपको ये concept नहीं पता तो क्या आप इतना easily कर लोगे नहीं यहाँ पर आपको दिक्कत होगा मैं आपको इसका theory brief करता हूं किया हुआ है already मैं बताया हूं इसका theory फिर भी एक पर मैं brief कर देता हूं जिसे क्या होगा आपका understanding deep होगा आपका understanding deep होगा देखो वही चीज़े मैं दुबारा बता रहा हूं 100 रुपया था आपके पास नहीं 1000 ले लेता हूं 100 रुपया ज्यादा कम लगेगा 1000 पे 10% दिया तो क्या हुआ 100, 1100 हुआ 1100 पे 10% दिया 110 हुआ अगले पे 10% का interest लगाऊंगा तो 1331 होगा increase कितना का है 121 का अगले पे फिर interest लगाऊंगा तो 146.41 होगा 1464.1 होगा 146.41 increase कितना का है 133.1 अब आपको क्या पूछा क्या है आप उसको यहां से notice कर सकते हो आगे भी आपको और लिखना है तो आप लिख सकते हूँ यहां पर इंतरी जोगा 146.41 का तो increase जोगे बनेगा 111.05 यही कुछ बनेगा 1610 बनेगा 1610 आगे और जाएगा 177.561 ऐसे कुछ बनेगा 187.1561 ऐसे कुछ बनता है मेरे को ध्यान नहीं आ रहा है आप लोग देखना कुछ एरर हो तो message मत जालना जादा 1561 यही बनता है 177.1561 बनता है तो मैं कुछ एरर किया हूँ यहां पर एक यह होगा यह अभी बनेगा इधर 5 के पास यहां रहेगा आपको याद होना चाहिए सक्सेसी वह यह से मेरे को याद है 6 साल का 6 साल में पहले साल 10% दूसरे साल 21% तूसरे साल 33.1% चौतरे साल आपका बनता है 46.41 पाँचवे साल 61.054 चटे साल 77.1561 तो उसी का नुशार में लिखा हूँ और कुछ कुछ नया बात नहीं है आपको जो चीज ध्यान देना है ओओ क्या ध्यान देना है मरे भाई ध्यान से सुनना देखो आपको एक साल में the amount बढ़ रहा है आपको अलड़ी पता है लेकिश इंटरेस्थ भी उसी रेशियम बढ़ रहा है मैं सीधा एक साल से तीसरे एर पर जंप किया, तो एक साल से तीसरे एर पर जंप किया, तो दो साल का जंप किया, तो दस से 11 का स्क्वाइर बना, मैं भोला कि दूसरे साल से मैं पांचवे एर पर जंप किया, तो आप काटा कोटी लगाओगे, तो दूसरे से पांचवे का जो और third year क्या है यह आपको first year दे दिया तो आप क्या करोगा मैं आपको बोला third year क्या होगा first year आपको पता है तो आपको first year पता है तो third year क्या होगा तो यह 10 का square है तो third year 10 11 का square बनेगा और कल को कोई बोले कि फिर ठीक है फुर्ट का क्यूंग है और फुर्फ यह होगा इसले आप पटाफट है यह घर लिखने का तरीका है फुर्फ थर्ड यह जूघ م carved होगcknow आप समझ चुके हैं question को solve करते है बहुत basic बात है थ्योरी में एक बार explain कर चुका था, दुबारा explain कर दिया, कई भूलोल कोई गया होगा, दुबारा बता देता हूं मैं थोड़ा अच्छा रहता है, एस समप 18,000 लेंटेट, 10% पर नम, compound interest, compounded annually, what is the difference between the compound interest for third year and fourth year, आपको मैं बता हूं, तो first year का interest क्या होगा, 18,000 का 10%, 1800, आप इ आपको first year का interest पता है, आप से कोई बोले, first year का interest पता है, third year निकालना हो, तो क्या करोगा, 8% क्या है, 10%, third year निकालना है, तो 10 का square से, 11 का square कर दिया, यह मेरा क्या है, third year का interest, यह मेरा क्या है, first year का interest, अब मैं बोला, आपको first year का पता है, fourth year का बता हो, तो क्या करोगा, 10 का cube से 11 पत今 से ओर स्पाइब कोस्किश सब्सक्राइब थाप में सब्सक्राइब कर दिया, उपर में 10 से इन का क्यूब यह लिए लिखता हूं दूसरे यहा जोग अव दस से multiply हो गया और यह भी 10 से multiply हो गया अब आप से पूछा है third year और fourth year का difference बताओ third year का interest क्या है यह fourth year का interest क्या है यह दोनों का difference लो 11 का square common हो गया और 11-10 बचा तो यह क्या है 11 का square मतलब आपको 121 unit का value बताना है आपको thousand unit का value बता है thousand unit का value क्या है अठारस यह first year का interest है यह भी first year का interest है first year का interest कितना अठारस हो तो thousand unit का आपको value गीवेन है अठारस हो 121 unit का अबले निकालो तो अठारस हो अपन thousand into 121 काटा कोटी लगाया और multiply कर दिया जो भी आएगा 9 का divisible number आएगा और 11 का भी divisible आएगा चेक कर लेते हैं आठ एक नौ साथ दू नौ छेद और दू आठ दू दस चार एक पांच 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 दू साथ देखो calculation से भी आप लोग बच गए जिसके से calculation करना होगा तो 18 का table पढ़ दो अठारा एक कम अठारा और अठारा गुणा तो आप बेसिक से calculation करके कर लिए क्योंकि आपको जो पता था बात कि आपको second year, third year कैसे चलता है लेकिन एक तरीका से और आप इसको देख सकते हैं, आपको देखने के नजरिया बता रहा हूँ, करने का बेहतर तरीका यही है जो भी बता है, लेकिन देखने के नजरिया भी बताता हूँ, जो तरीका बता है वो बहतर तरीका है बोला 100 से दूसरे साल का अगर मैं निकाला फ़स्ट इयर से सेकेंड इयर का C.I.E. निकाल रहा था तो क्या हो रहा था फ़स्ट इयर का C.I.E. इंटू जिससे इंक्रीज हुआ है 11 by 10 वही चीज है रेशियो ही है अभी भी रेशियो है अगर मैं बोलू कि फ़स्ट इयर से सिखत थाड इयर पर जम करना है तो मैं क्या कर रहा था दस का SQ, देशट इंक्यार का SQ तो मैं क्या करूँगा अगर ऐसे लिखूंगा तो दो बर 11 का 10 अगर मैं बोलू कि fourth year का interest बताओ यह तो third year का हो गया तो मैं क्या करता है 11 का cube into 10 का cube upon 10 का cube तो लिखने का तरीका अभी भी तो वही है तो क्या होता है कभी-कभी हम लोग ऐसे ना ऐसे भी लिखते थे लिखने का तरीका वही है यहाँ क्या था आपको यह second year का interest था यह third year का interest था वहाँ पर ऐसे भी आप लिख सकते थे कि आठारासो रुपया first year का interest है तो यहाँ मैं fourth year का interest सिधा लिख दूँगा 11 का cube upon 10 का cube और जो मेरा third year का interest आएगा क्या आएगा 1800 into 11 का square upon 10 का square देखो आपको थोड़ा calculation का भी change नहीं आएगा अगर ऐसे भी लिखोगे तो यह मेरा third year का interest होगे यह मेरा second year का interest होगे इस तरीका से भी लिखोगे तो वही चीज आएगा अगर आप अलग-अलग second year और third year का interest लिख रहा हो तो वही बात कुछ अलग नहीं है तो आप इसको common लोगे अठारसो गुणा 121 बाटा 100 minus 11 upon 10 into 1 तो क्या आया अठारसो इंटो 121 बाटा 100 upon 1 upon 10 देखो सेम calculation बना न अठारसो गुणा तो आप जिस तरीके को adopt करना चाहो उस तरीके को adopt कर लो यह मेरा fourth year का CI था यह मेरा third year का CI था और इस case में यह third year का CI का ratio था और यह fourth year का ratio था जो तरीका आप आप अपने पसंद वाले से करूंगा अपने पसंद वाले से यहां जो जबरदस्ती नहीं चलेगा इफ देंस भॉपने नहीं थो जायर से नहीं है और फॉर्थ येर से फाइफ येर का रिश्यो गया होगा 25 से 27 डशक्राइब आपको पता है थाट येर पहले भी 36 था अभी भी 36 था तो दोनों अलग-अलग है तो में एक्वल कर दिया यह आपको ब्रेइन में करना है यह सब बाते आपको लिख लिख के नहीं करना है आपको I-7 मैने को पता क्या है 65 जिए 625 का वैलू निकालना किया तो 35 चुसकी के बराबर होगा इसके बराबर बहुंड आपाउन 625 आपको भैलू किसकथ निकालना था watch हुआ ऐना कले सन और शक्योट करें इसके पर इसमें वी चेक कर सकते हैं कि ना इन का म्यटिपल घdes 9 का multiple check नहीं कर सकते क्यों? क्योंकि ये line ने खुआ ये line काफी है ये बताने के लिए कि 9 का multiple आप check नहीं कर सकते calculation करना पड़ेगा कर देते हैं 25 से काटा मैं क्या क्या उपर नीचे 4 से 1 बर और multiply किया ऐसा क्यों कर रहा हूं? तो मेरे को नीचे दुबारा डिभाइड ना करना पड़े नीचे सिर्फ मेरे को 100 मिल जा है अब सिर्फ मैं multiply करूँगा मेरा answer आ जाएगा समझ गए ना? multiply करो आप multiply करो 4 x 4 16, 16 6 96 और 16 3 48 और 9 57 अब मैं 54 से करूँगा 54 को मैं factorize कर लूँगा 9 x 6 में 44, 51 अब 6 का टेवल पढ़ूँगा 64, 24, 68, 48, 250 6 x 628, 635 308 कहीं गलती हो गया क्या? 64, 24, 68, 48, 250 6 x 6, 5, 11 और 6, 35 31 31, 0, 4 लेकिन नीचे मेरे क्या था? 25 गुना 4, 100 नीचे 100 था तो यहाँ पर decimal आ जाएगा 3, 1, 1 0, 0, 4 will be the right answer 3, 1, 1 0, 0, 4 will be the right answer बस आपको एक स्टेप करना था यह है उसके बाद तो कैलकूलेशन है यार उसके बाद तो कैलकूलेशन है और कुछ नहीं है बस यह स्टेप ही समझना difficult है बहुत लोग अपलाई ही नहीं कर पाते अगर आप एक बार में अप्लाई करने लगो यह मौक में जब कोश्चन आएगा तो देखना इसका जो सलूशन करने वाले लोग होंगे एक परसेंट दो परसेंट ही लोग होंगे 98 परसेंट 99 परसेंट लोग ऐसे कोश्चन छोड़ देते हैं यह फिर सॉल्व भी करते हैं तो तीन मिनट चार मिनट में सॉल्व करते हैं अगले कोश्चन को देखवाँ का यह कुझा आए समाप 15,000 इसजेंट छोड़ परसेंट आट सोड़ेंट पर आण मम कंपाउंड इंट्रेस्ट वाट इस दीफरेंस बिट्वीन दर कमपाउंड इंट्रेस्ट फर्सेंड का इंट्रेस्ट क्या होगा 11.15 ये मेरा 1. выз event का इंट्रेस्ट हूआ अम मेरा 1st year का इंट्रेस्ट मेरे को पता चल गया 1st year से 2nd year निकाल लूँगा और 2rd year नीकाल लूँगा ऐसी ये question तो आसान है लेकिन अज तब भी आप क्या सिधा보다 2nd year का भिनिकाल सकते हो कुछ बच्छे हो जिनको 16 तो और तेज कर सकते हैं लेकिन मैं आपको इसी तरीके से सिखाता हूं 14% का fraction value क्या होगा 4 upon 25 तो 25 से 29 क्या होगा यह 1st year का interest है यह 2nd year का interest है अब मैं बोलू 1st year का interest और 3rd year का interest का ratio क्या होगा तो यह होगा आपको एक बात और पता है कि 1st year का interest हमेशा equal होगा equal होने के लिए उपर नीचे 25 से multiply करना पड़ेगा जब आप उपर नीचे 25 से multiply किये तो यह part क्या मिला 29 into 25 तो यह मेला 29 into 25 क्या है 2nd year का interest यह क्या है 3rd year का interest मेरे को निकालना है दोनों का difference दोनों का difference लिए तो क्या है 29 into 29 minus 25 into 4 अब आपको क्या-क्या पता है, क्या-क्या निकालना है देखूंँ आपको पता है, 25 का स्क्वाइर का भैलू यह है निकालना है, 116 unit का भैलू निकालते है 625 का भैलू पता है तो एक का भैलू क्या होगा, इसके अपन 625 निकालना किसका है, 116 लगा कैलकुलेशन बहुत ही असान है इजी ली आप कर सकते हो मैं काटा कोटी शुरू करता हूं 25-25 आप चोशाग पचीस चक्के डियर सो उपर नीचे एक बाद चार से मल्टिप्लाइ कर लेते हैं जिससे क्या होगा कैलकुलेशन असान हो जाएदा चार सक्के 24 का टेबल एक बार पढ़ते हैं 24 सक्के 144 कितना बचा 14 24 सक्के 24 और 38 तीन बचा 24 सक्के 24 और 37 अब मैं 16 का टेबल एक बार पढ़ते हूंगा आंसर आजाएगा इस पर दो जीरो के बार आंसर आजाएगा 445.44 अप्शन बी विल भी तो राइट आंसर कुछ नहीं करना है दो बार टेबल पढ़ना है एक बार 24 के एक बार 16 का आंसर आजाएगा तो आप देखो बस तरीका आपको एक बार लर्न कर लेना है उसको दो तीन बार तीन चार कोश्चन में अप्लाई कर लेना है फिर आपके सामने कोश्चन आएगा तो आपके बहुत ही आसान होगा कोश्चन आपके लिए रेशीयो अफ डिफरेंस उफ फ फॉर्थ येर शी आई एंड थारड येर शीय तो थार्ड येर शीयाई एंड सेकंड येर शीयाई इस बार रेश्यो एडवल इए यह बेर आपके चीज नोटिस कर सकते हो मैं वहीं जे़ नोटिस करा दे रहा हूं जो एकजामपल लिया थ क्या बोला है 4th year ci और 3rd year ci का difference और 3rd year ci और 2nd year ci का difference का रेशो दिया थह 4th year ci क्या है यह है इसका और इसका difference कितने काहेगा मेरे बाई देखो 12.1 का और 3rd year का कितने काहेगा 11 का अगर मैं इसका रिष्यो रहता है आप कुछ भी करो आपका रिष्यो वही रह रहा है किस केस में अब ध्यान देना जब CI का difference ले रहा है 4th year CI और 3rd year CI मैं आपको ये बात द्यान दिरना CI and SI का difference नहीं बोला CI and SI का difference नहीं बोला 4th year CI minus 3rd year CI upon 3rd year CI minus 2nd year CI का ratio है बात को द्यान से सुनना तो ओ आपको पता चल गया कि ओस सेम ratio में चलता है जिस ratio में amount increase हो रहा है और जिस ratio में compound interest increase हो रहा है बस तो हो गया काम आपका आपका क्या हुआ है 11 से 12 का increase है 1 upon 11 का increase है 1 upon 11 into 100 ये क्या आएगा आपका rate परचेंट तो 9.09% will be the right answer बस ये बात जो गौर नहीं कर पाएगा तो उसको time लग जाएगा जब कभी आप exam time या mock time फस जाओ CI के question में तो आपको क्या करना है मैं इसके solution बता रहा हूँ कि बहुत लोग होंगे जो भूल जाते होंगे जो भूल जाते होंगे उनका ये solution है वो हर बार इस example को फटाफट exam में भी लिख लो और सारा चीज साटिस्वाई करा लो कोई भी condition साटिस्वाई करा लो कभी फसोगे ही नहीं कभी नहीं फसोगे चलो आप आगे आओ आगे questions को देखते हैं आगे का question क्या है if compound interest on some amount is 234 for 2 years and 381 for 3 years 234 for 2 years then find the rate of interest देखो ये बात ध्यान से आप देखना फिर ये CI का सिर्वात कर रहा है कि 2 साल का CI ये है और 3 साल का CI ये है तब को interest बताना है ये question आज तक CGL में नहीं आया है SSE के कोई paper में ये question नहीं आया है लेकिन आप देखोगे तो mock test में बहुत frequently ये लोग पूछ लेते है कोई भी mock test उठा कर देखो SSE में नहीं आया है mock test में डालते है क्या पता है SSE वाले कभी उठा कर डाल दे बहुत ही typical सवाल है जिसको इसका proof नहीं पता है या फिर इसको final outcome नहीं पता है वो 6 मिनट, 7 मिनट, 8 मिनट ले लेगा तब भी नहीं solve गरता है मेरेको आज भी याद है जब पहली बार कोईसी mock में पहली बार ये question मेरेको मिला था तयारी के दौरा तो मैं 12-13 मिनट से आधिक time दिया था फिर जाकर solve हो था एक ही mock में एक ही मेरे पास time बच जाता था mock में तो मैं एक question पे ज्यादा बैठके proof भी करता था तो मैं proof करने का time बच जाता था मेरेको ध्यान नहीं किस mock test का question था इस pattern पे ही था तो उस time में बहुत जादा लंबा time देके मैं proof किया था बचे ही में एक question आपको बताऊंगा height and distance में भी मेरेको मिल गया था उसको भी मैं proof किया था 17-18 मिनिट देके तो आपको आना चाहिए proof तभी आप proof भी कर पाओगे जब आप कम time में other question को solve कर पाओगे तो मैं आपको easiest proof बता रहा हूँ जब मैं proof किया था तो PRT लेकर proof किया था और PRT लेने पर बहुत ज़्यादा लिंदी हो गया था तो मैं आपको PR लेकर नहीं समझाओँगा आपको छोटा number लेकर समझाओँगा आसान number मैं बोला कि principle जो बहे x cube है और जो मेरा interest है ओ मेरा 1 upon x है interest है 1 upon x है अब मैं बोलू कि 3 साल का interest क्या होगा देखवा आप क्या होगा x cube पहला 1 upon x से ये x square दूसरे साल 1 upon x से ये x square और तिसरे साल 1 upon x से ये x square अब मैं आगे बात करूँ तो 3 साल x square x square मिल जाएगा लेकिन आपको पता है कि पहले इसको ना लिखा मैं तो confused हो जाओगे आप कहीं मेरे को तो याद है तो मैं लिख देता हूँ फटा-फट से पहले साल के interest क्या होगा x square दूसरे साल क्या होगा x square और प्लस इस पे 1 upon x मिलेगा तिसरे साल क्या होगा x square प्लस इस पे 1 upon x इस पे 1 upon x तो ये x ये x और फिर इस पे 1 upon x तो ये क्या होगा आपका first year का ये पूरे 2 साल का ये पूरे 3 साल आपसे question क्या था 3 year का CI ये बेंता और 2 year का CI ये बेंता तो मैं 3 year का CI लिखूँगा तो क्या होगा x square प्लस x square प्लस x square 3 x square प्लस का 1 upon 2 year का C.I. क्या होगा? x square प्लस x square upon x यह क्या है? 2x square plus x यह क्या चीज़ हम लोग का? यह 3 year का C.I. यह 2 year का C.I. इसको मैं represent करता हूँ I3 मतलब 3 year का C.I. और I2 मतलब interest of 2 year आपको जब भी question पुछेगा तो 3 साल और 2 साल से पुछेगा जब hard करना होगा 2 साल एक साल नहीं पुछेगा 2 साल एक साल बहुत ही असान होता है सब लोग निकाल लेता है तो आपको 3 साल और 2 साल पुछेगा हर बार अब मैं बात करूँ एक step आपको ध्यान से देखना है अगर मैं दोनों साइड माइनस 1 कर दू दोनों साइड माइनस 1 किया दूसरे कलर से करता हूँ यहाँ भी माइनस 1 किया थोड़ा सा दो लिखता हूँ थोड़ा सा दो लिखता हूँ i3 अपोन i2 अब दोनों साइड माइनस 1 किया दोनों साइड माइनस वन करने पर, ऐसे, क्या होगा यह, माइनस होगा, तो 3x से स्क्वार से 2x से स्क्वार जाएगा, x स्क्वार, 3x से 1 जाएगा, 2x, और x चला जाएगा, 1 का 1 बच जाएगा, यहाँ पर, मैं क्या किया हूँ, 3x से स्क्वार प्लस 3x प्लस 1, माइनस 2x स्क् प्लस एक्स और उधर क्या होगा i3 माइनस i2 अपोन i2 अब मैं इसको एक स्टेप और सॉल करूं तो यह पार्ट मेरे को सिर्दा सिर्दा दिख रहा है कि एक्स प्लस वन का फोले स्क्वार और नीचावला पार्ट क्या है और इधर क्या है तीन यर का सियाई और दो यर का सियाई का डिफरेंस अपोन दो यर का सियाई बस यही आउटकम आपको याद रखना है यही outcome आपको याद रखना है जब भी आपको question दे कि 3 साल का CIE ये है और 2 साल का CIE ये है तो आपको 3 साल और 2 साल का difference upon 2 साल लिख लेना है और फिर इस ratio में convert कर देना है वो ratio क्या है? x plus 1 का whole square upon x into 2x plus 1 और यहाँ पर x क्या है? तो यह interest लिख दिया हूँ क्या rate percent rate percent मैं अगर ध्यान से सुधार दिया हूँ message पले से मट डालना आप लो कभी कभी मैं गलत लिख जाता हूँ rate percent बराबर 1 upon x माने यहाँ से x निकाल के उसको उल्टा कर देंगे तो rate मेरे को पता चुन लाएगा तो मैं इस प्रूफ से question solve कराता हूँ बहुत ही असानी से proof किया हूँ principle को x cube लिया हूँ और उसी pattern को satisfy करा हूँ जिस किसी को direct लिखने का मन होगा तो आपको ratio याद होगा ऐसे नहीं लिखने का मन होगा तो आपको सिधा ratio याद होगा फास्ट फास solve करना होता है मैं एक एक step लिखके आपको समझा दिया हूँ ये ratio भी आपको याद करा दिया हूँ अब आपको question solve करा देता हूँ देखो आप क्या है तीन साल का और दो साल का CI आपको दिया हुआ है आपको ratio याद है क्या होता है x प्लस 1 का whole square तो क्या मिला मेरे को साथ यहाँ पर 4 यहाँ पर क्या मिला 147 upon 234 ये आपका दो साल का CI आई है काटा कोटी किया ये 49 मिला और ये तीन छक्के तीन सत्य सत्य 21 तीन होटे 24 अब मैं देखो 49 क्या perfect square number है x प्लस 1 बराबर हो जाएगा 7 के तो x किसके बराबर होगा 6 मतलब इसको मैं 49 को इस तरीका से लिख सकता हूँ आप देखो इस तरीका से लिख सकता हूँ ये क्या है 6 प्लस 1 का whole square है तो यहाँ पर 6 क्या हुआ x का मिलू साथिस्फाई करा लूँगा यहाँ भी 6 इंटू 2 इंटू 6 प्लस 1 तो 6 इंटू 13 अठतर तो जो मेरा rate percent आया rate percent किसके बराबर होगा 1 अपोर x के 1 अपोर 6 के तो r किसके बराबर होगा 100 अपोर 6 percent उधर लेकिया तो क्या होगे 66.66% option C ये इसका fraction value आया है तो मैं percentage में change कर दिया rate का fraction value है 1 upon 6 तो मैं percentage में change कर दिया 100 से multiply करके तो आपको इस तरी क्या सही करना होगा अगले equation और है उसको practice करवा और जब कभी mock में दिखेगा तो आप 15 second के अंदर solve कर लो कभी छोड़ना मत difference लिया 4 से 2 गया 2 13 से 7 गया 6 और क्या है 3 से 2 गया 1 128 अपॉन 200 गया काटा कुटी किया 81 और नीचे क्या मिला 13 दूना 26 2 चके 12 1 upon 8 12.5 परसें डिखेगा mock test में इसी speed से करना होता है mock test में इसी speed से करना होता है और इतने सारे question exam में आते हैं इससे ज़्यादा कभी आते नहीं है आप इससे ज़्यादा कभी आते नहीं है अब mock test में आपको ऐसे नहीं लिखना होगा कभी भी x plus 1 का whole square upon x into 2x plus 1 ऐसे नहीं लिखना है कभी भी सिधा आपको क्या 3rd year minus 2 year 122 upon 2 year ratio लिखा 81 9 का square है मतलब 8 plus 1 का square है rate percent आएगा 1 upon 8 1 upon 8 का fraction value है rate का तो उसका percentage value क्या होगा 1 upon 8 into 100 यह speed आपको exam में रहना चाहिए आप सुचो इस question को 15 second के अंदर स्वाल कर सकते हैं लेकिन जैसे मैं समझाया उसके पीछ से आप समझ गया याद करके रखें outcome तब कर सकते हैं नहीं याद किया तो फिर time लगे है तो CI के एक type का question था अभी हम लोग CI SI mixed वाले question भी करेंगे इसमें CI SI का difference पूछ देता है जो पूछ देता है तो इस type से अभी और एक दो session मिलेंगे आपको CI में Hello everyone आज हम लोग पढ़ेंगे SI और CI के mixed questions मैं already इसका concept ब्रीफ कर चुका हूँ लेकिन एक बार और आपको ब्रीफ कर देता हूँ जिससे आप अच्छे से समझ जाओगे तो मैं बताता हूँ सीधा और एक class कुछ miscellaneous type questions बचे हुए है उसके लिए दोंगा फिर CI खतम हो जाएगा CI में बचाएगा topic इक installment इंस्टॉल्मेंट से जो भी question बनते है उन सब को discuss करेंगे और दूसरा एक SI का installment रा गया है तो उसके उपर discussion बागी है तो ये दो लेक्चर CI खतम होने के बाद होंगे आप लोग धंग से पढ़ते रहे इंस्टॉल्मेंट से एक question आजाता एक्जाम में CI इंस्टॉल्मेंट से आता है SI इंस्टॉल्मेंट से आता नहीं है लेकिन पढ़ लेंगे कुछ चीजे जो नहीं आता कभी कभी rare chances है कि आ जाए तो उसको भी पढ़ लेना चाहिए जो CI और SI मिक्स्ट कोस्टन है इससे जो दो इयर्स का question है कुछ दिफ्रेंस बिट्विन बता रहा हूं ध्यान से आप सुनना जब question होता है difference between CI difference between CI and SI for two years two years जो सबस्टा question बनता है यहीं से बनता है तो मैं पहले two years के बारे में discussion करूँगा फिर three years के बारे में discussion करेंगे तो मैं पहले आपको दो साल का बदाता हूँ जैसे मैं एक number का example लेके पहले आपको समझाता हूँ फिर मैं PR और theory best बाते करूँगा theory best बाते ज्यादा समझ में आती नहीं मेरे को खुद नहीं आती थी जब मैं पढ़ता था इसलिए जैसे मैं लगता है कि सबसे best है समझाना वह इसे ही समझाता हूँ यह इंक्लूड नहीं कर दे डिफरेंस सिर्फ ही हो जाएगा तो मैं तब भी इसका एक बार basic और अच्छे से explain कर देता हूँ पहले भी किया हूँ है मैं बोला 1000 रूपया है यह तरीका आप लोगों को इंट्रेस्ट मिलेगा तो यह 10 है तो जो डिफरेंस हुआ CI और SI का यहीं 10 हुआ यूपकि जो उपर वाला पाट है यह SI ही है लेकिन जो यह 2 unit है यह SI ही है मतलब यहाँ जो 200 आएगा यह SI आएगा और यह 10 मिलने के बाद CI बन जाता है 210 समझ रहे हो आप यहीं चीज है आपका डिफरेंस डिफरेंस पर 2 years अब मैं बात करूं कि इसको और कैसे समझ सकते हैं theoretical पार्ट से कैसे समझ सकते हैं तो मैं आपको माना principal P unit है और rate मेरा R% है तो पहले साल का SI क्या होगा CI या SI दोनों सेम होता है first year में P का R% P R upon 100 और दूसरे साल का SI क्या होगा होगा मतलब second year का ब्याज P R upon 100 लेकिन मैं पूरा CI निकालने का कोशिस करूंगा तो मुझको इस interest पर भी R% का ब्याज मिलेगा तो मैं इस interest पर जब R% का ब्याज निकाला तो क्या हुआ P का R% तो अल्रेड़ी है P का R upon 100 पहले से था अब मैं एक बार और R upon 100 लिखा जब दो बार R upon 100 हुआ तो R upon 100 का square हुआ तो यही formula derive होके आता है बहुत लोग इस formula को रटे रते हैं कि जब पुछता है कि difference between CI and SI difference between CI and SI for two years two years क्या होगा इसको मैं D से रिपरजेंट करता हूँ difference को तो यह formula लोग रटे रते हैं R upon 100 का square लेकिन रटना है सबको रटना है आपको भी रटना है लेकिन usage न अलग तरीके से करेंगे अब लोग यूज ऐसे लिख लेके नहीं करेंगे अप यूज को समझना जब आप यूज करने लगोगे questions के ऊपर formula को तो यूज ही matter करेगा याद 99% बच्चे रखेंगे लेक मैं बोलू इसको क्या ले सकता हूँ डी का P r% का square मतलब जो difference होता है principle का r% का square होता है principle का r% का square होता है बात को गौर से सुनना principle का r% का square होता है इस बात को आप note down कर लो और ध्यान रख लो बस इसी को हम लोग यूज करेंगे हर बार हर बार जब भी आपको principle निकालना हो तो क्या करोगे जो difference है उसको r% square से divide कर दोगे तो यह आपको रटना नहीं है सिर्फ इस बात को रटना है कि difference जो होता है P का r% का square होता है अगर मैं इसी चीज को effective rate percent के नजर से देखो effective rate percent के नजर से देखो तो क्या होगा मैं बान मान लिया कि principle जो है P है और जो interest rate है r% है तो asi क्या मिलेगा दो साल के लिए 2R% मिलेगा और ci क्या मिलेगा आप इसको इस तरीके से भी समझ सकते हो कि 1000 रुपया है 10% में दो साल के लिए क्या म 20% मिलेगा और ci क्या मिलेगा तो 10 plus 10 plus 10 into 10 upon 100 21% मिलेगा तो जो 1% का difference आया पूरे principle पर वही तो si ci का 2 साल का difference है हाँ है तो मैं यहां पर 2R% क्या लिखा हूँ si का accumulative यह फिर si का effective rate परसेंट अब मैं 2 साल के लिए ci का effective rate परसेंट लिखूँगा तो कैसे लिखूँगा r plus r plus r square upon 100% जब मैं difference लिया तो minus किया दोनों का तो 2R से 2R हटके 0 बचेगा बचेगा क्या r square upon 100% r square upon 100% ultimately मैं percent को नीचे लाँगा ति r upon 100 का whole square होगा मतलब r percent का square है pk r percent का square है वही जीज आया अब मैं आपको pk r percent का square है समझ रहे हो ना pk r percent का square है जो यहाँ है difference जो है pk r percent का square है तो आप usage को समझना direct कैसे use करेंगे questions में questions के माध्यम से समझाओंगा जैसे मैं सीधा यहाँ पर देखता तो माल लिया 10% rate था तो मेरे को निकानला था 1000 का तो 10% का square एक आएगा एक परसेंट इसका answer हो इस तरीके से हम लोग solve करेंगे आव मैं सीधे questions पर move करता हूँ इस theory part को आप लोग note down कर लो और questions को समझने का कोशिस करना है जितने भी questions है असान असान question है दो साल के question हमारी exam में बहुत ज़्यादा पूशे जाते हैं और दो साल से जितने ज़्यादा question बनते हैं उसको उतना fast आप कर सकते हैं अब क्या बोला कि the difference between the compound interest and simple interest on RSX principle नहीं पता है at 8% परेरम for 2 years is इतना what is the value of X अभी अभी आपको बताया कि principle का जो r% का square होता है वही होता है आपका difference वही होता है difference तो principle क्या होगा 192 upon 8% का square अब मैं percent को ignore कर रहा हूँ तो percent को ignore किया तो मैंने 2 0 और 2 0 4 0 मिल गए बाहर तो ultimately मैं देखो तो 8 गुड़ा 8 64 से काट नूँगा उपर चले जाएगा उतो 64 से काट नूँगा 64 से काट रहा तो क्या मिला 0.3 तो 0.3 into 4 0, 3000 will be the right answer तो आपको exam के दिन इस तरीके से steps लिख लिख के नहीं करने हैं exam के दिन कैसे करने हैं आपको बताता हूँ इसको काटो इसको मिटाओ देखो अब मैं बोला principal का r percent square का होता है difference मतलब जो difference है उसको 2 बार r से काटूँगा तो principle मिल जाएगा अब फरक नहीं पड़ता क्या principle मिले यहाँ पर अगर options ऐसे राता 3000, 30,000, 300,000 और 300,000,000 तो मैं decimals को count करता तो मैं decimals को count करता अब मैं decimals count नहीं करूँगा सिर्फ जैसे मेरे को 3 दिखा answer टिक कर दूँगा अब देखो आप बातों को समझना मैं बोला अगर मैं difference को r से दो बार काटूँगा तो मुझको principle मिल जाएगा 8 से काटा एक बार 8,2,14,84,8 से काटा दूसरी बार 3,3000 answer आपको question कैसे करना है समझ रहो न r से दो बार difference को काटो principle मिल जाएगा आगे questions को देखो आगे की questions को देखो यह क्या है 13 upon 2 13 upon 2 से दो बार काटूँगा मैं काटा 13 upon 2 से दो बार 13.8 upon 13 upon 2 13 upon 2 into 4 यह मैं लिख दिया कि confusion ना हूँ यह तो अब सिधा 13 से दो बार पहाडा पढ़ सकते थे यहां से 13 से दो बार पहाडा पढ़ सकते थे उसके लिए काटा कोटी शुरू किया मैं decimals नहीं देखूंगा 13,2,26,38,38,38,38,42,26 24 के 8 8 पे जो 0 होगे वही आंसर होगा 8 पे जो 0 होगा वही आंसर होगा अभी मैं आपको accumulative rate percent से नहीं बताया है उससे भी बताया जा सकता है क्योंकि कुछ questions उस तरीके से difficult हो जाते हैं अगर आप पूरा सोचोगे कि 6.5 plus 6.5 plus 6.5 into upon 100 उस तरीके सोचोगे तो time लगेगा जब fast किया जा सकता है तो आप fast ही करें आप अगले question को देखूंगा क्या है if the difference between the compound interest and simple interest at 17% on a sum of money for 2 years is इतना 17 से दो बार काटा 17 दुना 34 बचा क्या 17 पचे पिचासी बचा क्या 17 पचे पिचासी इसको 17 से एक बार और काटूंगा 17 एकम 17 17 पचे पिचासी पंदरा पे 0 जो होंगे वही आंसर होंगे यह जो question at two years यही पूछता है सबसे आदा एक्जाम में अगर वो basic question बनाएगा तो यही बनाएगा यह पिर इसके एक step बढ़ाना हो तो कुछ नि करेगा एक बार और कोई rate देगा कुछ interest देगा पूछ देगा इस पर CI बता दो यहां से principle आप निकाल के बता दोगे आपको यहां से principle निकाल के बता दोगे लेकिन direct आगा तो आपको direct करना होता है इसी question का मैं बात कर रहा था जब इस ताइप से question बन रहा है तो आपको क्या करना है बस यहां पर थोड़ा आपको घ्यान देना है और कुछ निया ऐसा नहीं कि आपको यह बहुत difficult side question होगे नहीं देखो आप क्या है उस 10% को दो तरीके से count किया जा रहा है एक बार half yearly होगे एक बार yearly जब yearly count किया गया तो क्या किया गया पूरा 10% लिया गया जब half yearly count किया गया तो 5-5% पर addition लगा दिया गया तो ultimately क्या है पांच percent के हिसाब से difference बताना था अगर मैं इसका accumulative या effective rate percent मिकालता तो क्या आता पांच प्लस पांच दस प्लस पांच पांच पचीश पॉन सो तो ultimately मेरा जो difference आया 0.25% का आया तो वही 5 का square upon 5 upon 100 का square इस तरीके से ही देखोगे न कि 5 का square upon 100% या फिर 5% का square यही जो आया difference आया तो 0.25% ही difference है तो आप सीधा भी सोच सकते थे question देखने के बाद कि जो 88.8 है वो 0.25% का value है 0.25% का value है पुछा क्या है कि SI बताना है same sum पर इतने साल के लिए same rate से अब मैं पहले sum निकालोंगा 0.25% का आपको value बता है तो आप पहले 100% का value निकाल लो तो 88.8 चुह है यह 0.25% का बताना 0.25 को मैं 1 upon 4 लिख सकता हूँ तो 1 upon 4% बराबर है इतना तो 100% किसके बराबर होगा 88 100% निकालने की जरूत है क्या नहीं शीधा answer निकालते है answer निकालना ज़्यदा साय है देखो दिमाग में चल गया lengthy बना रहा था questions rare ही lengthy बन पाता है मेरे से आपको निकालना क्या है same rate पर निकालना है मतलब 10% पर निकालना है कितने साल के लिए निकालना है इतने साल के लिए तो तो तीन एकम तीन दूँ पांच, 50 अपोन 3% निकालना है, 10% के लिए 5 बट्टे 3 साल के लिए, तो आपको 1 by 4% का वेलू पता है, आपको प्रिंसिपल का 50 अपोन 3% निकालना है, क्योंकि जो सधारण ब्याज होता है, जो सिंपल इंट्रेस होता है, पी का 80% होता है, तो पी का सम परसेंट गीवेन है, पी का सम परसेंट निकालना है, पी का 1 by 4% गीवेन है, पी का 50 upon 3% निकालना है, तो 1 by 4% का वेलू क्या हुआ, 88.8 into 1, अब इसका 4 और इसका 50 by 3, यहीं आंसर होगा, यहीं आंसर होगा, काटा कुटी किया, 3 से इसको काट लिया, 3 दूनाच्छे, 3 न पड़दू टेबल 29 दून अंठावन और 6 दूना बारह कोई अप्शन है 592 तो आपको यहां पे भी बहुत ज्यादा लेंदी मेथट से नहीं करना था क्या निकालना है आपको 50.3% परिंसिपर इस तरीका से तो लेंदी कोस्टन को नहीं बिनाना है easy questions easiest way में भी करना है आपको the difference between the compound interest and the simple interest on a sum of 8000 for 5% per annum for 2 years क्या होता है आपको पता है 5k square upon 100 0.25% उसका answer होगा 8000 का 0.25% होगा वही answer होगा तो क्या आपको पूरा solve करना है नहीं 25 गुड़ा 8200 2 पे कितने 0 होगे पता नहीं है जो भी यह दो वाला answer होगा option T बात को समझना यह सब भरबली करने वाला question है इस बार के mens में इस बार 29 जनुवरी के mens में एक question ऐसे ही था I think मेरे को यादे 4% के उपर बेश था और principle 5000 राउंड दिया हुआ था answer मेरे को दितना धहने 80 यारा था मेरे shift का question था तो सुचो आप कितना time बचाया होँगा इस question से सिर्फ जो यह same data question से में कितना time बचाया होगा 5-6 second में करके निकल गया वहीं जो लोग time लेंगे वह आपको कितना ज्यादा problem होगा उन लोग तो यह जो difference वाला question है वो जंदली समय बचाने के लिए ही देता है कि समय वहाँ से बचाऊ अगर आप basic से करते तो क्या करते 8000 का P का r by 100 का square r by 100 का square अब आप काटा कुटी करेंगे 3, 5, 2, 10 करेंगे 2, 4 के 8 करेंगे तो 5, 4 का 20 आएगा कुछ अलाग थोड़ी ना बोल रहा हूं मैं भी तो वही चीज बोल रहा हूं मैं आपको सिर्फ बोला क्या होगा जो difference होगा 0.25% होगा 0.25% होगा 5 का square upon 100% r square upon 100% 0.25% होगा किसका 8000 का तो 25, 200 जो answer आएगा 2 पे 0 होगे कुछ भी होगा पता नहीं है अगर option ऐसे रहता है 2, 2, 0, 2, 0, 0 0.2 तो मेरेको answer tick करने में दिक्कत होता फिर मैं 0 और decimal देखता अभी मैं 0 और decimal नहीं देखूंगा सिधा answer tick करूंगा अगले question को आप देखो what will be the difference in the compound interest on a sum of 78,000 sorry 7800 at 8% for one year when the interest is paid yearly and half yearly जब half yearly होगा तो 4, 4 का चलेगा तो 4 को ही तो target करना है वही तो difference create कर रहा है तो क्या होगा उसका 4 upon 4 का square upon 100 होगा तो मैं 16 से कहा सिधा-सिधा table पढ़ूंगा 16 का table पढ़ा 128 128 12 बचा 12 साथ 12 12 24 12.48 answer होगा option B मैं 0 actually मेरे को याद रह जाता है तो मैं 0 लिख दिया otherwise 0 मैं नहीं भी लिखता तो मेरे 1248 तो option रहता ना वही answer होगा बस अब मैं क्या किया हूँ कुछ नहीं नहीं किया 78-100 का R square upon 100% निकाला 4 का square upon 100 इसका percent था तो एक जी दो जीरो और आ जाएगा calculation करोगे आपका answer आ जाएगा वही चीज मैं बोल रहा हूँ भरबली करो 16 का table पर दूँ answer आ गया समझे गोंगे बातों को यह basic तरीका है और यह भरबली करने का तरीका है भरबली करोगे तो आपका sum बचेगा अमीत बरोड आपका 25,000 on simple interest भोला बरोड the same sum on compound interest at the end of 2 years भोला had to pay 160 more interest than अमीत the rate of interest charge पर देखो फामूला क्या बताया था पले फामूला को समझ लो difference equal to p r percent का square अब मैं difference upon p लिया तो मेरा क्या आएगा r percent का square आएगा मेरा r percent निकालना हो तो क्या आएगा difference upon p अब मैं difference क्या है 160 p क्या है 25,000 अब मैं क्या किया 1 0 स 1 0 काटा तो जो मेरा आया वो क्या है 4 upon 50 percent को इधर बेजूंगा r upon 100 100 को इधर बेजूंगा तो क्या हुआ 8 percent answer है 8 percent answer है यह हुए आपका basic तरीका एक एक step लिखके solve करने का लेकिन आपको कभी ऐसे नहीं करना आपको कभी ऐसे नहीं करना अब में आपको करना कैसे यह दिखाता हूं आपको करना कैसे यह दिखाता हूं तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, 160 upon 25,000 है, मैं उपर नीचे 4 से multiply किया, तो क्या बना, 64 upon 10,000, हो गया 8% answer, क्योंकि यह जो होता है, formula क्या होता है, 8% का square, तो 8% का square है, 8% का square है, तो मैं difference को target करूँगा, जब कभी ऐसे ना आए, तो क्या करोगे, आपको मान लो कभी direct 100 नहीं मिल रहा है, तो मान ले 25 से सिदा सिदा भागा दे दूँगा, यहां कोई number 7 रहे, कोई नीचे 13 रहे, तो मैं सिदा सिदा भागा दूँगा, मैं भा difference रहेगा, वहाँ एक perfect square number, और जैसे आपको perfect square number मिला, तो आपको पता है, जो difference होता है, r का square होता है, r निकाल लिए, एक second का अंदर, तो आपको ऐसे निकालना है, questions को solve करना है, आइए देखते हैं, आगे questions को कैसे solve करते हैं, क्या है the simple interest and the sum of money at 10% per number for 2 year, इस Rs.81, अच्छा, उस pattern का question नहीं है, तो मैं आपको एक example देता हूँ, फटा-फट से, मैं लगा questions होंगे, इस pattern पे और भी, आईए example देता हूँ, देखो, मैं बोला, कि जो आपका principle है, ओ, 12,000 है, जो आपका principle है, ओ, 12,000 है, और जो आपका difference है, अच्छा सा example ले लो, क्या हो, थोड़ा सोचने क मैं यह 180 है, है 480 है, आ जायेगा यह, आ जायेगा न, 480, हाँ आ जायेगा, अब बताओ की interest क्या होगा, अब बताओ, interest क्या होगा, यह question होता है, यह कितने साल का, यह साल भी देना पड़ेगा न, मैं साल बोल गया, time dosa, time dosa, अब आपको पता है क्या देखना है सिधा सिधा आपको क्या देखना है मैं काटा कोटी किया तो यह कितना है 4, 0 यही आया ना तो मैं देखा मैं क्या देखूंगा आप देखो 40 upon 1000 अगर मैं 1,0 यहां बढ़ा है यह 20 का स्क्वाइर परसेंट है 20 का स्क्वाइर परसेंट है देख रहो नो हो गया आंसर आपका आपका आंसर हो गया अगर option इस तरीके से रहता कि 2, 20, 200, 0.2 तब आपको confusion हो सकता है तो आप पूरा-पूरा pure solve करना पड़ेगा पूरा-पूरा pure solve करना पड़ेगा लेकिन ऐसा कभी option देगा ही नहीं जामिलर अभी तक मैं जितने option बताते गया तो आपको बता रहो ऐसा होगा तो क्या होगा लेकिन ऐसा हुआ नहीं है आप सिधा-सिधा यहां देखे तो यह क्या है 20 का स्क्वाइर का percentage है सारी उल्टा बोग गया ना 20 का स्क्वाइर है यही चीज तो आपको देखना है अगर मैं 2-0 हटा भी लो तो यह क्या होता 400 अपन हंडेट का स्क्वाइर 400 अपन हंडेट परसेंट 4 से काट लेते तो आपका 4% होता लेकिन इस तरीगा से रिपर्जेंटेशन जो होता है rate का वो r square upon 100 का percent होता है तो जो 400 है 20 का square upon 100 का percent है तो यहां से मैं rate अपने दिमाग में ही सोच लिया था 20% लेकी question बनाया था तो आप बात को understand करें होंगे इसे question से जब भी आगे question आगा तो आप भरबली करोगे ऐसा मैं आसा करता हूं अगले question को आप देखो the simple interest on the sum of money at 10% per annum for 2 years is 81, simple interest 81, what would be the compound interest on the same sum for the given period at the rate of interest ते को आपको दो तरीके से समझाया गया है क्या बोला था जब आपका 1000 था तो यह 100 जो था SI था यह भी 100 SI था और इस 100 पर जो मिला था वो आपका था क्या वही था difference और इसी वज़े से आपको पूरा CI मिल रहा था तो आपको 200 का value दिया हुआ है एक तरीके से अब जो उसके आधा पर जो आएगा 10% वही होगा extra CI के लि जो यही 405 SI में add होगा जो difference वाला part SI में add होगा वही पूरा बना देगा आपका CI तो answer हो जाएगा 855 इस तरीके से जो सोच लिया अच्छी बात ही जो नहीं सोच पर उसको और असान तरीका मैं बताता हूँ और असान तरीका मैं बताता हूँ effective rate percent निकालोगे तो SI के लिए कितना का effective rate percent आएगा दस गुणा दो 20% मतलब आपको ultimately 20% का भैलू given है 81% पूछा क्या है CI बताओ CI कितना होगा 10% की साबसे दो साल में 21% भैलू पूछा है 21% का तो 20% का भैलू आपको 81% given है 21% निकाल लो मतलब ultimately मेरे को 81% में अगर मैं 1% भी add कर दूँगा तो काम हो जाएगा तो 1% ही निकाल लो एक परसेंट निकाला कितना आया 405 यह 405 इसमें add किया तो आप इफेक्टिव रेट परसेंट से भी इस तरीके questions को सोच सकते हैं अगले question को आप देखो Simple interest on a sum of money at 10% per annum for 2 years is 81% what would be the compound interest on the same sum for period at 15% per annum when the interest is compounded yearly Same question है बस थोड़ा साथ सोचने का नजरिया बदल गया यहाँ पर क्या बोला 20% का value 81% है क्योंकि SI क्या होता है SI का effective rate percent 20% तो आपको SI में बोला कि 20% का value 81% है अब पूछा क्या है पूछा है कि 15% के हिसाब से अब बताओ कि 2 साल में CI क्या मिलेगा तो 15% का accumulative या फिर effective rate percent क्या होगा 32.25% 32.25% का value पूछा है यह निकालते कैसे है 15 प्लस 15 यह पहले क्लास का ही हम लोगा बात है पढ़ा हुआ उसका यूज यहां किया 20% का value पता है निकालो इसमें फटा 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 तो आपको exam की दिन ऐसे भी नहीं दिखना है ऐसे लेकने में टाइम रखता है मैं समधाने के लिखता हूँ आप exam में कैसे दिखोगे 81 upon 20 into 32.25 यह होगे आपको exam में जब statement लिखोगे page पर तो यह line आपको लिखना चाहिए ऐसे style बना बना के नहीं लिखना वह इसे time बरबाद होता है कि एक बार मैं ऐसे लिखो फिर unit tree method से कुछ निकालो फिर आगे multiply करो तीन step लिखना पड़ा एक ही बार मैं लिखो खटा फट से और आंसा टिक करो मैं solve करना शुरू किया इससे इसको काटा मेर अधर देन की काट काट के timer बात करो एक बार में table पढ़क खतम करता हूँ इसको तर टेबल पढ़ा 9,45, 9,18,4,22,9,18,2,20,9,27,27,29 फिर से एक बार 9 का table पढ़दूँगा 25,225 और 29,26 इसको मैं 20 से डिवाइट करूँगा 20 से पूरा ना डिवाइट करके 2 से डिवाइट करो और एक decimal लेलो तेरा दूना 26 और दो एकम दो दो एकम दो यह आए आपका 311.5 अपन कहीं ना कहीं एरर कर रहे हैं मैं देख लेता हूँ कहां एरर करने हैं पड़ने में साइट एर किया हूँ 25,945,928,422,928,220,927,221,927,225 और 29,261 एक वन छोट गया है आंजर क्या आएगा ऑप्शन है भागा दो दो से मिल जाएगा 13,26,262 और 12.5 तेरा एकसर पॉइंट पॉइंट टूफाइफ आंजर होगा यहाँ पर आपको एप्रोक्स पूछा है तो आप एप्रोक्स मेलू निकाल लो एप्रोक्स मेलू आगया 13-0 एकसर मैं टेबर पढ़ने में हलका सा मिस्टेक कर दिया था तो असान सा कोश्चन है बिलकुल भी दिकत नहीं होगा इस चीज को आप समझ गये इफेक्टिव रेट परसेंट को तो बिलकुल भ तो आपको उन्ती सो चालीस का थाठी परसेंट पता है कि निकालना क्या है 8 टाइप लग लग रहा है चालना का निकालना क्या है 10 परसेंट की इसाल का क्या कपौण इंट्रेस्ट तो दस दो साल से चलेगा 10 सी साव से मैं एफ लिग देता हूँ आपको ब्रेन में करना है चिधा आपके मन में चलना चाहिए था 21-5-dact सान 15.05 इस इस स्पीड से चलना चाहिए मैं आपको समझहता हूँ टी चार स्टेप कैसे मिश्टृडते है। पहले साल 10% चलेगा दुसरे शाल 10% चलेगा तीसरे साल ये फिर आध्वे साल 5% चलेगा इस दस और दस से मिलके क्या बना 21 और इस 21 और 5 से मिलेगा 26 और प्लस 21 पाँचे 105 1.05 तो क्या है आपका CI क्या cumulative rate % 27.05 अब मैं आपको क्या वोला था इस चीज को आपको ब्रेन में करना था 10 प्लस 10 21 हुआ 21 प्लस 5 26 और प्लस 1.05 27.05 परशेंट तो परशेंट यहां मतलिको परशेंट उधर है 35 परशेंट का फेलू पता था 27.05 परशेंट का फेलू निकाल रहा हुआ तो आप इस तरीके से जब आप इसको ब्रेन में करोगे तो सिर्फ यह स्टेटमेंट आप एक्जाम टाइम लिखोगे अब सलूशन करना है टेबल पर दो एक बार पहले में इस दो 0 को यहां ला देता हूँ अब काटा कोटी शुरू किया पहले मैं साथ से काट पांच से काटता हूँ पांच से काटना इधर अस चेक कर सकते हो ना आप डिजिटल सम लगा सकते हो जब भी आंसर एप रॉक्स में है तो ना आपको इउनिट डिजिट चेक करना है और नहीं आपको डिजिटल सम्योज करना है यह सब एरर कराने के लिए चीज़े हैं अब मैं कुछ नहीं करूँगा मेरे को 42 का टेबल 166 और 4172 हो गया कितना मचा 17 और 42 पाचे 210 और 272 पॉइंट टू ऑप्शन ए विल भी दा राइट आंसर यह टेन के बज़े से पॉइंट टू आ गया जिसकी को 42 टेबल नहीं याद है उसके लिए यह मेरे को पांस तक याद था 6 और टाइम 7 टाइम जागा तो मैं भूलने प्रवल लेगा तो यह चीज आपको इस तरीके से सौल करने से समय बचेगा तो समय कैसे बचए रहा है आपको पता चल रहा होगा जब थोड़ा साथ क्यलकूलेशन स्पिट बढ़ेगा और थोड़ा साथ का observation बढ़ेगा, question rate करते करते आप लिखना सुरू कर दो कि 35% का value यह है, 27.05% निकालना है, कितना time मचेगा आप खुद गौर करना, और time जितना save होगा उतना ही अच्छा रहेगा, और अपन time save कर लेंगे तो exam अच्छा जाएगा ही जाएगा, The SI on a sum of 50,000 at the end of 2 years, 4,000, what would be the compound interest on the same sum at the same rate for the same period, कुछ नहीं करना है, आपको पता है कि 4,000 दो साल में क्या मिला है, आपको यह SI मिला है, अब आपको पता एक चीज और है, आप दो चीज कर सकते हो, मैं आपको बताता हूँ, लिखके ही समझाता हूँ, आप rate percent में निकाल सकते हो, लेकिन मैं बोला rate निकालना ही क्यों है, सीधा हम लोग CI को ही focus करते हैं, अगर यह principle 50,000 है, इस पर यह 2000 मिला होगा, और इस पर यह 2000 मिला होगा, इस SI, यह आपको brain में चलना चाहिए था, कि 2000-2000 में बाट लिया, अभी जो 50,000 का जितना percent होगा 2000, उतना percent यहाएगा, वो दुनों का difference, और वही difference आट करूँगा, तो CI मिल जाएगा, तो 50,000 का 2000 कितना percent है, सिधा-सिधा लिख रहा है, यह 4 percent है, तो मैं इसका 4 percent अगर लिख दूँ, तो कितना आया, 8, 80 आया ना, आप्सेंट करना आप, मैं principal, principal का R percent, principal का R percent, जो interest है, उसका R percent, कुछ लूब क्या करेंगे, पहले R percent निकालेंगे, फिर आपको टाइम बबाद होगा थोड़ा सा, R percent निकालने का बद पूरे का CI निकालेंगे, वैसे नहीं करना होता है, वैसे करोगे आपको टाइम लग जाएगा आपका, बिल्कुल वैसे नहीं करना है, आपको इस तरीके से solve करना है, समझ गये होंगे, अगले question कर देखो, The compound interest on a certain sum at the end of two years, is 408, and the simple interest on the same sum for the same time, विजारे 400, the rate of interest परना, वही चीज़ है, आपको 200 का SI मिला होगा, और यहाँ पे 200 का SI मिला होगा, और जो यह 8 extra है, यह क्या है, यही तो है compound interest, sorry, CISI का difference, और वही 8 हो दिया है, पुछाए interest बताओ, तो यह interest कितना percent है, 4%, वो पुछता principle बताओ, तो यहाँ principle बैठा था, और principle का 4% क्या है, 200, तो 4% ब्राबर 200 हो, तो principle ब्राबर क्या होगा, 5,000, 4% ब्राबर 200, तो एक percent का value क्या होगा, और 50 पे 2,0 बठाओ, 100% का value आगिया, यहाँ पे principle पूछा नहीं, यहाँ पे आपको rate percent पूछा है, तो सीधा सीधा rate percent answer, क्योंकि तरीका तो यही होता है न, कि आपका 1000 रुपे था मान लिया, principle उसका 10% यह 100 हुआ, उसका 10% यह 100 हुआ, इसका 10% यह 10 हुआ, अब question का statement क्या किया, कि इसको गायब कर दिया, और जो 10% 10% कर रहे थे, उसको गायब कर दिया, वो बोला क्या, कि SI आपका 200 है, और CI आपका 210 है, तो बताओ R% क्या है, बताओ principle क्या है, तो मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ, इसी चीज़ को अब ऐसे मैं लिख लूँगा, जैसे लिखा जाता है, क्या है 100-100 बढ़ जाएगा SI, और जो difference है, वो 10 का है, तो यह 10% है, रेट परसेंट क्या हुआ, 10% मिरा पहला आइसर, पूछएगा principle कितना है, तो principle का जो R% होता है, वो SI होता है, तो मेरे कुछ यह 10% मिल चुका है, तो यह principle का 10% का value क्या है, 100, तो principle का 10% का value आपको 100 बता है, तो principle क्या होता है, खुद में 100% होता है तो 100% का वेलू क्या होगा है 1000 तो यही question का pattern है pattern को एक बार आप समझ गये हैं अगली बार से थोड़ी नहीं इतना time रगेगा असान question है अगली question को देखो आप क्या question है the compound interest on a certain sum at the end of 2 years is 660.3 ci is 660.3 है simple interest on the same sum for the same time is 620 simple interest को बाट लो आधा आधा 310 और 310 जो extra है कितने extra है 40.3 यह 40.3 डिफरेंस हुआ देखो यहीर कितना rate percent आगे है तो मैं table पढ़ूँगा 31 का मैं 31 का मैं 33 की अतिरांबे 13 percent rate percent क्या हो 13 percent पूछता कि बताव principle क्या है principle difficult हो जाएगा यह question मैं खुद set करके लाया था इस बाट से मैं उतना ध्यान नहीं दिया था मेरे को principle नहीं rate percent समझाना था actually लेकिन तभी मैं principle यहाँ पर समझाता हूँ principle समझाता हूँ अब क्या होगा यह principle का 13 percent होगा principle का 13 percent क्या है 310 principle का 13 percent है 310 principle क्या होता है 100 percent 31,000 मैं सिधा principle ले लिपता हूँ 31,000 upon 13 यह क्या हुआ principle यह क्या हुआ principle तो questions ऐसे ही आते हैं 2 साल के difference पर SICI के हैं अब हम लोग 3 साल के difference वाले questions देखेंगे कि 3 साल वाले difference वाले questions कैसे कैसे बनते हैं आगे के questions को देखते हैं क्या है the difference between the compound interest and the simple interest on a sum at 10% per annum for 3 years is 155 the sum is मैं आपको concept बता देता हूँ जितने भी type से concept हो सकते हैं सारे type से मैं बता देता हूँ पहले मैं आपको example ले के समझा देता हूँ फिर आपको मैं theory based समझा दूँगा फिर जो जो चीज याद रखने वाला होगा उसको मैं बता दूँगा कि आपको याद रखना है फिर असान हो जाएगा जैसे क्या होता है मैं आपको बताया हूँ प्रिंसिपल अगर 1000 हो rate percent 3 10 percent हो rate तो मैं question पूछा कि 3 साल का CI और SI क्या difference बता हूँ तो आप क्या करते हैं इसका 10 percent कितना आया 100 फिर इसका 10 percent 10 इसका 10 percent 1 इस पर 3 3 1 का ratio चलता है लेकिन हम लोग इसको count नहीं करते हैं सिर्फ इसको देखते हैं तो CI SI का difference मिल जाता है यही चीज़ है तो 30 plus 1 31 यह मैं अल्रेड़ी बता चुका हूँ लेकिन फिर से एक बार brief कर रहा हूँ जिससे आप ज़्यादा अच्छे से understand कर पाऊ और इससे आपको मैं theory बताऊं यहाँ पर या formula बताऊं तो आप समझ पाऊ इस बाइससे मैं दुबारा बता रहा हूँ यह thousand था इस पे मैं 100 लिया first year का और इस पे 100 इसपे 100 यहां 10 मिल गया इसके उपर 10% इसके उपर 10% इसके उपर 10% और इसके उपर 10% जो मेरा यह आया जो मेरा यह आया यही होता है SI CI क्या difference difference of CI and SI for 3 years यहाँ पर statement लिख लो घेर के difference of CI and SI for 3 years अब मैं आपको दो तीन चीज़े बताऊंगा उसके पहले मैं आपको प्रूफ करके बता दू कि कैसे यह सब क्या फामूला होता है तीन साल का CI का मैं बोला P परसेंट P प्रिंसिपल है और रेट जो है R परसेंट है तो कितना होगा यहाँ पे P R अपॉन हंड़ेट पहले साल का ब्याज दूसरे साल का ब्याज क्या होगा P R अपॉन हंड़ेट और प्लस इस पे मिल जाएगा एक बार R अपॉन हंड़ेट तो P R अपॉन हंड़ेट का स्क्वाइर अगर हम बात करूं तीसरे साल का तो क्या मिलेगा हमको पी आर अपॉन हंड्रेट और इस पे एक बार आर परसेंट मिलेगा तो पी आर अपॉन हंड्रेट का स्क्वाइर फिर आप एक बार इस पे आर परसेंट मिलेगा तो पी आर अपॉन हंड्रेट का स्क्वाइर सिधा वहाँ से भी फार्मूला रट सकते हूँ लेकिन आप बेसिक से जानोगे जड़ से कहां से आया है तो आप कभी भूलोगे ही नहीं इस पे आर परसेंट मिलेगा तो पी आर अपन हंड़ेट का होल क्यूब अभी अभी मैं बताया आप डाइरेक्ट ये फॉर्मूला 3 रेशियो 1 से भी लिख सकते थे कोई ऐसा नहीं था बड़ी बात था 3 रेशियो 1 से आप फॉमूला लिख सकते हो लेकिन आप जड़ से समझ गए तो ज़्यादा अची है बात है ये क्या होता है ये ही होता है तीन साल का CISI क्या इसको आप लिखना चाहो तो ऐसे लिख लोगे 3 P R upon 100 का स्क्वाइर तो सिधा आप वहाँ पे 3 ratio 1 होता है तो 3 unit 3 हो गया और 1 हो गया P R upon 100 का क्यूब डायेक्ट भी आप 3 ratio 1 में लिख सकते थे अब मैं इसको common कर दूँ तो P R upon 100 का स्क्वाइर common हो जाएगा और मिलेगा क्या हाँ पे 3 प्लस R upon 100 3 प्लस R upon 100 ये क्या मिला मेरा ये फामूला मिला मेरा difference of 3 years and 2 years ये किसका फामूला है difference between CI and SI for 3 years एक के statement आप लोग और याद कर सकते हो जरूरी नहीं है लेकिन मैं बता देता हूं याद कर लोगे तो कभी कभी help कर जाएगा मैं बता देता हूं अगर आपसे कोई पूछे कि ratio of तीन साल का difference आसान भासा में लिखता हूं CI और SI का 3 साल का difference और CI और SI का 2 साल का difference का क्या ratio होता है आपको पता है तीन साल का difference क्या है ये और 2 साल का difference क्या होता है PR upon 100 का square और मैं इसका ही ratio बोला हूं अगर मैं काटूंगा तो क्या बचेगा 3 प्लस आरप और 100 3 प्लस आरप और 100 तो आप इसको भी याद रख सकते हो कभी कभी direct यूज हो जाता है तो आपको यूज पढ़ेगा इस तरीके से तो आप दो formula मिला एक formula ये मिला और एक formula वो मिला कहां से मिला कैसे मिला आप बता दिये तिसरा statement आपको एक चीज और बता दूँ जैसे यहाँ पर मैं लिखा था ये क्या था तीन साल का difference यह सई क्या इसको गर लिखने का तरीका एक और आप समझने का कोशिस करो तो आप इस तरीका से इसको लिख सकते हैं अगर मैं इस पूरे टम को A के तरह देखूं यह क्या है 3A और यह है B 3A प्लस B यहाँ पे जो A है उस second year का interest है मतलब interest के जब पहला बार interest लगा है interest के उपर तो है और जो B है interest के उपर दूसरा बर जब interest लगा है तो इस तम में भी कभी आपको दिखाऊंगा कोई numbers को तो आपको देखना होगा जैसे मैं question देदू सामने ही सामने ही question देदू कि मैं बोल दू कि 64 रुपया का difference है CI और SI क्या 3 साल में 64 रुपया का difference है तो rate percent बताओ rate percent बताओ मैं पूरा question नहीं लिखा हूं hint दे रहा हूं rate percent बताओ उसको इस तारीके से represent करने आपको आना चाहिए मैं 64 को कुछ इस तारीके से दिख सकता हूं 3 into 20 plus 4 आप लोग सोच रहोंगे मैं ऐसे क्यों नहीं लिखा 3 into 21 plus 1 तो मैं आपको reason बताऊंगा जब बहतर से जब आगे questions आएंगे इसके उपर तो 3 into 20 plus 4 यह कैसे लिखते हैं हम लोग तो यहाँ 20 रहता है यहाँ 20 रहता है एक यहाँ 20 रहता है और 4 यहाँ और जो यह percent है वही rate percent है वही rate percent है इस तरीके से कभी-कभी आपको लिखना पड़ सकता है जब आप इस तरीका से 21 प्लस 1 या फिर लोग सोच सकते हैं ऐसे कि लिख सकता हूं 3 इंटू 19 प्लस 19 दिया 57 और 64 तो आप इस तरीके से लिखोगे तो आपका कभी options से answer match नहीं करेगा मैं यहाँ पर डारेक्ट सोच के अभी लिखाता तो अभी समझाने के लिए बात बताया हूं जब सामने question रहेगा तो आप समझ जाओगे कि क्यों नहीं ऐसे लिखना है ऐसे लिखना है क्योंकि options help करेंगे आपको उस ताइम बातों को समझना जब कभी लिखना पड़े तो इस से ज्यादा डीटेल में आप समझोगे तिसरा एक effective rate percent से भी हम लोग निकाल सकते हैं कि effective rate percent कुछ दिया हुआ है उस चीज से जिसे हम लोग लिख कहां से रहे है 3 ratio 1 जो हम लोगा formula है 3 ratio 1 उसी से यह 3 A और B के formula लिख दिया जिससे आप clearly देख पाओ लेकिन जो difference का formula 3 ratio 1 वही च effective rate percent का बात पर हो यहाँ पर मैं अगर R R लेकर effective rate percent निकालो तो गंदा सा formula बनेगा तो सिधा आम लोग numbers से ही आपको वो तरीका भी सिखाऊंगा अब हम लोग पहला question है the difference between the compound interest and the simple interest on a sum of 10% per annum for 3 years 1605 मैं formula से नहीं बताऊंगा जिस किसी को formula से solve करना का मनोगा और क्या करेगा difference 155 है और यहाँ पर formula लगा के solve करेगा मैं आपको direct करने सिखाता हूं direct करने सिखाता हूं दो तरीके से आप direct कर सकते हैं पहला तरीका है कि इसको आप 3 ratio 1 के format में देख लो मतलब 3A प्लस B के format मैं लिख सकता हूं 3 इंटू 50 प्लस 5 आप नोग फिर सोच सकते हैं कि 3 इंटू 51 प्लस 2 क्यों नहीं लिखा तो देखो यहां पर help कर रहा है rate percent 50 50 50 50 और 5 इसका 10 percent है यह है यह rate help कर रहा है यही rate help कर रहा है अब पूछा है कि आपको क्या बताना है आपको बताना है प्रिंसिपल तो आप प्रिंसिपल कैसे निकालोगे इसका 10% उपर जाओगे तो क्या होगा 500 यहाँ भी 500 और यहाँ भी 500 फिर इसके 10% उपर जाओगे तो 5,000 तो जो आपका क्या हुआ प्रिंसिपल एमाउंट हुआ उप 5,000 हुआ प्रिंसिपल एमाउंट वाओ 5,000 हुआ लेकिन आपको कभी ऐसे निकालना नहीं है इसका यूज बहुत रेर पड़ेगा जहां पड़ेगा मैं बताऊंगा लेकिन इसका यूज कभी करना नहीं है अपका मैक्सिमम कोश्चन मैक्सिमम कोश्चन आपका निकल जाएगा effective rate percent से आपको पता है कि जो CI है 10% के हिसाब से 3 साल में 30% बनाएगा जो SI है वो 10% के हिसाब से 3 साल में 33.1% बनाएगा जो इनका gap है वो कितने percent का है जो इनका gap का हो कितने percent का है 3.1% और यही 3.1% जो है difference है principle का यही 3.1% जो है difference है principle का यही 3.1% difference है तो मैं यहाँ से principle निकाल लूँगा मतलब 100% का भैलू निकाल लूँगा 35 पाचपन तो 1% बराबर हो गया 50 के जो principle होगा 5000 के बराबर हो इसी तरीके से questions को करने है जब कभी question फसाएगा दुसरे तरीके से तो हम लोग दुसरे तरीका का भी उज़ करेंगे लेकिन हर बार question का data ही decide करता है क्या होना चाहिए method मैं already बता चुका हूँ CI में अगर यहाँ पर दे देता 27% 37% तो आपको उस तरीके से करना है 3% है तो ऐसे करना है समझ रहो ना बातों को लेकिन examiner कभी 3 साल पर question बनाता ही बहुत कम है और बनाता भी है तो easy बनाता है मैं बनाना चाहूँ तो बहुत hard question बना सकता हूँ लेकिन बना के क्या करूँगा so off तो करना नहीं है कि मैं ये question लाया आप करके दिखाओ ऐसा नहीं है मैं आपको सिखाना चाहता हूँ कि वहाँ पर तेजी से आप कैसे कर रहा हूँ क्योंकि exam में question असान आते हैं उस असान question को जो जल्दी कर लेता है वो आगे निकल जाता है न कि कोई question में लाओ 37% और 47% पर सेट कर दूँ data कुछ नहीं काम है 5-7 मिनट काम है मैं बैठ के data सोच लूँगा तो अगर मैं data सोच के आपके सामने रख दू और वो आप से बने ना और इससे आप demotivate हो जाओ demoralize हो जाओ कि question हो नहीं पा रहा है तो आप exam में अच्छा perform नहीं कर पाओगे exam में अच्छा perform करोगे तब ही जो easy data के questions आते हैं उसको आप verbally कर जाओ 10 second 15 second कंदर तो बातों को समझना क्या सीखना ये जरूरी है ना कि ये देखना कि क्या नहीं बन रहा है आपसे जो बन रहा है वो कितना कम टाइम में बन रहा है ये देखना जरूरी है मैं चाहूं तो questions इतना tough लाकर रख दोंगा कि आपसे बनेगा ही नहीं तो आप ऐसा चीज नहीं सोचना है जो नहीं बन रहा है वही आएगा exam में नहीं जो बन रहा है वो भी exam में आएगा बस आपको वहाँ चेक करना है जो बन रहा है वो कम टाइम में बन रहा है या नहीं बन रहा है इप दो डिफरेंस बेट्वीन दा कमपाउंड इंट्रेस्ट कमपाउंड एनुवली अभी अभी बताया 30 3.1% CI पे बनता है और 30% SI पर बनता है जो डिफरेंस आता है 3.1% का आता है अभी आपके ब्रेन में चलना चाहिए था ये सब लिखने की जुरत नहीं थी सिधा आपको पता है 3.1% का फेलू पता है 31 नमा 289 आंसर होगा Option D Option D ये तरीका है करने का कोश्चनस एक्जाम के 31% का आपको होगा 3.1% का फेलू पता है 31 नमा 289 आंसर होगा एक्जाम की कोश्चनस भरबली ही सॉल्व हो जाते है What is the difference between compounded is compounded yearly and the compounded half yearly for 18 month and 20% पर नम देको अगर मैं जाओ तो 20% पर नम से जब yearly count किया गया होगा तो 20% पहले साल चला होगा और अगले 6 महिने के इसाब से 10% चला होगा लेकिन जब half yearly चला होगा तो 10-10 का 6 3 cycle चला होगा 6-6 महिने का जब 10-10 का 3 cycle बनेगा तो कितना percent बनेगा 33.1% जब 20 और 10 का cycle बनेगा 20 प्लस 10 30 प्लस 2 32% का cycle बनेगा टोटल effective rate percent ऐसे ही किया होगा 20 प्लस 10 प्लस 20 इंटू 10 अपॉन 100 क्या आया 32% ऐसे ही किया अब मेरे से पुछा इन दोनों के बीच का difference क्या होगा कितना difference है 1.1% जो principle का 1.1% होगा ग्यारा गुना बारा 132 will be the right answer अब अगर option इस तरीके सरा था 13.2 320 132 और 1.32 तब मेरे को क्या करना था 0 decimal देखना था अब मेरे को 0 decimal देखना ही नहीं है मैं सिधा-सिधा solve करोंगा फरक नहीं पड़ता है कहाँ 0 जाएगा कहाँ decimal जाएगा अगले कोशन को देखो आप अगला कोशन क्या है अगला कोशन क्या है अब दोखो यहाँ पर आपको principal given है अब दो टाइप के बच्चे होंगे दो टाइप के बच्चे होंगे एक बच्चा जो जिसको data याद है कि CI 3 साल में 15 चाही 15.7625 परसंट बढ़ता है और SI उसको पता है कि 15 परसंट बढ़ेगा तो कोशन रीट करेगा देखेगा 15 परसंट इसके लिए है और 0.7625 15.7625 परसंट CI के लिए कि इतना जल्दी कैसे किया साइद में बताना भूल गया तो आपको दिख रहा है 12 मन्त है और प्लस 3 मन्त 15 मन्त है तो 5-5 परसंट का 3 साइकल बनेगा 5-5 मन्त 5-5 मन्त यह साइद में नहीं बताता इतना तो आप लोग समझ गए होंगे इतने सारे कोश्टन्स किये हो अब आपको पता है कि यह क्या है SI है और यह क्या है CI है दोनों का डिफरेंस क्या हैगा 0.7625 परसंट अब मैं अगर 12,000 का 0.7625 परसंट निकाल दो त्रांसर आजाएगा सिधा में टेबल पढ़ना शुरू किया 12,500 बारा दूना 24 और 6,30 तीन बचा बारा चाके 72 दिन पचात्तर और बारा साथे 84 और साथ बेरानबे बेरानबे पॉइंट पांच उल्भी तर आइट आइट आंसर option D इस तरीके से आप इस question को फटाफट कर सकते थे लेकिन अगर आप data बूल जाओगे जरूरी नहीं कि तीन साल का data निकालो आपको एक और method मैं बता चुका हूँ कि आपको ये no down कर लेना आपको एक और method बता चुका हूँ जिसको method ये नहीं याद आएगा इसको solve करने में 5 second का काम है जिसको data याद है जो data भूल जाए उसको पता है क्यों दूसरे तरीका से कर सकता है क्योंको इसको ratio याद है अगर मैं बात करो तो 5% 12,000 का 5% क्या होगा 12,000 का 5% क्या होगा तो 12,500 60,600 इस 600 का 5% 30 इस 30 का 5% 1.5 अब आपको बता है कि 3 साल का क्या चलता है ratio 3,3,1 मेरे को ये count नहीं करना है 30 या 90 और 1.5 90 और 1.5 91.5 अपनलोग कही न कहीं mistake किये है उस टाइब अब लोग कहीं mistake कर दिये हैं 0.7625% टेबल पढ़ो तो 12,500 60,12,24,4,6,3,3,2,2,2,3,2,2,3,2,3,2,4,2,3,2,4 और 7,91 91.5 ही आंसर सही है मुझे तो आप क्या होगा ना कुछ कोश्टन जहां पर प्रिंसिपल पता हो और निकालना हो डिफरेंस जहां पर प्रिंसिपल पता हो रेट पता हो तब डिफरेंस निकालना हो तो बिश तरीका ये है सिधा सिधा आप सॉल करते हो आपको ज़्यादा कैल्कूलेशन नहीं फसेगा तो मैं बताया था ना कि डेटा देखे डिशाइड करते हैं क्या करना है क्या नहीं करना है अब आपको डेटा यहां पर याद है तो बढ़िया नहीं याद है तो इसे भी कर लोगे तो आपको दस सेकेंड का काम है अगली कोशन को आप देखो क्या है कोशन अब इसका 5% क्या होगा 20 इसका 5% क्या होगा 1 5% है तो हाँ आपको पुछा है क्या कंपाउंड इंटर्स बताना है चले गई 331 4 ती या 1220 ती या साथ है के कमेक्ट 1261 1261 विदा राइट अंसर देखो आसान हो गया हो गया ना असान अभी आप 15.765% करते तो टाइम लगता आपको डेटा देखे डेटा देखके डिशाइड किये कैसे जाना सही रहेगा इस तरीके जाना सही रहेगा जली जले जाओ वहाँ से थोड़ा कैलकुलेशन करना पड़ता यहां से कैलकुलेशन बच के आँ अगले कोशन को देखो आप क्या है दा सिंपल इंट्रेस अना सम अप मनी फर थी यह रहेगा अगलेशन आप आपको शिक्स परसेंट का तीन साल पता है यह अथारा परसेंट होगा और चीजोगा उन्नीस वन जीरो नन सेट परसेंट होगा अब आपको ऐसे निकालो कि थोड़ा टाइम लग जाएगा यह यूज पढ़ता है लेकर कभी उज़ पढ़ता है आपको यह भी बताया हूं अब इसको बिना यूज किये भी मैं बता रहा हूं अब मैं बताओं इसको मैं नहीं उज़ करके किसे सौल करूँगा आपको एक साल का CI और SI बराबर होता है तो फर्स्ट इयर का CI क्या होगा सॉरी फर्स्ट इयर के SI क्या होगा तीन से काटा तो 2236 और 35 यह फर्स्ट इयर का CI भी है और फर्स्ट इयर का SI भी है अब इसके उपर मैं इसका 6% देखा तो क्या होगा 635 और 26 का 132 और 135 हो गया तो मेरा 0 नहीं आएगा सीधा 6% निकाल लिया अब मैं इसका 6% निकाली तो क्या होगा 6% 635 और 1388 और 31 8.1 8.1 होगा ना 081 होगा नहीं 8.1 होगा मैं कल्कुरेशन मिस्टेक करा था 20810 आया था अब आपको पता है पूछा क्या है CI बताना है SI given है पूछा है CI बताओं तो मैं क्या करूंगा 331 पे खेल जाओं आपको ये बात पता है कि 6780 ही आएगा सिर्फ इसको calculate करो क्योंकि SI और CI equal होता है calculate किया तो कितना आया 405 plus 8.1 मतलब जो answer था उसमें 413.1 add कर दो 413.1 add कर दो 6780 में 413.1 add कर दो जो answer आया कितना है 7163.3 option C option C will be the right answer अब इस question को किसी से करने को दोगे तो उच अधा time देगा यहाँ पे आप समय बचा लिए देखते ही decide कर लेते कैसे आपको जाना था अगले question को आप देखे क्या है A borrowed sum of Rs.1,60,000 from B at 10% per annum simple interest at the same time he lent the same sum to C same sum to C at the same time on compound interest compounded semi-annually for 2 years find the amount earned by A in the whole transaction आपको पता है कि B दिया कैसे है 10% per annum 2 साल के लिए तो ओ आपको चल कैसे रहा है 5-5% 4 साल तक 20% total कमा रहा है ऐसे आप समझो जल्दी समझ जाओ गए 20% ओ total interest लेगा A, B से लेकिन B क्या किया C को दे दिया ओ भी compound interest पर और ओ भी semi-annually जगा रहा है मतलब हर 6 मंत पर लेगा तो rate तो सेम रखा है 10% लेकिन 6 महिने पर लेगा तो हर 5% पर ही add होना शुरू हो जाएगा अब यहाँ पर आप जाओगे तो आपको 3 साल तक तो तब भी याद था 3 साल तक आपको तब भी याद था लेकिन 4 साल का आपको याद नहीं था तो आपको यहाँ solve करने में फस जाओगे लेकिन आपको ratio method पता है तो आप नहीं फस होगे आपको ratio method पता है तो आप सिधा सिधा पहुंच जाओगे answer के पास आप पुछा है कि find the amount earned by A in whole transaction आपको पता है जो ci और इसका rate percent और इसका rate percent का difference आएगा वही हूँ a earn करेगा तो a earn कितना करेगा जो difference आएगा दोनों का वही यहाँ पर मालो यहाँ पर क्या चला है 555 का SI चला है 4 और यहाँ 555 का CI चला है 4 अब मैं यह को चार साल का gap बताना है या फिर 4 cycle का difference बताना है 20 का अब आपको एक्जाम में ये बात अंडर्सेंट करना था कि वो घुमार फिरा के वो यही चीज पूछ रहा है कि 5% के हिसाब से चार साल का gap क्या होगा जो ये चीज अंडर्सेंट कर जाता वो तेजी से solve कर लेगा जो नहीं अंडर्सेंट कर पाएगा उसको time लग जाएगा अब आप ये अंडर्सेंट कर गए आपको क्या निकालना है अब आप निकाल लोगे एक लाग साथ हजार का पांच परशंड क्या होगा सोरा पच्चे असी सोरा पच्चे असी दो जीरो खत्र आठ हजार होगा इसका पांच परशंड क्या होगा आठ पच्चे चालीस इसका पांच परशंड क्या होगा चार पच्चे बीस और इसका 5% क्या होगा दो पच्चे दस आपको difference बताना है और 4 साल का जो ratio होता है वो क्या होता है 4, 6, 4, 1 आपको बताना क्या है difference तो यह वाला count नहीं करोगा आपको पूरा पूछता interest तो आप क्या करते आच्चो के 32,000 जो होता वो SI पर A को भरना पड़ता B के लिए यह SI आता और जो CI आता यह 32,000 और प्लस यह वाला पाट आता 32,000 और प्लस यह वाला पाट लेकिन वो सिधा सिधा पूछा कितना profit कमाया तो मैं profit को ही सिधा count करूँगा 32,000 से जो extra होई profit है 32,000 से जो profit है 32,000 से जो extra profit है तो मैं सिधा profit को देखा तो 4,000 के 24,000 और प्लस 24,000 के 80 और प्लस 1 जो 24,000 रुपीज आया वही profit है वही profit है अब अगर अलग तरीके से देखोगे तो क्या 32,000 रुपया जो A है बोरो किया है B से तो 32,000 के A साइ भर देगा B को और A क्या किया C को दे दिया तो C से कितना लेगा 1 तो 32,000 और प्लस 24,000 प्लस 24,000 मतलब कितना है 34,000, 481 ये C से लेगा ये और ये A, B को देगा तो कितना बचा लेगा है 24,000 समझगोंगे बात को काफी difficult question था ये question कभी कभी rare डालता है ऐसे question जब डालते है न तो first to go में कभी करना ही नी चाहिए आप इसको second go या third go में करो और जब सबसे last में ही करो ऐसे questions को क्योंकि ये lengthy questions होते है क्योंकि options भी आप देखोगे तो बहुत दूर-दूर है बहुत close-close option है 4,280, 4,281 2,481, 2,481 2,840 है I think जो भी answer जो आएगा आपका 2,481 आएगा option C समझ गे होंगे आगे questions को देखो if the difference between SI and CI for 2 years is 25 and the 3 years is 77 then find the rate of interest अब को मैं इसको बोला था ना समझाऊँगा अब देखो क्या होता है SI और CI का difference अभी एक ratio भी रट आया था कि 3 साल का gap का CI के और SI के 3 साल के gap का जो difference होता है आपको याद कर लो ratio अगर ratio याद कर लोगे तो अच्छी बात है नहीं भी याद करोगे तो अच्छी बात है यह भी मैं बोला था तो अगर याद है तो ठीक है नहीं याद है तो मैं आपको और तरीका एक बताऊँगा अब क्या बोला है 3 साल का 77 है और दो साल का 25 है तो मैं लिखा 77 upon 25 अब मैं इस 3 को ला के माइनस करूंगा तो क्या आएगा 2 upon 25 बराबर क्या होगा R upon 100 अगर मैं काटा कूटी लगा होगा तो क्या आएगा R बराबर 8% R बराबर क्या हैगा 8% तो यह तरीका आपका basic है formula जिसको याद है जिसको रेशियो याद है जिसको नहीं याद है उसके लिए मैं एक pattern दिखा देता हूँ मैं क्या बोला था जो दो साल का gap है ओ यह है और जो तीन साल का gap है यह पूरा है अब बात करो एक चीज तो दो साल के gap में अगर मैं 10 रुपया है वहाँ पर चलो वहाँ पर question से देखते हैं अब मैं बोलू दो साल का gap है ओ 25 रुपया है तो तीन साल未来 कैसे हौगा 25 पच्चीस और यहां भी 25 यहां दूट यह होगा नगा यह होगा आप क्या देख रहे हूँ आप ट्री को देख जो 3 हम लोग बनाये थे उसी 3 को देख रहे हूँ तो आप इस 3 को जब ध्यान से देखोगे तो आप वो क्या मिला ये जो 2 साल का difference था वही पहले 3 बार आता है 3 साल का difference में फिर बचा हुआ part आता है तो यही मैं 3 A प्लस B का part दिखा रहा था ये जो A था, वो दो साल का difference था, और जो B था, वो बचा हुआ पार था दो साल निकालने के बाद, बचा हुआ पार था निकालने के बाद, अब आप इस question को कर रहे हो, तो आपको क्या पता है, अब आपको क्या पता है, कि ये जो 25 है, इसी के उपर तो interest मिलता है, इसी के उपर से आप भरबली करोगे इस question को कैसे भरबली करोगी 8% answer है कैसे करोगा भरबली 25 या 75 दो बचा यही दो current test है 25 के ऊपर 2 upon 25 into 100 8% will be the right answer 2 upon 25 into 100 यही है 8% answer आगे से आप कभी इसके लिए पेरनी उठाओगे क्योंकि आप समझ गए जो 3a plus b होता है वो a होता है दो सल का difference और इसमें वही a चीपा हुआ है कि तीन गुणा 25 और जो बचा है दो यह दो जो है यह 25 के ऊपर interest है समझ गए ना आगे questions को देखवा आप अंगला question है if the ratio of difference between si and ci for 3 years and 2 years is 22 ratio 7 then find the rate of interest यह 22 है उसमें क्या है 3 into 7 plus 1 3 into एक question और लिखके समझा रहा हूं 3 into 7 plus 1 जो है यही 22 है और जो 7 के ऊपर interest है एक का यही r% का interest है आर निकाल लो 1 upon 7 होगा r 1 upon 7 होगा r अगर आप इस ताहिका से लिखते तो इससे लिखते है 7 7 7 1 इस पे जो interest है वही 1 है तो 7 के ऊपर 1 का interest मतलब interest क्या होगा 1 upon 7 1 upon 7 जो fraction value किसका है 14 2 upon 7% का option भी answer अगले कोशन को लोगा क्या question है the ratio of difference of ci and si on some amount for 3 year and 2 year is 29 ratio 9 then find the rate of interest 9 27 27 दो बचा यही दो 9 पे interest है तो 2 upon 9 मतलब 22 सही 2 upon 9% 22 सही 2 upon 9% 3 into 9 plus 2 मतलब यह 2 का interest है 9 के ऊपर 2 upon 9 का मतलब होता है 22 सही 2 upon 9% असान question अगले कोशन को लोगा क्या है ratio of compound interest of 3 year and the simple interest of 1 year on a certain sum of money is 3.64 ratio 1 find the rate percent आपको पता है SI जो है पहला बाद वो हर साल equal होगा अब यह 3 साल का CI दिया है 3.64 और एक साल का SI दिया है अगर मैं उसे कोई पूछे कि 3 साल का SI क्या होगा तो 3 साल का SI 3 unit और 3 साल का CI 364 unit 3.64 मैं decimal को हटा दिया तो 364 मेरा जो हो गया CI हो गया और SI हो गया 300 अगर मैं SI हो जैसे हम लोग 3 बनाते हैं 3 के फॉर्म में बनाओं तब पहले साल 100 का SI मिला होगा दूसरे साल भी 100 का SI मिला होगा तीसरे साल भी 100 का SI मिला होगा फिर यहां कुछ मिला होगा इंट्रेस्ट फिर यहां कुछ मिला होगा फिर यहां कुछ मिला होगा फिर इसके ऊ पहला चलेगा जो आपके दिमाग में दिमाग में दिमाग में अगर आप देखोगे तो 100 का 21% 20 है लेकिन 21 का 21% 1 है नहीं है देखो मैं फिल करके दिखाता हूँ यहां 21 करोगे यहां 21 करोगे यहां 21 करोगे यहां 1 करोगे तो 100 का 21 परसंट 21 है लेकिन 21 का 21 परसंट तो 4.41 होगा नहीं है मतलब यह मेरा फॉर्मेटिंग गला थे यह मेरा फॉर्मेटिंग गला थे अगला फॉर्मेटिंग करूंगा क्या 3 इंटू 20 प्लस 1 अब मैं फिल किया 4 होगा न 20 प्लस 4 20 20 24 100 का 20 परसेंट 20 और 20 का 20 परसेंट 4 मतलब रेट परसेंट 20 परसेंट साटिस्फाइब कर गया इसी वह से मैं बोल रहा था है यहां पर 21 नहीं होगा क्योंकि आपको रेट हेल्प करेगा रेट हेल्प करेगा तो आप यहां से ऐसे फॉर्म बनाके इस टाइब बहुत कम एकजाम में आता है आपको तीन साल का डिफ्रेंस पर भी कम आता है और दो साल के डिफ्रेंस पर बहुत ज्यादा आता है जो एक कोशन जो चार साल के डिफ्रेंस पर मैं कराया वो रेयर होते है वो जब एक जाम को टफ बनाना होता है तो रेयर होते हैं तो रेयर कोशन कितने होते है इकका दुखका लेकिन सेलेक्शन कौन दे राता है जो बचे कोई कोश्चन कोते हो अगर एक कोशन आप छोड़ भी दो तो सड़ेक्ट हो जाओं जो पांच पर्सेंट वेला गौस्ट था तो ओक कोशन आया इतिना उस शिफ्र में एक कोशन पचीश में आया होगा तो 24 कोशन में तो solve करने लाइखा हूँगे, अगर 100 में आएगा तो 99 कोशन solve करेंगे, तो अब एक कोशन में पीछा नहीं भागोगे, आएगा मैं ज्यादा टाइम देखके, उस कोशन में 4 मिनट देखके, 5 मिनट देखके solve कर लोगा, मैंने स्विफ्ट में एक कोशन जमेट्री का मेरे स solve नहीं हो रहा था, first go में solve नहीं हुआ, second go में भी solve नहीं हुआ, last में उसको मैं 5 मिनट 6 मिनट टाइम देखके solve कर लिया, तो क्यों solve कर पाया 5 मिनट देखके time, क्योंकि मेरे पास extra time बचा लिया था मैं, तो अब time बचाओ other questions से, कोई एक दो question difficult आएगा, उसमें time invest करके कर लो कुछ question जो है, आप सारे questions कर लोगे, मेरे को पता है, सारे concept clear हो गये, तो भी 7-8 questions मैं mix में करा दे रहा हूं, और 8-10 questions आपको self practice के लिए दे दूँगा, तो आइए questions करते हैं, सारे questions आप से हो जाएंगे, अब कोई नहीं question फसाएगा आपका, दो type या एक type बचे हैं, मेरे पा और कुछ नहीं, दो बार तीन बार आप रिवाइच करोगे, तो सारे questions आप से solve हो जाएंगे, और exam वाले questions सिर्फ solve भी नहीं होंगे, तो कम time में solve होंगे, कुछ हो सकता है, typical question मिल जाए आपको, जो जान बूज के set किया जाता है, तो उस question में आपको time लगेगा, लेकिन solve कर करोगे, और लेकिन जो exam वाले question होंगे, उसका कम time में करोगे, question क्या है, the compound interest on a certain sum of money for 11% for 2 years is R.A. Sitana, if simple interest at the same rate for the same time, गलत है language, what is the simple interest at the same time for the same rate होना चाहिए, तो आपको बताना है, उसी दर पर समय वाधी के लिए, इसका सधरान प्याज है, यह सही है, तो आपको पता है, जो interest increase हुआ होगा, और क्या होगा, 11 plus 11, plus 11 into 11 or 100, तो कितना percent का increase है, 11 दुना 22, और plus 1.21, 23.21% का increase है, मतलब आपको 23.21% का value given है, और पूछ क्या रहा है, कि 22% का value बता हूँ, जो भी answer आएगा, 11 का multiple आएगा, option B will be the right answer, option B will be the right answer, इस तरीके से question solve होते है, exam में, mix question है, इसलिए mix type करा रहा हूँ, इस तरीके से exam में question solve होते है, मेरे को देखा, यह दिया हुआ है, यह निकालना है, यह जैसे मेरे को देखा, मेरे को देखा, 11 का multiple answer आएगा, मैं check किया, एक ही option तो answer टिक करके निकाल जाओ, solve निकरोगा, solve भी करना हो, और 13.21% का value क्या दिया है, अब आपको यहाँ पर यह statement लिखना नहीं है, उसको यहाँ से उठा के, मैं लिख के समझा रहा हूँ, आपके brain में function होना चाहिए, यह 23.21% इतना है, तो कटेगा कितना बार मैं देख लो, लेकिन मैं यहाँ लिख रहा हूँ, जिससे आपको दिखा पाहूँ, 6, 9, 6, 3, अब मैं ध्यान से देखा, तो 21 में 3 से गुणा करूँगा 63, 23 में 3 से करूँगा 69, तो क्या देख रहा है, तो जो answer है का 22% का, 22% का 3 times आएगा, तो 66 पर 0 क्या होंगे, कोई फराग नहीं पड़ता है, डेसिमल से देखने नहीं, 0 देखने नहीं है, option भी answer, इस तरीका से भी आप कर सकते थे, पर नहीं, तो कितना मिला होगा 50%, वो बराबर है, 5,000 पर 2 साल के लिए, compound interest के, compound interest कितना होगा, 10 का, दो साल लगाओगे, तो 10 प्लस 10, प्लस 10 गुन 10 कुन 100, 21%, पर्सेंट से पर्सेंट खतब, पूछा क्या है, the sum placed in the simple interest, यही प्रिंसिपर पूछा है, काटा गुट लगा तो 50 से 50 खतब, 200 will be the right answer, 200 will be the, नहीं, देखो, एक चीज हम लोग छोड़ दिये हैं, यह जो हाफ है, compound interest का, यह जो आ रहा है, compound interest का half है, तो यहाँ पर हम लोग 1 by 2 लिखेंगे, यह half, यह जीज missing था, इसे विए से 21st आंसर नहीं दिखा, एक के statement miss रहता है, तो answer नहीं आता, हम लोग क्या रहता है, 21st का आधा answer हो जाएगा, 10.5 है, एक के statement भी आप गलत पढ़ लोगे, तो आपका अंसर रहता है, इसी सब को silly mistake बोलते हैं, अगर examiner एक option 21st देता, तो मेरे जिसा student जो इस question को 15 second में तो करता, लेकिन minus का धाई marks मिलता, तो कभी कभी आपको ध्यान से पढ़ना होता है, question जिसे error ना हो, अगले question को देखो आप, पहला आप amount ratio principle कर दो, और फिर इसका cube root कर दो, तो आपको rate percent आ जाएगा, यह basic तरीका है, अब मैं basic से तो जाओंगा नहीं, सिधा देखूंगा कितना percent का increase है, 15 से divide किया, तो 15 ती या 45, कितना बचा, 15 एकम 15, sorry, 15 ती या 45 फिर जखट जागा ना, 15 ती या 45 और 15 एकम 15, 331 का increase है, 1000 पर, तो 100 पर कितना का increase है, 33.1, मतलब 33.1 percent का increase है, तो rate percent क्या होगा, 10 percent, 10 percent क्या है rate, आगे क्या पुछा है, Suman took a loan of 10,4 at the same rate on simple interest, 10,000 की loan लिए Suman, same rate पर, आपको simple interest पर, लेकिन, how much interest did Suman pay after 3 साल, 3 साल बाद Suman क्या pay करेगी, तो 10 percent पर 3 साल, 30 percent पर करेगी, 10,000 का, तो 3000 will be the right answer, आपका reaction इतना तेज होना चाहिए, कि आपको ऐसे ऐसे प्यारशन ही करना, 10 percent, 10 to 3, 30 percent, आपका reaction इतना तेज होना चाहिए, 3 इंटो 10, 30, 300, 900, यह reaction तभी आएगा, जब आप practice करोगे, मेरे से तो फटा-फट निकलने लगता है, लेकिन मैं कोशिस करता हूं बहुत स्लो, बहुत ज्यादा स्लो, मैं धीरे-धीरे कोशिस करता हूं, अगला question देखो, the simple interest on a certain sum for 3 years at 12 percent per annum is 6750, what is the CI compound interest on the same sum for 2 years at 20 percent per annum if interest is compounded half yearly, compound half yearly है तो 10, 10 percent का 4 cycle बनेगा, 4 cycle बनेगा तो increase कितने का होगा 46.41 percent का, given क्या है तीन साल 12 percent के इसाब से 36 percent का value, 36 percent का value आपको पता है 46.41 का निकालना है, काटा कोटी मचाओ, आंसर पाओ, मैं देख रहा हूं 75, 12, 6, 18, 9 से कट रहा है, 9 से काटा, 9 से 63, 9 पाचे 45, 75 से इसको multiply करना है, एक बार 5 से कर लो, एक बार 15 से कर लो, 5 से किया तो 5 एकम 5, 5 चाओ के 20, 46 पाचे 230 और 2, 232 अब 15 का टेबल पढ़ूंगा, तो 15 पाचे 75, 15 दूना 30, 15 तिया 45 और 3, 48 और 15 दूना 34, इस पाट को मैं 4 से डिवाइट करूँगा, अबर आंसर आ जाएगा, चार से डिवाइट किया, 4 नीचे था, 4 से डिवाइट किया, 4 बाठे 32, चार साथे 28, 0, आंसर आ गया, आंसर आ गया, इसे आ गया पूरा आपको सॉल्व करने का मनने, तो पूरा सॉल्व कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, अठारा चोग बहत्तर, चार साथे 28, यह आया, 87018.75 नीचे, आपको यहाँ दो पे decimal था, और यहाँ एक बार decimal ले गए हैं, तो टोटल 3 decimal हो जाएगा, तो इसे बुल अगया, यहाँ पर decimal आएगा Destiny, आपको वहां पर जाएगा, आपको decimal बगरा ध्यान नहीं देना होता है, मै बता चूँका हूँ कब decimal ध्यान देना है, कब नहीं देना है, अगर मैंडदेसीमल देखने में 10 सेगन दर्बाद करते हो क्या फायदा कोई डेसीमल देखने में 10 में 10 veins सेगन पर्बाद कर रहा है तुanno कांसर करके दूसरा कोश्ण बेठर कर लूंगा समझ रीयो ना तर फको 10limals में time बरबाद नहीं करने the simple interest on a certain sum for 3.5 साल at the rate of 10% per annum is R.A. given का 35% का भैलू 2940 35% का भैलू है निकालना क्या है पड़ते what will be the C.I.E. on the same sum for 10 years at the same rate when interest is compounded half yearly 10% खीटा हिसाब से 10.5 साल का निकालना है जब half yearly चल रहा है half yearly मतलब 5-5 साल का 5-5 परशंट का 3 साइकल 5% का 3 साइकल क्या होगा 15.7625 जरूरी नहीं का आप ऐसे ही निकालो दूसरा तरीका भी अप लगा सकते हो कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन आप ऐसे भी सॉल कर सकते हो ऐसे सॉल करोगे आंसर आजाएगा छोटा सा कैलकुलेशन है सीदा सीदा दीख रहा है और 25 पाची है 125 425 से इसको मल्टिप्लाई करोगा आंसर आएगा एक बार 7 का टेबल एक बार 6 का टेबल 7 का टेबल पठ़़ा 5 साथ है 175 और 15 साथ है 105 और 106 हो जाएगा 27 यह 21 हो जाएगा 7 का टेबल पढ़ दिया मैं अब 6 का टेबल पढ़ दूगा पढ़ने के जोड़त है ने 22 सका 132, option A answer, option A answer, जब 7 का पढ़ा तो 22 point something आया, 6 का पढ़ोंगा तो 132 point something आएगा, एक ही option है, उतना नियाग है, answer आ गया, तो आप इस तरीके से ही आपको questions करने होते हैं, ज्यादा आपको difficult question आते नहीं है, आगे मैं पढ़के भी चेक करूं, तो वो आ गया है, इस बज़े से, अब मैं आपको बोला तो दुसरा तरीका भी बता सकता हूं, आपको यह difficult नहीं था, क्योंकि यह data आपको याद था, लेकिन दुसरा तरीका क्या हो जाएगा, एक साल का SI निकाल लो, एक साल का SI निकाल लो, उसके बाद जो आएगा उसका आध आजाएगा, difficult question नहीं है यह, अगले question को देखते हैं, सारे type हम लोग cover कर चुके हैं, अगले question को अब देखू, एम मैं इन्वेस्टेट साथाजार, एट आठ परसेंट पर इना, simple interest, for two years, तो कितना आया interest, आठ दूना, 16 साते, 112, 11,20 पर इंट्रेस्ट आया, साथ हजार का 16 परसेंट मैं लिख दिया, साथ हजार का 16 परसेंट, 16 साते, 112, आगे क्या बला, and R is 10 हजार, at compound interest, at the same rate, for the same period, compound interest कितना आया, 1764, कैसे आया, 8 परसेंट का 2 साल में CI क्या बनेगा, 8 plus 8, plus 8 into 8 upon 100, 16.64, दो डेसिमल से 2 परसेंट से खतम हुआ, तो 16,64, ये मेरा आगे CI, आगे क्या बोला, what will be the total interest, total interest देख लेते हैं, 11,11, 27,84, 27,84, total interest, अच्छा, कुछ और पुछा है, क्या पुछा, the total amount respectively, and the total amount, दोनों चीज पुछा है, मतलब आपका CI हो गया, तो option A खतम, option B खतम, आपका option C भी खतम, option D अंसर, पहले पुछा है कि CI बताओ, तो पहले CI होगा, और फिर बोला है amount, तो फिर amount रहा, हो गया answer, बहुत बच्चे इस बज़े से, यहाँ पर खुद एक selected बच्चा है, tax assistant पर, वो इस बार के pre में, सिर्फ यही mistake करके आया है, कि ऐसे था, same question था, उसका मैं देख रहा था, उसका maths का mistake, तो same question था, फिर, वो mistake किया कि, इसको आँसर टिक कर दिया, जिबकि बोला था, वो geometry का question था, geometry में बोला था, पहले AD बताओ, AD और BC को बताएं, तो BC और AD आंसर टिक कर दिया था, तो आप कोई बाते ध्यान दे नहीं है, exam के दिन, otherwise आप mistake करोगे, आप mistake के list में, इसको add-on कर लो, कि यह ऐसे पूछता है, तो यह error नहीं करना, अब मैं आपको पूरा solve भी नहीं करना पड़ा, solve करदा तो क्या करता, 10,000 प्लस 7,000, 17,000, 17,000 में 2784, आपका option D ही answer आएगा, CHSL में भी एक question इस pattern पे आया है, यह पता नहीं किस exam का है, यह मेरे कोई याद नहीं है, a certain sum amount to itna in 2 year, at 12% per annum simple interest, 12% के simple interest पर दो साल में वो amount मिल रहा है, 24% का interest मिला होगा, principal सो होगा, तो 124% का आपको value given है, 124% का value given है, कुछ कहा रहा है, the same sum will be amounted to what in तेर साल, years 10% per annum, if the interest is compounded half yearly, 5 का 3 cycle, आपको 124 का value पता था, क्या था, 15500, आपको निकानले को दे दिया 15.57, 15.756, 7625, बस calculation करो answer आएगा, सिधा सिधा दीख रहा है, 31 का multiple है, अब मैं पहले 5 का table पढ़ दूँगा, और फिर 4 से divide कर दूँगा, सिधा answer आजाएगा, पहले 5 का table पढ़ दूँगा, फिर 4 से divide कर दूँगा, तो मेरा answer आजाएगा, पूछा क्या है, the same sum will amount to, तो 115% निकाल लेते हैं, देखो, बात समझा, मेरे को option दिख रहा था, मैं बता रहा हूँ क्या, यहां से निकाल लेंगा, तो मेरा ci आएगा, और सिधा मैं इसी multiplication में 115 निकाल दूँगा, तो सिधा मेरा answer आजाएगा, क्योंकि उस क्या होता है, ci में 100 और प्लस ci करूँगा, तो amount आजाएगा, 100% प्लस ci परसेंट, तो amount परसेंट आजाएगा, मैं आपको करके दिखा देता हूँ, दोनों दो बार multiply करके, एक बार मेरा ऐसे कर दो, 500 upon 4 into 115.765, और एक बार यह, तो यहां से solve करूँगा, तो मेरेको फिर से एक बार principle निकालना पड़ेगा, और principle निकालके add करना पड़ेगा, तो time बरबाद होगा, इसलिए डायक्ट इसक निकालना पड़ा, और principle निकालेगा, time बच गया, तो डायक्ट इसको solve करते हैं, आईए, और इसे principle निकालना बहुत ही असान है, 12500 आजाएगा, दिख रहा है, कि principle 12500 है, लेकिन मैं आपको ज़्यादा काम करना नहीं चाहता, जब सीधा answer आ रहा है, तो क्यों time बरबाद करन मैं solve किया, 5 से multiply किया, 25 पाचे 125, 25 पाचे 125, 5 से के 31, 5 साथे 35 और 33, 3 बचा, 5, 15, 75 और 3, 78 और 5 से कम 5, इसको मैं 4 से divide करूंका मिरा answer आज़ेगा, 14, 4, 4, 14, 4, 7, 28, आगे, मतलो 14, 4, 4, 7 के round answer आज़ेगा, option है, option है, option है दिख रहा था, आपको दिक्कत क्या होता, जब आप 15 परसेंट निकालते हैं इसका, 15.765, तेक बर 12500 में add करके answer आथा, ऐसा नहीं क्यों answer नहीं आथा, answer आपका हर बार आएगा, अगले कुशन को दिखते हैं, क्या है, find the compound interest at the rate of 7% per annum, compounded annually, for the 2 years on the principle that yields a simple interest, 9450 for 3 years at 7% per annum, तो क्या given है आपको, 21% का value given है, 21% का value given है, 9450, यह जो है 21% का value है, पूछा क्या है, दो साल के लिए 7% के हिसाब से, 7 plus 7 plus 7 into 7 of 100, 14.49% का value पूछे, 14.49% का value पूछे, बस आपका answer आजाएगा, इतने, solve किये हमाई, 2484, 25, 105, 450 into 14.49 answer आजाएगा, अब 14.5 लेकर भी solve करोगे तो यह प्रोक्स answer आजाएगा, मैं solution करना शुरू करता हूँ, तो क्या होगा, पहले 5 का table पढ़ दूँगा, फिर 9 का, 5, 9, 45, 5, 4, 24, 24, 24, 25, 70, और क्या बचाथ, 2, 72, फिस में 9 का table पढ़ दिया, 9, 45, 9, 4, 36, और 4, 40, 9, 2, 18, 4, 22, 9, 63, 62, 65, 25, 25, 25, असान सा question है, वहीसे आप देख सकते थे, 94, 50 से छोटा आंसर सिर्फ एक ही possible था, और सारे बढ़े थे उसे, आगे, बिल्कुल दिक्कत नहीं हुआ, असान question है, अगले question को देखते हैं, अगले question नहीं है, आगे आपको कुछ self practice के लिए, मैं दस question दे दिया हूँ, उसको खुद से practice करना है, सारा concept पढ़ लिए हो आप, और एक type बचा है, उस type को मैं आके cover कर दूँगा, सारे questions almost CI खतम हो गया, सिर्फ installment बचा हुआ है, देखते हैं next class में क्या है, C.I. का ये last lecture है, इसमें दो type के question जो की सुरुवात में include नहीं हो पाया था, उस दो type को मैं अभी cover करा दूँगा, और इसे frequently question बन जाते हैं, बहुत छोटी बाते हैं, एक बार में आप notice कर लोगे, कोई बहुत बड़ी बात और बहुत difficult बात नहीं है, तो आओ मैं सिधर questions पर ले चलता हूँ, और questions ही जो concept होगा, वो concept मैं सिखा दूँगा, A and B together borrowed a sum of 51,750 at an interest rate of 7% per income, compound interest in such a way that to settle the loan, A paid as much as amount after 3 years as paid by B after 4 years from the day of borrowing, the sum borrowed by A वाच, देखो यहाँ पर क्या बोल रहा है? कि दोनों equal पर किया है amount, लेकिन एक जो लिया था, वो 3 साल के लिया था, और दूसरा जो लिया था, 4 साल के लिया था, आपको एक चीज देखो, मैं बोला, कि A लिया है, R परसेंट किसी भी R परसेंट पर लिया है, A लिया है, 1 प्लस R अपॉन 100 परसेंट के लिया, R परसेंट के लिया और 3 साल के लिया, मैं मान लिया हूँ, और B लिया, 1 प्लस R अपॉन 100 परसेंट के लिया, लेकिन एक के स्टेटमेंट था, दोनों का जो एमाउंट है, वो इक्वाल है, दोनों का एमाउंट इक्वाल है, ये माउंट इकोल है तो मैं इकोल कर दिया दोनों का एमाउंट इकोल कर दिया यही तो होता है P into 1 plus R upon 100 P into 1 plus R upon 100 to the power time मैं इकोल किया अब मैं काटूंगा इसको इसको काटा यहां क्या बचा 3 तो A ratio B जो आया क्या है A ratio B क्या है 1 प्लस R upon 100 to the power 1 यही आया ना बस अब इसको आप फ्रेक्टराइज कर लोगे sorry fraction value में लिख लोगे R को R को fraction value में लिखके आप इस तरीका से लिख दोगे A upon B equal to 100 plus R upon 100 fraction value लिखके तो यह ratio बन रहा है जहाँ पर आपको एक चीज नोटिस करना है जो time है उसका difference उसके power है अगर वही बोलता मैं इसी question से समझाता हूँ यही बोलता एक 7 साल के लिए दिया गया था और दूसरे 11 साल के लिए दिया गया था यहां से आप 7 से इसको काटोगे तो 4 बच्चे का यहां to the power 4 होता तो जो ratio हो रहा है time के difference के power हो रहा है question से आप ज्यादा चले समझोगे देखो बोला a उतना ही amount p किया जितना b किया a तीन साल के लिए था तो a 7% की हिसाब से 1 प्लस 7 upon 100 to the power 3 बराबर b यह तीन साल के लिए न और b after 4 यह बी 1 प्लस 7 upon 100 to the power 4 यह बोला अब मैं काटा कुटी करूँगा तो a ratio b क्या बनेगा 107 ratio 100 तो यह a का principle है यह b का principle है प्लोटल दोनों का principle क्या होगा जो given है 207 और 207 तीनों का भालू आपको given है 51750 तो आपको अगली बार से ऐसे नहीं लिखना है पहला बात ऐसे नहीं लिखना है आपको लिखना कैसे यह भी समझाता हूं पहले solve कर लो कितना रुपे लिए था 170 रुपे लिए था निकाल लेंगे 20 से कट रहा है 309 207 32 46 32 46 33 5 115 नौ से काटेंगे 918 9 5 45 एक यूनिट के भालू 200 होगे 107 रूट निकाला ठाव कंशी और 25 और 25 7 175 26 75 होगा ये A बौरो किया था, 500 x 107, पुछता B कितना बौरो किया था, तो 600 x 125,000, समझ रहो नो, तो आपको अगली बार से इसको solve करने के लिए क्या करना है, अगली बार से solve करने के लिए कुछ बातों को notice करना है, जो बाते मैं बता रहा हूं यहीं पे, आगे से question सीधा solve कराऊंगा, पहला बात कि time gap का ratio होता है, आपका rate percent क्या है, 7%, मतलब 100 x 107 का होगा, 100 x 107 का होगा, ratio, जो इसका उल्टा होगा, जो A होगा, जादा होगा, जो B होगा, जो B होगा, जो कम होगा, अब आप हो सकता है, भूल जाओ, तो आपको ध्यान कैसे देना है, A तीन साल के इन्वेस्ट करूँगा, तो हुए तो तीन साल में ही बराबर हो जाएगा, B के चार साल के, अगर मैं बोलू, एक को 100 रुपया, तीन साल के लिए दो, और दुसरे को मेरे को देना पड़ेगा, 110 रुपया, दो साल के लिए, तो जिसको कम टाइम के लिए दिया जारा, उसका एमाउंट ज बनेगा, 207 का भेलू आपको परता था, 207 का भेलू आपको पता था, आपको ए वाला निकालना था, तो ए क्या होगा, 107, answer, कैलकुलेशन करोगे, answer जाएगा, आगे questions को ऐसे direct-direct ही हम लोग करेंगे, क्या है, आरेस, सोरा हजार आटसो बीसीज, डिवाइज़ बिटु ब्र इक्वल एक्वल एड़ एज ऑफटी एर, एक कितना के लिए किया, तेरा साल के लिए, दुसरा कितना के लिए किया, पंदरा साल के लिए, अब उनका रेशियो क्या है, फाइफ क्या होता है, बीस रेशियो इकिस, लेकिन एज गैब क्या है, एक थाटीन, एक फिप्टीन, चार-сौ रिषियो च्वाराई लगना, उनका इंवेस्टमेंट है, आपको ये बात बता होना चाहिए, जिसका कम टाइम के लिए इनवेस्टेड़ है, जिसका जताbol साथ बाभाई बड़ावकल59 ले वंच सेलगा。 कैसे ज्यादा लेगा क्योंकि बड़े वाले भाई का investment short time के लिए 13 साल के लिए और छोटे वाला भाई का investment 15 साल के लिए चोटा वाला भाई ज्यादा time ले रहा है तो कम पशालेगा ये कम time ले रहा है तो ज्यादा पशालेगा आपको 441 इनुट का फिल निकालना है और गिवेन क्या है इन दोनों का सम 841 इनुट का फिल आपको गिवेन है 441 का निकालना है सिंप्ली दिख रहा है 841 इंटू 2, 1482 तो आंसर होगा 441 इंटू 2, 880 882 पर 0 होंगे 1 पुस्ता छोटे वाले भाई का इन्वेस्टमेंट तो इसमें दो करोगे तो 8,000 मतलब 20, 8,000 8,000 will be the right answer समझ गे होंगे आगे से कभी दिक्कत ने होगा इस पैटरन के कोश्चंस पे basic question एकदम a certain sum of money is invested in two parts at the rate of 16, 2 upon 3% per annum compounded annually for 7 year and 10 year respectively if amount received on both investment is equal पस यही लाइन दो ध्यान देना है यही लाइन आपको ध्यान देना है और कुछ नहीं है if the difference between their investment is 2, 5, 4, 0 then find the total investment 1 upon 6 है, time gap है 3 का तो 200 solar ratio 343 बनेगा चिक्विश्टीन साही 2 upon 3 का होते है 1 upon 6 और 6 से 7 का increase है तीन साल का time gap है तो 6 का cube ratio 7 का cube आपको निकालना है दोनों का sum 3, 6, 9, 34, 21 क्या होगा 559 निकालना है given क्या है दोनों का difference क्या होगा difference 13 से 6 गया 7 3 से 1 गया 2 3 से 2 गया 1 127 निट का value given है सिर्दा जिर्दा देख रहा है 127 दो गुना है इसका दोगुना answer होगा 298 निकालना एक ही option है 298 निकालना 152 निकालना 111 बस आप सोचो बस एक statement आपको ध्यान रखना है आगे ऐसे जितने type के question बनेंगे आप उसको 20 सेकेंड 15 सेकेंड में करोगे कोई भी दिक्कत नहीं होगा एक सम आप 52 जीरो चालीस इस डिवाइड बिटुल A and B सच देड अमाउंट अफ ए आफ्री साही 1 अपन 2 यर्स इस इक्वल तो दे अमाउंट आफ बी पस यही काफी है इक्वल आफ्र फोर साही 1 अपन 2 यर्स when the interest is compounded half yearly half yearly compound किया गया तो rate percent 4 हो जाएगा और जो time होता है two times हो जाते है two times in the sense कि उसका cycle बढ़ जाता है साड़े 3 साल है लेकिन उसका 7 cycle बनेगा साड़े 4 साल है उसका 9 cycle बनेगा अब time gap क्या हो गया two देख कोई ये confuse कर सकता है question एक्जाम के time अचानल से आपके सामने ये question आ जाएगा तो साथ आप गलती कर जाओ तो यहाँ पर ध्यान देना था इस बात को भी साथ साथ half yearly को अब मैं अपना ratio लिखूंगा 25 से 26 का ratio होगा तो 625 से 666 का ratio होगा युग 4% का मतलब होता है 1 upon 25 25 से 26 मतलब 625 से 676 the difference between amounts of A and B आपको दोनों का difference बताना है 51 unit का difference है 17 का multiple है क्या देखो option B answer होजाएगा option B answer होजाएगा 51, 71, 17 का multiple है सिर्फ एकी 17 का multiple था देखो आप निकाल भी सकते हो कोई बड़ा बात नहीं है कैसे निकालोगे आप दोनों का sum आपको given है 51 का बड़ा निकालना है 51 का निकालना है दोनों का sum क्या हुआ 6, 6, 1200 और ये 1301 1301 unit का value क्या है सामने सामने सिर्फ दिख रहा है 4 times हो रहा है इसका 4 times आचाल हो जाएगा 4 एकम 4 5 के 20 2, 0, 4 जो भी आए आगे 0 कुछ भी आँसर हो जागा बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं हो रहा होगा इस परटन के आभी तक आप 4 कोस्टन कर लिये हूँ आगे पांचवे कोस्टन को इस परटन का देखते है A man invested a total of 12,050 in 2 parts one at 10% simple interest for 2 years and the other at same rate at compound interest interest being compounded annually for the same time the amount he received from the parts are equal एक को क्या किया 20% पर डाला 10 गुना दो और दुसरे को 10 गुना 10 प्लस 10 गुना 10 मतलब CI पर डाला तो 21% डाला तब इस तरीके समझ सकते हो कि जिसको SI पर डाला था वो A amount था उसको 20% मिला तो उसको 20% interest मिला लेकिन बोला क्या है amount जो receive किया है वो equal है तो जो 120% होगा हो amount होगा और जो B पर 21% का interest मिलेगा आपको अल्रेडी सब को सिखा चुगा हो 10 प्लस 10 प्लस 10 इंजू 10 अपन 100 तो 21% का effective rate percent मिलेगा CI में तो जो आपको 121% मिलेगा B का वो क्या मिलेगा मेरे भाई दोनों equal मिलेगा अब आपको A और B का ratio मिल गया 121 ratio 120 क्या ही यह प्रिंसिपल का ratio आपको total principal given है आपसे पूछा क्या है CI वाले को तो CI वाले को इस पे इनवेस्ट के लिए बतावे ना है CI वैसे भी आप समझ सकते हैं जिसको 20% पर दिया गया होगा जिसको 21% पर दिया गया होगा और कम होगा तो कम वाला निकाल दो आपको याद नहीं रहतो दोनों का सम किया तो 241 आया 241 इनुट का भलू पता है 120 का निकालना है ध्यान से देखो 155 245 120 फाइफ टाइमस जा रहा है इसका फाइफ टाइमस निकाल होगे यह हम लोग का सेकेंड टाइप है इस सम डबल सिन फोर यह सटें रेट अव कंपाउंड इस इन हाव मेनी यह डड़ी अमाउंट तो एट ताइमस इट्सेल अट देखो आपको अल्रडी बता चुका हूं सारी बात फिर भी मैं एक बार और डिसकस करता हूं ये बाते भी मैं बता चुका हूं ईक्सिट्रा लेना था ना देखो आप से बोलूंगा कोई अमाउंट पी था पी से उसको 3P होने में मैं बोला कि 4 साल लगा तो आप से मैं बोलूँगा उसको 9P होने में कितना टाइम लगेगा तो मैं बोलूँगा फिर से तीन गुणा हो जाएगा 4 साल बात तो मैं अगला वार बोलूगा कि 27 unit होने में कितना time लगेगा तो फिर से 4 साल क्यूंकि जो CI है वो GP पर बढ़ता है आपको पता है मैं बोलूगा 81 times होने में कितना time लगेगा तो बोलोगे फिर से 4 साल तो आपको एक चीज जो notice करना है क्या notice करना है यहाँ 1 था 1 से 3 to the power 1 होने में 4 साल लगा 3 to the power 1 से 3 to the power 2 होने में फिर से 4 साल लगा टोटल टाइम कितना लगा? 4 प्लस 4, 8 साल यहाँ 1 को में 3 to the power 0 लिख लेता हूं यह 3 to the power 2 से 3 to the power 3 होने में कितना टाइमस लगा चार चार आठ चार बारा सार यह 3-6224 हो ने मी कितना लगा फिर से चार सार इस लगा 6235 हो मिए कितना लगा फिर से चार सर। तो आपको एक चीज देखेंगे जब यह मेरा amount multiply हो रहा है तो time add हो रहा है ध्यान से सुनना amount multiply हो रहा है multiply हो रहा है तो time add हो रहा है time add हो रहा है ध्यान से देखो आप खुदी से देखो अगर मैं बीच का gap कर दो सब कूछ और सीधा एक ही question पूछ दो आप से सिधा question पूछी कि आपका कोई amount चार साल में 3 unit था 4 year में 3 unit था 243 times या फिर ऐसे question देदू कोई principle चार साल में 3 times हो गया तो ओ 243 times कितने दिन में हो जाएगा कोई principle चार साल में 3 times हो गया तो ओ 243 times कितने साल में हो जाएगा तो अब 243 क्या है यह 3 to the power 1 है ओ 3 to the power 5 है तो यह 5 times multiply होगा तो आपका जो principle होगा ओ 5 बार add हो जाएगा जो time होगा ओ 5 बार add हो जाएगा तो आपको याद रखना है आपको क्या याद रखना है कि जब मैं power increase कर रहा हूं amount को तो time उतना बार increase हो रहा है तो मैं 4 plus 4 plus 4 पांच बार लिखने के बज़ा है सीधा लिख सकता था 4 into 5 तो 20 साल में ओ बन जाएगा बात को अंटेस्टेंट कर गे होगे आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं हो रहा होगा कोस्टन से ज्यादा समझेंगे दो तिन कोस्टन आप करो तो ज्यादा अच्छे है समझ जाओगे यह सम डबल सीन 4 साल अब मालो कोई सम था एक वो चार साल में डबल हो गया आगे क्या बोल रहा है इन हाव मेनी एर्स डड़िट एमाउंट एट टाइमस इट सेल अब कभो एट टाइम हो जाएगा तो मैं आराम आराम से लिखूंगा यह दो से तो 2 to the power 1 से टू to the power 3 तक जाना है तो चार गुणा ती चार गुणा तीन आंसर नाम फेज्ट आपको आपको यह दो करना पोड़े वह दो अगले गोसर्ण को देखूंगे a sum of money becomes 3 times in 10 years at the rate of compound interest in how many years in how many years will it become 243 times 243 क्या है 3 to the power 5 3 to the power 1 से 3 to the power 5 होने में 5 times हो रा है तब का 10 से 10 into 5 50 years will be the right answer 50 years will be the right answer अगर आप ऐसे लिखोगे कि P से 3P हुआ कितने साल में 10 साल में 3 से 9, 9 से 27, 27 से 81 और 81 से 243 और हर जगे 10-10 साल लगेगा हर जगे 10-10 साल लगेगा तो भी आपका 85 आंसर आएगा लेकिन ऐसे लिख के समय बरबाद ना करने के बजाए सिधा सिधा आप कोशन रेट करो और आंसर टिक करो अगला कोशन पढ़ो आप एक पईसा मैं हिंदी में समझा दे रहा हूं क्या हुआ ओओ एक से 1728 हो गया स्थरस से 28 हो गया यहां पर एरेर है इस बार मैं ही छोड दिया हूँ क्योंकि एकक्षग कोशन खुद मैं ही टाइप किया था अब क्या बोल रहा है कोई sum of money एक से 1.728 times हो जाता है 30 साल में अब बोल रहा है कि 1.2 times कब हो जाएगा आपको पता है कि यह 1 का cube है यह 1.2 का cube है यह 1 का cube है यह 1.2 का cube है आपको पुछा 1.2 times कब होगा जब आपको क्या पता था जब को two times था one निकालना था तो under root कर लेते थे जब को three दिया हुआ था तीन साल का तो आपको एक साल निकालना था तो cube root कर दे रहे थे यहाँ पर आप 30 साल से 10 साल पर आओगे तो cube root कर दो या to the power one upon three से divide दो तो मैं जब cube root किया तो यह cube root यह भी क्यूब रूट तो यह 1 से 1 अपॉण 1 से 1.2 हुआ लेकिन जब यह पावर मुडिप्लाई होता है तो नंबर डिवाइड होता है तो यह 3 से डिवाइड हो जाएगा एक से 1.2 होने में 10 साल लगेगा बातों को तो अंदेशन कर रहो न मैं दूसरा एक्जामपल दे दू क्या जैसे मैं बोल दू कि 100 से 121 होने में 2 साल लग रहा है तो मैं बोला दो वाला एक्जामपल थोड़ा सान हो जाएगा आपको riche लृण 3 साल लग रहा है तो 10 से 111 होने में कितना टलई घंड कर दो एक साल अब यही हमें बोलता है 30 साल लग रहे हैं तो यह दसबू start साल लगता यहीं पर कुछ भी डाल दू तो आपका अंसर कभी नहीं बढ़ देगा जैसे आपको पता है वो पावर मल्टिप्लाई होता है तो यहां पर नंबर मल्टिप्लाई होता है बहुत ही असान कॉंसेप्ट है यह कोस्टन कभी कभी अब दिख जाते हैं तो अब तो आ नहीं रहे हैं तो अभी सारे कॉंसेप्ट क्लियर होगए में सही-इसाल कोंसेब्न कंदा हुग अपयोग brush की वो पता है इंस्ट्वाल में है कि इसाल कॉंसिन कर्के पाव नहीं हें। यह सचघ। एक क्लास में और CI की इंस्टॉर्मेंट का बात करूं तो मेंस में एक कोश्चन दिखता है एक कोश्चन ओभी फिक्स पैटन है दो टाइप के ही कोश्चन बनते हैं तीसरा टाइप जो कि लास्ट येर प्री में आया था रेट पूछने वाला तो ओ थर्ट थोड़ा डिफिकल लोग पढ़ लेंगे कि होता क्या है इसका इंस्टॉर्मेंट CI के इंस्टॉर्मेंट का बात करूं तो इसमें दो टाइप के कोश्चन पूछता है एक तो रेट पूछ लेगा तो रेट वाले केस में उसको छोड़ दो अभी आप मैं दो टाइप दूसरे टाइप से पे कर रहा है और दूसरा केस होता है जब इंस्टॉर्मेंट को अनिक्वली दिया जाए कभी दो हजार दे दिया कभी पांसो दे दिया इस टाइप से तो दो टाइप के इंस्टॉर्मेंट दिये जाते हैं जैसे मैं कुछ कर्ज लिया उसको लोटाने के दो तरीके दे सकता ह बराबर बराबर दो बार देके लोटा दू, या फिर मैं उसको कुछ कुछ करके, जब जब आया, पांसो, साथ सो हजार करके दे दिया, अपनों क्या होता है, दोस्ते करज लेते हैं, पांस जार करज लिए, तो वो बोल दिया भाई, पचीस सो, पचीस सो करके दे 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 तो दे दिए या फिर वो बोल सकता है 1000-1000 करके 5 बार दे दे तो हम लोग दे देते हैं लेकिन वोही कोई और दोस होता है वो मांगता है नहीं रहता है पैसा तो लोग अपन क्या करते हैं हर बार जितना पोकेट में रहता है 200-400-300 देते हैं तो एक अनिकोल इंस्टॉल्मेंट का कैसे, एक इकोल इंस्टॉल्मेंट का कैसे, इस तरीका ऐसा समझने के लिए बता दिया, ऐसा कोई है नहीं कुछ बात, आईए सीधा हम लोग कैसे इसको समझेंगे, उसके उपर बात करते हैं, मैं एक एक्जामपल ले देता हूँ, और बोला गया, तीन साल में आपको लोटाना है, मैं बोला यह भाई मैं एकबार 2,000 दे दूँगा, पहली बार, मतलों पहले साल के बाद, फस्ट इयर में, और सेकेंड इयर में 2000 दे दूँगा, तो मेरा एक कोशन बन गया कि थार्ड एयर में कितना दू कि पूरा खतम हो जाए कर्ज पूरा कर्ज खतम हो जाए या फिर ऐसे भी अभी दूसरे टाइप भी बन सकता है यह 2000-2000 ना लगके मैं थोड़ा सा कोशन बदल देता हूँ जिससे कि इक्वल इंस्टॉल्मेंट का केस ना लगे है 3000 दे दूँगा मैं बोलूँगा एक बार 2000 दे दिया एक बार 3000 दे दिया तो लास्ट यर कितना है दो आप लोग लग रहा होगा कि 2000-3000 खतम हो गया लेकिन नहीं खतम होगा ना यूग उस पर इंट्रेस्ट भी तो लग रहा है और इस इंट्रेस्ट के वज़ा से थर्ड यर में कुछ एमाउंट दे ना पूरेगा अब बोला कि क्या करेंगे हम लोग बेसीक अंडेस्टेंडिंग है इसी तरीका से कोस्टन भी सॉल्ट होगा लेकिन एक बार आप समझ लोगे तो तेजी से सॉल्ट करोगे अब मैं बोला कि परींसिपल के उपर फेले क्या होगा वन प्लस आ उ प्रन्स अपन हंडेड लगा होगा तबी तो मेरा एमाउंट आयगा एक साल बाद क्या एक कै क्यां है Franklin के उपर वन प्लस आ उपन हंडेड करौन तभी मेरा क्या है अप्श यारा उपर 10% लगेगा 11 upon 10 कि या 5000 का तो कितना आया 500 500 मेरा आया मैं आपको दो तरीके से आप समझ सकते हैं एक बार 5000 का 11 upon 10 कर दें इसका एमाउंट आ जाएगा या फिर या फिर आप क्या कर दो कि 5000 में इसका 10% एड़ कर तो 10% कितना है 500 तो कितना आप पचपंस बात को आप समझ गहांगे कोई बखुत बड़ी बात नहीं है पचपंस ओ क्या हुआ इसका इमाउंट एक साल बात अब एक साल बात क्या हुआ 2000 लोटा दिया गया अब क्या बचा 3500 अब जो होगा कहानी इस 3500 के ऊपर इंट्रेस्ट लगेगा इस 3500 क फिर 11 अपॉन 10 फिर से 11 अपॉन 10 कितना हुआ 3850 बहुत ही असान कैलकुलेशन है 5 का 5 5 प्लस 3 8 और 3 का 3 11 का रूल बताया 3850 रुपे अब उसके पास बचा 3850 दुसरे साल के बाद हुआ फिर वो 3000 लोटा दिया जब वो इससे 3000 लोटा आया तो क्या हुआ 850 अब इस पे एक बार और 11 बाई 10 लगेगा इस पे एक बार 11 बाई 10 लगेगा फिर क्या हुआ यह 935 रुपया वो तिसरे साल के बाद में लोटा आएगा तो उसका क्या होगा खतम हो जाएगा हमेशा के लिए जो होगा पैसा कर्ज तो इस तरीके से हर साल जो इंस्टॉल्मे है उसके उपर इंट्रेस्ट लगता है और फिर से नया एमाउंट बन के आता है फिर आप इंस्टॉल्मेंट देते हो फिर बच जाता है जो इमाउंट उसके उपर इंट्रेस्ट लगता है ऐसे अगर कि आप जितना जल्दी चुका होगे उतना कम आपको इंट्रेस्ट भरन तो आप सारा इंबाउंट एड़ कर दो तो दो हजार पस्तीनेजर प्लस नौसो पैंटीस तो पांच जार नौसो पैंटीस रुपय भरा भरना कितना था पांच जार तो 935 का इंट्रेस्ट भरा 935 का इंट्रेस्ट भरा है समझ रहे ना गलती क्या होता है हम लोग दिमाग लगाते हैं कि 10% रुटीन 30% एप्रॉक्सिमेटल या 33% के राउंट इंट्रेस्ट आएगा अब इसका आप 33% निकालने जाओगे तो यह 1600 के राउंट जाएगा क्रिंट हो जाएगा क्योंकि घाटते जाता है इंस्टॉाल्मेंट बातों को आप अंड्रेस्टेंड कर गया होँग'RE throughout the inverse Te quy जिसे आप समझ गया होँगे क्या मैं बताना चाहता हुँ अभी आपको मैं theory के टम में बता दूँ तो आप और जल्दी से अंडर्स्टेंड करेंगे और जल्दी से अंडर्स्टेंड करेंगे देखो मैं बोला आपके पास principal P रूपया था principal P रूपया था फिर मैं बोला इसके उपर 1 plus R upon 100 आप लगा दिए 1 plus R upon 100 ये क्या हुआ एक साल बाद आपका एमाउंट हो गया एक साल बाद टाइम यहां 1 है इस वह से एक लिख नहीं रहा हूँ 1 plus R upon 100 की है तो क्या है आपका ये आप मैं बोला पहले साल आप क्या कर रहो मेरे भाई कि आईवन का installment दे दिए अनिकोल इस्टाल्मेंट का केस है एक बार आईवन दोगे एक बार आईटू दोगे एक बार आईथरी दोगे जैसे बार 2000 दी एक बार 3000 दी एक बार 935 तो मैं आपको दो ही वाला केस समझाता हू अधिए एमाउं था उसके ऊपर फिर से 1प्लस आउपन बार 100 लगा 1 प्लस आउपन हंडड़ड मैं बोला कि 2 बार में ही चुका नहीं दो बार में ही चुकाना है तो अब आपको फाइल एमाउं देना पड़ेगा जो आएगा तो मैं बोला वही आई 2 आएगा मैं तीन केस इसलिए बता दिया कभी कभी यूज पढ़ जाए आपको या फिर मूड बन जाए कि यूज कर लेता हूँ तो कर लेना आप, सिधा लिखता हूँ, एक step बचा लेते हैं हम लोग, i2 into 100 upon 100 plus r, 100 upon 100 plus r का whole square plus i1 into 100 upon 100 plus r, यही फर्मूला आया, अब equal installment के केस में i2 और i1 equal हो जाता है, यहाँ पर unequal installment है, तो इस तरीका से समझते हैं, इस तरीका से समझते हैं, अब इस फर्मूले को आपको रट्टा लगाना है लगाओ, नहीं लगाना है छोड़ दो, हम तो बोलेंगे नहीं लगाओ तो ज्यादा अच्छा रहेगा, समझ गया है, इसको मैं मिटाता हूँ, फिर नहीं मिटाता हूँ, मैं अगले पेज पर समझा देता हूँ, थोड़ा अच्छा लग रहा है, इसको बाद में यूज भी कर लेंगे, जब हम लोग इक्वल इंस्टॉल्मेंट का केस पढ़ेंगे, अभी मैं आपको बताओं, तो देखो मेरे भाई, दुसरा चीज मैं बोलू, क्या हो क्या रहा था, कोई प्रिंसिपल पी था, ओ किसी रेशियो से इंक्रीज हो रहा था एक साल में, फिर यहां पे कोई आ रहा था, पता नहीं क्या है, माल लिया ये पीवन था, और पीवन से पीटू आया, अब इस पीटू से मैं क्या किया, एक इंस्टॉल्मेंट भटा लिया, और फिर इसके उपर मेरा एक बार और उसी रेशियो से इंक्रीज हुआ, अब जो आया माल लिया ये, पीथरी आया, और इस पीथरी से मैं आईटू भटा लिया, मेरा खतम हो गया यहां जीरूँ, तो मैं आपको बताऊं, कि माल यह लिया 1000 रूपे प्रिंसिपल था, 1000 रूपे प्रिंसिपल था, अब मैं बोला, दस जार लेते हैं, दस जार अच्छा लगे गा, अब मैं बोला, इस पे आप 10% का इंट्रेस्ट लगाएं, तो आपको क्या हुआ हुआ कि आप 11000 हो गया मैं बोला कि 5000 का यहां पर इंस्टॉल्मेंट पे कर रहे हो पहले साथ 5000 का इंस्टॉल्मेंट पे कर रहे हो 11000 बने गा तो 11000-5000 पीटू- आईवान यह क्या हुआ 6000 अब मैं बोलू कि आप फिर इसके उपर 11 by 10 लगेगा जो बचा हुआ अमाउंट हो इसके उपर लग रहा है मतलब यह क्या बचा हुआ हुआ है 11000 और माइनस 5000 यही नहीं अब मैं बोलू कि फिर आपको क्या हो रहा है इसका 11 by 10 होगा 11 by 10 हुआ 11 by 10 तो यह कितना हो जाएगा 6600 यह हो गया 6600 अब मैं बोलना चाहता हूँ आपको तीन साल का सिखा देता हूँ यहां आप क्या कि यहां भी आप 4000 पे कर दिए 4000 पे कर दिए यह 6600 और माइनस हो जाएगा 4000 तो बचा कितना 2600 यह उपर नीचे है यह उपर नीचे है यहां पर लिख देता हूँ 11,000 माइनस 5000 तो यहां क्या बचाता है 6000 अब इस 6000 के उपर आपका बयाज लगा था तो 6600 हुआ वहां पर मानलिया में 4000 का इंस्टॉल्मेंट दे दिया तो 26 हुआ फिर इसका 11 by 10 होगा फिर इसका 11 by 10 होगा अब यह क्या हो जाएगा 628,000 मैं बोला यहां पर 860 पे करके आप खतम कर दोगे अब कोश्चन सीधे ऐसे थोड़े मिलता है कोश्चन कैसे मिलता है यह समझाने के लिए मैं यह बड़ा सा एक्जामपल लिए एक्जामिनर क्या बोलेगा कि आपको पहला प्रिंसिपल नहीं पता है दूसरा आपको बोल दिया कि यह पहले साल पहले साल 5000 का इंस्टॉल्मेंट भरा है दूसरे साल 4000 का इंस्टॉल्मेंट भरा है question देखो आप question को समझने के कोशिश करना मैं आपके सामने ही पहले समझाया क्या होता है और उसके बाद मैं question भी बना दिया और तिसरे साल 2860 का installment बढ़ा है question कुछ इस तरीका से frame होगा कि पहले साल 5000 के installment बढ़ा दूसरे साल 4000 के installment बढ़ा और तिसरे साल 2860 का installment बढ़ा तो उसका principle क्या था उसका sum क्या था जब rate percent rate जो होग 10% है question इस तरीका से मनेगा समझ गए अब आपको निकालने के लिए क्या करना सबसे best तरीका क्या है आपको कोई formula नहीं लगानी है best तरीका है reverse आओ हम लोग इधर से इधर जा रहे थे इधर जा रहे थे इधर जा रहे थे अब मेरे को यह पता है तो मैं पीछे आते जाओंगा और principle के पास तरीका यही लगानी है आपको तरीका यही लगाना है देखो मैं आपको करके समझाता हूं अब मैं बोला जो 2860 था किसी भी amount का जो कि पता नहीं है वो क्या था 11 by 10 था तो मैं इसका मान लिया कि वो P रुपया का 11 by 10 था मान लिया ऐसे आपको मानना नहीं है आपको फटा फट करना है लेकिन अभी मैं समझा रहा हूं तो आप लोग एक बार समझ दो मान लिया पी का 11 बाई 10 था तो काटा कोटी किया 11 दुना 22, 116 चब्विस तो यहां पर मेरे को एक बात पता चला कि 26 के ऊपर जब हम लोग 11 बाई 10 लिये थे तो 860 पे किया था लेकिन यह 26 कब था जब 4000 पे कर दिये थे तब था यहां पे पूरा total amount के रहा होगा, जो 2600 प्लस 4,666 अब मैं बुले यह 6600 कब था जब किसी principal या किसी amount के ऊपर 11 बाई 10 लगा होगा तो किसी principal के ऊपर जब या किसी amount के ऊपर 11 बाई 10 तो amount कै रहा होगा इसका निकाल लेते 116 के 66 तो कितने हैं वो 6,000 ये 6,000 आया ये 6,000 कब था जब हम लोग 5,000 पे किये थे तब था तो पूरा क्या रहा होगा यहां पे 6,000 प्रस 5,000 गारा हजर और ये 11,000 क्या है किसी एमाउंट का 11 बाइट 10 है तो मैं सीधा बोला किसी एमाउंट का 11 बाइट 10 है तो यहां पे एमाउंट क्या रहा होगा 11 से काट लिया तो 10,000 तो प्रिंस्पल मेरा 10,000 आगे बात कोंडेशन कर गए होगे कोश्चन इसी तरीके से सॉल्वोगा आपको ये फोटो भी नहीं बनाना आपको ब्रेन में करने मैं सिखाऊँगा ये समझाने के लिए बनाऊं कभी फोटो नहीं बनाना आप सिधा ब्रेन में करोगे एक दूसरे तरीके से मैं समझाऊँ इसी कोश्चन को तो आप कैसे जमाच सकते हो मैं सिधा बोल दू कि यहां पे देखो मैं समझाई देता हो ज़्यादा बहतर रहेगा मैं सिधा बोलू कि दो साल बाद एक साल का बात ही नहीं हो रहा है अभी भी सेंव है 8% 10% है दो साल बाद आप क्या किये 100-100 रुपया का भर दिये हो 100-100 रुपया का इस्ट्रॉल्मेंट भरे हो और लास्ट अश्ट शहार सव का इंस्ट्व्मेंट भर्र हो बताओ की सम क्या था अब दो साल हुआ होग्म दो बार 11 by 10 रहा होगा पी क्या यहां पर क्या रहा होगा की अब 12 11 मिल लो, 121 बाटा 10 रहा होगा और यहां 121 बाटा 100 और यहां क्या रहा होगा किसी soyamount का 11 भाटे रहा होगा 63 तो किसे amount क faltaед है चेक किया हमें 116 63 6000 का 11 भाटे यह 6000 कब बचा जब मैं 121.100 तो सीधा मेरा प्रिंस्पल निल जाए का तस्या तो आपको ऐसा नहीं सोचना है कि जब दो बार पूछ दे मतलब जब दो साल का पूछ दे तो आपको घवराहाट होना नहीं दो साल बात दे जड़ साल बात दे 11 11 by 10 के कोई CI है उसी रेशियो से हर बार इंक्रीज होगा कोस्टन से हम लोग बात करेंगे तो ज्यादा तेजी से आप अंडर्सेंड करोगे और भी मैं एक्जाम्पल से समझा दिया हम कोस्टन पर डिसकर्ज करते हैं हम लोग आजाओ पहला कोस्टन है आपके सामने एम एम बा प्रिंसिपल कुछ रहा होगा मैं उसके बाद इसके 21 भाई 20 रहा हुआ यहां कुछ भी आया पता नहीं लेकिन उससे क्या किये हम लोग 31500 घटा लिए फिर जो घटे हुए पार्ट है जो घटा हुआ पार्ट है उस पे जब हम लोग 21 भाई 20 किये जो मेरा आया क्या आया 4410 तो यह पार्ट क्या रहा होगा घटने के बाद काटा कुटी किया 21 27 141 मतलब यहां रहा होगा 2400 काटा कुटी किया 21 गुना दो 2400 यह 2400 कब जब 3150 पे कर दिये तब तो टोटल एमांट क्या रहा होगा यह 735 0 कब जब प्रिंस्पल के उपर 21 भाई 20 मिला तब तो मैं इसका 21 भाई 20 काटा 21 तिया 33 साथ 21 पाच्चे एक सो पाच्च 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 इन्टो ट्वन्टी सेवन थाउजन तो बात को समझगे क्या आपको ऐसे करने जोरू थी टाइ अब आपको टाइम कैसे बचाना है लास्ट यर में इतना पे किया 21 नंबर का 21 भाई 20 होगा 21 भाई 20 काटा सिधा ब्याली सो यह ब्याली सो कब जब 3150 पे कर दिया तब अब मैं बस स्टेप ही तो बचा रहा हूं कुछ नहीं कर रहा हूं उसा फोटो फाटो का स्टेप बचा काटा कुटी किया 21 63 25 105 इंटो 20 विल भी राइट अंसर आपको ऐसे करने में क्या लग रहा है कुछ नया काम नहीं कर रहा है हम लोग जो ऐसे ऐसे बना रहे उसको ही तो बचा रहे है अगले कोस्टन को आप समझो और कोस्टन में आपको जल्दी जल्दी करने आना चाहिए फोटो बनाना जरूरी नहीं है इस्टाइल से रिखना जरूरी नहीं है अ मैन बॉराओ अ सर्टन सम और एग्री तो रिपे इट बाइट बाइग पेइंग आरेस चारहजार अट इंड फरस्ट यर और आरेस सततर सा अट इंड आप सेकेंड यर इप रेट अंपाउंड आपको सेकेंड एंड में साथ तर्सोत पे किया है, यह जो समसी तकर किसी एंड फाहिक शकता सा थाजहर और दूए कई पर है कितना हुआ 11,000 अभी 11,000 भी किसी प्रिंसिपल का 11 by 10 होगा एक साल बाद हुआ होगा जब इसका मैं 11 by 10 नहीं कहा था 11 से 11 खतम 10 गुड़ा हो जाएगा तो 10,000 यह 10,000 जो है मेरा साम में इससे पहला साल बढ़के 11,000 बढ़के 4,000 दे दने के बाद 7,000 बचा था 7,000 को पर 10 पर बात को आप लोग समझके होंगी कोस्टन बहुत आसान थे दूसरे टाइप पर कोस्टन देखो आप एब बरोड आरेश 28,500 at 8% परेनम इंटरेस्ट कमपाउंडट एनुएली मतलब जैसे ही उसका 8% इंक्रीज हुआ इतना पे कर दिया अब दूसरे साल क्या होगा बचा हुए एमाउंट जो उस पर 8% लगेगा वही पे होगा उसका 8% उसमें एड करते है 28,500 है आपको अब फोटो नहीं बयाना यहाँ पे भी आपको ऐसा नहीं करना कि 28,500 है इसका 8% निकालेंगे जो आएगा उसमें से मैं 5780 माइनस करूँगा फिर जो आएगा इसका 8% निकालूगा तो आंसर आएगा तो यह आपको फोटो बनाने का हैविट खतम करना है सिर्फ जब कन्फ्यूजन हो समझ नहीं पाओ तब एक बार फोटो बनाके खुद से 288 है 224 और 228 जीरो आठ साथ 30780 यह मेरा एक साल बाद इमाउंट आया क्या किया मैं 5780 पे कर दिया 5780 पे कर दिया बचा क्या 25,000 यह 25,000 कब बचा जब मैं पे कर दिया अब इसके उपर फिर से 8% लागेगा तो मेरा दुसरे साल का इमाउंट बनेगा इसका दुसरे साल के अमाउंट निकालेगे इसका 8% निकालेगे 25,000 दो हजार एड करेंगे तो 25,000 प्लस 3,000 27,000 अगले साल पे करूँगा तो खतम हो जाएगा option A will be the right answer इसका मैं 8% निकाला तो 200 into 8,000 दो हजार एड कर दिया 27 EOS TV देखो आप क्या कर रहा हो कुछ नहीं कर रहा हो answer आ रहा है इस प्रोसेशस को लिखते ज़ाओ जब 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 जो हो रहा है यहां minus हुआ है यहां plus हुआ है समाजगे होंगे कोई बड़ी कोश्चन नहीं है बहुत ज्यादा आता नहीं है टफ बहुत रेयर ही टफ आता है जब 8% गायब कर देता है तो उसके लिए आपको आपको आप्शन का सहरा लेना है क्या कोश्चन है एक परसन बरोड़ शर्टें समें 10% परेनम फोर 3 years interest being compounded annually at the end of 2 years दो साल बाद he repaid a sum of 6634 at the end of third year he cleared up the debt by paying 1320 10% की हिसाब से तिसरे साल में ये पे किया cycle क्या बन रहा है पी से देखो आपको बता है तना ये दो साल और फिर ये एक साल तो एक साल में 11 बाई 10 और दो साल में 121 बाई 100 तब पले में ये किसी नंबर का 1120 होगा और ओ जब आएगा उसको sum करके ओ किसी नंबर का 1212 होगा मैं समझा चुका हूँ ये तरीका अब आजाओ 11 by 10 ये किसका होगा मैं मन में सोचा 11 से काटा 11 कम 11 11 12 मन में काट सकते हो 11 कम 11 11 12 12 ये 12000 का 11 by 10 था ये 12000 कब आया था जब हम लोग 663 पूर पे कर दिये थे तब अड़ कर दो उसको अब ये जो आया मेरा 18634 ये का बाया जब किसी प्रिंसिपल का है कि जब किसी प्रिंसिपल का है 121 by 100 रहा जब ये किसी प्रिंसिपल का 121 by 100 रहा काटा कोटी मचाऊ आँसर पाओ फिर से काटोंगा इंग्यार कमी ग्यारा इंग्यार पच पच पर 154 पर डबल जीरू 154 पर डबल जीरू इसी एमाउंट पर जब 121 वाई हंडेड हुगा दो साल बाद दो साल नहीं दो साल बाद ये मिला और जब इससे हम लोग 634 पर पहला इंस्टॉल्मेंट पे कर दिये तो मेरे को ये अमाउंट पिला और जब इसका 11 by 10 हुआ तो ये मिला इसी प्रोसेस को हम लोग लिखने का तरीका बदल सिर्फ नंबर्स को जल्दी जल्दी लिखके और स्वाल्व कर रहे हैं इसे क्या होगा समय बच रहा है अगली कोशन को देखो अतूल बोरोड़ शम उफ आरेस बारह हजार और अग्रीद तो रीपे इट बाइए बाइश अर्तालीशो अट इंड फस्ट ये अंड बेरादवेश चालीश अट इंड इंड फस्ट ये वाट इस्ट पाउंड इन्वली ये मेरे सिफ्ट का कोशन है मैं कोई एक्जाम दे इसके अपना अनुभा बताता हूं हर बार मैं फस्ट गो में कोशन रीड किया और रीड करके बोला ये तो बनाऊंगा तो दिक्कत होगा तो रेट पर्शन निकालूंगा प्रॉब्लम होनी वाली छोड़ दो दूसरी बार जब मैं राउंड वीस कोशन पचीस कोशन वाले इक्जाम में था 20 कोशन सौल कर लिया था फर्स्ट गो में तो मैं आया डी आई बचा था और दो कोशन बचे थे इसके उपर आया तो मैं इसका एक्वेशन लिखना शुरू किया इक्वेशन लिखना शुरू कि 92400 कब आया होगा आपको बता रहूं इस स्टोरी को समझना ह 12,000 पर 1 up plus R upon 100 लगा होगा तो फिर आप इसमें से 4800 घटेगा इतना लिख के मैं रूप गया फिर इसके उपर जाएगा मैं देख यह तो बहुत लिंदी जा रहा है छोड़ दिया सुचो पहला बार मैं कोशन पढ़के छोड़ा दूसरी बार थोड़ा सा लिख के छोड़क घया में चार कोशन और बचे थी जो उसको अटेंड करका फिर 25 था मेरा अब मैं समझ गया था कि मेरे को ऐसे नहीं जाना है क्योंकि मैं 10 सेकंड बरबाद कर चुका हूं इसके उपर 10-15 seconds बरबाद कर चुका हूँ एक बर रीड करके एक बर रीड करके लिख के तो मेना 15 seconds के राओं बरबाद हो चुका है अब मेरे को लेकिन एक चीज़ डिशाइड हो गया कि मेरे को basic से solve नहीं करना है मेरे को option से जाना है अब मैं question आया देखा numbers को ध्यान से देखा जब मैं number इस number को देखा मेरे को 11 का divisible मिला मेरे यहाँ पर तो option A है मेरे को आज भी याद है जब exam दे राता तो option C था 10% मैं 10% उठाया answer आ गया यही चीज़ मैं सीखाता हूँ आप लोग को छोटी छोटी तो उसी चीज़ पर आपको 12,000 पर इस 12,000 पर क्या हुआ होगा कुछ interest मिला होगा वो कुछ interest पर क्या हुआ होगा interest मिलके कोई amount आया होगा मैं माल लिया P1 उसमें से 4800 घटा दिया गया फिर जो आया उसके उपर जो मिला मतलब जगा नहीं इसलिए मैं ऐसे लिख रहा हूँ उसके उपर जो मिला वो 944 मिला अब आपको पता नहीं किस रेशियो से बढ़ रहा है तो दिक्कत है अगर आप basic से जाओगे तो आप दो तरीके से कर सकते हो पहला कि जो मैं बताया equation लिखके और या तो सीधा सीधा बिन equation लिखके इस फामूले में बोट करके इस फामूले में कि principal पता है मेरे को i2 पता है i1 पता है solve करो आ जाएगा answer लेकिन इस फामूला बहुत लेंदी जाएगा आपको भी पता है कि देखके पता चला quadratic equation है अगर तीन इस्टॉल्मेंटे से बात करते तो QB की equation बनेगा तो solve करना बहुत ही difficult हो जाएगा तो मैं इसके लिए बोला कि numbers को देखा मैं अगर number नहीं दिखता तो भी मैं क्या करता number नहीं दिखता तो मैं बारी बारी से 1-2 option को उठा के रखना चुरू करें इस option को तो गल्दी से भी नहीं उठाना है आपको पहले 10% फिर 12% फिर 8% फिर आपको 10% पहले क्यों बोल रहा हूँ सबसे easiest data 10% ही है तो सबसे easiest पहले उठाओ और सबसे typical last में अब मैं आपको सोचा कि यहाँ पर क्या हुआ मान ले या 10% 11 by 10 रहा होगा मैं काटा कुटी किया 11,61, 1400 यहां मेरा मिला 8400 amount जब यहां रहा होगा 8400 amount जब यहां रहा होगा तब जाके ही यहां पे 9,2,4,0 का amount बना होगा तो यह 8400 कब रहा होगा 48,200 घटाया गया होगा ड़कर दिया दोनों को 8,42, 12, 13 मैं चिक किया क्या 12,000 के 11 by 10 है हाँ है मतलब मेरा 10% सही है यहाँ पर चेकिये कि यह 12,000 के 11 by 10 है हाँ है मतलब मेरा 10% सही है अगर मैं 12% रुषा था तो यह साटिस्पाई नहीं करता सारा करनी से ऐसे ही questions करने होते हैं exam के time typical question को हमेशा second go third go के लिए छोड़ो ऐसा नहीं कि आपको यहाँ पर आपको लग रहा होगा मैं मता दिया easily हो गया exam में जब question सामने आता है तो pressure create होता है जब question read करके आप पकड़ना पहोगे किस pattern पर दिया गया है क्योंकि इसके पहले I think exam में कभी rate पूछने से CI का question installment से नहीं दिया था पहली बार यह दिया तो आप ध्यान से solve करो कोई दिकत नहीं होगा rate percent वाले सायद इस type से नहीं दूसरी type से था मेरे को ध्यान नहीं लेकिन यह नया question था जब मैं दे रहा था इसके पहले मैं भी नहीं यह पढ़ा था लेकिन तब भी solve कर लिया आप पढ़े नहीं हो तब भी आप solve कर लोगे आप समय बचा लोगे तो बस मैं यह कभी question पढ़ा नहीं था उस time पे उसके बद आया तो पढ़ा आके फिर भी मैं solve करके आया मेरे marks आएं तो आप इस तरीका से पढ़ाई करो क्या a person borrowed a sum of 30800 at 10% per annum for 3 years interest compounded annually at the end of 2 years he paid इतना दो साल बात क्या होगा 11 by 10 into 11 by 10 121 by 100 से increase रहा होगा तो कितना का increase हो गया 30800 में 121 by 100 का increase है मैं काटा कोटी लगाऊंगा और multiply करूँगा दो बार 11 का multiply करेंगे 8 8 3 3 यही हुआ न अगला बर फिर 11 से multiply करूँगा 8 8 8 14 8 3 3 6 1 7 और 3 37268 जब में multiply किया तो मेरा आया अभी 37268 में क्या किया गया 13268 लोटा दिया गया 13268 लोटा दिया गया तो बचा क्या मेरे पास 24,000 अब 24,000 के बाद क्या बोला है at the end of 3 year 3rd year तीसरे साल के खतम होने के बाद दूसरे साल खतम होने के बाद उसके बास 24,000 था अब इसके उपर जो भी interest लगेगा लगेगा he paid RSX to clear the depth अब इसके उपर जो आएगा 11 by 10 वही पे करके खतम करेगा तो इसका 11 by 10 निकाल दिया 11 by 10 निकाला तो क्या आया 264,000 अगर दालेगा तो उसका depth हमेशा के लिए clear हो जाएगा option c will be the right answer, option c will be the right answer, अगले question को देखते हैं, अगला question equal installment पर है, questions में equal installment को समझाने के लिए आपको question से ही समझाओंगा, इसके पहले मैं बोलू, theory थोड़ा सा part, आप कुछ नहीं करो, इस theory को ही फिर से note down करो, और यहां पर जो i1, i2 है उसको मिटा दो, अब मेरा क्या हुआ i ह हो गया हर केस में, अब मैं इस i को common ले लू, इंस्टॉल्मेंट क्या मिला, 100 into 100 plus r का whole square plus 100 into 100 plus r, अगर मैं बोलू के principle, इस note down कर सकते हो, जब i हो गया, दोनों केस में equal installment पर कर रहा है, यहां भी i पर कर रहा है, यहां भी i पर कर रहा है, हर बार हो equally पर कर रहा है, अब आपको क्या करना है, अब मैं बोलू कि आपके सामने question में देता हूँ, actually equal installment वाला question इतना जल्दी में बना आने पाऊँगा, लग रहा है, बना लोगा क्या, देख ले तो, try तो करते हैं, लेकिन मैं आपको समझाता हूँ pattern को, pattern को समझना, मैं बोला कि आप 441 रुपया क पे करते हूँ, एक एक installment, जब आप कर्ज लिए, तो कितना का लिए भाई, मैं बोला आपका प्रिंसिपल 820 रुपया था, इस लाइन को तो पूछ लेंगे ना question, प्रिंसिपल 820 रुपया था, rate आपका था 5%, तो आप बताओ, कि कितना का installment पे करूँ, मैं, अब equal installment पे करना है, दो साल के लिए, time भी दे दू, दो साल के लिए, यह दो साल का formula है, जब तो इन साल का formula है, तो कुछ नहीं करना है, एक पर 100 प्लस 100 प्लस R का Q भी इसमें add कर लेना है, चार साल का है, तो यह सब तो repeat रहेग एक पर 4 वाला भी लिख लेना है, तो आपका 2 साल का, यह time दे दिया, time दो साल, अब आपको क्या करना है, इसमें put करोगे, तो आपका lengthy बनेगा, लेकिन आपको एक चीज मिलेगा, जो क्या मिलेगा, 20 upon 21, जब यहां 5 put करोगे, यहां मिलेगा 20 upon 21, यह मिलेगा 20 upon 21 का square, यह मि कुछ नहीं करना हूं, आपको बिना लिखे समझा रहा था, लिखे समझा देता हूं, यहां पर 5% डाल दो, तो होगा क्या, यह 100 plus 105, 100 upon 105, तो 20 upon 21 का square, प्लस यह होगा 20 upon 21, जो आपको ratios मिलेगे इस तरीका से मिलेगे, दो साल का होगा तो एक बार 20 upon 21, और एक बार 20 upon 21 का square, ज तो इसी ratio को हम लोग घ्यान देते हैं, यह 5% बोला, तो मेरा क्या हो रहा है, यह 20 ratio 21 हो रहा है, कैसे हो रहा है, तो मैं इसका fraction भेलो लिख रहा हूं, 1 upon 20, और जो यह 20 ratio 21 है, यह आपका principle है, और यह आपका amount है, यह आपका अल्रेडी पता है, लेकि जैसे बात दूसरे साल की हो रही है, तो यह square हो जा रहा है, 400 से 441, दूसरी चीज़ जो आपको याद रख नहीं है, कि जो एक single single वाला मैं कर रहा हूं, तो यह single single वाला, यह आपका installment है, यह आपका installment है, अगर मैं 3 साल का बात करता है, तो अगला साल हो जाता है, 8000 से 9261, तो आपका अभी तीसरे साल का installment है, तो मैं 2 साल का का काम कर रहा हूं, तो सिर्फ 2 साल को notice करूंगा, 2 साल को notice करूंगा, अब क्या रहेगा, उस question में बात देख, इस question में एक line और रहेगा, कि वो equal installment पे कर रहा है, equal installment पे कर रहा है, यह line भी इस question में ही given रहेगा, अभी तो पता चलेगा, यह equal installment का case है, अ अब इक्वल इस्ट्रॉल्मेंट पे कर रहा हूं, मैं बोल रहा हूं कि यह दोनों इस्ट्रॉल्मेंट ही है, लेकिन दोनों इक्वल नहीं है, तो मैं दोनों को इक्वल बना दिया, उपर वाले में 21 से मल्टिपलाई किया, तो 21 दूना 42, 21 ही के सहां 441, नीचे क्या हुआ, 441 अब मैं आपको क्या बताया था, ध्यान से सुनना मेरे भाई, गोशन असान बनते हैं, बहुत ही असान बनते हैं, अब यह प्रिंसिपल है, यह अमांट है, यह प्रिंसिपल है, यह अमांट है, अमांट जब पूरे एड करूँगा तो आएगा, अब प्रिंसिपल जब पू अब आपसे पूछेगा एक्जामिनर इसी कोश्चन के साथ कि principal 820 है तो कितना का installment पे करूँ तो मैं principal check किया तो मैं क्या है 820 तो 820 unit का value 820 है तो एक unit का value 1 है तो 441 unit का value 441 होगा principal 820 रूपया, 820 रूपया का value 820 unit है या फिर 820 unit का value 820 रूपया है एक यूनिट का भालू एक रूपया है, तो 441 उनिट का भालू क्या होगा, 441 रूपया है, इंस्टाल्मेंट 441 का है, एक जामिर दूसरा कॉशन भी पूछ सकता है, कितना इंट्रेस्ट पे किया, कितना इंट्रेस्ट पे किया, तो मैं इंट्रेस्ट निकाल लूगा, amount minus principle होत 62 रुपया का इंट्रेस्ट पे किया इंट्रेस्ट कितना पे किया सारे चीज़ आप समझ गए होंगे सिर्फ आपको एक ही चीज़ लिखने आना चाहिए रेशियो रेशियो के स्क्वायर रेशियो का क्यूब जैसे इसे बोले दो साल तीन साल उसके अनुशार काम करते जाना ह सिधे questions पर move करते हैं जो हमारे exam में mains में सबस्यादा question आते हैं इस टाइप के ही आते है रेशियो रेशियो का स्क्वायर का क्यूब बस आपको देखना है फटापट फटापट लिख देना है इस सम फारेश एक्स वाज बोरोड और पेट बाइक इन्टू इक्वल यर्ली इंस्टॉल्मेंट इच और अगला क्या होगा चार्सों से चार्सों अब यहां पर पहुत लोग एक बार लिखेंगे क्यों को हैबिट बिल्ट हो गया है को ऐसे ही लिखेंगे लेकिन जिनका हैबिट बिल्ट नहीं हुआ है ओ क्या करेंगे पहली बार मीं पूरा स्टह्ट्मेंट लिख देंगे मैं सीखाता हूं क्या आब ऐसे लिख्के हो क्या करेंगे जब इक्वल इस्टॉल्मेंट तो इधर 21 से मुटिप्लाई करेंगे ऐसे लिए के पूरे को 21 से मुटिप्लाई करके फिर लिखेंगे 420 इंटु चार्सो रेशिव 441 और यह क्या होगा 400 और रेशिव 441 अब भोलेंगे मैं बोलता हूं इस लाइन के लिखने के जोरुत थी नहीं सीधा लिखो न पता है 21 का स्कॉयर है तो मैं यहां भी स्कॉयर बना दिया यहां 420 से ही लिखूंगा सिर्फ 20 क्यों लिखूंगा 21-42 विदो करना था तो आप इस स्टेप को स्किप करो आगली बार से आपको लिखना होगा तो पता देखके ही पता चल जाएगा कि 20 से 20 होगा फिर 400-441 होगा तो 20 से 21 वाला स्टेप है उसको मैं यहीं पर लिख लिख लिया 21 का स्कॉयर और 20 कुना 2420 और यह 441 आपको 441 यूनिट का वहलू पता है 441 यूनिट का वहलू पता है एक 20 का निकालना है 441 बराबर 35 80 35 28 सिधा सिधा दिख रहा है कि यह 7 का मल्टीपल है आपको नहीं दिख रहा है तो मैं दिखा देता हूं टेंशन मतलू जो आंसर आएगा 41 का मल्टीपल आएगा चेक कर लें क्या 41 44 के 164 हो जाएगा कोई यह ओप्सर ली मैं गलत तो नहीं कर रहा है गलत हो रहा है 41 का मल्टीपल आपको देखना है 41 एकम 41 4 सेग्या 3 6 4 गया दो 234 आता है क्या नहीं 28 4 सेग्या 3 6 4 गया तो 238 भी नहीं आता 5 सेग्या 4 6 4 गया 246 आता है 41 का 240 यह हुआ तो आप यहां पर 41 का मल्टीपल देखके भी सॉल कर सकते थे क्योंकि 82 में 41 था मैं 41 का टेबल हलका हलका भूलने लगा हूँ यार फिर से एक बार रट्टा लगाना पड़ेगा लग रहा है तिंचार मेने से रट्टा नहीं लगाया अब देखो क्या है यह इसी वज़े से मैं बोलता हूँ रिभीजेन आपको करते रहना है मेरे को इतना बार याद था इ करो सिधे सिधे जाया है साथ से सीधा जिख रहा है साथ 5500 कठा है साथ से कच रहा हूँ गार के मैं क्या करता हूं सीधे 21 से काट था हूं और दूसरा जो होगा, चार सो एक तालीस यहां भी होगा, यह क्या हुआ, आट सो बेरासी हुआ, और यह क्या हुआ, आपको पता है, 20 से 21 सोगा, लेकिन वे स्टेप आप बचाओगे, यहां पर 21 का स्कॉार करकर, मल्टिप्लाई कर लोगे, यहां 20 का स्कॉार से 21 का स्कॉर, अब यहां क्या बचाना रहा, 62, 62 यूट का फेलो निकान ला है, 441 यूट का फेलो, गिवेन है, 441 प्रिंस्पल इंट्रेस्ट आगया, जब बेसिक समझा रहा था तो मैं सब्सकी समझा रहा है, द्यान से आप देखेंगे, तो पास्ट कर लेंगे, how much was the interest paid on the loan, 4% होगा, 4% का मतलब क्या होता है, 1 upon 25, 25 से 26 बन रहा है, 26 का स्कॉर सिधा लिखो, 660, और यहां 26 गुणा 25 लिखो, तो कितना हुआ है, 650 होगा न, हाँ, 25 पचीशा 625 और पचीशा 625, और यह के हुआ, 625, 660, बात को समझगे होंगे, मैं बोल रहा हूँ कि 8% का आधा हो चाएगा, half yearly चलेगा, इसका मतलब क्या 1 upon 25, पहला साल बढ़ेगा 25 से 26, और दूसरा साल बढ़ेगा, 625 से 676, और मैं क्या बोला, कि equally बनाना है, क्योंकि equally early installment है, तो मैं यहीं पर 26 से गुणा कर दिया, 26 गुणा 25 और प्लस का 25, 650, तो अब देखो कैसे steps लोग लिखते हैं, लोग समझते हैं, टाइमर बात करते हैं, अब सीधा आओगे result के पास, तो यह सब आपको करने brain में आना चाहिए, मैं आपके सामने ही करके समझाता हूँ, इतना slow समझाता हूँ, तो करते time कितना fast किया जा सकता है सिर्फ यह statement लिख के answer, 15 से 20 सेकंड, max to max 15 सेकंड, तो यह सब आपको नहीं लिखना, अब आपको यह करना है, पुछा है, interest बताना है, कितना पे किया गया, यह हो गया 1352, हाँ, 621, साहिए, यह हो गया आपका 1275, 1275, कितना का interest है मेरे भाई, 25 और 52, 77 unit का, 676 बराबर है, एक 0 लगा दो, तो 770 हो जाएगा, interest, यह principal है, यह amount है, यह interest है, और यह क्या है सब, installment है, option D will be the right answer, एक एक 0 बढ़ाना था, और कुछ नहीं करना था, A loan is to be returned in two equal yearly installments, if the rate of interest is 10% per annum, compounded annually, and each installment is RS6534, the total interest charged, क्या होगा, 10 से 11, 100 से 121, तो मैं सीधा किया 110 से 121, और 100 से 121, अब से 121, अब से बोला है कि 121 unit का value given है, अब से बताना है कितना interest है, 210, ratio 242, 32 unit का interest है, 121 का value पता है, 6534, 32 का निकालना है, option में आप 8 का multiple देखके भी answer टिक कर सकते हो, यार इतो असान हो गया, देखो यह गलत है, यह गलत है, यह गलत है, option यह answer, 4 का multiple ही मैं देखा, कोई नहीं बन रहा था, यह भी 4 का multiple नहीं है, यह भी 4 का multiple ही, यह भी 4 का multiple नहीं, option A जो है, 4 का ही multiple है, 8 का ही multiple है, क्योंकि 12 का cube है, 12 का cube है, तो multiple है, आज यह solve कर देखते हैं, गलत तो नहीं है, यह सारा option, अब मैं बोलू तो 121 उटका भेलूपता है दो बर 11 से काटूँगा या फिर ऐसे लिख देता हूं प्यार से यह लाइन आपको लिखने के जरूरत नहीं है मैं प्यार से लिख दिया 11 से काटा 11 11 12 11 5 5 11 9 11 4 11 5 5 11 5 11 4 थर्टिट्टू का टेबल पढ़ दूगा 32 एक्सवाथ हाइस बारा बचा बचाव एक्सार्ट बारे एक्सवाथ हाइस सही है सत्रा का ऑप्शन है सही है 178 इजी कोशन था सिर्फ एक किस्टेब का कैलकुलेशन था और आंसर आपके हाथो में अगले कोशन को देखो क्या है इस्टॉल्मेंट ऑफ आरेस 5547H इप दे रेट फिंट्रेस्ट वाज 7 सही 1 अपॉन 2 परशेंट पर इनम पर इनम यह अपको सेवन अपॉन 2 परशेंट दे रिया यह आई थिंग 15 नौंबर मेंस का आईवा कोशन है 15 नौंबर मेंस पेपर जो की डेट था 15 नौंबर 2020 उसका साथ परशेंट को आप लिखोगे फ्रेक्शन भेलू तो क्या होगा 15 बटा दू तो 3 बटे 40 मैं लिख देता हूं थोड़ा सा लेंदी है आपको लेक बार लेक के समझाता हूं 15 बाई 200 काटा कोटी किया तो 3 बाई 40 इंक्रीज कैसे होगा 40 से 43 का 40 से 43 40 कैस्क्वार श्रूश सब की point of view से बता रहा हूं मेरा तुम मेरे को याद है 43 गटे 43 जोगे 172 कर दूँगा 1720 रेशियो ठारस उनचास ते 43 जोगे 100 बहतर आप कर दोगे लेकिन जिसको नहीं याद है उसके point of view से आप देखके चलोगी तो ऐसे लिखेगा 40 रेशियो 43 और 1600 रेशियो ठारस उनचा ही बनेगा और यह मेरा 43 गटारस उना चार 1720 बनेगा आप अगर एक स्टेप लिख दिता आपको अलग से एक स्टेप स्टाइल में इसको काटो 43 से उपर multiply किया तो 43 x 43 1849 43 x 4 1720 अब मेरा क्या होगा यह जो होगा मेरा amount होगा यह जो मेरा होगा पुछा क्या है आपको एक installment का भैलू दिया हुआ है 1849 सिदा सिदा देखा थर्टी टाइमस है उनिट में देखा नौतिय सता है सथर दिया चावण साटिस्फाइब कर गया थ्री टाइमस है पुछा है कितना इंट्रेस्ट पे किया तो मैं जोड लेता हूँ तैती सो बीस प्रिंसिपल था उन्चाज दून अन्ठानवे चाती सो अन्ठानवे मेरा एमाउंट था माइनस किया तो 873 378 यूनिट मेरा इंट्रेस्ट है एक यूनिट का भैलू क्या है 3 क्योंकि 3 टाइमस हो रहा है तो यह भी 3 टाइमस हो जाएगा इसका आंसर रहा 1134 विदा रहा है 1134 मेरा कुछ नहीं किया यह थ्री टाइमस हो रहा था तो इंट्रेस्ट रहा जो अशको भी 3-1 टाइमस कर दिया आशर आगे जो पूछण है तो पृंसिपल को भी 3 टाइमस कर देता है तो तीन मून आच्छे यह 3399960 मेरा प्रिंसिपल आता है असां सा कॉ अब मैं आपको बताओं तो आप से कहानी जो पीछे वाला कोशन की कुछ अलग नहीं है आप क्या करोगे सीधा-सीधा 110 से 121 कर दो और ये क्या होगा 100 से 121 होगा अभी अभी साथ इस्टाइप का एक कोशन की भी थे 242 आया ये 2 वर 0 आया बाइनस किया तो 32 आया इसमें मल्टिपल चेक कर लेकिया लेकिन दो आप्शन मैच कर गया चार का मल्टिपल है आठ का चेक करूँ तो 8 साथे छपपन, 8 नवा बहत्तर, 8 साथे अर्टालीश, 8 साथे छपपन ये और भी दोनों आठ का मल्टिपल है मैं क इंटू 32 काटा कोटी शुरू किया इग्यारा पाचे पचपन, तीन बच्चा, इग्यारा चोग चुवालिस, 48 इंटू 32, 32, 256, आप्शन ए वी विदराइट अंसर, आप्शन ए सही है क्योंकि क्या हुआ, मेरा ये साथिस्वाई कर गया यूनिट डिजित, यूनिट डिजि असान है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हुआ, अगले कोशन को देखते हैं, आगे कोशन को, अगले कोशन को देखते हैं, क्या है, देखो आप, एक बार प मैंनल ट्रीव एक और गार, जीसे मेरा कोशन को पांच रेशियो डिखना था, तो ये बार पांच रेशियो छे, दॉसरा बार टॉनिटिफाई रेशियो त्रीशियो और तीसरी बार कर दूंगा, फाइफ का क्यूब, 125 ratio to 16 तो ये तीन साल के लिए इस तरीका से लिखते हैं फिर हम लोग इंस्टॉल्मेंट को इक्वाल कर लेते हैं इसके लिए इसमें 36 से मंटिप्लाई कर दोंगा इसमें 6 से पूरे में हो जाएगा ये तीन साल वाला है और कुछ नहीं करना होता है अपने एकजाम में दो साल वाला ही आता है मैक्सिमम बहुत रेर है कि तीन साल वाला पूछेगा दो साल वाले पर कमांड बनाईगी कैलकुलेशन पर कमांड बनाईगी ये थोड़ सा कैलकुलेटिव रहता है तो आप 20 सेगंड में आप इस टाइब कोस्टन निकाल लोगे अब बोल रहा है कि इम तो साब की पर चार्जेज इंट्रेस्टेट दे रेट आप 10% परेनम कमपांड एनुवली दें अमांट उफ इच इंस्टॉल्मेंट विल भी पहला साल क्या होगा 10 से 11 मैं यह लिख दे रहा हूं लेकिन जब आप एक बार लिख लोगे तो आपको पता है 1331 के बराबर सबको करना है तो थोड़ा आप फास्ट करोगे 10 से 11 अगला चीज में बोलू तो क्या होगा 100 से 121 और अगला बोलू तो क्या करोगे आप 1000 से 1331 अब आपको पता है क्या यह इंस्टॉल्मेंट है और वह 79860 पे करना था जिसमें 60,000 डाउन बेमेंट कर दिया तो उसको पे कितना करना है तो उससे इसको माइनस करो 766 गया एक 9860 अब उसको इतना रूपीज पे करना है मतलब यह उसका प्रिंस्पल है अब इसके उपर ही उसको इंट्रेस्ट मिला है कि अल्टीमेंटली सीधा सीधा लिख देता कि 190860 करज लिया 10% के बयाच से तो बताओ मेरे को क्या पे करना पड़ेगा इंस्टॉल्मेट उपर का स्टोरी नहीं भी लिखता तो कॉस्चन वही है question क्या है कि उन्ली ज़र 860 का करज लिया उसको 3 annual installment पे इंस्टॉल्मेंट पे पे कर रहा हूँ और यह 10% का interest rate है असान है अब देखो क्या करेंगे पहले इसको equal करेंगे इसको equal करेंगे इसको equal कर दे टाइम यहां 331 हो गया यहां क्या हो गया multiply क्या 11 से तो 1100 यहां 121 से multiply करूँगा तो 1331 हो जाएगा और यहां 121 से multiply क्या हूँ 1210 अब मेरे को पता है यह क्या है principal total यह क्या है एक साल का बयाच तो एक साल का installment अब मैं कुछ नहीं करूँगा solution कर दूँगा इसको add करूँगा add किया तो क्या 1 2 1 3 3 331 0 मेरा जोया principal आया एक principal बराबर किसके है इसके मेरे को निकालना क्या है इतने unit का value पता है इतने unit का value निकालना है ध्यान से देखो 6 time table पढ़ते ही answer आ जाएगा आप 33 का अलाग टेवल पढ़ो एक का अलाग टेवल पढ़ो तो 33 चके 1192 और एक चके 6 कट रहा है तो एक unit का value क्या होगा 60 तो इतना unit का value इसमें एक unit का value क्या होगा 6 क्या जीरो से भी 0 कतल तो आपका 1331 या फिर 1331 क्या होगा value इसमें 6 से multiply कर दो answer आ जाएगा आप option से चलेगा तो unit digit में चेक कर लिया solve नहीं करना पड़ा मेरेको unit digit में चेक कर लिया टेबल भी पढ़ता तो easily पढ़ सकता हूँ 31 चाके 186 एक बचा और 13 चाके 78 और एक उनासी आगया 7 986 answer तो असान question है बिल्कुल भी difficult नहीं है आ सकता है इसा exam में और किसी ना किसी exam का आया हुआ ही question होगा अगले question को आप देखो Rajesh purchased a television which cost इतना on the terms that he is required to pay some cash down payment followed by 2794 at the end of first year 6292 at the end of second year and 1331 at the end of third year interest is charge at the rate of 10% per annum calculate the cash down payment क्या हुआ होगा कुछ इसका price होगा P इस पर कुछ cash down payment कर दिया अब जो आया हुआ amount है इसके ऊपर stress लगेगा फिर एक down payment करेगा installment फिर जो बचा हुआ है उसस्पर interest लगेगा फिर birdsUNG करेगा यही story चलेगा अभ मेरे को क्या है principle पता है बीच वाला नहीं पता है लेकिन यह पता है ये किसी नंबर के एक बढ़ 11 by 10 होगा, अगला वाला में आएगा Sum करने बाद एक बढ़ 11 by 10 आएगा, अगला वाला आएगा उसमें उभी 11 by 10 होगा, जो आएगा वह amount आजाएगा, अगर उसको इससे minus कर लेंगे तो मेरे down payment आजाएगा, बात को समझ गे, इसी process को follow करना है, ज इसलिए लास्ट में इसे questions रखे हम लोग तो unequal installment वाला case लगा तो answer आजाएगा मैं लगाना सुरू कि यह unequal installment का case पहला क्या करूंगा यह किसी ना किसी नंबर के 11 by 10 होगा काटा 11 से 121 बार गया मतलब यह 1210 का 1210 का 11 by 10 है अब मैं 1210 क्या बचा होगा जब 6292 पेमेंट कर दिया होगा तो 6292 पेमेंट कर दिया होगा क्या हुआ होगा तू नौ इक तस दो दो चार एक पाच छेक साथ यह 7502 किसी ना किसी नंबर का 11 by 10 होगा 11 से काटा 116 के 16 क्या बचा 549 एक 118 ठाइस और 118 ठाइस यह 1220 यह जो 820 होगा यह 820 का 11 by 10 था अभी 6820 कब मिला होगा जब वो 2794 पे कर दिया होगा जब 2794 पे कर दिया होगा 2794 एड कर लेते हैं आप उस तरीके से फोटो बना बना के सॉल्व कर सकते हो इस पैटन का कोश्चन मैं करा चुका हो इसलिए मैं इस तरीके से ही करा रहा हो एड किया नौ दू ग्यारा आठ साथ पंद्र एक शोल चे दू आठ एक नौ यह क्या होगा किसी नंबर के 11 by 10 होगा 11 by 10 काटा तो 11,888 क्या मिला मेरे को 8 11,77 11,44 अब यह नंबर कम मिला होगा जब वो कुछ डाउन पेमेंट किया होगा ओरिजिनल भैलू में तब यह नंबर आया होगा तो वो कितना का डाउन पेमेंट किया है चेक करने के लिए उसको इससे मानूस कर दो आ जाएगा जब 13,240 में कुछ उसको डाउन पेमेंट किया होगा तब जाएक उसको 8740 आया होगा और 8740 का कहानी है यह कि 8740 पहले 11 by 10 हुआ तो यह आया फिर उसमें हम लोग क्या कि 2794 एक पेमेंट कर दिये तो फिर बचा हुआ 820 था यह 11 by 10 हुआ तो 752 हुआ फिर उसमें क्या किया 692 पे कर दिये फिर जो बचा 1210 बचा 1210 का 11 by 10 131 हो गया यही उल्टा चल रहा है स्थोई में पीछे से आ रहा हूं अब मैं घैटाया तो क्या likewise 17akiya बारह से 7 यह पांच और तिरह साथ क्या पांच चार पांच ना कुछ गलती कर रहें क्या 12 से साथ क्या पांच 4, 5 होगा 4 से 4 गया 0 12 से साथ क्या 5 और 12 से 8 गया 4 4, 5, 00 4, 5, 00 will be the right answer I think कोई यह option नहीं है सही Error है options में है options भी है देखो option भी answer मेरे को लगा 5,500 है इस वज़े से मैं वही answer टिक कर रहा था अगले कोईशन को देखवा An amount of Rs. 13,800 due 3 years देखो आप due तो समझते हो नो due depth actually due से कोईशन बनता नहीं है हम लोग के और CI में तो कभी नहीं बनता तो अगर वो difficult बनाना चाहे due क्या होता है या आप समझ लो due depth क्या होता है समझ लो और ये एक होता है borrowed amount borrowed amount और due depth दोनों में थोड़ा सा ही बात का difference है बस इसको आप समझ लोगे generally SI में समझते हो लो लेकिन यहां समझा दिया फिर SI में भी समझा दोगा लेकिन मैं बोला difficult side आएगा तो ऐसा है अब मैं बोला कि आप अपने दोस्ट से 1000 रुपे कर जा लिए तो बोले ठीक है अब दोस्त कमीना है तो क्या कि आप 10% का प्याज लेना शुरू किया 10% का प्याज लेना शुरू किया तो आप 2 साल बाद क्या amount होगा 10% जब बढ़ाएंगे 2 साल तो 21% का increase होगा तो 1210 का amount होगा जब आप कर्ज ले रहे थे तो इसी को borrowed amount बोलते है मत्तब लिया गया उधार लिया गया लिया गया इधर से ना होता है ना इधर से होता है लिया गया उधार और जो आपको due या debt का बात हो तो पैसा जो दे है देना है जो दे है जो देना है देने वाला amount देने वाला पैसा ये दो चीज आप समझ गए तो यहाँ पर एक तरीके से और आप याद रख सकते हो मेरे भाई कैसे याद रख सकते हो कि जो देने वाला पैसा यह दे इमाउंट है या फिर डिव है या फिर डिप्ट है उसमें इंट्रेस्ट एड किया गया है अभी आप कोशन लेको क्या कोशन था कि एन इमाउंट ओफ आरेश तेरहाजार आजार आज सो डिव थी यर्स हैंस तीन साल बाद किसी प्रिंसिपल पर उसका जोड के तेरहाजार आज सो बना है आप यह बात अंडेस्ट कर गए तो अब मैं आपको यहां से एक बात और बता हूं आगे देखो इज फुली रीपेड इन थ्री एनुएल इंस्टॉल्मेंट स्टार्टिंग आफ्टर फॉस्ट इयर फॉस्ट इस्टॉल्मेंट इज वन अब देखो एक बात क्या मैं बता रहा हूं वही चीज है अगर मैं एक बात बता हूं क्या बताना है कि 100 रुपया आपको आज पेग करना है तो मैं बोलू आज अगर 100 रुपया मेरे को पेग कर रहे हो तो कोई इंट्रेस्ट नहीं दे रहा हूं एक साल बाद पेग करोगे तो मैं आपसे 110 लोगा 10% के हिसाब से तो अगर मैं आपको इंस्टॉल्मेंट दे रहा हूं 100 आज दे दिया तो मैं अगले साल के लिए तो 110 दे दिया तो कि अगले साल आप मेरे से 110 ले लेते लेकिन मेरे को देना नहीं पड़ा क्यों कि मैं आज ही 100 दे दिया मैं बोला नहीं अगर आपको यही 102 साल बाद देना होता तो क्या करते है तो पहले साल 110 बन था दूसरे साल 121 बन था तो आप क्या किये आज आपको 100 देना था तो आज ही आप 100 देखे दू साल बाद 121 देना पड़े आप काम खतम कर लिए तो यहां पर इंस्ट्रॉल्मेंट यही काम करता है यहां पर यह जो एक यूनिट पेक किया तो तीसरे साल में उसको इस एक यूनिट पर दो बार बयाज ना पेक करना पड़े इसलिए पहले पेकिया गया मैं बोला कि इस पर बयाज दे दो इस पर भी एक बार बयाज दे दो इस पर दो बार बयाज दो इस तीन उनिट पर एक साल के लिए बयाज दो और सब को लास्ट यह में पहुचा दो और जो एमाउंट मिलेगा उसके calculation ना हो तो मैं क्या बोला इस 136 को मैं 100, 300 और 600 बना लिया 100, 300 और 600 बना लिया मेरे को पता है कि मेरा क्या है interest rate है 20% अब 20% से 2 साल की साथ से कितना बढ़े गई 22, 40 और प्लस 4, 44, 144 ये 301 साल में कितना बढ़ेगा 20 ये 60, 360 360 ये जो मेरा हुआ ये final amount पेक करना था ये 0 है अब मैं इसको add करूँ तो 4 6410, 63910 1004 हुआ जो 1004 यूनित है वो बराबर है उसके पूछा क्या है कि third installment बताओ मतलब 600 unit का value आप से पूछा है 600 unit का value आप से पूछा solve कर दो असान है बिल्कुल भी कुछ नहीं करना पड़ा प्रोसेस आप लोग easily understand कर गए होंगे 23 के table में दोनों कट रहा है काटते हैं 23 के table में कुछ गलत कर दिये क्या हाँ कट नहीं रहा था मेरे को number दिखने रहा था कि कटते हुए मैं जब काटा तो यह 34 का बिरानवे 28884 जाने का तो गया नहीं तो बहुत लाग कहीं गलत हुआ है तो 1104 यूनिट बराबर है उसके मैं काटा कोटी मचाया तो 1104 यूनिट बराबर हुआ 13800 24 के बिरानवे 28184 36 136 6 से काटा तो 8 यूनिट का बहलू क्या है 100 तो एक यूनिट का बहलू क्या होगा 100 अपॉन 8 600 इंटू 100 अपॉन 8 कर दो आंसर आजाएगा आपका काटा कोटी मचायेंगे तो यह 25 अपॉन 2 है इसमें 25 अपॉन 2 किया तो कितना हुआ यह साढ़े साथ अजार के आजपास आंसर होगा आप देखो 600 इंटू 25.2 मैं कुछ नहीं किया 25 शाके 1500 लिख दिया यह 15,000 हो गया इसको दो से काटा तो साढ़े साथ अजार हो गया तो साढ़े साथ अजार लोगी तो टाइट आइट आंसर पूछता कि वर्स के इंस्ट्राल्मेंट तो साथे अजार रूपे इस तरीके नगो को शॉतन को तरीके से को स्वेट करना होता है ऐसा नहीं होता ह weiß अगले कोशिटगो यह question exam में बहुत rare ही आते हैं, ऐसे questions नहीं आते हैं, लेकिन एक बार जब समझ रहे हो, तो एक pattern आगे तक समझ लोगे, तो कभी दिकत नहीं होगा क्या बोला, an amount of RS-12820 due to three years hence is fully repaid in three annual installment, starting after one year, the first, second and third installment are in the ratio of one ratio, two ratio, three, मैं इसको क्या बोला है, 100 ratio, 200 ratio, 30 लेता, अब आपको क्या करना है पहला काम, कि इसको दो साल बाद क्या मिलता, यह तो 100 दिया, लेकिन अगर नहीं देता, तो क्या देता, 121 देता, 10 प्लस 10, प्लस 10 इंटू 10 अपन 100, 21% एक्स्टा देता, तो 121 देती है, अगर यह 200 नहीं देता अभी, तो बाद में क्या देना पड़ता, तो इसका में 10% 220 देना पड़ता, और यहीं amount वहां पर given है, सॉल किया, तो 2, 2, 4, 2, 3, 2, 5, 1, 6, 641 यूनिट का भेलो give है, नहीं, पूछा क्या, 1st installment, 100 यूनिट का भेलो निकालना है, सॉलूसन करते टाइम, वो सिधा सिधा दिख रहा है, 6 गुणा 2, 12, 1, 40 गुणा 2, 18, एक यूनिट का भेलो 2, 2 और 0, 20 है, तो 100 यूनिट 2000, समझ गया होंगे आप लो, 641 बराबर हो गया, 12820, काटा कुटी मचाया, तो यह 20 टाइम से गया, तो 180 बराबर, 20 इंटो 100, 2000 बीद रहा है, इस तारीके से ही कोस्चन्स, आते हैं अपने एक्जाम में, यह सबसे hardest type है, इतने type के भी नहीं आते, जो basic वाला मैं कराया था, दो साल वाला, वही आते हैं, उससे ज़्यादा hard नहीं आता, इनको भी पढ़ लेना है, installment CI का खतम, एक क्लास SI के installment पर जाएगा, फिर profit loss पढ़ेंगे, उसका धीरे धीरे अब इस मन्त में, जून में, खतम करने का target है अपना लोका, कि arithmetic का सारा chapter खतम हो जाए, फिर कुछ session practice के उपर भी अपन करेंगे,